तो स्कार्ट करते हैं भाई CPC पढ़ना Civil Procedure Code और आप जैसा कि जानते हैं इस प्रोसीजरल लो तो जिस तरीके से हमने CRPC को पढ़ा था जिस तरीके से मैंने आपको एक CRPC का लेक्चर रिकमेंड किया था जो इस Crash Course का पार्ट तो नहीं था जो मैं पहले ही YouTube पे अप्लोड हम लोग कर चुके थे उसको कि CRPC पढ़ते कैसे हैं उस लेक्चर को जरूर आप देखिए तो आपको पूरा overall holistic idea लग जाएगा about the complete subject, about the framing, क्या चीज़ CRPC बताई गई है, उसका purpose क्या है, क्यों लिखा है, कहां से वो आया, और जो पूरी chain होती है criminal case की, उसमें कहां fit होता है, कौन सा chapter, कौन सा provision, उसकी जानगारी के लिए वो lecture था, आज मैं सेम काम CPC के साथ करने वाला हूँ, म interesting और बहुत easy subject है CPC, अभी जब हम एक discuss करेंगे, एक सोट की कहानी, उसमें वो सारी चीज़ें आ जाएंगे, जो इदर लिखी है, अब only problem is, कि structuring आपके समझ में नहीं आई है, कि ये क्यों लिखा है, कहां लिखा है, वो आपने एक बार जान लिया, तो CPC आपके लिए सिर्फ content पर बात होगी, content का काम है, आपके पास वो होना चाहिए, तो मैं आपको overall पूरा idea दे दूँगा, इस subject का, क्योंकि इसको start, section wise इसको start करने के पहले, ये बहुत जरूरी है, कि आप इस subject से थोड़ा familiar हो जाएं, इस पूरे act को समझ लें, इस पूरे code को आप समझ ले है, क्या, क्या लिखा है, क्यों लिखा है, ये सब समझ में आ जाएगा, तो एक-एक order के अंदर के rule या section के अंदर का meaning आपको बड़े आराम से समझ में आएगा, इसलिए कोशिश हम उस approach से चलने की करेंगे, तो चलिए देखे, CPC क्या है, कि civil का एक procedural law है, आप जानते है laws को broadly divide किया है, criminal और civil laws में, criminal से related substantive law भी अपन पढ़ चुके हैं, that was IPC, और criminal का procedural law भी हम लोग पढ़ चुके हैं, that is CRPC, civil law की अगर अपन बात करें, तो civil का procedural law है, so it is a civil and procedural law, अब आप जानते हैं कि procedural law का काम क्या होता है, या procedural law का purpose क्या होता है, substantive law क्या करता है, substantive law पार्टी के right बता देता है, और उसके लिए एक remedy बता देता है, अब जिस व्यक्ति का right violate हुआ है, उसको remedy तर ले जाने का जो पूरा process है, वो सब procedural law में दिया है, same चीज़ आपने IPC और CRPC के connection में देखी है, अगर आपने CRPC अपने दिमाग में बिठा लिया है, तो same lines पे काफी similarity है procedure में, same lines पे हमारा चलेगा CPC, CPC में भी क्या है, कि जैसे कोई भी civil law है, एक substantive civil law कोई भी उठा लेजे, उसमें rights दिये हैं parties के, और remedies दिये हैं, कि अगर right का violation होगा, तो क्या remedy आपको मिलना है, अब उस right के violation से remedy तक का जो सफर है, ये तय कराता है, ये procedural law जिसको हम कहते हैं CPC, जैसे एक example से CIS को अपने स्टार्ट करते हैं, आप समझे simple contract act आपने पढ़ रखा है, लगभग आप सभी ने contract act पढ़ रखा है, Indian contract act आपको बताता है, कि कैसे एक valid और enforceable contract existence में आएगा, है ना, formation कैसे होगा, और अगर उसका breach, breach कैसे होगा, ये भी बताया Indian contract act ने, और अगर breach हुआ तो उसके बदले में party को remedy क्या दी जाएगी, आप पर प्रस्क्राइब करी है, Indian contract act ने जारा comment box में बता दी जिए, कौनसी remedy देता है, Indian contract act, in case of breach of contract, कौनसी remedy देता है, contract act, कौनसी remedy देता है, Indian contract act, तो कि civil की remedies दूसरे acts में भी है, ऐसारे भी आपने पढ़ा होगा, specific relief act, damages, that's correct sanskriti, damages दिये हुए इदर, contract में जो remedy है, वो primarily damages है, उस जाएगा, civil का basic purpose compensation देलाने में, इसके, अब, compensation के अलावा, specific performance भी आप contract की ले सकते है, specific performance अगर लेना है, specific relief act आपको हो भी दिलवा देगा, जैसे मानलीजे, अगर मानलीजे, मैं आपके साथ एक contract करता हूँ, आप मेंसे कुछ student ने, इसी live series में, ये भी request करी थी, कि मेंस वाल जाएँ, मेंस वाले, इस, all right, all right, तो काफी लोग है, कुशान, तन्वीर, नीलम, यह सब चाह रहे हैं कि हो जाए, चलिए, मैंने आप से promise कर दिया, कि ठीक है, मैं पढ़ा दूँगा, मैं आपको local laws भी करा दूँगा, यूट्यूब पे, लेकिन आपको पता है कि मैं बहु मैंने आपके साथ, एक agreement किया, कि बटा, अगर प्री होने तक, बारा फरवरी तक, आप इस चानल के subscriber को 25,000 तक पहुचा दीजिए, वीडियो शेयर करके, लाइक करके, चानल सब्स्राइब करके, दूसरी जगे शेयर करके, अगर आप subscriber 25,000 करा देते हैं मेरे, तो मैं आपको जरूर मेंस की तैयरी इधर पर करवातूंगा, तनवीर ने कहाए कि क्लेम नहीं कर पाएंगे, मैं कह रहा हूं इसको अपन लीगल इंटेंशन ले आएं, मैं तनवीर के साथ एक agreement कर लेता हूं, register कर लेते हैं, stamp पर लिखके कर लेते हैं, legal intention आना चाहिए बस, consideration हो जाए दोन contract में बना गरी हो गए, अब जैसे ही, मान लेजिए 25,000 subscribers हो जाते हैं इस channel के, लेकिन मैं आपको मेंस पढ़ाने से मना कर देता हूं, मैं बोल दूँगा यही तो थी मेरी ninja technique subscriber बढ़ा देगी, अब नहीं पढ़ा रहा मैं, this is called breach of contract, अगर वो valid contract है तो, अब यह contract valid था या नही के लिए आप substantive law पढ़ेंगे, Indian contract act में बताया गया है, whether it is enforceable or not, अपन मान लेते हैं, अपन मान लेते हैं कि enforceable है, था यह enforceable, अब आपके साथ यह contract का breach हुआ, इस contract के breach के बदले में, आपके पास क्या remedy है, आप मुझसे damages compensation मान सकते हैं, या आप मुझे compel कर सकते हैं, अपना obligation फुल्फिल करने के लिए, दो नो, अब क्या आप मुझसे पढ़ाने के लिए बोल सकते हैं, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं specific performance, कि जो obligation लिया वो ही फुल्फिल कराव सकते हैं, या नहीं, तो जहाँ personal skill involved है, वहाँ specific performance मिलता है, या आपको पता चलेगा, contract और SRA पढ़के, कि personal skill involved है, तो मिलेगा या नहीं specific performance, जो specific performance नहीं मिलेगा, damage तो मिलेगा, कि सारा हमने इत्ती महनत करी थी, आपके वीडियो जटे शेयर कि यह तो उसके बाद भी आपने पढ़ाया नहीं, breach तो हुआ है, आप यह करने के लिए, आप कहां जाएंगे, यह सब कारेकरम करने के लि वो legal right क्या सा था, civil legal right था, उसके बदले में आपके पास civil remedy है, जिसको बन कहते है, damages या compensation, आप contract act ने तो बता दिया कि कवे contract valid होगा, enforceable होगा, नहीं होगा, उसके बदले में क्या remedy दी जाएगी, यह भी बता दिया, वो remedy कैसे मिलेगी, यह नहीं बताया, इसलिए scene में क्या CPC आया, CPC आपको बताएगा कि वो remedy आपको कहां जाके लेना है, कौन ले सकता है, कैसे लेना है, इन सारे सवालों के जवाब आपको इस code में मिलेंगे, CPC में मिलेंगे, तो logical, मैं बता रहा हूँ, आपने यह जो orders पढ़े है न, the problem is कि आपने उसमें logic नहीं बिटाया, इसल कौन है, अग्रीव डिवेटती है, जिसके राइट का वोईलेशन होगा, एक term आपने CPC में सुना होगा, जो कि बहुत regularly आपको देखने को मिलेगा, उसको कहां जाता है, cause of action, इस term को क्या कहते है, cause of action, यह सुना है आप सबने, रही जागे मिले, हरेस जोटी काटव अगेरा पड़ोगे तो वहाँ भी मिलेगा आपको, और मैंने क्या कहा, इन सारे terms को समझ के calling happen, रटना ही नहीं, यह सब कुछ समझेंगे, same title का क्या मतलब होता है, subject matter का क्या मतलब होता है, everything, cause of action का क्या मतलब होता है, cause of action आपने सुना, cause of action, कौन सा action, court जाने का action, action मतलब legal action, court जाने कारण यह है कि आपके पास एक legal right था जिसका मैंने violation किया है, आपके और मेरे बीच में valid contract था, उस contract से आपका legal right arise हुआ था और मैंने उस right का कर दिया है violation, इसलिए cause of action क्या होता है, तो भाई साब cause of action होता है, existence of a legal right, existence of a legal right, plus इसका violation, आपके पास एक legal right था, कौन सा right था, contractual right आपके और मेरे बीच में contract हुआ था जिससे आपका ये right arise हुआ था और क्योंकि मैंने अपना obligation fulfill नहीं करा इस वज़े से आपके उस right का क्या होगा violation इसी को collectively आप कहते है cause of action एक legal right के violation से arise होता है cause of action cause of action मतलब action करने का court जाने का जो करण है I hope that is clear that's cause of action so legal right plus its violation is cause of action इसलिए आप court जाएंगे अब देखिए ये तो होगे contract की बात की contract में आप इस तरण से bis to court जा सकते है मेरे अगेंस आपका जो right था वह कहां से derive होता contract सेtez और इस आपके पास और कि आपके पास घर है जिस पर कि सी और कभ्जा कर लिया है आपके पास right था उस गर की possession का एकटी है जिसके पास right है एक घर की possession का क्यूं आपा सी graph हुआ έका टारा ही है तो भाइव कि उसको घर देखे जाएंगी और उस पर्सन को वो घर मिला था आपने वी उसका राइट का पाजशन आप मांग लो, कोट में जाके, ऐसे आप multiple cause of action सोच सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, legal right उसका violation तो एक cause of action, वो contract से भी आ सकता है, वो किसी दूसरे civil law से आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है, transfer of property act से आ सकता है, किसी भी substantive law से आएगा, substantive law basically क्या है, right और remedy की बात करेगा, procedural law उ कोई भी किसी भी cause of action की अपन बात कर लें, जो वेक्ति है, वो क्या करेगा, civil suit file करेगा, criminal case कहा जाता है, civil में उसे अपन suit कहते हैं, उस proceedings को, इधर होगा क्या, एक suit, ये suit कौन file करेगा, कौन file करेगा, तो parties देखनी पढ़ेंगे, कौन file करता है, suit by agreed वेक्ति, जिसके right का violation हु उसको क्या कहते हैं, plaintiff कहते हैं उसे, जो अग्रीव्ड वेक्ति है, ये जो plaintiff चाहेगा, अपने right को enforce कराने, किस के against जाएगा, defendant के, जिस वेक्ति ने उसके right का violation किया, so defendant के against, यहाँ defendant कौन हूँ, मैं हूँ, क्योंकि मैंने आपसे promise किया था है, कि आपने इन subscribers को 25 किये पहु आपने बात करी थी, तो society को crime से protect करना, किसकी responsibility, state की, इसलिए criminal case में, institute कौन करता है, prosecution किस की तरफ से होता है, state government की तरफ से, victim जाके case file ने करता कोट में, वो जाके report करता है, government को, कि मेरे साथ यह offense हो गया है, अब आप मुझे remedy दिलाइए, सरकार अपनी तरफ से prosecution करवाती है, criminal code में, यहां ऐसा नहीं है, civil में, आपके right का violation हूँ, आप खुच जाईए, तो plaintiff जाएगा, किस के against, defendant के against, अब यह जो suit institute होगा, आप देखो इसी में technical terms आते जाएंगे, CPC के, suit institute होगा, institution of suit, कैसे होगा, institution of suit, through a plaint, यह वेक्ति जाएगा, तो कुछ document, कुछ बर्चा बर्चा लेके जाएगा, अपना matter बताने के लिए, इसको आप कहते हैं, plant, plant लेके यह वेक्ति जाएगा, court में, अब यह जब अपनी plant लेके court में जाएगा, इसकी बात सुनी जाएगी, general procedure अभी बता रहा हूँ, उसके बाद एक चीज़ पर डीटेल में आएगे, यह वेक्ति को देखेगा, सुनेगा, अभी detailing और इंगीस में, इतनी अराम से court convince नहीं होगा, लेकिन पहले एक brief समझ लिए, कि यह plant लेके court पहुचा, court ने देखा, उसके बाल वो क्या करेंगे, हाँ बाई, किसने करा तुमारा right evaluation लेका हो, उसको बलाते है, उसको बलाने के लिए समन बे return statement, जो यह defendant लिख के देगा, उसको अपन क्या कहते है, return statement कहते है, यह अपना defense file करेगा, अपना पक्ष रखेगा court के सामझे, उसके बाद आप दोनों के बीच में argument होगा, पूरा सब करेकरम चलेगा, और end में कहां पहुचेंगे अपन, end में पहुचेंगे एक judgment की तरह, end में होगा है, judgment, अब आप चानते हैं, CPC में सरफ judgment से भी नहीं होता, judgment के साथ एक चीज और आजाती है, इसको हम कहते है, decree, और इसके साथ एक और term use होता है, that is called order, order, दो सब अलग है अपने आप, तो जब यह matter decide होगा, उसको कहते है, judgment, जो finally decide होगा, कोई एक judgment देंगे, criminal case में भी या तो equitable होता है, या तो conviction होता है, इधर पर judgment किसे कहते हैं, उस detailed statement को, आप जिस भी conclusion पे पहुँचे, उसका जो पूरा detailed statement है, वो judgment है, इसमें पूरे reasons होँगे, क्यों आप ने यह decide किया, अगर आपने मेरे against suit file किया है, और court ने आपके favor में अग प्राक्ट होगा, वो कि क्या कारण थे, क्यों आप पहुचे, सारी बात है, इस judgment के formal expression को, जो भी adjudication है, एक word आएगा, adjudication, adjudication मतलब to decide, जब court या judge कोई चीज़ करते हैं, उसको अपन कहते है, adjudication, इस adjudication के formal expression को आप decree कहते हैं, तो फिर यह judgment क्या थे, आप किर रहो कि जो decide किया, वो decree है, उसका formal expression फिर यह judgment क्या है, judgment पूरा detailed statement है, कि हम अगर एक conclusion पहुचे, माल लीजे, property के विवाद की अपन बात करते हैं, कि आप एक वेक्ति के घर पे किसी दूसरे ने कभजा कर लिया, अब जिसके भी favor में वो आया, माल लीजे, उस वेक्ति के favor में आया, जिस कई pages में होता है, 600-700 page में होगा वो judgment के, आप जानते हैं इस बात को, अच्छे से, अब उस judgment में, जो व्यक्ति है, जो party है, जिसने कभजा किया और जिसके घर पे कभजा हुआ, वो बिल्कुल आप लूम की तरह है, कैसे आप लूम की तरह है, आप कहते हैं, सर यह से मत बता ह हो जाए, आप तो यह बताओ, एक्जाम में क्या पूछा जाएगा, यह कहान ही नहीं सुननी हो, हामें समझना ही नहीं सब्जेक्ट, हामें तो आप परी के question बता दो, बाई आते थे जो कहते थे कि बड़ा स्लो पड़ा रहे हैं, उन्हें चाहिए काम की बात, यह section बता दो है, decide हुआ मेरे favor में, तो basically जो हम कह रहे हैं कि एक formal expression होता है, adjudication का decree, decree में वो काम की बात लिखी रहती है, judgment में सब कुछ लिखा रहेगा, decree उस adjudication का formal expression है, काम की बात, possession किसको दिलाई जाए, right determined हो जाएगा, conclusively आपका, कि यह भर आपका है या नहीं है, यह होता है formal expression, इसक कैसे decide किया, हमें मतलब भी नहीं है, आप तो हमें बताओ, घर मिलेगा कि नहीं हुझे, बात तम, जिसने illegal possession ले रखी, वो क्यारा सार, बताओ, खाली करना है, नहीं करना, ज्यान मत दो आप, कहां से आपने क्या, नहीं चाहिए, हमें तो आप बता दो, क्या करना है, खाली क जनता को इससे मतलब नहीं है, जनता को तो चाहिए, आप तो लिख के देदा हमारा है कि नहीं है, बात करता हुझे, हमें मतलब भी नहीं, तो वो डॉक्यूमेंट लेके, काम करता हुझे, अब decide हो गया, जिस वक्ति घर पे जबर जस्ती कभजा किया गया था, decide हो गया कि भ आपने criminal proceeding में भी देखा कि trial court के judgment के बाद appeal में जाते हैं, इधर भी जाएंगे, लेकिन इधर एक कहानी और है, वो कहानी है क्योंकि आप जानते हैं कि जो जनता है हमारी वो इतने अराम से चीज़ें और बातें मान ले, ऐसा होता नहीं है, आप court ने बोल भी दिया, decree भी दे जो हरा है, जिसके against judgment दिया गया, उसको बोलते है judgment data, अब आपको क्या लगता है, कि court ने बोल दिया कि जो तुमारी possession है, तो आपको लगता है कि possession दे देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, मैं आपको कितना ही समझा दूं, कि बेटा थोड़ा concept भी जानू, थोड़ा समझ के प खाली कौन करवाई, क्योंकि उसने तो कब्जा किया है, वो तो दमदार ब्यक्ती है, हमने जाके उसको decree भी दिखा थी कि भई यह देख ले मेरे favor मैग, उसने को बख्चा ही तर से, तो अब आपको क्या करना पड़ है, क्रमनल में तो क्या है, punishment दिया जाएगा, और execution भी करा दे दिया, आपने decree बना के दे दी कि भी यह आप हैं possession के हगदार, इतने से काम नहीं चलेगा, सर, possession दिलवाईए उसको, possession दिलवाईए, तो ये वक्ती जिसके favor में decree आई है, वो क्या करता है, अब एक और proceeding चालू होती है, उसको कहते है execution, अब इस decree को execute, देखो, या तो वो जिसने कब्जा करा है, मेरे जैसा, एक दम सात्विक नेक शरीफ ब्रक्ति, लेकिन मेरे जैसे सात्विक और नेक शरीफ ब्रक्ति कब्जा करते नहीं, इसलिए संभावनाएं कम है कि वो आराम से मान जाए बात, अगर decree आने के बाद वो खाली कर देता है, वेलिंगोड, अब आरे, शुट स्टार्ट होता है, विद अफ्लेंट, एक्जेकूशन प्रोसीडिंग स्टार्ट करने के लिए दी जाती है, एक एप्लिकेशन, उसके लिए होता है, एक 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 एक्प्लिकेशन, डिकरी मिलने के बाद, अभी कहानी घतम नहीं, या तो देखो करने भी जाएंगे और हो सकता है इस judgment के अपील करने चले जाएंगे इस डिकरी के अगेंस आप ये तो गलत दे दिया जिसने जबशेश्टी काफजा किया वो अपील करने जा रहा है तो और यह जान। और execution proceeding भी चल सकती है इस से related आप concept पढ़ेंगे restitution restitution यह होता है कि मान लीजे आपने execute कर भा लिया execution हो गया लेकिन appeal में जाके judgment reverse हो तो फिर वापस करना पढ़ता है जो आपने gain कर लिया out of that degree वापस करना पढ़ेगा उसको बोलते हैं restitution इस तरीके से यह proceedings और यह खारेकरम चलेगा I hope you are getting that इतनी बात आप common sense से भी समझते है कि that's how a proceeding is proceeded इस तरीके से proceeding होती है इतने में कोई problem नहीं आए होप आपको अब हम जाएंगे थोड़ा detail में चीज़ों की और वही सारे order chapter हर चीज की बात करेंगे अब समझे है यह जो पूरी कहानी इसके बीच में भी होग कोच है इस judgment तक कहुँचने में भी होग कोच है और इस जिखरी के बात भी काफी सारी चीज़े है उनको समझते हैं वो क्या और CPC के थोड़ा से structuring को समझ लेता है अब आप एक बात समझे है कि CPC जो subject है code of civil procedure जो subject है इसमें आप एक बात यह समझे है कि आपने दो चीज़ें देखी है section लिखे है और orders लिखे है पहले मैं उस कहानी को clear करते है एक तरफ आपको दिख रहे है sections और दूसरी तरफ आपको दिख रहे है orders और rather I should say section की बदल बजाए इसको उपन करते है parts parts और parts किसका collection है अलग-अलग sections का बहुत सारे sections को अलग-अलग parts में divide किया गया जो similar type के provisions होते है उसको एक part में रख देते हैं या बात आप समझते है IPC में भी आपनने पढ़ा था एक part separate offenses against human body human body against जित्ते offenses है उससे related सारी कहानी एक particular part में ऐसे ही CPC parts में divided है जिसके subpart है section और जो अलग दूसरा जो part division किया गया वो orders के form में है और orders subdivided है into rules orders का subdivision क्या है rules तो बहुत सारे rules लिखे हैं जिनको different orders में बाट दिया गया अब यह कहानी क्या है यह section क्या है यह order क्या है क्यों है यह दो अलग अलग बात नहीं इंदर IPC में तो ऐसा नहीं था जी RPC में तो ऐसा नहीं था इसमें क्यों है बात समझना यह जो portion है यह जो section वाला portion है यह substantial portion है यह बताएगा कि कैसे उस judgment कैसे उस राइट के ब्रीच के बाद आप judgment तक पहुंच रहे हैं क्या करना है विसलिए यह आपको बताएगा कि suit institute होगा कैसे होगा यह नहीं बताएगा section बताएगे कि हाँ suit institute होगा यह बता देंगे कि plan के थू होगा लेकिन उसके rules क्या है कैसे होगा detailing क्या है वो सब इधर में लेगे इधर बता देंगे कि during your proceeding भी attachment हो सकता है कैसे होगा इधर बताएगे यहां बता दिया कि execution होगा decree का कैसे होगा इधर बताएगे तो basic difference अगर अपन इधर समझें order और parts या rules या sections के बीच तो यह basically आपको बताता है कि क्या होना है होना क्या है वो कैसे होना है उसका detailed procedure that is orders and rule कैसे किया जाएगा उस चीज़ को तो यह क्या और कैसे का difference है यह elaborated rules है इसलिए आप देखेंगे कि जो sections है उनके corresponding orders है डीटेल में बताई गई है बात जरूरी नहीं कि दोनों के बराबर मिलें आपको बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो sections में complete होगा order की जरूरती नहीं उसके लिए उसकी थोड़ी बहुत जो detailing थी वह section में देदी अब जो समझ से आपको आती है कि कौन सा section सर किस order के साथ पढ़ना है कौन सा rule पढ़ना है किस के साथ तो वह आपकी समझ इसलिए नहीं आ रहा है क्या चल रहा है तो फिर आपको यह सवाल किसी से पूछने की जरूरती नहीं पड़ेगी का रोज में बीडियो देखने की जरूरती नहीं पड़ेगी कि कैसे पढ़ते हैं से सी इसी पीसे कैसे करें जज़वनने की तैयारी है इतना दीच लिया है कैसे करें मिलड़ नहीं सोचेंगे अब खर लोग को इतना मोटिवेशन क्या चाहिए कि आप लोग को की आप को अपको सरकारी नौकरी मिले है या अग्जाम करें और क्या मोटिवेशन की जरूबाद की रोज मोटिवेशन चाहिए तो यह बताएंगे कि क्या करना है और उसका detailed version मिलेगा इदर की वो कैसे होगा अब इदर लिखा है कि जब प्लेंट आ जाएगी तो defendant को बुलाया जाएगा समन बेच के बुलाएंगे यह लिखा है उस समन के पूरे रूल क्या है कैसे जाए कि समन क्या होगा सब को इदर दिया है इतनी सी बात है समझ में आ गया यह यह समझ में आ गया है यह समझ से नहीं है इदर तो बढ़ जाओ में आंगे और सुरूल चलिए बहुत बढ़िया अब आईए जरा उस कहानी पर दोबारा क्योंकि अब हम डीटेल में एक चीज देखने वाले हैं अब हम एक चीज बहुत डीटेल में देखेंगे की जो पूरी अपने अराम से जो हमें बता दिया कि यह यह कहानी और यह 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 चीजें होती है जरा उसको अपने डीटेल में देखेंगे देखिए हुआ क्या था आपके पास एक कॉज़ ऑफ-फैक्शन था क्या आपके राइट का वैलेशन हुआ है आपके पास एक लिग में कहां नहीं सुनी है ना इसी में थोड़े टेक्निकल अपन लाते जाएंगे जो CPC ने उसका रहे हैं ले लिखा यह इसाब है दर भी बस English में लिख दिया है इसलिए परेशान है या फिर Hindi में लिखा है तो भया ना कि Hindi लिखी वो भी समझ में नहीं हा लिए तो आपन अलग इसको आप क्या कहते हैं इसको आप क्या कहते हैं इंस्टिट्यूशन ओफ सुट इंस्टिट्यूट करना आप आप सुट इंस्टिट्यूट करना है तो कैसे होगा भाई सुट इंस्टिट्यूट क्या करेंगे उसके लिए तो हमने देखा जो जिस वेक्ति को जो अग्रिव तो आप देखिए इदर पर institution of suits से related आपके पास है section 27 मैं section भी बताते जाओंगा और section भी बताते जाओंगा और order भी तो section 26 देख लेजे और order 4 देख लेजे बस content को लिए वेरेट पढ़ना नहीं है आजबी सिर्फ content open करिए आप वहीं सारी कहानी में आपको समझा दूँगा उस content सबसे पहले देखिए section 26 उसके ऊपर एक heading लेखिए institution of suits सूट कैसे institute होंगे section 26 बताएगा कि प्रेंट से institute होगा सूट पस इसके बाद सीथे order 4 देखिया बाद में अपन पर क्रोणोलोजी बना लेंगे इसके लिए परेशान मतो ना आभी कहानी में चलने दो provision बाद में बाद में आप बदा दूँगा आपको उसके लिए परेशान दो होना order 4 देखिया इसके बाद तो अब वहां बता दिया प्लेंट से होगा उससे थोड़ी सी डीटेल बाद इधर मिल जाएगी क्या डिफरेंस है section और order rule में section में बता दिया है क्या करना है exactly कैसे करना है वो बताइगे अपन अगे एक तो ऑडर में गया corresponding उससे रेलेटेड अपने हैं ऐसे होगा आपका सूट इंस्टीट अब यह इंस्टीटिशन आफ सूट की बात मैंने कही कि सूट इंस्टीट होगा कहां होगा suit institute? आपके right का violation किया है अब आपको एक suit file करना किद्ध होगे suit file तो बहुत अव्य सी चीज़ है court में करना है आपको कि से कौट का का सिव ठीट्चन है का ले सकता है कि या सब पढ़ना पढ़ visão डेया सबस्मझना पढ़ेगा समझना पड़े का सते के पीज дополн As violence ॥ तरफ हो利 committees board में आप जाएंगे तो God जिसका जिस्पा जिरिश्डिक्षान उसके पास जाएंगे GP HR jurisdiction दो तरीके से देखा था, एक था territorial jurisdiction और एक था आपका power-wise juris jurisdiction कितने आप punishment दे सकते हैं, उसके बैसे से section 2829, इधर पर जो जुरिस्डिक्शन है वो तीन तरीके का है वाईसाब एक है आपका पिक्यूनेरी जुरिस्डिक्शन कि आपके सूट का वैल्यूएशन कितने का सूट है मैटर में जो सब्जेक्ट मैटर उसकी वैल्यू किया है कितने रुपे का इसको कहते हैं पिक्यूनेरी आप को अगर एक specific subject matter दे दिया है कि आपको सिरफ इसमें डील करना है तो आप सिरफ वो दील करेंगे specific subject matter का अलग court बना दिया है अगर तो आप उसी में deal करेंगे वो matter उसी court में जाएगा particular तो तीन चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी इन सब के बारे में कहां बताया इस EPC में तो जरा section देखिए section 6 court की बारे में जानकारी चाहिए section 6 देखिए एक तो एक देखिए section 6 pecuniary jurisdiction और इसके बाद आप 9 से बीच में भी चीज़ें है और important है मैं आपको basic बाता रहा हूं जो एक तम important बात है जिनको अपन ज्यादा पड़ेंगे तो फिर आजाएगे 9 to 25 सब इस court के बारे में जानकारी है आपके right का violation हुआ है आपको उसे enforce कराने court जाना है civil court के पास कौन से court के पास जाएंगे क्या करेंगे सब इदर आप देखिए आप court के पास जाएंगे तीनों jurisdiction चेक करके जाना है jurisdiction of the courts and res judicata jurisdiction दिया court का section 9 करता है suit of civil nature की civil court किस तरीकी matter entertain करेंगे यह बताएगा फिर अब क्यूंकि आप court जा रहे हो तो court यह भी देखेगा कि दुबारा तु नहीं आगे same matter लेके जब एक बार आपको भाया decide कर दिया है दो parties के बीच का dispute है हम decide करके बता चोके हैं दुबारा क्यों आ रहा हो कैसे करें तीन महीने में जुडिशरी की तैयारी है इतना free court नहीं है court को चाहिए काम की बात समझ रहा है इसलिए court पूरे CPC में आप पूरे rule section सब देखेंगे ना उसका basic purpose आपके समझ में आएगा कि बात काम की होनी चाहिए court के अंदर कोट पूरी कोशिश करेगा कि मुद्य पर बात हो बस कोई irrelevant बात नहीं चाहिए सिर्फ काम की बात चाहिए court को चिक सिर्फ काम की बात चाहिए और कुछ नहीं चाहिए court को फालतु बात हैं चाहिए नहीं इसलिए आप बहुत सारे provision CPC में देखेंगे जो इस चीज पर emphasis करते है कि कोई फालतु बात तो नहीं आ रही है तो बारा तो नहीं आ गया एक बार अल्रीडी मेंटर डिसाइड करा चुक इसलिए सब रेस जोडी काटा और स्टे और दिया हुआ हुआ है इसके बाद अब देखिए प्लेस आप सुइंग क्या लेखिए सेक्शन 15 के ऊपर देख हो गया उससे उठा के ट्रांसवर करना दूसरे के पास कैसे होगा वह सारी कहानिया आपको इदर मिल जाएगी 9-25 में सब मिल जाएगा इस पूरे पार्ट में क्या दिया है और क्यों दिया है यह बात आप समझ लेंगे बाद अब क्योंकि आप इंस्टिउट कर रहे थे सू स्क्राइबर करवा दिये प्री तक तो मेंस भी फिल इसकी पढ़ाई करवाएंगे और मैं उसका ब्रीच कर रहा हूं यह कुछान है यह जाता है कोट के पास मेरे अगेंस सूट फैल करने कि वह नितिश सर ने बोला था पढ़ाएंगा और यह तो फैल गया बाद में इनने मैं सहली समझाया था कि selflessly में कुछ करता नहीं हूं बान लेना चाहिए था लेकिन मैंने कहा मैं selflessly नहीं करता हूं तो अगर आपने मेरी requirement फुल्फिल करी तो मैं जरूर करूं है पिर चाह उसके लिए जो हो जाए है और ऐसा इतना selfish मुझे लगता इस दुनिया में सबको हो जिस दिन आप इतने selfish होगा है उस दिन आप पढ़िया कर दें लाइफ में तो मान लीजे आप कुशान में तो जाके मेरा एकन सूट फाही कर दिया कि इनों ने बोला था लेकिन आम बना कर दिया अब कोट बोलेगा अच्छा तुमारे जैसे और भी लोग है क्या तुमारे क्या कहा कोट के पास ज्यादा समय नहीं है कोट के पास limited time आपकी तरह free नहीं है तो क्या कोशिश करेगा जो जो consent person हो सकते है इस particular cause of action में ऐसा करो सबको लियाओ तुम तो सबको लियाओ आप तो तो यह जो पूरा कारे क्रम होगा अपन decide करेंगे कि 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 को लाना है उसको को पन बोलते हैंικά की टेखनिकल लांगेज में है क्या बोलते हैं इसको फॉर्टी ऊंगी पार्टी कि कि कौन बोलते हैं इसको पार्टीूट को लिए इसके लिए जहाना पड़ागा content में तो जरह ओडर निकाल लिए 10 ordealy डिस Michal Daug leftover के सकता है कौन डिफेंडिने बन सकता यह सब नहीं को बार बार की कर ली कि कि एक ह Bodom अब आपने कहा suit institute कौन करता है तो बोला भाई plaintiff करता है कैसे करता है प्लेंट से करता है तो अब देखते हैं यह प्लेंट क्या चीज है और इससे related अपने को क्या-क्या मिलने वाला है CPC में तो अब देखिए आप प्लेंट प्लेंट से related rules कैसी होगी प्लेंट क्या content होगा कब वो reject हो सकती है कब वो accept होगी सब कुछ तो इसके लिए आजाई order 7 content में निकाल लिए यह लिखते जाना इदर सांत में सो जरा order 7 निकाल लिए heading लिखी है प्लेंट और रूल बन लिखा है particulars to be content in plant और पूरी कहानी से related आपको इस order में मिलेगी that is order 7 order 7 सब मिल जाएगा प्लेंट से related कहां तक पहुंची कहानी अपनी आपको जाना था मेरे अगें suit file करने पहले आपने institution अब section देखा किते आराम से side में हो लिया section ने बस लिख दिया institute करना अब बस बता दिया कि suit institute कैसे होगा इसलिए मैंने section के लिए क्या लिखा था कैसे क्या क्या करना तो institute करना है अब वह प्लेंट क्या होगी उसका description यह सब बाते ने यह सब कैसे करना है कि सब आपको order में मिलेगा उसके लिए order मिलके आपको order 7 यह आपको बता देगा कि क्या-क्या content होना चाहिए क्या होगा क्या नहीं होगा वह सारी बत देंदर आ जाएंगी I hope that is clear अब एक बात और समझेगा प्लेंट तो आगे गाई सब plaintiff ने अपना पूरा matter लिखके समझाया court को कि सर यह matter है अब court को यह लग सकता है कि यार अभी इसने court का क्या है उसको बचाना अपना समय उनके पास नहीं है फाल्तू टाइम उन्हें सिर्फ काम की बातें चाहिए तो court क्या कोशिश करेगा कि इसको बहुत comprehensive बनाया जाए इस suit को एक matter आप उनके सामने ले रहे हैं तो court यह कोशिश करेगा कि जित्ती इस से related चीज़ें हो सकती है सब भईया इसी में decide कर वा लेना फिर मताना हमारे पास पूरा मैंने क्या बताया CPC का purpose क्या है समय बचाना court के पास दुबारा मच जाईए से matter लेके मच जाईए एक ही चीज़ से related दो बार मच जाईए अब मान लीजे एक बार आप एक relief मांगने था गये बाद में आता है किया रहा हमेर पास तो यह वाला भी relief था उनको यह भी मांगना था भूल गए थोड़ा सा मांगना फिर दुबारा court के पास जाऊगे तो court बगा देगा इतना टाइम नहीं हो उनके पास इसलिए court क्या ensure करता है court यह ensure करता है कि यह जो suit हो रहा है यह properly framed हो इसमें वो स्थाली बाते आ जाए जो इस matter से related हो सकती है वो सब आना चाहिए इसमें इसको technical language में CPC की कहते हैं इसको क्या बुलते हैं फ्रेम ओफ सूट कैसे फ्रेम होना है यह भी CPC ने बताया क्योंकि CPC को बता है आप तो आपके पास जीवन में है क्या समय क्या लावा ताहीं है आपके पास court के पास टाइम ही नहीं है बस इसलिए CPC ने इधर यह बता दिया कि आप फ्रेम कैसे करें क्योंकि टाइम करा अब नहीं करेंगे इसके लिए देखिए जरा order two order two देखिए जरा क्लेर लिखा है frame of suit में सब कुछ include करना है उनके जो रूल से इसी बात के लिए है इस order के जितने रूल है उनका emphasis बस इसी बात पर क्यों आपकर लो बार बार मताना हमारे पास दोबारा entertain नहीं करेंगे बगा देंगे तो यह इंशॉर करेगा इसलिए यह provision दिया आपको frame of suit का आगे बढ़ते है इतना समझ में आ रहा है न तो आगे बढ़ते है अब इसके बाद क्या होगा देखिए कोट ने यह भी देख लिए कि चलो पर फ्रेमिंग है जो जो मांग सकता था यह व्यक्ति सब इसने मांग लिया आज हमसे अब इसके बाद क्या करेंगे आप बोलेंगे लाओ चलो उसको बोलाओ जिसने आपके right का violation किया है defendant चलो उसको बलाओ कैसे बुलाओगे summons बेचके या वैसी जानते हैं तो अगला क्या हो जाएगा यह अपना important aspect यहां summons to defendant summons to defendant defendant को समझ जाएंगे इस से related provision कि इदर है तो देखते जाएए content वाले पार्ट में इस से related section भी मिलेंगे आपको summons to defendant section 27 देख लिजे ज़िए इधर पर आप देख लिजे section 27 देख लिजे content में लिखाया दर summons to defendant और उससे related consequential एक दो section और दिये हुआ है और यही बात अब यहां तो सिर्फ बता दिया है इसका बागी आगे का आगे की सारी जो बाते हैं वो कहां बताई गई है तो आप आगे देखिए order में और फाइव निकाल लीजिए उसके लिए corresponding बात समझने के लिए तो और फाइव में देखिए इसके सांथ आपको क्या देखना है order फाइव देखना और फाइव सवार सहा का डाउट है जो बेसिक्स से इस दुनिया में किसी को नहीं पता वह आपके पढ़ने से यह होगा मैं बेसक्स बता रहा हूं ताकि CPC आप पढ़ पाए यह बेसिक्स इस लिए है ताकि यह जो डर है सब्जेक्ट का इस बेरेट का वो खत्म करना है कल से पढ़ाऊ सब में आपको एक चीज जो important है क्या question परी में बनता है एक सवाल बता हूँ किसी से छे से साथ classes लूँगा एक सवाल बता हूँ क्या क्या आएगा परी में थोड़ा सब रखने की ज़रौँ थे बस आपको सेक्शन 27 ओडर 5 यह बात करता है कि आप कहां नहीं कहां था कौंचे आप कहुंचे कोट कोट डिसाइड कर लिया कौन सा है कोट ने देख लिया कि प्रॉपरली सूट फ्रेम होना चाहिए अब कोट ने का लौ बुला उसको जिसने राइट वालेट किया उसके लिए आपन आग अब इसके आगे कहां चाहीगी कहां चलो इसके बात क्या होगा अप्यरेंस कि भी आपीरेंस तो देखिए इसके बाद एक आपको मिलेगा ओर आपिरेंस एंड उसके कंसिक्वेंस किसके नॉन अपिरेंस के तो कि कोट ने समन बेज के बुलाया है उसके लिए देखिये सरा और नाइं पर आईए और नाइन इस के बारे में बताता है कि टीग है ना समन चले रहे पर आपको अपिरेंस तो अपीरैंस में आप देखेंगे इधर पर आजाएगा आपका ओडर 9 कि व्लेंटिफ देखेंगे कि आया सब करेकरम आपको और जो डिशेंडेंट है जो दूसरी पार्टी है जिसको समन बेज के आपने बुलाया था वो भी तो अपना साइड रखेगा ना वो भी तो अपना पक्ष रखेगा कोड के सामने इन राइटिंग तो वो रखने के लिए भी एक separate order मिलेगा आपको जिसको बोलते हैं रिटन स्टेटमेंट एक और ओडर, रिटन स्टेटमेंट, अब इस रिटन स्टेटमेंट से रिलेटेड रूल आपको मिल जाएंगे किसमें, ओडर रेट में, इसके लिए देख लिए ओडर रेट, तो यह समझ में आया, पार्टीस को अपियर होना है, दोनों को, प्लेंटिफ नहीं आया, तो क्या होगा, डिफेंडेंट नहीं आया, तो क्या होगा, यह सब कंसिकूंस मिल जाएंगे आपको उसमें, और जो डिफेंडेंट है, वो अपना जो पक्ष रखेगा इन रिटिंग, जैसे प्लेंटिफ ने प्लेंट के थ्रू रखा, डिफेंडेंट अपना पक्ष रखता है, रि करेंगे हैं अब अप्यर्ण हो गई है दोनों ने अपने अपने रिटन भी फाइल कर दिया प्लेंट तो पहले फाइल हो गया सब यह सारी चीजे हो गई हमने यह भी देख लिया कि पार्टी अपीर होगी और नहीं होई तो उसके क्या consequence, appear ना होने के क्या consequence अपने order 9 में देख लिया इसके बाद अब एक और important चीज यह आ जाती है कि मान लेजिए दोनों party appear होती हैं, तो फिर क्या होगा parties का examination होगा, so इसके बाद क्या आएगा एक चीज आपका examination of parties, यह क्यों होता है, क्या होता है अभी समझना court parties को examine करेगा पहले, कि आप जो matter ले क्या हो, जो लड़ाई है आपकी, वो समझने जारा क्या है आप सिर्फ यह जो order है, examination of parties by the court order 10, यह है order आपका 10, इसकी sequence भी मैं change कर देता हूँ, इसको आप वैसे ही लिख लिजिए, जिसमें दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप पहले लिख लिजिए, रिटन स्टेटमेंट, जाकि थोड़ा वहत ऊपर नीचे इधार है, तो वो अपने एंड में एक बार और बेर्ट में देखेंगे, जो चीज़ें छूटेंगे, क्योंकि सारी चीज़ें इस कहानी में शायद नाएं, कुछ-कुछ बीच में भी रिटन स्टेटमेंट आपका हो गया, और उसके बाद हो गया आपका अपीरेंस, और नॉन अपीरेंस के कंसिक्वेंस, यह सब कहां आगया आपका, और नाइन में आगया, इसी, चीज़, अब यह सब हो गया, आपिया हो रही है पार्टी, तो कोट क्या करेगा, कोट पहले उनको एक्जामिन करेगा, क्योंकि उसको देखना है, कि वाकई कुछ है कि time pass, क्योंकि मैं आपके पास जीवन में समय कहलाव है, यह क्या, पर time pass करने कोट पहुंचे, इसलिए आप rule 1 पढ़ लीजे, order 10 का rule 1 पढ़ यह, rule 1 में लेखा, ascertainment, whether allegations in pleating are admitted or denied, और उसके बाद अफ पुलिस रिपोर्ट पे cognizance लिया जाता है, या फिर complaint पे लिया जाता है, और complaint पे भी cognizance लेके magistrate क्या करता है, complaint को examine करता है, witness को examine करता है, तब आगे करता है issue of process, यह CRPC में भी मैंने बताया था, क्योंकि court का time free नहीं है, और पुलिस रिपोर्ट पे तो cognizance लिए ले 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 अब इस examination को ही थोड़ा सा आगे लेके जाएं कि parties से तो बात कर रहा है court, इसके बाद court यह कहेगा कि भया आप आपस में question motion भी भेज लो, सवाल जवाब कर लो, parties आपस में भी यह काम कर ले, तो इसके आगे बढ़ते हैं फिर, इस examination के आगे बढ़ेंगे तो यह होगा कि जै अब उसकी detail में जाया जाएगा, जो matter है, उसकी detail में जाया जाएगा, उन facts को और ढूंडा जाएगा कि क्या है matter से related चीजें, इसको हम कहते है discovery and inspection, इसको क्या कहते है, CPC में discovery and inspection, और आप देखेंगे CPC में discovery inspection कैसे होता है, interrogatories के थू, interrogatory का मतलब समझते हैं, सवाल जवाल, ज कि commission बेज़ते हैं, ऐसे witness जिनको बुलाए है नहीं जा सकता है, उनके लिए commission बेज़ते हैं, तो वहाँ भी party के पास अधिकार था कि interrogatories बेटो साथ में, cross examine करने के लिए, interrogatories बोले तो सवाल जवाल जबाब कर लिए, और facts को ढूंडना है, क्या है, कि its case related, क्या detailing उसमें जाना लाइक, section 30 देखिए, इस चीज की बात करेगा, और चान भी नोगी उस matter में, parties के examination से बात नहीं बनेगी, और भी चान भी नोगी, so section 30, विदर के लिए, section 30, और इसी के साथ, order भी, order 11 आपके पास है, इसके लिए, next content में चल रहा है, examination के बात, 11, discovery and inspection, अब जब ये सवाल-जबाब का सिलसिला चालू होगा ना, तो फिर कुछ ऐसी चीजा निकल के आएंगी, जो दोनों party मनती है, जैसे आपने मेरे एडियन सूट पाई किया, कि इन्होंने हमको बोला था, कि आप अगर, ये subscriber 25 के पहुचा दोगे, तो मैं पड़ा दूँ हाँ, और आप बोलोगे कि इन्होंने ब्रीच किया है, अब ये जो dispute है मेरे और आपके बीच, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़े होगे, जो हम दोनों मानते हैं, उसको कहते हैं, हम एडिमेट करते हैं, जैसे मैं ये हो सकता है, मैं ये माननूं कोट के, मैं य अइसा बोला था, लेकिन ये जो बता रहे हैं, ये गलत बता रहे हैं, मैंने 25 नहीं 30 बोले थे, हमारे वीच में एक अग्रिमेंट हुआ है, ये मैं मानता हूं, इस पैक को मैं अडिमेट करता हूं, गट मैंने ब्रीच नहीं किया, बात कुछ और हुई थी, या ये जो कह र जिन चीजों पर अगरी करती है, उसको क्या कहते हैं, एडमिशन कहते हैं, और ये एडमिशन आपको किदर मिलेंगे देखने को, तो वो मिलेंगे आपको ओडर बारा में, अगला ओडर देखिए, एडमिशन है, ओक हो सकता है न, कुछ चीज है मैं माननों, खुदी समय के अलावा कुछ नहीं है, तो इसलिए, कोड अपना तो समय बचा लेगा, तो ये जो एडमिशन हो गया है, इन पर फिर आगे बात करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है, जब मैं ये तो बात मैं मान रहा हूं है, कि हाँ मैंने ऐसा कुछ बोला है, हमारे बीच में एक अ ऐसी बातों पर आगे बढ़ेगा कौट, आप कौट को ये देखना है कि basic dispute है किस चीज़ पर, कौन से ऐसे issues हैं जिस पर आगे हमको decide करना है, कौछ issues तो settle है न, already हो गया न, कौछ issues तो, admission हो गया है, वो तो बात करतम होगी न, आप कौट ये कुशिश करेगा कि नहीं भाई, आगे की जो proceeding होगी, उन issues पर चलेगी, तो इसके बाद एक चीज़ आप पढ़ेंगे CPC में जिसको बोलते है, framing of issues या settlement of issues, इसको क्या बोलते है, settlement of issues, और issues कौन सी चीज़े बनती है, जो parties deny करे, एक allegiance करे, दूसरा deny करे, अगर मान लिए, तो दूसरी party न, मान लिया, वो तो admission होगे न, उसके क्यों बात करेंगे, तो अगला order देखिए, order 14, बीच में 13 भी है, उसके बारे में बात में बताऊँगा, अभी काहने के बीच में disturb मत करना की, यह भी छूट गया, वो सब मुझे ध्याने है, बात में बताऊँगा, settlement of issues होगा, देखा जाएगा कि किन बातों जिसको आप deny करना, यह होगे आपका order 14 इंदर, order 14, यह अब पूरा proper, क्योंकि देखिए, इसका भी framing of issues का भी purpose क्या है, point to point बात हो, फालतों की बात है ना हो proceeding में, जो काम की बात है, वो ही बात हो, उस proceeding में, इसलिए quote issue frame करता, purpose क्या है, issue frame करने का यह है, ताकि track पर है proceeding, ऐसा issues को समझाने के लिए, कि तुमको यह क्यों लाया है, क्या allegation है तुमारे उपर, उसी से proceeding का पूरा direction मनता है, जो charges frame की, उनी charges को तो proof करना है prosecution को, ऐसे इधर पर issues frame होते है, कि दोनों parties के बीच में actually विवाद है किस बात का, उन points को रख लगते हैं, that's called framing of issues, इसलिए एक order दिया है, कोर्ट ने अपना, हुगरा CPC का सार क्या है, कोर्ट के पास समय जादा नहीं है, ठीक, तो framing of issues हो जाएगी है, settlement of issue, एक order आप पढ़ेंगे यहाँ, अब जब यह framing होगे हो सकता है, यह भी हो कि कोर्ट को ऐसा लगए, कुछ ही नीन के बीच में, तो फालतो आ गाएंगे कोई विवाद है नहीं, सबस्टेंस में कुछ विवाद है नहीं, जबर जस्ती, तो ऐसे में क्या होता है, उसके लिए लिए लिखा हुआ है, order 15, disposal of the suit at the first hearing, तो क्या लिखा है इधर पे, disposal of suit, at first hearing, पहली hearing पर खतम कर देंगे, और उसमें भी आप देखेंगे, रूल एकात पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा, order 15, order 15 के content भी आपन चल रहे है, content में पहला rule देखें, parties not at issue, court को लगता है कि कोई issue है नहीं, इनके बीच में, फिर भी आगा है, तो पहली hearing में dispose of करा जा सकता है, यह बताएगा आप order 15, लेकिन अगर मान लिखेंगे, वाकर issues बनते यह जो settlement of issue आपने पढ़ा order 14 में, issues बनते हैं और लगता है कि हाँ आगे proceed करना है हमें, आगे बढ़ना है, अब क्या करेंगे भाई, अब आप अपनी बातों को प्रूफ करेंगे, प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, witness बुलाएंगे, parties तो आ गई, पहले हमने समन किसको ब अब जब issue बन गए है कि हाँ वाकई proceed करने लाया case है, आगे बढ़ना है, विबाद है actually, तो अब उसके judgment तक पहुचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, witnesses को examine करना पड़ेगा, और examine करने के लिए पहले बोलाना पड़ेगा, तो अगला order देखिए फिर, summoning and attendance of witness, अगल अगल, attendance of witness, यह किसकी attendance के अब अपन बात कर रहे हैं, किसको समन कर रहे हैं, witness को, defendant को अल्रीडी बुला चुके है, इनको बुलाएंगे अपन, इसके लिए आपको section भी मिल जाएंगे, section 31 देख लिए जए जए ज़रा content में, section 31 देख लिए और इसके लाब आप देखिए order 16 औ order 16 A B, कोई करती है, अगर प्रिजन प्रिजन में है तो उसको बुला लिए जाएगा, समन बेच की, तो आप order 16 की heading देखिए, summoning and attendance of witness, और 16 A है, attendance of witness, confined or detained in prison, जेल में है तो उसको किसे बुलाएंगे, और section 31 देख लिए इनको बुलाने की बात करता है, कहानी समझ में आ रही ह इशूस मिल रहे हैं, कोट को, प्रूसीड करने के लिए, अब बात होगे प्रूफ करने की, तो प्रूफ करने के लिए पहले witness लाओ, तो witness को पहले खॉल किया जाए ना, summon बेच की, फिर उसकी attendance हो, और इसके आगे आप बढ़े, अगर, तो भाई मान लिजीए, ये आते हैं Summoning and Attendance के बाद, witness आते हैं, तो फिर क्या होगा, आगे प्रूसीड करेंगे, hearing होगी, और examination होगा witness का, आगे क्या होगा, मान लिजीए, आते हैं, जिनको आपने बुलाया, witnesses आएंगे, और फिर क्या होगा, hearing होगी matter की, hearing and examination of witness, hearing and examination of witness, hearing and examination of witness, ये होगा फिर अब, कि ओडर एटीन ओडर एटीन देखिए और एग्जामिनेशन अब इस से रिलेटेड पूरे प्रोविशन इधर 18 में आपको मिल जाएंगे इनके एग्जामिनेशन से रिलेटेड अब एक बात और ध्यान रखना इधर जो मैंने आपको CRPC में भी बताई थी कि माल लेचे किसी कि मान लेचे मोदी जी को बलाना है ऐसा विटनेस मोपाल के कोट में तो पहले हेलिपेड की विवरस्था होती है वरकतुल्य उनिवस्टी के ग्राउंड में पहले हेलिकॉप्टर उतरता है फिर रोड बनाई जाती है कि वहां से लेके दसे रमेदान तक सिर्फ उत्ती कोट बलाने की बजाए आप यह करिए बैटर ऑप्शन है कमिशन इसू करती है यहीं से किसी कुछताच करके वापस आजा काम पतम इतना ताम जाम नहीं उपाएगा क्योंकि यह सब के लिए भी खर्चा पार्टी करना है वह कहाएगा सब जित्ते में तो गुलाउंगा उत लांस्ट में मैं आपको एक बार पूरा कंटेंट रिडाउट करके वह कनेक्शन भी बताऊंगा क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना अभी तो आप उस कहानी में सारी चीज़े समझ लेजे कि किस-किस चीज़ की आपको जरूरत पढ़ती है और यह सब जो लिखा है इतना प्रोविजन मिल जाएंगे इसके और सांती करिस्पॉंडिंग और सब्सक्राइब तो कमिशन समझ आएगा उसका टीटेल प्रोसीजर और सब्सक्राइब तो यह देख लिए जी अगर विटनेस को नहीं बुलाना या किसी व्यक्ति को नहीं बुलाना तो कमिशन इशू कर उससे भी काम चलेगा वापस आते हैं अपने कहानी पर कि भाई आप एग्जामिनेशन हो रहा है विटनेस का और आपको लेने हैं यह जो एविडेंस लिए जा रहे हैं जो भी चीज़ें कोड में पेश करी जा रही हैं कोड को क्या चाहिए काम की बात ऑथेंटिक बात फाल होता है क्या काम होता है तो आप कहीं फॉल्स इंफरमेशन लेने का मतलब जैसे आप आप से पूचा जाता है कहीं और अड्मिशन तो नहीं चल रहा है कुछ और तो नहीं चल रहा है सच बताएंगे कब जब एविडे पर लिए जाए तो उससे रिलेट प्रोविशन एक अब यह जो पूरा हो रहा है, कि हमने कहां से चालू किया, institution of suit से हमने चालू किया, suit institute हुआ, parties के बारे में देखा, फिर party आई तो देखा कि frame of suit होना चाहिए, कि properly frame होना चाहिए, फिर हमने defendant को बुलाया, समन करके, उनका examination किया, फिर witness बुलाए, पहले issues settle हुए, उसके बाद आपने witness बुला है, उनका examination आपने कर लिया, यह process समझ में आ रहा है, किदर जा रहा है, civil procedure में, क्यों यह सब लिखा हुआ, CPC में, सब काम की बात हैं, कुछ विजूल नहीं लिखा, सब वोई चीज़े हैं, जो आपको logically भी जो लगती होना चाहिए, यह वोई बात हैं सारी, अब यह सब हो गया, examination, examination होगा, अब court क्या करेगा, matter को decide करेगा, actually, तो अब क्या आएगा, इसके बाद, next, तो next में आएगा आपका judgment, अब यह सब, विटनेस, विटनेस, एग्जामिन हो गए आपके, बातें माते सारी सुन ली, तो आएगा क्या judgment and decree, मैंने decree आपको पहले ही बता दी, क्या difference है, judgment or decree के बीच, वो भी मैंने आपको बता दिया है, तो अब इसके बाद देखिए, judgment and decree, इसके लिए section, और दोनों मिलेगे, section मिलेगा 33 order 20, section देख लिए section 33 order 20, बात करता है judgment or decree की, अब इससे related provision, substantial part आपको 37 में मिलेगा, और उसका detailed version order 20 मिलेगा, judgment or decree, इसके बारे में पूरी कहानी है, आप देख सकते हैं, भी सुरूल है इसमें, judgment and decree, तो ये आपकी proceeding एक तरीके से end की तरफ आ रही है, institution of suit से end तर बीच में क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, वो मेरे खाल से आपके दिमाग में बैट रहा है, तब जब ये provision upon पढ़ना चालू करेंगे न, ये frame of suit जो order था, उसके अंदर के जो rules हैं, वो समझ में इसलिए नहीं आते, क्योंकि आपको यही नहीं बता कि वो frame of suit है, क्यों पढ़ा जा रहा है, अभी आप उस process में समझोगे, कि कहां था frame of suit, क्यों था purpose, तो आपको अंदर का rule खुद भी समझ में आ जाएगा, इसके बाद आप खुद भी पढ़ने की कोशिच करेंगे ना, तो आप 60% बातें समझ लेंगे, कि यह सब क्यों चल रहा है, तो कि वो chain समझ में आनी चाहिए, same as what CRPC, इसलिए मैंने CRPC में आपको बाता, पहले आप वो कहानी वाली चीज देखो, कि यह सब फिट किदर होता उस प्रोसेस में, तब अंदर की बात ज्यादा अच्छे से catch होगी आपको, वो correlation आपको समझ में आएगा, कि simultaneous क्या क्या चीज़ें चल रही है, चीक, तो भाई, judgment in degree हो गया, अब से लाए एक बात और समझना, अब मान लेजिए, जो हमारा case चल रहा है, आपने जो मेरे अगेंस सूट वाई किया है, कि इन्होंने बोला था कि mains भी पड़ा देंगे, मान लेजिए, judgment आया आपके favor में, मान लेजिए, judgment आया आपके favor में, या चलिए, थोड़ा सा benefit मुझे भी दीजिए, मान लेजिए, judgment मेरे favor में आया, कि ठीक है, ये फाल तो बात कर रहा है, बच्चे, कुछ नहीं था, आपने कोई ऐसा, मतलब उसमें जो भी decision हुआ, कि मुझे नहीं करना है, अब ये हो सकता है, कि मैं, भाई, खर्चा हुआ न, जिसके भी favor में आया, judgment, खर्चा तो हुआ दूनों पर्टी का, अब मैं कोट से कहूंगा, किसाथ देखो, एक तो इनको मैंने, इनको हम लोगोंने MP, ADPO के लिए पढ़ाया, इनको हमने UP का crash course करवाया, UP के मतलब ये तो सभी state के लिए important है, एक तो रात को 9 बजे मैं क्लास लूँ, ये साथ हुआ मेरे साथ, साथ मुझे इसका पैसा दिलवाई के, ये जो मेरा खर्चा हुआ है, जबर जस्तीन के चकर में, मुझे उसका पैसा दिलवाऊ, ये तो इनको बढ़ाया, और ओपर से ये उल्टा, केस और ये उल्टा, में भी कॉस्ट या कॉम्पनसेशन की बात है, कुछ जगाओं पर है, तो CRPC अगर आपने देखा है, तो आपको समझ में आया होगा, कहा है और क्या है, तो कॉस्ट के बारे में भी बात होगी इदर, प्रोसीडिंग में आप अननेसेसारी डिले कर रहा है, तो भी कॉस्ट लगाएगा, ऐसा प्रॉनिटेव मेशर भी, कि फाल्तुग एट्जन्मेंट ले रहा होगा, कोट का समय है, बहुत इंपोर्टन, आपने कोट का समय खराब किया है, उस पर भी कॉस्ट होगी, जैसे आप मैच में देखते हैं, क्रिकट में, जिसने डिले किया, उनकी मैच फीस में से पैसा लग जाता, देना पड़ता क्याप्टन को, बहुत पर से डिले करें, उस पर भी कॉस्ट, कॉस्ट से रिलेटेट प्रोविशन आपको मिल जाएंगे, सेक्शन 35 देख लिए इस ते रिलेटेट तो सेक्शन 35, 35 A, 35 B, यह देख लिएजे आप, तो कॉस्ट की बात करते हो, दिख जाएंगे यह प्रोविशन आपको, इसके लाब ओडर 20 A भी आप देख सकते हैं, और 20 A भी आपको कॉस्ट के बारे में बात करता हुआ दिख जाएगा, तो यह जो पूरे कॉस्ट की कहानी है, वे दर में जाएंगे, क्यों जज्ज्मेंट हो गया, ठीक है, जज्ज्मेंट समझ लिया हमने, आ गया जज्ज्मेंट किसी के फिवर में, लेकिन दूसरी पार्टी का जो आपने समय खराब करवाया है, जो एफ़र्ट और पैसा लगवाया है, उसमें एकाथ क्रेश कोर्स में और करवा देता, उत्ते वहां कोट ले गए मुझे, उसका पैसा लोगा है, जज्ज्मेंट आगया, ठीकरी आगया, जिक, एट्यूडिकेशन फॉर्मल लिख के भी दे दिया, आपको कि हाँ ऐसा होना है, अब लिक्री आगया, इसका मतलब यह थोड़ी ना, कि सामने वाली पार्टी वह फुल्फिल करी दे, आपके राइट को कोट ने तो रेकगनाईज कर दिया, दूसरी पार्टी के अगयंस, और दूसरी पार्टी का माल लिजे, उब्लिगेशन भी उन्होंने डिसाइड कर दे, जैसे मैंने वो कभजा करने वाला केस बताया, कि ये वह वक्ति है, जिसके घर पे किसी दूसरे ने कभजा कर लिया, Water chut, वह वक्ति कोड गया, जिसके घर पे कभजा हुआ था, अपने फेवर में डिकृ में बिक्री भी लिएा आया, यह हां, प포डेशन का राइट उसका है, यह तो आगया, एक्जिक्यूशन की प्रोसेडिंग के लिए जाएगा कि साफ भो खाली भी तो करवा तो आपने बोल तो दिया कि मेरे को रहने रहने का दिकार करवा हो तो कि माल लीजे आपने मुझसे डामेज ले लिया आप जीदगा एक केस में नहीं जरहें पर तो फिर आप को जाएंगे एक लिए वर्ड एप्लिकेशन देखेंगे जैसे सूट के लिए एक्जट्स ने काम आएंगे माले करदा सूट एंप्लिकेशन सब्समय आथा कि की अब आप जाएंगे आप के एकशिक्यूट कराने आपके और यह डिए लेकं जो उसको बोलते हैं execution तो आप क्या करवाईंगे उस डीक्री का आप करवाईंगे execution उस के लिए फिर आप लाट 24 काफी ज्यादा है 36 to 74 यह सब्सक्राइट और 21 भी आपको इसी से रिलेटेड में लेगा कि डिटेल प्रोविशन भी मिलेगा सब मिलेगा सेक्शन भी है काफी सारे और फिर वार्ट भी मिलेगा इस सब्सक्राइब आपको सेक्शन में समझ आया 36 के ओपर देखिया पार्ट का नाम क्या लिखा है और उसमें देखिए ज़रा 36 के ओपर पार्ट तू एक्जीक्शन वो सब्सक्राइट चौत्तर तक सारी वार्ट अब देखो जरा एक बर देख भी लेना अंदर कारेक्रम भी एक्जीक्शन कैसे होगा तो थोड़ा सिमिलर लगेगा अगर आपने सी रपीसी भी पढ़ रखा है तो एक्जीक्यूशन आपको पहले जन्रल बात बताईए फिर लिमेट ऑफ ताइम फॉर एक्जीक्यूशन करने को करने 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 और यह प्री में सवाल पूछा जाता है मतलब आप आपको आपको एसी कहानी सुना रहे हूं यह सब प्री के क्वेशन है अगर लिजय दस क्वेशन आया है तो यह बात समझ लिना कि आरटो उस्रोक्चर्श कलियर रहे देमां धीयर को यच्ज Connect पॉच्शन है यह स्ट्रोक्च्रिण अगर clear है ना कि क्या चीज प्रोसेस में किदर फिट हो रही है मैं बता रहा हूँ दस में से तीन सवाल तो इस पे बनते हैं आपके orders के number पूछे जाते हैं basic चीजे पूछे वो सब इस पे बन जाएंगे आपके सिर्फ अगर ये processing आपके समझ में आ गई और इससे ये subject आपके लिए easy हो जाएगा तो अगर आप ये समझेंगे कि 36 से 74 तक सब execution की तो बात चल रही है तो आप देखिए कि executing court क्या कर सकता है फिर procedure in execution में arrest detention दिख रहा होगा attachment दिख रहा है इंशूर कराने के लिए आप attachment कर देते हैं property sale कर देते हैं degree execute कराने के लिए property attach करके sale कर देंगे ये सब इदर पर मिल जाएगा आपको यह पूरा इसी से रिलेटेड और order 21 इस execution से रिलेटेड सारी बात करेगा कि कैसे execute होना है यह basic बात हैं जो आपको जाननी चाहिए CPC की इसके बाद हमने देखा कॉन करेगा तो पार्टी कॉन प्लिंटेफ कॉन डिफेंडेंट यह सब भी होगा उसके लिए एक order is separate parties to suit जो institution हो रहा है प्लिंटेफ कर रहा है कैसे कर रहा है प्लेंट से कर रहा है तो प्लेंट से रिलेटेड रूडर 7 में पूरे मिल जाएंगे फिर क्योंकि आप प्लेंट लेके हैं को यह इंशार करेगा कि यह सूट पूरा comprehensive है कि नहीं इसमें सारी बातें डिसाइड हो जाएं उसके बाद वो written statement भी defendant अपना पक्षिया से रखेगा through written statement, appearance और उसका consequence उसका respective order, फिर examination होगा parties का order 10 के अंदर, उसके बाद discovery inspection जानने के लिए matter को और वो सारी कहानी, फिर admissions हो जाएंगे को जैसी बात ने जो दोनों party माल लेंगी तो उस पर issue frame नहीं होगा, आगे बात नहीं और जिन पर contradictory opinion होगा, एक व्यक्ति एलीश कर रहा है, दूसरा deny कर रहा है, वो issue बन जाएंगे, उसके process आपको order 14 में मिलेगा, और अगर कुछ नहीं मिला parties के बीच तो disposal हो सकता है, फिर हमने देखा, witness बुलाएंगे, अगर आगे बढ़ना है proceeding में, तो witness बुलाएंगे उनके attendance, फिर उनकी, उनका examination होगा, और उसी से related अपने commission भी देख लिया, फिर examination कैसे कर सकते हैं, और फिर effort पर चीज़ें उनसे ली जाएंगे, अगर आपको ensure करना है कि true information ही आए तो, फिर judgment आएगा, decree आएगी, और cost भी लिवाए करी जा सकती है, और execution होगा, इसके बीच में भी क arrest and attachment before judgment, वो भी देखिये जरा, that is also important in this story, इसका अनिका ही पार्ट है वो भी, 38, order 38 देखिये, 38 है तन्बिर, Arrest and attachment before judgment, judgment के पहले ही, breach proceeding में, arrest हो रहा है, क्यों हो सकता ऐसा, माल लीजिये, आपने मेरे साथ agreement किया था, कि आप मुझे अपना mobile phone देंगे 10,000 रुपे में, आप मैं proceeding तो फाइल कर रहा हूं, court में जाके, आपने breach कर दिया, आपने बाद में phone देने से मना कर दिया, मुझे तो मैं suit तो फाइल करूंगा, लेकिन मुझे य अन्देशा है, कि मुझे चाहिए specific performance, मैं court में जाके आपको करना चाहता हूं, कि आप फोन मुझे दे, आप मुझे य अन्देशा है, कि आप फोन ही गयाप कर देंगे, जब तक उस suit का judgment आएगा, तब तक आप फोन ही गयाप कर सकते हैं, ऐसा भी आप कर सकते हैं, अगर ऐसी समभावना है, court को जाके में यह satisfy करतू हूं, कि साहब हो सक करता है, defendant भाग जाए, या जो subject matter है, या उसी को destroy कर दे, जब तक आप judgment सुनाएंगे, जब तक वो चीजी नहीं बचेगी इसकी बात है, तो ऐसे में court क्या करेगा, या तो arrest करवा देगा, या अटेचमेंट धाला देगा, यह का हो रहा है, judgment के पहले, execution में भी यह सब होगा, एक चीज़ आपने यह भी देखी, कि decree को execute करने के लिए भी यह सब होगा, arrest और attachment, लेकिन हो सकता उसके पहले यह संभाव ना हो, कि वो जो defendant है, वो सब guide up करने पर आप तो रहा है वो तो, कि property नहीं रहेगी, तो फिर काईगा suit, क्या देगे, ऐसा भी हो सकता है, या आप भा final judgment नहीं हो रहा quote का, तब तक उस property की देख भाल हो नहीं है, मालेजे, वो कौन करेगा, तो उसके लिए एक वक्ती है, CRPC में जिसको कहते है, receiver, इस से related भी provision मिलेंगे, receiver से related, subject matter को समालने के लिए होता है, यह basically, receiver, appointment of receiver, order 40 इसकी बात करता है, इसकी बात कौन करता है, इसकी बा जब तक judgment पहुंचे, quote, जब तक कारे करम बचा तो रहा है, पता चला पहले ही ने पढ़ गया सब, तो उसको appoint कर दिया जाता है, इन सब कामों के लिए basically, बाकि है बहुत सार, detail बहुत है, जैसा मैंने आपको कहा कि यह जो चीज़े मैं आपको इतने brief में बता रहा हूं, मैंने आपको याद होगा, इस crash course में एक class में investigation कराया, 154 से लेके, 167 सब, foundation के class में जब उस पे बात होती है, तो वो जाता है, दो दिन सिर्फ 167, मेरे को दो गंटे की दो class लगती हैं, सिर्फ और सिर्फ 167, क्योंकि उसके अंदर और intricacies हैं, जो जानने लायक हैं आपके करने के लिए और exam crack करने के बात काम करने के लिए, तो उसका approach वो है, उसका purpose अलग है, यह वहाँ वैसे बात है, crash course का purpose बिल्कुल अलग है, और ऐसे ही जब MPADPO का चल रहा था crash course, तो वहाँ दो class और तीन class में भी खतम हुआ है, तो अभी जो हमारा purpose है, वो prelims है, लेकिन यक और जैसा मैंने आपको बताया कि यह जो receiver हो गया, इसके अलावा temporary injunction से related भी chapter आपको यहाँ मिलेगा, पूरा एक order मिलेगा, उसको भी देखी आप, तरह order 39 की heading देखी आपने bear act में, temporary injunction and interlocutory order, यह ऐसी ही चीज़ों के लिए है, कि temporary injunction और interlocutory order भी इनी चीज़ों के लिए है basically, कि जब तक suit cut decision होगा, तब तक तो साफ काम भी खराब हो जाएगा, अभी पहले कुछ तो आप करवाओ, कुछ तो relief दिलवाईए, तो interlocutory order उनी को कहते हैं, जो proceeding के बीच में दे दिये जाते है, injunction, कुछ करने या ना करने का order, पता चला party subject matter ही डिस्ट्रा करने को उता हम CPC, इसके लाबा कुछ नहीं है, जो आपने अभी common sense से यह बातने समझे कि इसके बाद यह होना चाहिए, इसके बाद यह और इसमें यह होना चाहिए, बस यह है पूरा CPC हो गया, कुछ दो चार बाते हैं और बची हैं, वो मैं लग से बता देता हूँ आपको, ज्यादा अब आपको वो रूल का मतलब, अब आप इन ओडर्स के रूल पढ़ेंगे तो आपके जहन में जाएगा कि यह चल गया रहा है, पहले हमें उस ओडर का प्रोसेस में फिट नहीं हो रहा, कहां से यह बीच में आ गया, इसलिए प्रोब्लम होती है, इसकी language भीज है, CPC की language उ इसी में प्रोब्लम है, चलिए, अब जरा content एक बार फिर निकाल लिए, एक बार मैं brief में आपको वो चीज़ें बता दूँ जो इस story में नहीं आई है, कुछ और additional बात नहीं है, उसको समझ लेते हैं, तो रंट CPC का content निकाल लीजे जरा, तो एक एक करके मैं आपको वो क्यों करेंगे CPC, actually अब उसके बाद, आज अपन माहूल बना रहे थे, जैसे आप बनाते हैं, जो टीशेरी की तयारी कमा होगे, कि पहले खरीद के लाएंगे डिगलॉट वाला, इंगलिश वाला है तो पढ़ेंगे नहीं, पहले डिगलॉट खरीद के लाएंगे, फिर कॉ पहले जाट की जरुवरत है, तो फिर पढ़ूँगा, फिर चार्ट बना हुआ पहले, रूम में जसाब की फोटो लगा हुआ, तो माहूल यादा बनता है, पढ़ाई कम होती है, तो आज माहूल था जीपीज, आज पढ़ाई नहीं थी जीपीज, आज माहूल था जीपीज और उससे रिलेटेड एक पिक्यूनेरी मैंने आपको अल्रडी स्टोरी में समझा दिया, सेक्शन सेक्स, उसके बाद पार्ट बन देखिए, सूटस इन जनरल में, जूरिस्डिक्शन वाली बात, नौ से पच्चीस इस कहानी में आगया पूरा, वो मैंना आपको उसका सिग मैटर को समझने के लिए, that's how it is. इसके बाद देखिए, next subheading, judgment and degree, तो आपके समझ में आगे, end में आगा judgment, section 33 उसकी बात करता है, interest, कि बाई, जो पैसा इसमें है, उसके interest भी दिलाया जाएगा, इस प्रोसीडिंग में जो पैसा इन्वालवे, cost है, माली जे डिक्री आई, क कि हाँ, आपको इसको इतना पैसा दें, जो भी interest भन रव भी दिलवाया जाएगा, फिर cost की बाद भी मैंने आपको बता दी, क्योंकि आपने किसी party को unnecessary सता के court ले आए हो आप उसे, और जब आप उसे unnecessary court ले आए हो, तो फिर आपको पैसे देने पढ़ेंगे दूसरी party को, judgment क के बाद, cost होता हूँ, उसके बाद part 2 देखी execution, यह पूरा execution से related है, जो मैं आपको इसी story में समझा चुका हूँ, दोबारा जानी की जरूरत नहीं है, part 3 देखिए, incidental proceeding commissions, इसके बारे मैं मैं आपको बता चुका हूँ, already story में, commissions का क्या role है, फिर आते हैं अपन, next part पे suits in particular case, यह different बात है, जो इस story में नहीं हाई है, तो इसका भी brief समझ लीजे, heading पड़ी है, suits by or against the government or public officers in their official capacity, अब यह किसके against suit की बात कर रहे है, सरकार और public officers, सरकारी लोगों के against, उचे उन्होंने official discharge of duty में, क्योंकि उनके लिए special provision मनाना पड़ेगा, अब यहाँ बी simple बात है, जो सर सरकारी करमचारी से हर आदमी deal कर रहा है, वो बता चला काम चोड़के वो भाई, कोटी अटेंड कर रहा है, इसलिए उस पर थोड़े safe guards है, उनका procedure थोड़ा सा, कुछ उनके लिए special चीजें बता ही गई है उनसे लिए, ताकि वो अपना काम भी कर पाई, सिरफ court में जाके case इसलिए special provision उनके regarding दिये गए है, तब से पहले उनके लिए, उसके बाद नीचे आप interpreter भी देखेंगे, this is very important, section 88 के उपर जो heading लेकी interpreter, वो सब बताऊंगा मैं आपको, अभी जब अपन पढ़ना चालू करेंगे CPC, तो याद तो करी लेंगे provision, समझेंगे भी है क्या interpreter, कौन ह क्या है, पूरा समझाऊंगा हिंदी में आपको, उसके बाद देखें, part 5, special proceeding, ये भी additional चीज़ है, जो स्टोरी में cover नहीं हुई है, special proceeding में आप देखें, arbitration, fundal वो ही है, court को अपना समय बचाना है, दो लोग dispute लेके आए, court बोलता है, ऐसा करो बाहर ने पढ़ लो, mediation देख जो कि बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, वो बैटके दिन वर इसमें लगी हैं, क्या है, judge बन्ने का सही तरीका, कैसे करें, judicery की तैयारी, कर नहीं तो पर कहां से बटेंडेंच होगा? इसलिए court ने ये, बना लिए, अपने लिए, को पर court भी कहता, भार इधर मोइदर वहां पस वेसी वाट था है, जो थोड़ बात बनगा है, वो यह उते हैं, इसलिए इस तरीके के प्रोविजन्स भी आपको मिलेंगे यहां, और कुछ स्पेशल पॉब्लिक नूसें से रिलेटेड इसमें सेक्शन्स मिलेंगे आपके, इसके बाद निक्स पार्ट पर आईए, यहां कुछ बेसिक बातें और मिलींगी, जिसे वो मने कहा न, अठाचमेंट, अरेस्ट, जो ओर्डर में आपने देख लिया, तिूरिंग जजमेंट जज्मेंट के पहले, जजमेंट के पहले, जो अपने देखा, अरेस्ट, अठेचमेंट उसे लिएट, इसके बाद देख आपनने हर किसमें ऐसे अपील इदर पर भी पढ़ना है तो इसे स्टोरी में भी वह चीज आई थी अपील और यहां आप देफ लिजे सेक्शन दिये हैं 96 से लेके 112 अपील से रिलेटेड और और अब यह चीज आपको मिल जाएगी उसके बाद देखिए नेक्स पार रेफरें इस कहानी में नहीं था क्योंकि यह सब्तार करम के साथ यह भी है कि होने के बाद अपील तो एक option है एक तो execution है एक अपील है उसके अलावा यह सब भी है reference review revision भी है उसके बाद next part देखिए special provision relating to the high court not being the court of a judicial commissioner high court इसके बाद last rule making power बताया कि किस किस के पास right है कि कौन amend कर सकता कौन रूल बनाएगा वो सारी बाते हैं पन पढ़ेंगे कल थोड़ा बहुत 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 जादा प्री के लिए important नहीं है यह सब यह वाले आखरी के पार्ट मिसलेनियस में कुछ बेसिक बाते ह इसके बाद आप देखिए orders पे आई है तो orders में order 1 हमने story में cover कर लिया पार्टी स्टूरी में cover कर लिया order 3 देखिए जिसको मैंने उस story में cover अब जब आप हमने parties की बात कर ली plaintiff defendant तो उनकी वेहाफ में प्लीडर आई है उससे related यह order separately दिया हुआ है जरली रूल बढ़ते हैं प्री में सिफ order का नंबर पुछा जाता और बहुत बार प्री में पुछा जाता है order 3 में क्या है जर्ट प्लीड दिया और फॉर स्टोरी में आ गया फाइव उसकी ज़रूरत नहीं है अब देखे शिक्स हमने प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट की बात करी कि प्लेंट 7 में दिया है इन दोनों को ही इसमें अगर अवेंटमेंट करना है तो क्या होगा वह सकता है क्या इन सबसे इस प्लेडिंग से ज़रूर बाते हैं वह आपको मिलेंगी order 6 में और उसके बाद स्पेसिटिक में लेगा क्योंकि प्लेडिंग मतलब दोनों प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट ज़रूर बाते सीथे 14 पर कहते है 13 देखिए production impounding and return of document जो document code के सामने produce होंगे वो कैसे होंगे और उनकी impounding code जब भी कर सकता है रोल बोल से प्रीमे क्वेश्चन नहीं आते सिर्फ order number याद रखना आपको स्टोरी में भी नहीं आया वह उसके बाद आएगा आपका order 14 वह स्टोरी में आगया आप समझ गया है उसको क्या है वह इसके बाद 17 एजन की बात करता है इसमें भी अंदर से क्वेश्चन नहीं आते हैं जब प्रोसेडिंग चल रही है तो रोज तो होगी एजन भी होगा प्रोसेडिंग्स होती है उससे रिलेटर बातें आपको इस order में मिल जाएंगी फिर अगला order तो hearing of the suit and examination of witness यह मैं आपको पूरा बता दिया along with rules उसके बाद effort है तो effort पर कैसे चीजन ली जाएंगी मैंने आपको बता दिया क्या purpose effort का authenticity बढ़ाना basic purpose information का इसलिए effort के form में मांग ली जाती है वो चीज़ें आपसे फिर judgment and decree यह पूरा मैंने आपको आरड़ी बता दिया कोस्ट के बारे आपको बता दिया क्या purpose है क्या है वो पूरा यहां दिया हुआ है उसके बाद execution दिया है which proceeding में क्या करेंगे फिर कैसे कंटी में हो यह सारी बाते भी आपको मिलेंगी अब आप CPC लिखने वाले का जरा आप वो देखिए perception क्या है इस order का नाम देखिए death या तो आप मर जाएं या तो आप insolvent हो जाएं insolvency या आपकी शादी हो जाए बतलब चिया बड़ी है इसको पढ़के लग रहा तीनों एकी बात हैं तो निपढ़ जाईए इसका इंपाक्ट अला गया उसके बारे मात करें जब आपन पढ़ेंगे इसके बारे मात करें इसके बात देखिए निक्स्ट और 23 विड्रॉल इन अजस्मेंट अब जब आपने सूट फाइल कर दिया हो स करतो दिया था लेकिन बाद में लगा कि नहीं आए ठीक-टाक रखती है पढ़ाया तो था ही इनने चोड़ दो रहन दो तो विड्रॉ करना आपको वो प्रोसीजर इतर मिल जाएगा इसके बाद आगले जो कुछ ओडर से वह बहुत इंपोर्टन नहीं है जैसे निक्स्ट प्रोसीजर इंपोर्टन नहीं है इसके बाद में आपको बताऊंगा इसके बारे में इसके बारे में इसके बाद नेक्स्ट अब जो ओडर स्टार्ट हो रहे हैं 27 onwards इन में order number के question बूचे जाते है कि किस order में क्या है ये specific क्योंकि कुछ nature of suits कुछ specific suits की बात है उन में क्या special चीज होगी जैसे इसमें देखिया आप 27 में suits by or against the government or public officers वो ही मैंना section में भी बताया उनके लिए कुछ special provision अगला order देखिये suits involving a substantial question of law जहां question of law decide होना है उसमें कैसे ह होगा अगला order देखिये suits by or against military or naval men उनके लिए अलग provision बना दिया defense वालों के लिए फिर आगे suits by or against corporations उनके against कैसे होगा suit next order में suit by or against firm and persons carrying on business in name other than their own firms के नाम में जो काम हो रहा है उसके अगर suit file होगा तो क्या procedure अपनाया जाएगा ये specific चीज है generally exam में आती ही नहीं है इसलिए त इसके बाद next order देखिये suits by or against trustees ये भी similar उसी तरी के special provision इसके बाद suits by or against minor ये बहुत important है pre के लिए अब party अगर minor है unsound mind किया तो उनके बहाफ पर obviously बात है कोई और करेगा क्योंकि वो तो competent नहीं है तो उस बारे में पूरा provision इदर दिया है और ये order काफी important है जो हमारी story में नही है ये बहुत important है 32 suits by or against minor and person of unsound mind इसको अपन पढ़ेंगे परी के लिए भी इसके बाद suits relating to matters concerning the family family matters में किस तरीके से क्या special चीज़े होंगी वो बताई हूँ है बढ़ एक्जाम में नहीं आती suits by indigent person बहुत important एगला order 33 बहुत important suits by indigent मतला जिसके पैसे ही नहीं है गरीब पैसे लिए इसके पास वो कैसे है क्योंकि भाई सूट फाइल करोंगे कॉस्ट देनी पड़ेगी वो सारी बाते हैं फीस कोड़ फीस तो देनी पड़ती अब आपके पास वही पैसे नहीं है तो से प्रोविजन इसके बाद next order देखिए suits relating to mortgages of imovable property imovable property का अगर mortgage हुआ है तो व स्टोरी में नहीं है जो जनरल थी हमने जो थीम बनाई CPC के जो स्टोरी बनाई वह जनरल बातों पर बनाए जनरल सूट कैसा हुआ है इसलिए वो स्टोरी में नहीं है एक्जाम के लिए जो relevant होगा वो मैं आपको class में बताऊंगा इसके बाद special case summary procedure यह भी अलग चीज है summary procedure आप जानते है CRPC में भी आपने पड़ा है कि ब्रीफ में कैसे निप्टाया जाएगा उसके बाद अगला order हमारी स्टोरी माया था arrest and attachment before judgment परपस वरपस सब मैं आपको बता दिया उसके बाद अगला temporary injunction interlocutory order यह भी मैं आपको बता दिया होता क्या appointment of receiver के बारे में मैं आपक अपील से related order appeal from original decree that is 41 उसके बाद appeals from appellate decrees, appeals from orders, appeal by indigent, appeal के अलग अलग variation है बहुत जादा important नहीं है फिर reference, review, revision, the section में दिया है, substantial part, उसी के corresponding orders and that's how CPC comes to an end, यह हो गया CPC घतम आपका, अब I hope this class के बाद आपके दिमाग में structuring बाट गई है CPC कि यह जो इतने सारे section, इतने सारे अब जो हम पढ़ेंगे, CPC को पढ़ने की न, अलग-अलग approaches है, और यह approach कौन सी होगी, यह depends करता है कि किस purpose के लिए अपन पढ़ रहे हैं, जैसा मैंने आपको कहा था, कि अभी यह जो purpose है, इस crash course का, वो है आपके prelims examination, प्री निकालना है अपने को, तो इस crash course में अपन उस approach से पढ़ेंगे, जब इसी subject को हम foundation batch में पढ़ते हैं, जहां हमरे पास समय जादा होता है, और पहली बार अपन चीज़ों को समझ रहे हैं, और detail में means के हिसाब से, interview हर चीज के हिसाब से, आपको पूरे judiciary के तीनों stages को consider करते हुए foundation batch होता है, तो उधर अपन अलग तरीके से पढ़ते हैं, वहां हम एक topic उठाते हैं, उससे related order, उससे related section पढ़ते हैं, और random इदर उधर से topic उठाके पढ़ा जाता है उसे, हम order से पढ़ना शुरू करेंगे, order के बीच में जो भी corresponding sections उसके दिये हुए हैं, उनको हम देख लेंगे, क्योंकि sections में additional बातें भी बहुत सारी हैं, जैसे rest judicator है, rest subject है, उसको अभी निलाएंगे, पहले एक बार थोड़ा सा simplified तरीके से CPC का थोड़ा सा process समझ लें, उसके बाद वो topic अपन उठाएंगे, अब इस process में भी बहुत सारे technical term CPC के हैं, जो आपके समझ में नहीं आते हैं, जैसे आज के लिए, जो मैंने आज को थोड़ा बहुत पहले भी दिया है, जो बची-पुची कसार है, वो समझाऊंगा, लेकिन इस भी जो technical term है, वो जलू समझेंगे, जैसे order 1 से order 7 की class में पढ़ना है, तो इसमें आप term देखेंगे, necessary party एक term आता है, proper party एक term, जो बेरेक में नहीं मिलेगा, लेकिन use होता है, इनी concepts, जो आज पार्ट हम पढ़ने जा रहे है, इसी से related हो term, necessary party और proper party, इसी के साथ आपने देखा होगा, pro pharma defendant एक term आपने सुना होगा, यह कुछ अधरंगी जो शब्दावली है, CPC की यह जाधा परेशान करती है, तो कोशिश करेंगे, with the help of examples, इनको अपन clear करते हुए च indicating under the same title का क्या मतलब है, तो जो terminology ऐसी use हो रहे है, जिसको समझना चाहिए, जो आपको आना चाहिए, उसको मैं cover साथ-साथ करता जाओंगा, उस particular portion में, जहां वो fall कर रहा है, जैसे degree विकरी पालेंगे, तो preliminary degree क्या है, partly preliminary, partly final क्या है, यह सारी बातें भी हम साथ-साथ करते चले तो baret निकाल लेजे, and we are starting with order 1, sequence में उसी में चलेंगे, जो मैंने आपको कहानी बताई थी, उसकी sequence थोड़ी different थी, order 4 से मैंने बात करना चालू किया था, कि एक suit institute होता है, institution of suit से, क्योंकि वो आपको समझाना था, इस subject का structure, अभी जैसा मैंने कहा, अपने को pre के लिए CPC का baret में भी बताया, कि order 1 का purpose क्या है, या क्या है order 1, तो parties to suit की बात करता है, क्योंकि भाई, एक suit institute होना है, अगर court में, तो एक तो यह चीज़ विटर्माइन होनी है, कि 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 कोट में ये suit institute होना चाहिए, आपको ये समझना है, एक तो, दूसरा ये समझना है, कि वो parties कौन है, जो suit institute करेंगी, जो institute करता, उसको plaintiff बोलते हैं, जिसके against suit institute होता है, उसको defendant बोलते हैं, ये मैं आपको कल बता चुका हूँ, कल के lecture में, तो अब इसने related क्या rules है, वो इस order में दिये हैं, कि parties, कब parties join हो सकती है, कितने plaintiff, या कौन वो लोग है, जिनने as a co-plintiff add किया जा सकता है, के बारे में, ये order one बात करता है, जो कि है parties to suit, इसका rule one देखिए सबसे पहले, who may be joined as plaintiffs, all persons may be joined in one suit as plaintiffs, where any right to relief in respect of or arising out of the same act or transaction or series of acts or transaction is at least to exist in such persons, whether jointly, severally or alternatively, तो ऐसे लोग जो same act से related हैं, उससे connected हैं, और उनका connection कैसा है, jointly, severally or alternatively, ये तीन term आप use कर लीजिए, underline कर लीजिए, इससे related भी prelims में questions पूछे जाते हैं, कि भाई, जो cause of action है, उससे लोग किस तरीके से connected हैं, तो ये आपको आगे भी देखने को मिलेगा अभी, defendant के connectivity की बाता है, कि वहाँ ये term आएंगे, jointly, severally or alternatively, तो अब मुझे लग जा सकता है, आप कर सकते, जाहें तो same उसमें लाया जा सकता है, खल की जो class मैंने आपके साथ करी थी, जिसमें CPC का basic intro था, उसमें एक बात हमने समझी, सारे provision पढ़ने के बाल, कि पूरा जो purpose है CPC का, जो सारे provisions इसके बनाए गए हैं, उसमें एक basic purpose या एक basic outline जरूर है, वो पास जाधा time नहीं है, इसलिए वो कोशिश करेगा, जितना comprehensive suit हो जाए उतना अच्छा, जो जो party एक सांथ आ सकती, उनको एक सांथ ले आईए, इसलिए parties to suit में भी इस सब की बात करी गई है, सबसे पहले rule 1 में कौन-कौन join हो सकता है as plaintiff, तो जर आप देखिए, यहाँ यही पर वो सारी चीज़ें आती है, necessary party कौन है, proper party कौन है, यह जो लिखा हुआ है term jointly, severally और alternatively इसका क्या मतलब है, तो इस चीज़ को जरा एक example से समझ लेते हैं, देखिए, मैं आपको necessary party भी बता देता हूँ, proper party भी इसी में बता देता हूँ, और साथ मैं मैं आपको बता यह jointly और severally के बीच का भी difference, जैसे माल लेजिए, एक घर है, यह एक घर है, और यहाँ पे दो भाई रहते हैं, इस घर के joint owners हैं, दो, A and B, they are the joint owners, they own the property jointly, चीक, यह दोनों इस घर में रहते हैं, अब एक व्यक्ति है C, एक person है C, और यह C आके इन दोनों भाईयों को disposes कर देत है इस property से, यहाँ से possession से बाहर करके खुद possession हतिया लिता है इस property की, am they were the joint donors of the property, चीक, अब जब इस C ने इनको disposes कर दिया, यहाँ से possession हतिया ली है, तो एक cause of action आया, A और B के पास, yes or no, cause of action आप समझते हैं, legal right की existence और उस right का violation, तो A और B के पास legal right था, possession था, because they are the joint donors, और C न बताये क्या A और B, as a plaintiff, join हो सकते हैं, एक suit में, yes or no, A और B, अगर C के अगे suit file कर रहे हैं, court में जाके possession का, तो क्या join हो सकते है, the answer is yes, और यह कैसे, इनका connection कैसे है, cause of action के साथ, they are jointly interested into that, जो relief मांगा जा रहा है, जो rule 1 में लिखा है, any right to relief in respect of, जो relief मांगा जा रहा है, जो right to relief है, court से जो आप relief मांगने जा रहा है, possession का, कि जाब हमारी possession वापस दिलाए, उसमें ये लोग कैसे connected है, jointly, because they are the joint owners of the property, अब इन दोनों को join किया जा सकता है, as a plaintiff, यहां ये बात समझे है, कि इन दोनों को join किया ही जाना चाहिए, as a plaintiff, current समझे है क्यों, अगर मान लीजिए, अब इसमें ये B कहता है, दोनों भाई, थे, B कहता है, यार भाई, देख मेरे को लफड़े में नहीं पढ़ना, ये काईदे कानून के, ठीक यार, उसने हतिया लिया, दमदार व्यक्ति है, रहन देता हूँ, मैं मेरे को कोई मतलम नहीं है, मैं तो जा रहा हूँ कहीं, और गती है, ये कहता है, नहीं भाई, मैं तो जाँँगा कोट, और मैं तो लूँगा अपनी प्रापरिटी, चीक, अब A जब कोट जाएगा as a plaintiff, तो A क्या करेगा, A will file a suit against C, A plaintiff है, C is the defendant, चीक, अब जब ये suit लेके A जाएगा, तो एक बात ये समझेए, अगर इस suit का judgment जो आ आता है, तो A को possession दिला दी जाएगी इस घर की, yes or no, अब जब A को possession मिल जाएगी ये suit जीतने के बाद, क्या ये matter conclusively determined हो गया, कि हाँ आप A यहाँ रहना चालू कर दे, क्या ये conclusively determined हो सकता है, ये matter, yes or no, या इसमें ये possibility है, कि ये जो B है, ये बाद में आके लफडा कर सकता ह B बाद में आके लफडा कर सकता है, कि साब हम भी तो थे, ठीक है, आपने C के against, आपने judgment दिया है, कि C की possession नहीं रहेगी, A की रहेगी वो ठीक है, लेकिन हम दोनों joint donor है ना, अब एक संभावना ये भी तो है, कि मानलो A ने ले ले ली possession, court के through, तो B बाद में फिर court जाएगा साब, C ने तो disposes हम दोनों को कर रहा था ना, और हम दोनों joint donors ने, दोनों का right है उस property में, आपने तो एक को दिलबा दिया घर, अब में कहां जाओ, और बाद में अगर ये court जाता है, तो फिर multiplicity बढ़ेगी court की, yes or no, इसका रहना ज़रूरी है, conclusively determined ही ही नहीं हो पाएगा र या, तो conclusively determined नहीं किया जा सकता उस suit को, ऐसी party को कहते है, necessary party, ऐसी party को क्या कहते है, necessary party कहते है, जिसका suit में होना ज़रूरी है, उस suit के proper decision के लिए, इसको कहते है, necessary party, अब इसलिए क्या होगा, कि A, अब एक बात और समझ लिए ना, जो terminology मैंने use करी थी, A जब suit file करने जाएग C के against, तो फिर भाया, ये भी होगा, कि या, ये जो B है, A को भी पता है, कि अभी मैं suit file करके ले लूँगा position, B बाद में लफडा करेगा, तो B क्या करेगा, एसे case में, sorry, A क्या करेगा, because B is a necessary party, क्योंकि हो भी joint donor है, तो A को, ये रहेगा कि अगर मैं ले लूँगा तो बाद लेकिन वो उसके सां Act Plentive की तरह आडर मही हुआ है, तो क्या किया जाता है, कि A जो है, वो B को suit में add कर देगा as a defendant, A क्या करेगा? B को suit में add कर देगा as a defendant, जबकि A जो right claim कर रहा है, वो B के against नहीं कर रहा है, वो C के against कर रहा है, वी के अगेंज राइट क्लेम नहीं कर रहा है इदर लेकिन क्योंकि वो ऐसी party है जिसका होना इस suit में जरूरी है इसलिए उसने वी को भी क्योंकि वो साथ plaintiff की तरह आ जाता तो ठीक हो जाता लेकिन इदर नहीं आया इसलिए वो उसको party तो बनाना ज़रूरी है, ताकि जो suit का judgment आए, वो एकदम proper आए, सबके interest determine हो जाए, जितनी related party है, जो बाद में लफडा कर सकती है, सबका एक बार में judgment आ जाए, सबके regarding, सबके right decide हो जाए, इसलिए ये A क्या करेगा, ऐसी necessary party को बनाना पड़ेगा आपको party उसे, क्योंकि जब A, B को as a pro farma defendant लेके आएगा, फिर जब court के सामने ये matter आएगा, कि B इसमें party क्यों है, ऐसे पूछेंगे भईया, तुम्हारा कौन से right की बात हो रही है, B के again, तब A जब कहानी बताएगा, कि साब इसको बोला था ही, तो necessary party आनी रहा था, इसलिए बोलाना ज़रूरी है क्योंकि conclusively determined हो पाए suit, ऐसे case में court क्या करेगा, इसको उठा के plaintiff की तरह add कर देगा, इसको उठा के इधार add कर देगा, इसको कहते हैं transposition या transmigration of party, इसको क्या कहते है, transposition या transmigration of party, क्योंकि pro pharma defendant हमने उसको बनाया था, because he was also a necessary party, ताकि suit conclusively determined हो पाए, और फिर court ने उठा के, because he is not fit as a defendant, इसको इधार बना दिया जाएगा, for plaintiff, so that's the whole story around this, यह है आपका pro pharma defendant, जिसको जबर जस्ती suit में बनाया गया है, because he is a necessary party, चीक, अब देखिए, जो हम rule 1 में पढ़ रहे थे, जो हम rule 1 में पढ़ रहे थे, कि यह जो jointly, severally or alternatively क्या है, अब severally का मतलब समझे, यह jointly, because they are joint owners of the property, they are our joint interest in the property, severally कैसे होगा, उसके लिए समझे, जैसे मान लेजिए, अभी तो यह दोनों भाई, A और B एक property में, एक घर में, यह घर है, इसमें, A और B दोनों रह रहे थे, देवर्दी, joint owners of the property, थोड़े समय बाद, इन दोनों की शादी हो जाती है, और इसके बाद, य पहले तो देवर्दी, joint owners of the property, लेकिन थोड़े समय बाद, इन दोनों की हो जाती है, शादी, और उसके बाद, इस property का हो जाता है, बटवारा, यह जो दो फ्लोर का घर है, यह डिवाइड हो गया, partition हो गया, in favor of both the parties, A और B के बीच, और क्योंकि, A की जो वाइफ थी, उसको पसंद था, इसलिए उनने ले लिया ground floor, B की जो वाइफ है, उसको पसंद है, balcony, इसलिए उसने ले लिया first floor, उपर वाला, यह उनकी वाइफ की पसंद थी, इसलिए इस तरीके से गरीबोंने partition कराया, इन से तो किसी ने पूचा ही नहीं कि तो मैं क्या पसंद है, पहले दोनो वाइफ बड़े माजे से रह रहे थे, फिर हुई शाहदी, फिर हुआ partition दोनों की property का, और आस पर the preference of their wife, उनने partition करवाया, क्योंकि इसकी वाइफ को garden पसंद है, और उसकी वाइफ को balcony, इसलिए हो गया दोनों का partition, अब जब property का partition हो चुका है, इसके बाद मान लीजिए अग अब यह partitioned property है, बट same है, immovable property same है, बट it is partitioned, यहाँ पर एक वेक्ती आता है C, और same काम करता है, इन दोनों को भगा देता है, बटा अब न रहेगी, बाल कानी न रहेगा garden, दोनों निकलो इदर से, और अपनी वाइफ को भी ले जाओ, जिनकी preference पे तुमने floor select करे थे, यह हो जाता है, dispossess कर देता है, C, इनको भगा देता है इतर से, अब एक बात समझना, अब अगर suit file करना, because it was a partition property, दोनों अपने अपने share के लिए entitled हो गए थे property में, अब अगर suit file होना है, तो इनके पास अपना-पना cause of action है A और B, A जा सकता है, B के अगिंस suit file कर सकता है, sorry C के अ suit file कर सकता है, अपने अपने portion के लिए कर सकते है, yes or no, लेकिन इस property में interested दोनों है, और अब ये कैसे connected है, ये jointly नहीं है, ये severally connected है, ये जो term लिखाना, rule 1 की आखरी line में, jointly, severally, वो समझ रहा है, jointly का था, विंदेवर्धी joint donors, दोनों का साथ होना जरूरी था, अभी उनका interest कैस अपने portion कर सकता है, इस एक suit में, yes or no, ये काम separately कर सकते हैं, इसको केते हैं, severally, और इस case में A और B जो है, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं, बेटा, proper party, इसको क्या बोलते हैं, proper party, अब necessary party नहीं है, होना जरूरी नहीं है suit में, A जो suit file कर रहा है, C के against, उसमें B का ह हुना जरूरी नहीं है, because he's not the joint owner of the complete property now, उसका हुना जरूरी बिलकुल नहीं है, ऐसे अगर B, C के against suit file करता है, तो B का हुना भी जरूरी नहीं है, लेकिन, क्योंकि same property है, और partitioned है, अगर दोनों को join कर लिया जाएगा, तो suit ज्यादा अच्छे से determine हो पाएगा, सब के right, क्यो है, इसको कहते हैं, आप severally, जो यह, जो यह rule 1 में लेखा है, तो they can be joined as a plaintiff in a suit, अब इधर भी क्या, अलग-अलग जाने की बज़ए, जब joint थे तब तो single ही करना था, इधर भी आप single join हो सकते है, A और B दोनों join हो सकते हैं as plaintiff, और C के against suit file कर सकते हैं, because they are interested in the subject matter severally, they are connected severally, not jointly है, क्योंकि दोनों का अपना portion है, उनके पास अपना independent right है जाने का, against the person C, I hope you are getting the difference, yes or no, जी, आप समझिये जरा, तो, टेनेंट के case में, टेनेंट के case में भी बताता हूं, शाली नहीं है अभी, और कुशान का है, तो decision will be conclusively, separately, बिलकुल, लेकिन conclusively, determine, कुशान बिना उसके नहीं हो सकता था, अपने अपने portion के लिए, अगर B, अखेला suit file करें, CK, तो B का जो portion है, उसके context में, तो conclusively determine होगा ना, बट इधर नहीं हो सकता था, because they were the joint donors, because यहां पे वो अलग-अलग own कर रहे है, separately own कर रहे है, तो यह अपने context में conclusively करा सकता है, उसको यह को join करना यह अपने favor में conclusively determine वो करवा सकता है, इसको एक चीज और से समझ लीजे, फिर मैं alternative पे आऊंगा, इस necessary party और proper party के regarding cases है काफी और tenancy में यह बहुत use होता है, एक चीज और समझ लीजे इसमें, जैसे मान लीजिए, एक है आपका landlord, L, इस landlord ने क्या किया, अपनी property दी, एक tenant को, that is T, एक घर, जिसको इसने rent पे दिया, lawfully create हुई थी यह tenancy, landlord ने बढ़िया agreement करके इस tenant को दिया, अब इस tenant ने क्या किया, एक रख लिया, subtenant, tenant ने क्या किया, subtenant का मतलब आप समझते हैं न, tenant ने अपना tenant रख लिया उसी प्रमाइस में, अब यहाँ दो चीजे हो सकती है, या त जीए, यह lawfully created subtenancy है, lawfully मतलब lawfully कब होता है, जब इसके permission लेके, इसके notice में लाके वो tenancy create करी गई है, ऐसे case में, इस subtenant का अपना right तो इस tenant के against है, लेकिन एक legal right इसके context में भी होता है, इस landlord के, क्योंकि इसको confidence में लेके, इसको बता के वो subtenancy create करी गई है, ऐसे case में अगर यह landlord इस tenant के against, eviction का suit file करेगा, ऐसे case में अगर यह landlord इस tenant के against, एक suit file करेगा eviction का, in that case, अगर lawfully created है यह, in that case, the subtenant will be considered as necessary party, this has been held in a case, कि यह जो subtenant जो lawfully created है, it may be considered as a necessary party, क्योंकि जब यह इस से eviction करा रहा है, तो इसका भी right impact हो रहा है, बाद में यह भी आएगा, क्योंकि इस इसका भी connection landlord से है, because lawfully created हुई थी, इसको बता के created हुई थी, लेकिन अगर यह subtenant अगर unlawfully है, बिना इसकी permission के subtenant को रखा गया था, तो इसका landlord से as such कोई लेना देना नहीं है, ऐसे case में यह जो subtenant है, यह necessary party नहीं होगा, जहाँ unlawfully created है, लेकिन जब यह landlord इस property के eviction के लिए suit file करेगा, तो possession में तो दो लोग है ना, tenant भी है और subtenant भी है, तो इस party के against भी अगर आ जाए तो बहतर है, नहीं भी आएगा तो भी, क्योंकि यह lawfully created तो नहीं है, नहीं भी आएगा इसके favor में तो खाली करवा दिया जाएगा, लेकिन क्योंकि possession इस रखती के पास है, बहले matter decide हो जाएगा कि position पूरी खाली होनी है कि नहीं, इस पर different करेगा whether it is a necessary party और a proper party, so I hope you got this idea about necessary party and proper party, yes or no, ऐसी party जिसका होना जरूरी है, जिसके बिना decree execute हो ही नहीं पाएगी, जिसके add हुए बिना decree execute हो ही नहीं पाएगी धंग से, वो आपकी necessary party है, और ऐसा वेक्ती, जिसके न होने से भी decree execute कराई जा सकेगी, लेकिना गर उसको भी add कर लेंगे तो ज्यादा बहतर है, that is proper party, और वो jointly और severely भी आपने समझ लिया, अब आते हैं एक और term इदर पर लिखा है alternatively, jointly, severely और एक है आपका alternatively, अब इस alternatively को समझ जिए कि कैसे ये relief मागेंगे, alternatively कि मुझे दे दो या किसी दूसे रभू दे दो, एक example से इस बात को भी समझ लेजे, जैसे माल लेजे, there was a person F, और F की हो जाती है death, there was a person F, इसकी death हो जाती है, अब इस व्यक्ति का, जो भाई है, B, B is his brother, वो इसकी पूरी property पर कभजा कर लेता है, वो उसको पूरा हतिया लेता है, इसका एक wife है W, और एक AS है adopted son, कौन कौन है, एक wife है और एक है adopted son, आप क्योंकि पूरी property उसने हतिया ली है, इन दोनों का भी अपने personal law में ये legal years है, इसके वो property claim करने जाते हैं, और दोनों का interest है, साथ में ये गए as a plaintiff, ये दोनों जाते हैं साथ में जॉइन करने, किसकी against, B की against, इसकी against, ये suit file करने जा रहे है, अब B का contention इस suit में ये है, कि साथ ये जो व्यक्ति है न, ये जो adopted son बता रहा है अपने आपको, ये legally adopted son नहीं है, B का contention है कि ये जो अपने आपको adopted son बता रहा है, हमारे भाई का, ये adopted son नहीं है, ऐसे cases में ये दोनों कैसे connected हो सकते हैं, alternatively, य अगर suit में ये decide हो जाएगा कि हम lawfully adopted son है, तो दोनों के favor में दे देना, अगर नहीं हो पाता है, in that case, आप सिरफ इसके favor में दे देना, अगर ये proof नहीं हो पाए, कि ये lawfully adopted son है, तो ये तो है न, wife पे तो कोई allegation है न, वो तो है न, lawfully bedded wife, वो तो video है न, तो इसको दे देना, तो इस तरीके से भी छो लो claim कर सकते हैं अपने relief को alternatively, they can also be joined as a plaintiff, I hope that is clear, I hope that is clear, yes or no, ये alternatively claim कर सकते हैं relief, तीनों word लिखे हैं, jointly, severally, alternatively, मैंने आपको तीनों बता दिये, jointly, severally भी अपन ने देख लिया, महां अलग-अलग भी कर सकते थे claim, तो भी join हो सकते हैं as a plaintiff, जहां alternatively claim कर सकते हैं, उनको भी साथ में join किया जा सकता है as a plaintiff, I hope that is clear, yes or no, देखो भाई, मैंने पहले ही बताया था, थोड़ा समझ के पढ़ेंगे, सिर्फ रटवाना परपस नहीं है मेरा, याद तो करेंगे, क्योंकि प्रीमे सवाल तो यह कूच जाएंगे, लेकिन समझ लिया अब आगे दोबारा मैं नहीं समझाऊंगा, यही सब repeat होगा, तो अपन सीधे question देखेंगे, CPC में एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, कि बहुत बार ऐसा होगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़े इसलिए समझ नहीं आती, क्योंकि substantive law पे clarity नहीं है, family law पे clarity नहीं है, कि कि किस understanding हो गई, necessary party की, proper party की, pro pharma defendant की भी, क्योंकि वो सब अभी आगे इधर use होने है, और अपन सिरफ रटने नहीं हैं, अपन थोड़ा समझ के पढ़ने आए हैं, चलिए, अब आजाईए वापस अपने order 1 पे, order 1 का rule 1 समझ में आया, A part जो है इसका, इसका B part देखिए, if such persons brought separate suit, any common question of law और fact would arise, ऐसे लोग जो separate suit लेके आते, तो same question of fact या law arise होता, ऐसे लोग भी join हो सकते हैं, यही सब लोग हैं, इन ही में overlapping है, इसलिए rule 1 में comprehensively लिख दिया है, कि इन सब, यह जो जित्ते भी लोग हैं, जिनके अपनने बात करी, यह सब join हो सकते हैं as a plaintiff in a suit, चाहे हो necessary party हो, जा हो proper party, या किसी और तरीके से भी connected, alternatively claim कर रहे हो, तो भी वो join हो सकते हैं as a plaintiff, यह बताता है rule 1, rule number याद रखिएगा, बहुत important question है, pre के लिए, किस order के, किस rule में दिया है, कि plaintiff join हो सकते हैं, यह सवाल आता है, rule 1 याद रखिएगा, rule 2 भी important है, power of court to order separate try, simple सी बात rule 2 में यह है, कि जब बहुत सारे लोग as a plaintiff, add हुए है, साथ में suit file कर रहे हैं, अगर court को ऐसा लगता है, कि इस addition की वज़े से unnecessary delay, या embarrass हो सकती है, proceedings, in that case, court के पास अधिकार है, कि वो separate trial order कर देगा, वो बोलेगा, नहीं भाया, तुम साथ में मताओ, क्योंकि मैंने क्या करा, court का समय से जो आपका suit है, वो खराब हो सकता है, उसमें delay हो सकता है, या process embarrass हो सकती, in that case, the court has authority to order separate trials, यह दिया है, rule 2 में rule number याद रखिएगा, एक में joiner है, दो में separation, तीन देखिए, who may be joined as defendant, कौन लोग as defendant join हो सकते है, पूरी language exactly rule 1 की है, the only difference is, वहाँ था कि जो लोग relief claim करने जा रहे ह है, उनमें कौन-कौन join हो सकता है, rule 3 में सिर्फ एक difference देखेंगे, यहां लिखा है, exist against such person, जिनके against relief claim किया जा रहा है, वो join हो सकते हैं, बाकी पूरी कहानी सेम है, अगर वो jointly connected है, अगर वो severally connected है, अगर वो alternatively connected है, जिनके against relief claim किया जा रहा है, अगर ऐसे 4-5 लोग है, तो व rule 3 भी ध्यान रखिएगा, बहुत important है, इसके बाद आजाएए 3-A पे, अब जैसे 1 के बाद 2 था, कि अगर जॉइन करने की वज़े से समझते हो रही है, तो separate order कर देंगे, ऐसे 3-A में दिया है, power to order separate trials, where joiner of defendants may embarrass or delay trial, अब अगर बहुत कुछ लोगों को as a defendant join करने की वज़े जो trial है, वो embarrass or delay हो सकती है, in that case also separate trial order कर देंगा, तो 3-A भी ध्यान रखिएगा, इसके बाद सीदे हाजाए 8 पे, rule 8 देखिए इसके बाद, one person may see or defend on behalf of all in same interest, यह है representative suit की बाद, अब देखिए, हमने पहले पढ़ा कि जित्ते लोग interested से, अब साथ में आके plaintiff बन सकते हैं, हम कह 50 parties affect हो रही है, सब के सब अगर as a plaintiff आना चाहें, यह बहुत सारे लोग है, जिनकी वज़े से किसी का right wallet हो रहा है, वो जो लोग है जिनकी वज़े से wallet रहा है, जिनकी again suit file or वो सब अगर, सब जोइन नहीं होना चाते है इसा party, तो उन में से कोई एक बंदा सब को represent करने के लि behalf of or for the benefit of all persons who are interested, तो जहां बहुत सारे लोग का या तो interest affect हो रहा है, या वो दूसरे के interest को affect कर रहे है, उन में से कोई भी एक व्यक्ति, with the permission of the court, एक representative suit लेके आ सकता है, इसके बाद भी देखिए, the court में direct, that one or more of such persons makes you or be suit, court भी ये direct कर सकता है, कि भीया सारी ये तो जनता है, तुमें एक काम करो, सब के बिहाफ पे आजाओ, एक representative suit लेके, सब के बिहाफ पे आपा जालिए, चीक, तो ये भी हो सकता है, PIL अलग है कुशान, PIL concept अलग है बेटा, वो सिर्फ High Court, Supreme Court के लिए, Red jurisdiction, जहां बहुत सारे लोगों का right wallet हो रहा है, वहां ऐसा वेक्ति, जिसका ख समझ गए कि होता क्या है, rule number याद रखिएगा, इधर से question आता है, दो-तीन बात ने इसकी समझ लीजे, ऐसे suit में अगर withdrawal होता है, या कोई compromise होता है, तो simple सी बात है, जितनी parties हैं, उसमें concerned, सब को notice भेजा जाएगा, या जब ये suit institute होगा, इसके sub rule 2 में, ये लिखा है, कि जब ये suit institute होगा, जो बहुत सारे लोगों के बिहाफ पे किया जा रहा है, तो जितने लोगों के बिहाफ पे किया जाएगा, उन सब को जानकारी होनी चाहिए कि हमारे बिहाफ पे चलाएगा, क्योंकि जो decree आईगी न, उससे ये सब के sub bound होंगे, जिनके बिहाफ पे suit, फाइल कि बाकी को, ये ना हो, इसलिए हमको notice भीजा जाएगा, ये सब बातें इंटर लिखी है, बहुत important नहीं है, सीधे आप mark कर लीजे, rule 6 उसके बाद, इस order का, सीधे mark, sorry, इस rule का, sub rule mark करिये 6, rule 8 का, sub rule mark करिये 6, a decree passed in a suit under this rule, shall be binding on all persons on whose behalf, or for whose benefit, the suit is instituted or defended as the case may be, तो जितने लोगों क जाहिए सीधे 9 पर, rule 9 बहुत important है, prelims के लिए, misjoinder and non-joinder, no suit shall be defeated by reason of the misjoinder or non-joinder of parties, अब देखें, misjoinder or non-joinder क्या होता है, हमने rule 1 में देखा कि बहुत सारे लोग as plaintiff join हो सकते हैं, हमने rule 3 में देखा कि कही सारे लोग as defendant join हो सकते हैं, misjoinder तब कहते हैं, जब किसी ऐसे व्रक्त तो वो add हो सकता है, नहीं तो नहीं हो सकता, अगर कोई ऐसा व्यक्ति add हो गया है suit में, जो lawfully हो नहीं सकता था, इसको बोलते हैं misjoinder, और non-joinder कहते हैं, जब कोई party जो add होनी चाहिए थी, हुई ना हो, non-joinder मतलब कोई ऐसी party जो add हो सकती थी, इस suit में, क्योंकि 1 में और 3 दो add हो गई, जिसे नहीं किया जाना था, वो हो गया misjoinder, इसका impact क्या होगा, अगर मानगे जिए proceeding हो गई है, तो non-joinder और misjoinder का impact क्या होगा, तो rule 9 उस case में कहता है, no suit shall be defeated by reason of the misjoinder or non-joinder of parties and the court may in every suit deal with the matter and controversy so far as regards the right and interest of the parties actually before it, तो misjoinder, non-joinder का ऐसा कोई substantive effect generally नहीं होता, court proceed कर लेग उसमें कोई problem नहीं है, defeat नहीं होगा सिर्फ इस कारण से, क्योंकि कोई ऐसा वक्ती join हो गया था उसमें, या फिर join नहीं हो पाया, इसका लेकिन जो proviso है, यह बहुत important है, provided that nothing in this rule shall apply to non-joinder of a necessary party, लेकिन यह किस पे applicable नहीं है, non-joinder of necessary party पे यह applicable नहीं है, इसलिए उसको necessary party कहते ह join होना जरूरी है, और clearly proviso में लिखा है, अगर necessary party को add नहीं किया गया, तो यह rule applicable नहीं, necessary party किस में, इसका मतलब अगर necessary party को add नहीं किया गया है, in that case, जो suit है, वो defeat हो सकता, इस ground पे, suit हो सकता है, कि necessary party को add नहीं किया गया, इसलिए यह बहुत important है, rule याद रखिएगा 9, इसी के section पढ़ लीजे, जो थोड़ा connected है, इस concept से, सीधे आजाईए section 99 पे जरा, section 99 पे आजाईए, so भाई, order 1 अपन पढ़ रहे हैं, इसका हमने देखा rule 9, इसके साथ अपन क्या पढ़ रहे है, section 99, क्यों पढ़ रहे हैं, आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, आजाईए section 99 section 99, section 99 आप देखेंगे किस chapter के तहट आ रहा है, appeal, किस पार्ट के अंडर आ रहा है, appeal के अंडर आ रहा है, appeal से related, suit trial court में already decide हो गया, 99 क्यता है, no decree to be reversed or modified for error or irregularity not affecting merits of jurisdiction, यह बता रहा है कि अगर मान लीजे suit decide हो गया, और suit में कुछ defects हैं, तो क्या appellate court उस decree को reverse कर देगा इस ground पे 99 में बता है, कब reverse करेगा, कब नहीं करेगा, तो इसमें misjoinder और non-joinder की भी बात है, कि अगर parties गलत add हो गई थी, तो क्या इस ground पे appellate court पूरा suit nullify कर देगा, क्या decree set aside कर देगा, उसके लिए पढ़िए ज़रा, no decree shall be reversed or substantially varied, nor shall any case be remanded in appeal on account of any, on account of any misjoinder और non-joinder of parties, इस ground पे reverse नह misjoinder या non-joinder हो गया है, of parties, or cause of action or any error, defect or irregularity in any proceedings in the suit, not affecting the merits of the case or the jurisdiction of the court, दूसरे जो error है उनके बारे में है, कि जब तक jurisdiction effect नहीं हो रहा है, merit effect नहीं होई है, कब तक set aside नहीं करी जाएगी decree, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो proviso लिखा हुआ है, यहाँ पे भी देखिए आप proviso, provided that nothing in this section shall apply to non-joinder of a necessary party, non-joinder of necessary party पे यह apply नहीं होगा, यह clearly लिखा है, इसका मतलब अगर necessary party को आट नहीं किया था, trial court नहीं और decree देदी है, तो इस ground पे वो reverse भी कर सकता है, इस ground पे reverse भी जाए, यह एक substantial mistake है, so that is about order 1 rule 9 और section 97, चीक, इसके बाद देखिए, आगे 10, rule number 10, तो मैं आपको order के साथ साथ ये भी साथ में लिखते जाता हूं कि क्या कि आपन किस order में पढ़ रहे हैं, तो अगर आपन पढ़ रहे हैं, order 1, इसमें हमने कौन-कौन से rule पढ़े हैं, तो हमने पढ़ा rule 1, फिर हमने पढ़ा rule 2, फिर हमने पढ़ा rule 3, फिर हमने पढ़ा rule 3A, चीक है क्या क्या है किस में क्या है यह याद रखते जाहिएगा सांथ समय इसको जरह समझना इसका जो rule 10 का जो sub rule 1 है यह कहता है where a suit has been instituted in the name of the wrong person as plaintiff or where it is doubtful whether it has been instituted in the name of the right plaintiff यह जो rule 10 है इसका जो sub rule 1 है यह बात करता है कि आपने describe नहीं किया party को जो नाम plaintiff का आना चाहिए था as a plaintiff वो proper नाम यह misjoinder या non-joinder of party की बात नहीं कर रहा है यह misjoinder of party की बात basically नहीं कर रहा है कि किसी दूसरे वक्ति को आपने add कर दिया है यह जो rule 10 है जरा ध्यान से मेरी बात सुनियागा देखे भाई आपके पास मैं बता दूँ CPC में बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो आप पूछना चाहेंगा वो पहले मेरा आप से आग रहा है आप मेरी बात सुन लीजे उसके बाद जो रह जाएगा वो अपन देख लेंगे तो यह बैसिकली रॉंग नेम से रिलेटेड रूल 10 सब रूल 1 जो है यह रॉंग नेम या रॉंग डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड है नाम गलत लिखा गया सही डिस्क्रिप्शन नहीं लिखाया जैसे जब जा सकता है किसी भी स्टेज पर यह लिखा है सब रूल 1 में इसके बाद जो सब रूल 2 है वो बात करता है मिस्जॉंडर ऑफ पार्टी की कि कोई गलत व्यक्ति एड हो गया है तो इसका जो सब रूल 2 है वो कहता है स्ट्राइक आउट कर सकते लेगे कोट में स्ट्राइक लेकिन तो sub rule 1 था वो सिरफ description की बात कर रहा था, that is the difference between the two, अब इसका एक sub rule 4 भी important है, where defendant added, plaint to be amended, ये बात ध्यान रखिएगा, pre का important question है, जब भी कोई नया वेक्ति आसा plaintiff add होता है suit में, तो plaint में amendment करना necessary है, अब ये आप order 6 rule 17 में देखेंगे, amendment of pleadings, तो वो amendment के through ही defendant add होगा, य जब किसी नय वेक्ति को as a defendant add किया जा रहा है, ये भी prelims का important question है, इस rule 10 से, इसके बाद जो आखरी rule यहां important है, इस order के अंदर, वो है आपका rule 13, rule 13, this is very very important, तो इतने rule आपको ध्यान रखने, sequence भी बनाते जाहिए, प्री के लिए, कहां क्या दिया है, objections as to non-joinder or mis-joinder, अगर objection क करना है, तो कब करना है, वो बताया है, all objections on the ground of non-joinder or mis-joinder of parties shall be taken at the earliest possible opportunity, जितना जल्दी समझ में आ जाए, उतनी जल्दी आपको objection file करना है, party से related अगर है तो, and in all cases where issues are settled, at or before such settlement, unless the ground of objection हा subsequently, और जहां issues settle हो रहे है, suit में, issues settle होने के समय, या उसके पहले, आपको ये objection raise कर देना ह है, बाद में आप नहीं करेंगे, बाद में कप करेंगे, exceptionally दिया है, अगर वो ground ही, उस party को add करने का ground ही, बाद में arise हुआ, settlement of issue के बाद, in that case, आप बाद में add कर पाएंगे, otherwise, generally, आपको add करने का मौका नहीं दिया जाएगा, after settlement of issue, अब इसलिए, कल की जो class मैंने लीती, उसम आई है, objection raise, उसके बाद आप तभी कर सकते है, जब वो ground subsequently arise हुआ, that's all for order 1, that's all for order 1, इसके बाद आजाई है, order 2 पे, यह सब pre के question है, जितने में इदर लिखते जा रहा हूँ भाई, कि ध्यान रखना, order 2 पे आजाई है, order 2 में क्या क्या पढ़ना है, सबसे पहले देखी, order 2 का purpose बरपस सब कल बताया था, frame of suit है, order 2, कहानी में आया था, court का purpose क्या है, ऐसी framing हो suit की, इतना comprehensively design हो, कि जो कुछ आ सकता है, उस matter से related सब यह ही decide हो जाए, ताकि फिर बाद में कोई और ना लाए, और इसलिए यह, कि भाई, जो जो relief मांगना है, जो claim तू लेना चाता है, जितन claim लेना चाता है, एक बार में आजा, दूसरी बार आने नहीं देंगे, अगर मानलीचे मैंने breach of contract किया है, आप total claim मुझसे मान सकते हैं, दो लाफ रुपे, लेकिन अभी आपने insufficient claim के साथ, अगर suit फाइल किया, पचास हजार का, तो code बोलेगा, बिटा, प्रपरली फ्रेम कर क बार हो जाएगा आपका suit, जैसे समझे इस बात को, मानलीचे, मैंने एक contract का breach किया है, आपके against, अब आपके पास 2-3 relief हैं, जो आप मुझसे मांग सकते हैं, आप specific performance भी मांग सकते हैं, आप damages भी मांग सकते हैं, उस case में मुझसे, कहीं पे आप किसी से possession मांग रहे हैं, तो आ के आएंगे, दूसरे relief के लिए, same cause of action पे, तो court will entertain, नहीं करेगा और भगा देगा, ये पूरा सार इसमें दिया है, देखिए, जरा rule 1 important है, frame of suit, कैसे frame करना है, every suit shall as far as practicable, be framed, so as to afford ground for final decision, upon the subjects in dispute, and to prevent further litigation concerning them, suit, जो कि जो framing होगी, कैसी होगी, कि जो judgment आए, वो final आ जाए, और कोई further litigation नहीं हो, इसके बाद कुछ और proceeding के लिए, रहना जाए, इस तरीके किसे suit frame करना है, क्यों कर रहे हैं ये, same बात, court के पास समय नहीं है, इसके बाद देखिए rule 2, suit to include the whole claim, जितना claim आप मंग सकते हैं, उस suit में, पूरा ले लिजे, क्योंकि अगर आपने वो नहीं किया आना तो बाद में आपको दुबारा आने दिया जाएगा, देखिए, every suit shall include the whole of the claim which the plaintiff is entitled to make in respect of the cause of action, but a plaintiff may relinquish any portion of his choice in order to bring the suit within the jurisdiction of any court, उसको claim पूरा करना है, जितना claim वो ले सकता है, पूरा claim करना, लेकिन कई बार, खुद से plaintiff ये चाहे कि आरनी में को थोड़ा से claim छोड़ देन अगर pecuniary jurisdiction की बात करें, तो अलग-अलग decided है, कि कौन सा particular civil court किते तक के matter सुनेगा, अगर मालनी ची कोई particular civil court है, जो 2,00,000 तक के matter सुन सकता है, अब आपके पास जो cause of action है, उसमें आप 5,00,000 रुपे claim कर सकते थे, लेकिन क्योंकि आपको उस particular court में ही अपना मामला फाइल करन यह आगे लिखा हुआ है, तो देखिए इसका sub rule 2, relinquishment of part of claim, where a plaintiff omits to sue in respect of or intentionally relinquishes any portion of his claim, underline कर लीजे, he shall not afterwards sue in respect of the portion so omitted or relinquished, आप छोड़ तो सकते है claim का part, आप भले कम claim करिए, ता कि आपका case एक particular court के jurisdiction में है, लेकिन बटा बाद में मता ना वो मांगने, अगर आप 2,00,000 मा आप आजाना, वो suit bar होगा by rule 2, ऐसे ही different reliefs की कहानी, sub rule 3 उसकी बात करता है, omission to sue for one of several reliefs, आप बहुत सारे अलग-अलग relief claim कर सकते थे, लेकिन आपने कोई एक ही किया या दो ही किये, तो बाकी के जो relief है, उसके लिए अब आप दुबारा नहीं आ पाएंगे, दुबारा suit file आप नहीं कर पाएंगे, वो barred होगा, इसमें भी last line में लिखा है, he shall not afterwards sue for any relief so omitted, अगर आपने पहले वो relief नहीं माँगे, तो बाद में मताईएगा, explanation बताता है कि obligation और collateral security, same cause of action माना जाएगा, obligation और collateral security का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए, आपने मुझ से loan लिया 50,000 security वाला भी option है, जो आपने ऐसा security रखा है, मैं दोनों claim करना हूँ, यह जो आपने पैसे देने में breach किया है, यह same cause of action माना जाएगा, दोनों चीज़ के respect में, उस obligation के respect में भी, और collateral security के respect में भी, मुझे अगर suit file करना है, तो दोनों साथ में मांग लेना चाहिए, मुझे, collateral security जो मुझे मिल सकती है, वो भी मैं मांग लूँ, और पैसा भी मांग लूँ, दोनों, क्योंकि अगर एक चीज़ मांगूँगा, तो फिर दुबारा suit file नहीं कर पाऊँगा, दूसरी चीज़ के लिए, तो यह basic SAR क्या है, इसका frame of suit का, कि जितनी चीज़ें add हो सकती है, वो matter decide हो जाए, rule 2, bar की बात करता है, कि अगर मान लिजिए, अगर आपने पूरा claim नहीं किया, सारे release नहीं मांगे, तो बाद में आप दुबारा claim करने नहीं आएंगे, rule 3 भी बहुत important है, इसका, प्री में सीधे सीधे question को पूछा जाता है, joiner of cause of action, किदर दिया है CPC में, joiner of cause of action, जैसे आपने पिछले order में देखा, joiner of parties, इधर पर बात करेंगे, joiner of cause of action की, जैसे मान लिजिए, आप हैं और मैं हूँ, दो parties हैं, मुझे आपसे 50,000 रुपे लेने हैं, क्योंकि आपने मुझसे उधार लिये थे 50,000, प्लस, आपने मेरे साथ एक contract किया था, आपने institute में admission लिया था, और आपने का था, सर, fees बाद में देदेंगे, आपने ना मेरे वो 50,000 लोटा है, जो उधार लिये थे, और ना आपने यहां पढ़ने की fees पे करी, तो अलग-अलग cause of action मेरे पास आपके against हैं, इनको भी मैं club कर सकता हूँ, एक suit में, same party के against में, जितने चाहूँ, जॉइन करा सकते हूँ, अब देखिए, detailing तो इसमें बहुत है, joiner of cause of action में, कि जब अलग-अलग parties है, दो plaintiff है, multiple plaintiff, multiple defendant, वो सब बहुत कहां नहीं है, बड़ प्री के लिए important नहीं है, मेंस के लिए जब पढ़ते हैं, foundation batch में जब इस topic को पढ़ाया जाता है, तो मुझे कम से jointly और severally और alternatively और वो बेरेक्ट में है और वो समझ नहीं आएगा, तो problem है, चीक, तो यहाँ simple आप rule 3 में ये समझ ये, joiner of cause of action, कि अलग-अलग cause of action है, एक party के पास दूसरी एक against, तो सब को join करके, एक suit file किया जा सकता है, that is rule 3, बहुत important है, बहुत important है, प्री में सीरे ये question आत property की recovery के लिए, कोई भी removable property, कोई land है, कोई building है, उसको recover करने का, अगर आपने suit file किया है, ध्यान से समझ ना, तो कौन-कौन सी ऐसी चीजे है, दूसरे कौन-कौन से cause of action है, जो आप join करा सकते हैं, इसके बारे में है, so यहाँ लिखा है, new cause of action shall, unless with the leave of the code be joined with a suit for recovery of removable property, except, सिर्फ इन चीजों को join कर सकते हो, जब भी आप suit file करोगे for recovery of removable property, सिर्फ यह चीजें आप add कर पाएंगे, जो ABC में लिखी है, तो देखिए, क्या क्या add कर सकते हैं, A है claims for mean profit और area of rent, mean profit क्या होता है, adverse possession से कमाया हुआ पैसा, जैसे जबरजस्ती आपके घर पे किसी ने कबजा कर लिय लिया किसी को, तो वो जो rent कमाया, उस वक्ती ने adverse party से उसको कहते है mean profit, और areas of rent तो आप समझते ही है कि जो भी rent का बकाया है वो, तो जब भी आप immovable property की possession का suit file करेंगे, यह आप add कर सकते हैं, mean profit और areas of rent, इसके बाद भी लिखा है claim for damages for breach of any contract, अगर किसी contract का breach हुआ है, immovable property से related, जिसमें आप immovable property तो claim करी नहीं है, साथ में आपको damage भी claim करना है, क्योंकि contract का भी breach हुआ है, आपकी property भी आपको वापस लेनी है, और contract का breach हुआ है, तो आपको damage भी claim करना है, तो ऐसे damage को भी आप add कर सकते हैं, while serving for recovery of immovable property, C कहता है कोई और same cause of action से जो चीज़ arise हुरी है कोई भी ऐसा relief, जो same cause of action से arise हुरा है, दूसरा, along with recovery of immovable property, तो उसको भी आप add कर सकते हैं, तीनों चीज़ें ध्यान रखिएगा, mean profit, rent, और damages for breach of contract, या फिर same cause of action से arise होने वाला, कोई दूसरा relief, यह सारी चीज़ें add हो सकते हैं, इसका जो proviso है, that is also important, provided that nothing in this rule shall be deemed to prevent any party in suit for foreclosure or redemption from asking to be put into possession of the mortgage property, अब देखिया, हमने क्योंकि यह यहाँ पर पड़ा है, इस particular rule में, कि सिरफ यह चीज़ें add होंगी, जब आप immovable property की possession लेंगे, प्रोवाईशो आपको यह बता रहा है, कि in case of foreclosure and redemption, अगर redemption का suit file किया गया है, या foreclosure का suit file किया गया है, तो इसके साथ आप possession मांग सकते हैं, इसको preclude नहीं करता यह section, यह section उसको बार नहीं करता, कि अगर आपने foreclosure का suit file किया है, या redemption का suit file किया है, तो आप possession भी मांग सकते हैं property की, यह कहता है आपका provisor, उसको वो बार नहीं करता, अब अगर आपको नहीं पता है कि redemption और foreclosure क्या होता है, तो brief में मैं आपको बता दूँ, mortgage अगर आप जानते हैं, देखिए CPC अपन पढ़ रहे हैं, यह किसका procedure है, civil laws का procedure है, और procedure के लिए substantive पे थोड़ी जानकारी होना बहुत जरूरी है, and I hope TPA में आपने यह पढ़ रखा है, redemption और foreclosure, एक बार brief में मैं आपको recall करा दूँ, अगर जो लोग गिर्वी रखा है B के पास, तो A is the mortgage, जिसकी property है, जिसके पास रखी है, वो mortgage, अब होगा क्या, अगर A ने यह जो 50 लाग का loan लिया है, वो successfully वापस कर देगा B को, अगर A यह loan properly वापस कर देगा, तो A के पास यह अधिकार है कि वो अपना घर जो उसने गिर्वी रखा वाप वापस ले पाए, अपना जो गिर्वी रखा घर है, वो वापस लेने का अधिकार है, यह के पास अगर loan का repayment टाइम पर कर देगा, yes or no, इसको कहते है, right of redemption, mortgage के पास अधिकार होता है, कि वो अपनी property वापस ले ले, mortgage से, इसको कहते है, right of redemption, और similarly B का एक अधिकार है, कि अग अधिकार है, अपनी property को redeem करने का, अब उसको आप खतम कर दीजे, अब यह वेक्ति, in future, कभी अपनी property redeem नहीं कर पाएगा, इस अधिकार को केते है, foreclosure, यह किसका है, B का, B यह काम करवाएगा, कि अब in future, आप कभी इसको claim करने मत देना, यह होता है, redemption, foreclosure, तो चाहे redemption का suit file चाहे, foreclosure का, property की position साथ में, मांगी जा सकती है, उसको यह, rule preclude नहीं करता, यह ध्यान रखियेगा, I hope that is clear, चीक, तो यह होगे आपका, rule 4, पूरा का, पूरा important है, along with the provisor, इसके बाद सीधे mark करिए 6, rule 6 आता है, pre में, rule 6 है, power of court to order separate trial, जो अपनने, joiner of cause of action की बात करी न, 3 में, तो यह बोलता है, separate trial भी हो सकती, अगर लगता है, court को, कि इस joiner of charges की बज़े से, trial embarrassed हो सकती है, या delay हो सकता है, in that case, separate trial, जैसे plaintiff, को join करने के बाद, अगर court को लगा कि, delay हो रहा है, तो rule 2 में, separate trial हो सकती है, वैसे इसके लिए है, तीन में और 6 में, यह rules भी याद रखिएगा, जितने rules में आपको mark करा रहा हूं, बता रहा हूं, यह सब pre-claim important है, और यह खतम होगया, यह आपका order 2, यह आपका order 2 भी कतम होगया, order 3 पे आईए, तो order 3 में कोई rule पढ़ना नहीं है, कुछ ज़्यादा पढ़ना नहीं है, ब्रीफ में आपको कल भी बताया था, order 3 है, recognize agents and pleaders, अब यह जो parties है न, plaintiff और defendant, order 3 बस यह बता रहा है, कि यह लोग खुद भी personally भी आ सकते हैं, या अपने pleader के थूँ आ सकते हैं, अपने recognize agents के थूँ आ सकते हैं, suit लेके, बस यह और उनके बारे में, पूरे provision इस order में, यहा कर रहे हैं, crash course, this is focused on problems only, इसलिए CPC आप जानते हैं, बहुत बड़ा है, लेकिन हमें करना इसको 67 class में खतम, इसलिए मैं आपको वो चीज़ें बता रहा हूँ, जो बहुत important है, जिनसे question आने की ज़्यादा संभाव नाए है, so order 3 आप skip कर सकते हैं, सिर्फ नाम याद रखिए आप जब तक CPC की class चल रही है, so institution of suit की बात है, section 26 में, section 26 क्याता है, every suit shall be instituted by the presentation of a plaint, or in such other manner as may be prescribed, suit कैसे institute होगा, कल भी बताया था, plaint के थू, कौन फाइल करेगा, plaint plaint, plaintiff करेगा, इसका subsection 2 लिखा रहे है, in every plaint, fact shall be proved by effort, this is also important, plaint में, जो facts होँगे, उनको proof कैसे किया जाएगा, effort that is also very important, similarly order 4 पे आईए, अब यहाँ पे थोड़े से detailed provision, कल में आपको भी difference बताया था, कि section order में, क्या difference है, so order 4, institution of suit rule 1, suit to be commenced by plaint, suit कैसे comments होगा, plaint से, वही बात इतर बताया है, every suit shall be instituted by presenting a, underline कर लीजिए, by presenting a, plaint and duplicate to the court, यह बहुत important question है, कि plaint जो file होगी, हमेशा duplicate, दो copy होनी है, यह important question है, और यह कहां दिया है, यह भी पूछा जाता है, so order 4, rule 1, ज्यान रखिएगा, plaint जो file होगी, duplicate में होगी, और such officer as it appoints in this behalf, ठीक, तो वो अपने तरीकी सोगा, बागी कोछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सीधे इसके बाद rule 2 भी देखिए, register for suit, बहुत important नहीं है rule 2, जब plaint file होती है, quote अपने हिसाब से उसको एक register में enter कर लेता है, हर quote के अलग-अलग अपनी proceedings है, state-wise सारी चीज़ें वेरी करती है, अपने को pre के point of view से question देखना है, practical differ करता है थोड़ा, क्योंकि state-wise rule differ करते है, quote-wise rule थोड़े differ करते है, high courts being rules को comment कर सकते है, इसके बाद next order पे आ आपने comprehensively file किया है कि नहीं, अब अगर लगता है कि हाँ आगे बढ़ना है, defendant को बलाएंगे, defendant को कैसे बुलाओगे, summons भेज के बलाओगे, उसके लिए पूरा order दिया है, order 5, corresponding section की भी बात हमने कल करी है, बताईए ज़रा section कौन से की बात हमने कल करी है, defendant को अगर summons भेजना summons and discovery, summons to defendant 27, when a suit has been duly instituted, अगर suit duly institute हो गया है, और duly institute कब होगा, उसके लिए आप order में, order 4 में, rule 1 जो पड़ा है, उसका sub rule 3 देख लीजेगा, तो आपके समझ में आ जाएगा कि कब suit को duly instituted मान लिया जाता है, जब सारे compliance हो जाएं तब, तो उसके बात, अगर where a suit has been duly instituted, a summons may be issued to the defendant to appear and answer the claim, and may be served in manner prescribed on such day, not beyond 30 days from the date of the institution of the suit, तीस दिन के अंदर इसको आना है, return statement लेके यह बताया गया, भी आगे order में भी है, सवाल वहाँ से जनरली पूचा जाता है, इधर से बस section number याद रखिएगा, कि section 27 में है, summons to defendant, अब आ जाएगे, order 5, issue and service of summons, कैसे अब वह बता दिया, कि जैसे ही suit institute हो गया है successfully, अब आपको समन भेजना है defendant को, यह बता दिया कि क्या करना है, मैंने कल बताया ते section क्या बताते है, क्या करना है, कैसे करना है, वह आपको orders बताएंगे, तो अब यह समन कैसे बेजी जाएगी, कैसे served मानी जाएगी, क्या process होगा, वह क्लियन को साथ में पढ़ा जाता है, order 5 देखिए, issue and service of summons, first part is issue of summons, rule 1, summons, बहुत important है, rule 1, number का सवाल भी पूचा जाता है, इसके content से भी question आते है, when a suit has been duly instituted a summons may be issued to the defendant, to appear and answer the claim, क्यों मैं जरा है, ताकि आप आप अपिर होईए, और आपके against the plaintiff, जो claim लेके आया है, उसक इने defense का वो क्या करेगा, एक return statement file करेगा, if any, within 30 days underline कर लीजे, 30 दिन के अंदर होना है, यह 30 दिन के अंदर होना है, this is very important question, return statement file होगा, within 30 days from the data of service of summons on the defendant, जिस दिन summons सर्व हो गई आप पे, defendant के उपर, उस दिन से 30 दिन के अंदर उसको अपना return statement file करना होता है, that is an important question, इसका second proviso भी important है, second proviso कहता है कि अगर 30 दिन में नहीं हो पाया है, तो फिर maximum आप 90 दिन तक कर सकते हैं, court चाहे तो इस time को बढ़ा सकता है, कितने दिन हो सकता है, primarily it should be done in 30 days, अगर 30 दिन में नहीं हो पाया है, second proviso देखिये, provided further that where the defendant fails to file the return statement within the set period of 30 days, he shall be allowed to file the same on such other days as may be specified by the court, court की permission से later on भी कर सकते हैं, but not later than 90 days, 90 दिन से जादा नहीं, date of service of summons से 90 दिन से जादा नहीं, commercial dispute अगर है, एक amendment भी है इसमें, 2016 का, जो effect में आया था 2015 से, वो कहता है, commercial dispute के case में, यह जो extended time है, यह 120 दिन हो सकता है, यह भी note down कर लेजे, या mark कर लेजे, generally 90, commercial dispute में 120, यह दो तीन सावाल इ देखिए, copy of plant annex to summons, उत्तर प्रदेश के 2015, UP 2015 में सवाल आया है, order 5 rule 2, बहुत important है, copy of plant annex to summons, every summon shall be accompanied by a copy of the plant, जब समन भेजी जाएगी defendant को, तो उसमें एक copy plant की भी होगी, इसलिए पहले plant मंग भाई, suit institute हो गया, जब डियूली, तब समन भेजी है defendant को, जब अब अब सता होगे और ऐसे e-code मेरे को बुला ले, पहले आपकी plant जाएगी, प्रोपर्ली, suit dually institute होगा, फिर मेरे पास समन आएगी, चिक, तो और plant की copy भेजी जाएगी, समन ये कहां दिया है, order 5k, rule 2 में दिया है, important question है, ध्यान रखिएगा, UP के previous year paper अगर आपने लगाएं, तो इस सवाल आपको मिल जाएगा, इसलिए मैं आपको वह important rules बता रहा हूँ, सिर्फ और समझा रहा हूँ, जिन पर question बनते है, प्रीके, इसके बाद 4 पहले important था थोड़ा, अब बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो इसका B part आप देखेंगे, अब वो relevant ही नहीं लगा, इसलिए 4 आप चाहे तो पढ़ लिजेगा, बहुत important नहीं है, छोड़ सकते हैं, सिर्फ आजाएगे 9 पे, अब ये जो बात है, कि समन भेजना है हमें, और जो defendant है, उसे service of summon के 30 दिन के अंदर return statement 5 करना है, अब ये समन कैसे भेजी जाएंगे, delivery कैसे होगी, तो second part है service of summon, जिसमें सबसे पहला rule है, रूल 9, तो इसके बाद अब सीधे, ये जो order 5 पे पन आए है, जर हमें इसके भी लिख दूँ, order 4 के तो अपनने सब कुछ ही पढ़ लिया है, order 5 के important rules भी मैं आपको बताते जाता हूँ, तो order 5 में सबसे पहले हमने पढ़ा rule 1, बहुत important है rule 1 तो, उसके बाद सीधे कैसे होगी, delivery कैसे होगी, तो simply समझ लेजिए, delivery of summons by court, court करवाता है summons की delivery, उसके लिए procedure laid down होता है, court का, या तो कोई officer जाता है, या फिर registered post के थूरू भी कराया दा सकता है, या जो भी procedure laid down हो उसके थूरू, generally registered post के थूरू भी समन इधर पर सर्व होती है, criminal समन की अलग कहानी जो CRPC में अपन ने पढ़ी थी, अब है अपन civil की बात कर रहे है, और 9 आप पढ़ेंगे, तो you will conclude 9 का, sub rule 1 जो है, वो कहता है, कि इन में से किसी भी तरीके से, या तो officer भीज़के, चाह रेजिस्टर पोर्ट से कैसे भी करवा लीजिए, sub rule 3 इसका mark कर लीजिए, important है, sub rule 3 बस acknowledgement आता है, वो acknowledgement इस बात का प्रमाण होगा, कि summons serve हो गई है, यह सब rule 3 में दिया है, इस से जाद आपको पढ़ने की जरुवत नहीं है, इसके बाद सीधे आ जाईए, rule 9A, this is very very important for prelims, rule 9A, 9A कहता है, summons given to the plaintiff for service, अब देखिए, summons को serve करने के अलालाला कई तरीके हैं इदर, एक general बात, मौ में बता दी, कि court summon serve कराएगा, कैसे कराएगा, वो भी बता दी है, general की भाई, by post भेज दीजिए, व्यक्ति को भेज दीजिए, officer को भेज दीजिए, सब होगा, 9A में, अलग से एक चीज़ बताई गई है, और यह in addition to 9 है, 9 में जैसे court serve करा रहा है, वो कराएग कि भाईया, तुझा personally serve करा, माली जै, जिसने suit file किया, जो plaintiff है, वो ज्यादा यातुर है, वो भूती जल्दी में है, जीवन में, कि उसे तो चाहिए, कि तुरण-तुरण मेरा suit file हो जाए, जैसे कुछ बच्चे आते है, life के starting में, कि सर वो तो बहुत तेज, आप तो बस बत That's correct, यह बहुत important question है, कि दस्ती समन कहां दिया हुआ है, तो ध्यान रखिएगा, order 5 के rule 9A में दिया है, दस्ती समन, चीक, यह क्या होता है, कि 9 के हिसाफ से तो सर्व होई रहा है, plaintiff खोद, ले लेता personally, कि लाव साफ हो, तो हम वचा के आएंगे defendant के पास, क्योंकि बहुत जल इसको भी ध्यान रखिएगा, इसको भी ध्यान रखिएगा, आप लोग को लग रहा हूँ, मैं कई बार ये चीज, मतलब थोड़ा सा, कई बार होता है, मैं बहुत पेशेंट रखती हूँ, लेकर कई बार मुझे भी इरिटेशन होने लगती है, बार-बार वो देखे, कि कि अब आप पड़ो भी थो थोड़ा, क्या होता है ना, कि यूट्यूब पे आप जहांकी देखते हैं, और फिर paid course में जाते हैं, crash course में पैसा देते हैं, और वो ही crash course में आपको इधर खरा रहा हूँ, तो आपको बहुत समस्या है, कि थोड़ा slow क्यों चल रहा है, इसलिए चल मैं बता चुका हूँ मेरी responsibility ये उत्तरप्रदेश की prelims की तैयारी आपकी निश्चन्द हो जाईए बस तीस जन्वारी के पहले पहले पूरा syllabus करा हूँगा ये बोला है मैंने उसके बाद 10 दिन का आपका समय रहेगा ये सब याद करने के लिए जो लिख दिया है रट लेना ये समझा इसलिए दे रहा हूँ तक कि याद रखने में समस्या ना हूँ ये जो crash course मैं आपको यहां करा रहा हूँ इसका significance समझ लिए जरा यूपी का तो 2018 के बाद से पेपर नहीं हूँ आ प्रिलम्स जो consistent state है वो मध्यपरदेश है अगर आप जानते हूँ होगा 2019 phase 2 2019 phase 2 जो हुआ था पूरा conceptual paper था direct question गिंती के थे उसमें content के अंदर से ऐसे ऐसे सवाल पूचेता है limitation CRPC के कि पढ़ने वाले तो छोड़ो पढ़ाने वालों को पसीना आ गया था यह क्या पूछ डाला है ऐसा paper था और उस paper में मैं बता दूँ L.A. का जो result था 50 से 55 बच्चों का एक batch होता है foundation का जिसमें से approximately 30 student cracked the problems examination उस 2019 phase 2 के exam में जहां पूरा conceptual paper आया था और उसमें majority थे जो पहली बार exam में appear हुए थे जिसमें most of the students are from N.E.L.E.O.D.E.S. Approximately 30 बच्चे इंसिट्यूट का जो highest score था that was 132 और वो चेंज में जुसमें बहुत सारे बवाल भी हुए थे answers को लेके होके लगभग 130 हुआ था चिन्मै पांडे यह 2020 में सोमेश गाट 137 और अगें वी हाट more than 30 selections 137 नमबर का मतलब समझते हैं आप देड़ो सोमें से क्या होता है मजाख नहीं है और इस बार डारेट पेपर था and the same person who got 137 है सोमेश पिछला जो conceptual था 2019 फेस्टू वह भी निकालके आया था 125 नमबर के साथ तो जब जब conceptual आया था तब 125 जब थोड़ डारेट आया 137 समझ रहे हैं अब क्या है यह यह वह crash course है जो पहले सरफ यहां के foundation बच्चों के लिए होता था अलग से crash course हमने कभी सेल नहीं किया था पहले भी वास ओंडेशन स्टूडेंट्स इस बार उसको यूट्यूब पर कड़ा जा रहा है इसलिए वे नम्र निवेदन है कि यह classes classes का चक्कर छोड़ी है जो पढ़ा रहा हूं को पढ़ ली जी बहुत खामकी बात पढ़ा रहा हूं आपको तीस तारि पूरा motivation ही खताम हो जाता है मेरा कसम से है वह बहुत कम संख्या है ज्यादा संख्या उन लोगों की है और वो ही कुछ benefit उठा सकता है जिसको value है इसी चीज़ तो चलिए भाई ये था अपना 10 समन 9 है उसके बाद आईए 11 पे service on several defendant तो जितने defendant हैं सभी पे समन सर्फ होगी सब को समन भेजी जाएगी इसके बाद brief में देख लिए याद रखने की बहुत जरूरत नहीं है रूल 12 कहता है service to be on defendant person when practicable और on his agent इसको भी थोड़ा आप याद रखे जेगा कि in person होती है 12 कहता है कि समन की जो service है वो in person हो जहां तर संभा हो person हो नहीं है तो अगर कोई agent authorize कर के लिए तो कोई भी ऐसा agent जो उस व्यक्ति का उस defendant का कामकास समालता हो उसके business को समालता हो ऐसे व्यक्ति के उपर भी आप समन सर्व कर सकते हैं यह सब है वो बहुत ज्यादा important नहीं है लेकिन बाना ध्यान रखियेगा इसके बाद आजाए सीधे 15 इससे prelims में question आ चुका है किसी भी adult male member को दे सकते हैं यह लिखा था CRPC में इधर लिखा है किसी भी adult member को दे सकते हैं male या female तो rule 15 बहुत ज्यादा important है अगर summons personally serve नहीं हो पाई है तो उसके साथ जो रहता है घर में कोई भी adult member उसको दे सकते हैं male या female last line में लिखा है underline कर लीजे service may be made on any adult member of the family whether male or female who is res siding with him कोई भी male female दोनों पर कर सकते हैं रूल बहुत important है कि यूट्यूब पे है इसलिए यह पूछ रहे हैं कि कब तक चलेगा अभी इसके पैसे ले लिए जाते तो शायद यह सवाल नहीं आता क्या related भी मैंने कहा ना जिसको पढ़ना है वो पढ़ रहा है चलिए 17 पर आईए इसके बाद 15 लेट्स मूव अन्टो 17 रूल 17 पर आईए और जैसा मैं हमेशा कहता हूं इसका मतलब यह बिल्कुल यह वाल अप्रिसेशन मुझे प्लीज को ही ना दे कि मैं बहुत बहला कर रहा हूं सब आपन बहुत selfish रखती हैं और clearly बोलके करता हूं मै कोई दुनिया में कोई चीज फ्री नहीं है यह बात आप जानते भी है बहुत अच्छे से आपको भी पता है बट उस चीज को एक्सप्रेस करने में हमारा social order खराब हो जाता है बट मैं कर देता हूं कोई बीचीज फ्री नहीं है और मैं तो कता ही नहीं करता हूं क्यों करू मैंने भी पढ़ा ही करी है अच्छे कॉलेज से लॉग राइजूशन किया है भी एच्छे कमानी विक्षा है जैसे आपकी है आप भी जच बनना चाहते हैं ताकि एक स्टेबल जॉब हो अच्छी सेलेरी हो पर्मनेंट नौकरी हो दहेज वहेज मिल जाए आपकी विक्षा ह है मेरी भी है मैं कोई काम सेलफ लेसली नहीं कर रहा हूं मैंने बोल रखा है मैंको चाहिए सब्सक्राइबारी दाइल टीक है पेड़कोस अपना महना ही होता है हाँ अगर इसमें आपका भी भाला है तो बहुत बढ़िया वात हो सकता है एक्चली वह ब्लैक औन वाइट सम 11 तो था भाई कै कि अगर व्यक्ति पर पर समन सर स नहीं हो पाई तो क्या करेंगे तो परसमन स्वन सर नहीं हो पाई है तो घर पर अध्ल ेंबर को दे देंगे फिर 17 चैता है कि यह भी नहीं हो पा रहा 17 कहता है procedure when defendant refuses to accept service or cannot be found वो समन लेने से मना कर रहा है defendant या फिर मिली नहीं रहा कहा है पता ही नहीं भाई साथ घर पे कोई member ही नहीं मिल रहा घर पे member मिल जाएगा तो 15 के साथ से service कर दोगे वो भी नहीं मिल रहा तो 17 कहता है घर पे चिपका दो 17 को आप अगर पढ़ेंगे तो बीच में आपको मिल जाएगा लिखा हुआ कि उसके घर के किसी conspicuous part पे चिपका देंगे ले जाके सामन यह हो सकता है 17 में इसके बाद आईए आप 20 पे सीधे आजाईए इसके बाद 20 rule 20 पे आजाईए सीधे तो 17 है कि उसके घर पे चिपका देजिए पहले तो कोशिच कर यह personally हो जाए परसेट नहीं हो पा रहा तो कोई भी adult member of the family adult member भी नहीं मिल पा रहा तो घर पे चिपका दीजिए घर पे भी ना हो पाए तो substitute service की बात करता है rule 20 rule 20 किसकी बात करता है substituted service की बात करता है substituted service क्या होता है कि भाई यह सब परक्रम फेल इससे नहीं हो पाया अगर तो यह भी कर सकते हैं कि court में चिपका सकते हैं कहीं पे ले जाके मान लीजिए यह समझ में आता है कि defendant भाग रहा है services से, समन से तो ऐसा कर सकते हैं कि court premises के किसी conspicuous part पे ले जाके चिपका दीजिए इसको भी valid service मान लिया जाएगा और did decide कर दी जाएगी defendant के appearance की यह सारी बातें आपको मिल जाएंगी rule 20 के अलग-अलग sub-rule में rule 20 बहुत important है prelims के लिए जो यह mains का भी topic है जब mails के लिए पढ़ते हैं तो detail में पढ़ना पढ़ता है अभी आप इतना ध्यान रखिए 20 में substituted service है chain बनाने के लिए मैंने आपको कहानी पूरी बता दी service की कि क्या-क्या हो रहा है ताकि यह rule आप उस chain में बिठा पाएं इसके बात देखिए आजाए 21 पे service of someone where defendant resides within jurisdiction of another court अगर मालनीचे जो defendant है वो किसी दूसरे court के jurisdiction में है तो simple सी बात है जिस court के jurisdiction में है उसको दे दिया जाएगा समन serve कराने के लिए तो यह भी ध्यान रखिएगा rule 21 rule 21 क्या है कि जिस विक्ति के लिए जो defendant है अगर वो दूसरे court के jurisdiction में है तो उस court को दे दिया जाएगा serve कराने के लिए इसके बात 24 बहुत ज्यादा important प्री में कई बार पूछा गया सवाल rule 24 पूछा जाता है अगर prelims के लिए आप देखिए ना तो इसमें दो एक बहुत important है एक आपका यह जिससे rule number पूछा जाएगा आपसे rule number service on defendant in prison ये कई बार आपको मिल जाएगा prison में है अगर defendant तो कहा जाएगी sir किसको address होगी तो ध्यान रखिएगा last line में लिखा है to the officer in charge of prison prison का जो officer in charge है उसको दी जाएगी समन rule 24 में ये बात दी हुई है ये बहुत important सवाल है इसके बाद rule 25 भी कई जगे पुछा गया है service where defendant resides out of India and has no agent अगर भारत के बाहर रहता है तो उसके लिए जो high court ने courier services वागेरा decide कर रखी है सीधे उस वेक्ती पे भेज़ दिया जाता है rule 25 ध्यान रखिएगा defendant अगर भारत के बाहर रहता है in that case applicable है जो भी decided services है उससे सीधे विदेश में जहां हो रहा है उस पे बेज़ दे जाएगा rule number ध्यान रखिएगा important तो ये होता है Bangladesh और Pakistan के लिए proviso लिखा हुआ है कि उस case में वहां के जो भी concerned court है उनको भी भी भीजा जा सकता है क्योंकि similar type का procedure उदर भी होता है इसलिए बाकि कहीं भी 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 भीजना है तो जो आई-कोट ने rule बनाया वैसे सिर्फ आप rule number ध्यान रखिएगा 24 में prison 25 में वारत के बाहर इसके बाद एक और rule mark कर लेजिए rule 30 इसके बाद एक और mark कर लेजिए rule 30 तो स्वर सहा का doubt था कि prelims point के इतना sufficient है clear हो जाएगा बेटा देखो exam clear कराने की guarantee तो इस दुनिया में कोई नहीं ले सकता यह मैं हमेशा कहता हूँ और जो मैंने आपको अभी examples दिये prelims के score जो मैंने आपको बताए इसका मतलब यह नहीं है कि आपका भी हो जाएगा या मेरा उसमें कोई बहुत बड़ा योगदान है पढ़ाया मैंने उन्हें भी यही था जो आपको पढ़ा रहा हूँ उसमें भी 50-55 बच्चे थे जिसमें से सिर्फ 25 से 30 का निकला था 20 का वहां भी नहीं निकला था end of the day it's your effort आप क्या करते हैं कोई भी mentor या institute आपकी success में सिर्फ 25 परसेंट का भागीदार हो सकता है ऐसा मेरा मानना है इस से ज़्यादा कोई नहीं यह जो बड़े-बड़े banner लाकर गूमते हैं अगर आप उस लेवल की महनत इसको पढ़ने के बाद इस पर करेंगे इस पर काम करेंगे तो आपके एक purpose और इस crash course का यह है कि आप लोग के यह समझ में आए कि law पढ़ा कैसे जाता है यह सबसे major purpose है मेरा यहां के पढ़ाने का कि law पढ़ा कैसे जाता है इसके बाद देखिए 30 substitution of letter for summon brief में समझ लीजए कई बार problems में पूछे जाने की समभावना है इस rule की 30 क्या क्यता है कोई ऐसे लोग है जिनका की rank ऐसी है जिसको समन भेजना सही नहीं है तो उनको court समन की जगे क्या भेजेगा एक letter भेजेगा जज जो है court के वो अपने नाम से letter भेज देंगे इन समन थोड़ा सा derogatory हो जाता है कई बार की बुलाया गया कोई ऐसा बड़ा office hold कर रहा है कोई व्यक्ति उसके लिए क्या कर सकते है letter भी जा जा सकता है instead of someone that is given under rule 30 I hope that is clear इसके बाद आजाईए order 6 पे यह हो गया आपका 5 complete अब आजाईए मैटा 6 पे order 6 order 6 है pleading generally कल भी मैं आपको बताया था plaint और written statement plaintiff लेकिया आएगा plaint डिफिंडेंट लेकिया आएगा written statement दोनों को collectively कह देते है pleading इंस इन से जनरल रूल है जो दोनों पे applicable है plaint और written statement पे वो इस order में मिलेंगे generally और बाकी specific जो rule है plaint से related वो order 7 में मिलेंगे जो specific rule है written statement से related वो आपको मिलेंगे order 8 में that's how it is framed so order 6 is pleading generally pleadings के बारे में general बात ने सारी इतर पे बताई गई है तो आएए जरा rule 1 बहुत important pleading shall mean plaint और written statement ये एक important pre का question है बाई साब rule 1 pleadings shall mean plaint और written statement pleading का क्या मतलम होगा written statement या plaint ये पहले मेंगा rule 2 बहुत ही जादा important है इससे बहुत question पूछे जाते है कि ये जो pleadings हैं इसमें सिर्फ material fact बताए जाएंगे evidences नहीं दिये जाएंगे evidences proceedings के दौन आप देते जाएए plaint जो होगी या written statement जो होगा जो pleadings हैं इनमें सिर्फ fact बताए जाएंगे material fact evidences नहीं होंगे ये दिया हुआ है rule 2 में this is very important pleadings to state material facts and not evidence इसमें सिर्फ material facts state करना है evidence नहीं देना है बस इतना ध्यान रखिएगा rule 2 इसके बारे में बात करता है इसके बाद एक और mark कर लिजे रूल 7 rule 7 is a little important that's correct tanweer facta prabinda that's important that's correct इसके बाद 7 departure no pleading shall except by way of amendment raise any new ground of claim or contain any allegation of fact inconsistent with the previous pleading of the party pleading the same अगर कोई नई चीज आड करने कोई नया claim आपको देना है which is in contravention to the original one तो आपको amendment के थू ही देना है basically कोई change अगर आप करना चाहते है अपने claim में या जो plead करना है तो वो amendment के थू होगा departure मतलब जो original दिया था जो आपने claim में दिया है या at a statement में दिया है उससे हट के आप कुछ करना चाहरे है तो वो amendment के थू है तो आपको करना पड़ेगा amendment करना पड़ेगा उस pleading में उसके बारे में आगे provision है इसलिए इसकी शुरुवात रूल 7 से होती है इसलिए बस इसको याद रख लीजे इसके बाद आप सीधे आ जाएए 14 14 से भी question आचा 13 भी mark कर लीजे 13 और 14 रूल 13 रूल 14 दोनों रूल 13 ब्रीफ में समझ लीजे presumptions of law की बात करता है ऐसी चीज़ें जो already presume करेगा court आपके favor में बहुत सारे laws में ये चीज़ें दी हुई है evidence में बहुत सारी चीज़ें दी हुई है कि क्या-क्या presumption court already करेगा उनको proof करने की जरूरत नहीं है तो ऐसी बातों को आपको यहाँ state करने की भी जरूरत नहीं है जिन चीज़ों को law already presume करेगा आपके favor में वो आपको यहाँ state करने की जरूरत नहीं है इसमें example भी लिखा हुआ है rule के बाद जैसे कोई bill of exchange आप देते हैं तो consideration के लिए जैसे check अगर मैंने आपके against कोई check bounds का suit file किया है तो यह presumption करेगा court कि वो check मैंने किसी चीज़ के consideration में लिया होगा burden of proof इस पे दूसरी party पे होगा आपको proof करना पड़ेगा कि without consideration मैंने लिया है तो ऐसे जितने भी presumption of law है वो state करने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी यह 13 में दिया rule याद रखिएगा rule 14 बहुत important है pleading to be signed दोनों चीज़े important है rule का number भी पूछा जा सकता है और कौन sign करेगा pleadings यह भी important question है यहां लिखा है every pleading shall be signed by the party and his pleader if any अगर pleader है तो pleader के भी sign होंगे और party के भी ध्यान रखिएगा pre में दोनों question पूछे जाते है कौन sign करेगा तो party भी sign करेगी और pleader भी sign करेगा बस इतना important है और rule 15 में दिया है यह important है इसके बाद आजाएए rule 15 this is important rule 15 है verification of pleadings this is again an important question for prelims save as otherwise provided by any law for the timing in force every pleading shall be verified at the foot कौन verify करता है pleadings यह बहुत important question है और कौन verification of pleadings sign करता है दोनों question देखिए verify कौन करेगा verify का मतलब कि जो लिखा है सही लिखा है कि नहीं या तो party करेगी या कोई ऐसा वेक्ती करेगा जो fact के बारे में जानकारी रखता हो it is simple तो जिस वेक्ती ने verify कि या है pleadings को वही उस पर sign करता है ध्यान रखिएगा rule number भी important है जादा important सवाल इदर से prelims का यह है कि verification पर sign करता है so यहां लिखा है save as otherwise provided by any law for the timing in force every pleading shall be verified at the foot by the party or by one of the party's pleading or by some other person proved to the satisfaction of the court to be acquainted with the facts of the case कौन करता है या तो party verify करेगी pleadings को या कोई ऐसा वेक्ती verify करेगा जो fact से acquaintance रखता हो जो fact के बारे में जानकारी रखता हो ऐसा वेक्ती करेगा इसके बाद आज आज आईए इसके sub rule 3 पे sub rule 3 बहुत जादा important है the verification shall be signed by the person making it sign कौन करेगा जिसने verification किया confuse करने के लिए option में दे दिया जता है कि verification पे sign party करेगी option में आपको मिलेगा जिस person ने verify किया है वो the correct answer is जिसने pleadings को verify किया है वो sign करेगा वो party भी हो सकती है या कोई दूसरा वक्ती भी हो सकता है जो facts की जानकारी रखता है यह important question इदर से problems का है इसलिए इसको अच्छे से समझ लीजिए इसके बाद इसका sub rule 4 भी है इसके बाद 16 पर इसके बाद 16 पर इसके बाद 16 बहुत important rule 16 is important striking out pleadings the court में at any stage of the proceedings order to be struck out or amend any matter in any pleading यह court चाहे तो pleadings मैंसे चीज़े struck out करा देगा जो unnecessary लगेगा वो हटा देगा important क्या है court का समय पालतू की बातें करने कोट के पास time नहीं है इसलिए अगर उसको ऐसे लगा कि pleading में कुछ बखवास है जिसका कोई मतलब नहीं है हटाते जाओ strike out तो 16 किसके बारे में बात करता है strike out strike out कौन करेगा court खुद अगर court को लगता है कि यह चीज़े स्ट्रीटिंग में नहीं होनी चाहिए court उसको हटाएगा so इसलिए 16 है the court may at any stage of the proceeding किसी भी stage पे order to be struck out or amend any matter in any pleading a which may be unnecessary किन pleading सोट आएगा underline कर लीजे which may be unnecessary scandalous frivolous और vexatious इन में से अगर कुछ भी है vexatious है frivolous है unnecessary है scandalous है इनको हटा सकते है और b which may tend to prejudice embarrass or delay the fair trial जो trial को prejudice कर सकता है embrace कर सकता है delay कर सकता है ऐसा कुछ pleading में है तो उसको struck out कर दिया जाएगा या फिर उसके अलावा लगता है court को की abuse of process of court हो रहा है तो ऐसी चीज़ को भी struck out कर देंगे जो काम का नहीं है उसको struck out कर देंगे rule यहां अठीएगा 16 court करता है तो struck out party को chance दिया जाता है उसके लिए amendment है 17 में अब देखिए rule 17 देखिए इसके बाद 16 सतरा में क्या difference है 16 है struck out 17 है amendment of pleadings the court may at any stage of the proceedings allow either party to alter 16 में आपने क्या देगा court कुछ struck out कर देगा जो उसको unnecessary लगेगा यहां court allow करेगा अगर party कहती है कि साब यह हटाना है यह हमें amend करना है party कहती है कि हमें कुछ को क्या भी हमने 7 में पड़ा departure कि आपको अगर कोई दोसीरी चीज़ क्लेम करनी है तो उसके लिए आपको amend करना पड़ेगा pleading यह वो है amendment of pleading party application देगी amend करने कि court allow करेगा तो आप amend करिए that's how it is done so amendment of pleading the court made in stage of the proceedings allow either party to alter or amend his pleadings in such manner and on such term as may be just and all such amendments shall be made as may be necessary क्यों करने तेतने यह amendment यह बहुत important है as may be necessary for the purpose of determining the real question and controversy between the party क्योंकि real question of controversy जानना है actually समस्य क्या है दोनों पक्षों के बीच actual question क्या है जो court को decide करना है अगर आपकी pleadings में clear नहीं है तो आप comment करने दिया जाएगा क्योंकि basic purpose यह है कि जो trial है वो सही direction में चले फालतू की बाते ना है इसमें जो काम का है वो चले इसे लिए pleadings amend करने दी जाएगी proper question क्या है controversy में वो determine करने के लिए इसके बाद देखिए एक important है rule 18 is also very important rule 18 is also important failure to amend after order अब मान लीजे आपने application दी amend करने के लिए और court ने allow भी कर दिया कि हाटी के amend कर लीजे अगर court ने कोई समय निर्धारित किया है तो उस समय में कर लीजे अगर court ने कोई समय निर्धारित नहीं किया है तो 18 में लिखा है उसको underline कर लीजे if a party who has obtained an order for leave to amend नहीं दिया है तो 14 दिन के अंदर कर लेना है उसके बाद नहीं कर पाऊगी that is very important question rule तो उत्ता important नहीं है यहां से ही 14 दिन important है जो प्रिलम्स में पूछा जाता है यह होगी आपका pleadings generally जिसमें दोनों आ जाएंगे plant or return statement उसके बाद आते हैं आज के आखरी order की तरफ that is order 7 अब order 7 specifically बात करता है भाई साब plant की कि जो plant है जिससे suit institute होना है उसमें क्या-क्या चीज़ें होगी कैसे क्या होगा pre के सारे questions इसे related अपन discuss करेंगे so देखिए सबसे पहले तो order number भी ध्यान रखिएगा यह सारे और उसके लिए तो कल की मेने story सुनाई थी उसके बीच में आपको put करना है सारी चीज़ें और इसलिए मैं order को उसी sequence में पढ़ा रहा हूँ जिसमें बेरेक्ट है बेरेक्ट में है जैसे ताकि यह याद हो पाएं आपको प्रिलम्स में मैं बता रहा हूँ अगर 15 questions आते हैं CPC के 2-3 questions सिर्फ बात पर बन जाते हैं कि आपको structuring clear है इस subject रूल बन देखिए पर्टिकुलर्स तो भी इन प्लेंट तो रूल बन क्या बताता है important है रूल बन बताएंगे यह basic बात है एक बार रीट जरूर करिएगा कई बार exceptionally यह भी कुछ आ जा सकता है कि इन में से क्या प्लेंट का content है या नहीं है बाकि रूल important है इसके बाद तू भी mark कर यह रूल तू भी important है थोड़ा बहुत जादा नहीं बाद रूल तू भी थोड़ा important है in money suit where the plaintiff seeks the recovery of money the plaintiff shall state the precise amount claimed अगर money की recovery पैसे के recovery का suit है तो कितना amount वो भी आपको mention करना है the precise amount claimed आपको mention करना है अपनी plaint में बस इतना mark कर लीजे that's sufficient अगर recovery of money का suit पाई कर रहे है तो कितना amount है वो आप लिखिये plaint में यह rule 2 में दिया है that is another important question इसके बाद सीधे आजाईए 9 पर जो बहुत important है rule 9 इदर से ज़्यादा important है 7, 8 simple सी बात ने कर रहे है relief to be specifically stated जो भी relief आप मांगना चाह रहे है अगर अलग-अलग relief है तो अलग-अलग state करिए सबको relief founded on separate ground 8 कहता है अलग-अलग ground पे आप relief मांगना है तो उनको भी separately state करना है लेकिन इतना बहुत ज़्यादा important है जहां से ज़्यादा question बनते है या जो story के लिए जरूरी है वो मैं आपको मांग कर रहा हूँ procedure on admitting plaint अब माल लीजे प्लेंट होगा यह तो आगे क्या होगा तो आगे आप proceed करेंगे where the court orders that the summons be served on the defendant in the manner provided in rule 9 of order 5 it will direct the underline कर लीजे it will direct the plaintiff to present as many copies of the plaint on plain paper as there are defendant within 7 days तो कितनी copy देनी है plaint के यह सब question बनते है दर rule 9 से plaint admit हो गई है तो फिर आप क्या होगा समन सर्फ करना है तो जितने defendant है उतनी copy 7 दिन के अंदर from the date of such order along with requisite fee for service of summon on the defendant 7 दिन के अंदर plaintiff को उतनी copy जितने defendant है जमा करानी है और fees जमा करानी है service of summon की क्योंकि जो समन सर्फ करी जाएगी defendant पे उसके पैसे जस्ता थोड़ी देंगे उसके पैसे plaintiff के लिए जाएगे तो वो जो fees है वो भी submit कराईए और साथ में उतनी copy submit कराईए plaintiff की जितने defendant है this is very important question इसके बाद देखिए 10 rule 10 भी important है बहुत जादा important है problems के लिए return of plaint basically return में होता क्या है कि अगर आप गलट court में plaint लेके चले गए है तो आपको बोल दिया जाएगा सही court की तरफ डारेट करके कि भाई आप उदर लेके जाएगे that's return of plaint subject to the provisions of rule 10 the plaint shall at any stage of the suit be returned to be presented to the court in which the suit should have been instituted proper court में अगर आप नहीं आएगे तो आपकी plaint लेके आपको बोल दिया जाएगा या उदर जाएगे वो है proper court that is what return of plaint order 10 में दिया है important है बहुत important है 11 11 बहुत जादा important है return of plaint sorry rejection of plaint 10 is return तो कि आपको proper court में बेज़ दिया जाएगा 11 is rejection आपकी plaint reject हो जाएगी दोनों चीज़े important है rule number भी याद रखना है किस order के किस rule में दिया है rejection of plaint और rejection of plaint के ground क्या है सबसे पहले देखिए the plaint shall be rejected in the following cases a where it does not disclose a cause of action cause of action भी दिस्क्लोज नहीं हो रहा कली बता है the cause of action क्या होता है existence of legal right और उसका violation अब आपने भो ही बता है कि किस legal right का violation और प्रोपर्ली एक्स्प्रस नहीं हो रहा आपकी plaint में तो plaint reject हो सकती इस ground पर भी देखिए where the relief claimed is undervalued and the plaintiff on being required by the court to correct the valuation within a time to be fixed by the court fails to do so आपने correct valuation नहीं किया है sorry claim relief claim जो है वो undervalued है क्योंकि हमने क्या पड़ा frame of suit में जितना claim ले सकते हो court को अपना समय प्यारा है हर जगे चेक रहेगा इस बात पर इसलिए अगर आपने अपने claim को undervalued कर रखा है तो भी reject हो जाएगा आपको मौका दिया जाएगा कि भाईया सही करके लिए उसके बाद भी नहीं लाए तो reject हो जाएगी अगर यह सब रीजन है तो अगर आपने जो claim मांगा है वो undervalued है तो उसको correct करने के लिए बेजा जाएगा इसके बाद see where the relief claimed is properly valued but the plaint is written upon paper insufficiently stamped अब आपने claim की value तो proper लिखी है लेकिन stamp sufficient नहीं है कम पैसे का stamp जो court को पैसा मिलता है जो stamp लगाना होता है वो आपने कम लगा दिया इसलिए इसलिए जानकारी आपको होनी सही है तो stamp जो है वो insufficient है insufficiently stamped है तो इस ground पे भी rejection of plaint होगा यहां पे भी आप देखिए at once नहीं होगा पहले आपको मौका दिया जाएगा इसके बाद देखिए where the suit appears from the statement in the plaint to be barred by any law underline कर लिए to be barred by any law अगर किसी law से barred है वो suit तो भी आपकी plaint reject हो जाएगी अब बहुत सारे बार दिये हो है बहुत सारे अलग-अलग special laws हैं जो civil suit का jurisdiction ही barred कर देते हैं कि उनको यह court यह case deal नहीं करना क्योंकि expressly दिया हुआ है कि यह जो particular matter है कि particular court को यह करना है तो अगर completely barred है कि मानली जे limitation से barred है मानली जे law of limitation से barred है तो reject हो जाएगी e देखिए where it is not filed in duplicate अगर आपने duplicate में file नहीं किया जो कि अभी पढ़ा था plaint कैसे file होगी duplicates में अगर आपने duplicate में file नहीं किया तो भी reject हो जाएगी f देखिए where the plaintiff fails to comply with the provisions of rule 9 rule 9 का compliance नहीं किया अभी जो आपने पहले rule 9 पढ़ा है कि जितने defendant उतनी copy देनी है और sufficient fees जमा करानी है यह rule 9 अगर आपने comply नहीं किया fees जमा नहीं कराई या उतनी copy नहीं दी plant की तो भी आपकी plant reject हो जाएगी यह grounds है यह ground भी याद रखिएगा और rule भी याद रखिएगा किसमें दिया हुआ है rejection of plant इसके बाद 13 where rejection of plant does not preclude presentation of fresh plant that is very important 13 is important तेरा कहता है कि अगर 11 में दिये हुए rule 11 में दिये हुए किसी भी ground पे आपकी plant reject होती है तो mere rejection of plant आपको fresh suit file करने से बार नहीं करता सिर्फ इस कारण क्योंकि आपकी plant reject हो गई है rule 11 में आप दूसरा fresh suit file नहीं कर सकते same cause of action पे ऐसा नहीं होगा आपको preclude नहीं किया जाता the rejection of the plant on any of the grounds here and before mentioned shall not of its own force preclude the plaintiff from presenting fresh plant in respect of the same cause of action तो rejection of plant का automatic effect यह नहीं होगा कि आप fresh suit file नहीं कर सकते इसके बाद 14 भी important है rule 14 भी mark करिये 14 is also important production of document on which plaintiffs use or relies तो भाई देखिए जितने भी document है जिस पे plaintiff rely कर रहा है उसकी list भी आपको देनी है plant के साथ आपको और क्या देना है जिस पे भी आपका suit है भाई आपको चीज़ें प्रूफ करनी है court में जाके अपने suit को अपने favor में लाने के लिए तो जिन चीज़ों पे जिन documents पे आप rely कर रहा है वो आपको furnish करने है plant के साथ यह rule 14 में दिया यह rule का number पूछा जाता है prelims में कि किस rule में दिया है कि documents furnish करने है plant के साथ यह दिया है rule 14 में इसका sub rule 3 यह भी कहता है कि यहां अगर आपने furnish नहीं किये तो हो सकता है बाद में court आपको allow ना करे फिर बिना court की permission के आप ला नहीं पाएंगे sub rule 3 देखिए a document which ought to be produced in court by the plaintiff when the plaintiff is presented ought to be entered in the list to be added or annexed to the plaintiff but is not produced or entered accordingly shall not without the leave of the court be received in any evidence on his behalf at the hearing of the suit अगर यहां आपने list में उसका नाम नहीं डाला है उस document के उस document को furnish नहीं किया है तो later on trial के दौरान बिना court की permission के आप उसको use नहीं कर पाएंगे बस कि इतने ही rules आपको पढ़ने है plaint से order 7 से जिनके आने की संभावनाय जादा है rule 6 के यह है 7 के यह है इनको अच्छे से मेरे ख्याल आपने देख लिया है mark कर लिया 1 2 3 अपने ज्यादा पढ़ा नहीं पढ़ना ही नहीं order ध्यान रखना है 4 2 है दोनों ही आपको याद हो जाएंगे 5 में यह है important और उसके बाद 6 7 में यह है so that's all for order 7 order 8 से अपन स्टार्ट करते है उसके बारे में हमने देख लिया pleading के बारे में generally order 6 हमने देख लिया यह सब revise करते रहे है साथ साथ उसके बाद हमने 7 में देखा प्लेंट में हमने सारे essentials देख लिया specifically उसके और उसके बाद अब हमारे है return statement जो की defendant file करता है तो हमारे है order 8 की तरफ order 8 जिसमें दिया है return statement अब मैं क्योंकि यहां important rules जो है जो ध्यान रखने है वो लिखते जाऊंगा चीक लवी का कहना है वाइट क्यों भाई white board ऐसा इसमें कुछ problem हो रही है क्या visible नहीं है क्या यह मुझे लगता black जादा proper उस पे content जादा proper visible होता है जब मैं white या red bin से लिखता हूं जो लिख रहा हूं यह visible है की नहीं order 8 जो लिखा है मैंने is that visible यह समस्चा है इसमें चलि order 8 rule 1 return statement the defendant shall यह बात हम पहले भी पढ़ चुके है the defendant shall within 30 days from the date of service of summons on him present a return statement of his defense provided that where the defendant fails to file the return statement तो वो 90 दिन में कर सकता यह बात हम पहले भी पढ़ चुके है rule 1 बस यह बताता है rule 1 important है rule 1 सिरफ यह बताता है defendant जो है वो अपना return statement फाइल करेगा within 30 days 30 दिन में ने कर पाया तो 90 दिन तक extend करा जा सकता और हमने यह भी पढ़ा था commercial disputes के case में इसके बाद आईए rule 1 A this is again important 1 A duty of defendant to produce documents upon which relief is claimed or relied upon by him अब देखिये जो defendant है वो वो document की list और document भी file करेगा जिन पे वो rely कर रहा है जिनके थूरू उसे अपने case को defend करना है वो documents भी वो यहां पे file करेगा same हमने plant में पढ़ा था जरा rule बता दीजे order 7 का वो rule बता दीजे जल्दी से जिसमें plaintiff चिन documents पे rely कर रहा है वो file करता है rule number क्या था मैंने कहा था important है वो भी और हमने पढ़ा था उसे किस rule में है कि plaintiff rule 14 that's correct तो plaint वाला जो order है उसका rule 14 यह कहता है और 8 में order sorry rule 1a यह कहता है so rule 1a चीक की document submit करेगा बस वाई चीज़ है ज्यादा कोई technicalities में नहीं है इसके बाद rule 2 पे आई इसके new facts must be specially pleaded this is important rule याद रखियेगा rule 2 new facts must be specially pleaded इसमें basic ही लिखा क्या है देखिये क्या होगा कि जब plaintiff अपने allegations लगाएगा defendant के ऊपर plaintiff कुछ बाते रखेगा court के सामने कि साहब यह यह समस्या है मुझे मेरे यह claim है मेरे यह allegations है इस व्यक्ति के against जिसने मेरे right का violation किया यह काम कौन करेगा यह काम plaintiff करेगा और plaintiff के जितने भी allegations होंगे उससे related अपना reply file कर रहा है defendant defendant उन allegations को deny करेगा यह हो सकता कुछ को admit भी कर ले तो defendant जब यह काम करेगा जब वो return statement अपना file करेगा तो वो चीज़े तो देगा जो plaintiff ने alleged करी है जो allegation लगाए उसके अलावा कुछ दूसरे नए facts भी वो देगा यह facts कैसे हो सकते हैं जैसे माल लीजिए अगर उसे कोई objection ऐसा raise करना है जो उस allegation से related नहीं है इस rule में example भी दिये हैं जैसे माल लीजिए limitation से related objection raise करना है कि साब यह जो plaintiff suit लेके आया है इसने allegations तो आपको बता दिये कि मेरे against क्या क्या इसके पास allegations है लेकिन मेरा कहना यह है साब कि यह तो जो suit यह लेके आया है plaintiff यह बार्ड है by the law of limitation आप बहुत अच्छे से जानते हैं civil suit को file करने की limit होती है समय सीमा होती है एक time की limit होती है कि आज cause of action arise हुआ तो उसके कुछ समय में ही आपको suit file करना है otherwise मैं आपके against एक suit file कर रहा हूँ और आपसे कह रहा हूँ कि आपके और मेरे बीच में contract हुआ है जिसका आपने breach किया और मुझे damage claim करना है अगर आप उस contract को ही void कहना चाहते है आप यह कहना चाहते है code के सामने being the defendant के साब जिस contract की यह बात कर रहे है जिसके basis पर यह हमसे claim करना है वो तो contractive void है उसकी कोई legal existence ही नहीं है तो उसकी legality को challenge करना है या कोई इस तरीके का law का issue आपको raise करना है तो वो आपको specifically करना है उस नए fact को आप specially plead करो यह किसके लिए instruction है defendant के आप सिरफ और allegations का answer नहीं करेंगे जो plaintiff ने लगाए है उसके अलावा आपके पास यह सब grounds है अगर यह सब points है अगर तो उनको भी आप raise करिए ठीक, court के jurisdiction से related है तो वो भी करिए तो यह जो additional चीज़े हैं ही सारी आपको raise करनी है यह rule 2 कहता है इसके बाद rule 3 देखिए denial to be specific this is also important rule 3 denial to be specific it shall not be sufficient for a defendant in his written statement to deny generally the grounds alleged by the plaintiff but the defendant must deal specifically with each allegation of fact of which he does not admit the truth except damages तो देखिए जितने भी allegation माल लीजे, plaintiff ने अलग-अलग 6 allegations लगाई defendant के ऊपर कि साभ इनने contract किया था उसका breach किया है उसके साथ यह किया है वो किया है इस तारीके के 6 अलग-अलग allegations अगर plaintiff defendant के ऊपर लगा रहा है तो defendant की responsibility है कि वो अपने written statement में 6 के 6 allegation deny करे सबके बारे में expressly बताए कि साथ पहला allegation यह है plaintiff का उसके regarding मेरा reply यह है दूसरा यह है उसके regarding मेरा reply यह है इस तरीके से आपको specifically deny करना है allegation ऐसा नहीं कि generally आपने कर दिया कि plaintiff ने 6 allegation लगा है आपने generally एक बात लिख दी किसा इसमें से कुछ सही नहीं है या इसकी कोई बात सही नहीं है ऐसा नहीं होगा आपको हर एक allegation को हर एक point को plaintiff के specifically deny करना है यह कहता है 3 4 है evasive denial कि आपको आपका जो denial है वो evasive नहीं होना चाहिए evasive denial का मतलब यह होता है evasive का मतलब यह है कि कोई भी चीज आप expressly नहीं कर रहे है बहुत clearly नहीं कर रहे है आप avoid कर रहे है तो defendant को avoid नहीं करना है किसी allegation को उसको बहुत clearly बताना है सारी चीज जैसे इस rule में ही एक example भी दिया गया है कि कोई amount अगर claim किया गया है अगर यह कहा जा रहा है मान लीजे आपने मेरे against एक suit file किया और आपने उसमें यह alleged किया कि इनने हमसे 50,000 रुपे लिए है इन्होंने बोला था बढ़ाएंगे judiciary के लिए और इन्होंने हमसे 50,000 रुपे लिए है अब अगर मुझे इस बात को deny करना है कि मैंने 50,000 रुपे लिए तो वो कालने वाला नहीं होना चाहिए avoid करने वाला नहीं होना चाहिए बहुत properly मुझे बताना है और इसी के सांथ form में लिखाए कि कि नहीं नहीं 50,000 मैंने नहीं लिए मुझे expressly यह बताना पड़ेगा कि सर यह जो 50,000 का allegation मेरे उपर लगा रहे है जो मैंने 50,000 रुपे लिए है मैं आपको बता दूँ मैंने सरफ 30 लिए है 20 बखाया है मुझे यह clearly बताना पड़ेगा मैं उसको इस तरीके से avoid करने के उसमें reply नहीं कर सकता कि नहीं मैंने 50 नहीं लिए मुझे categorically clearly बताना पड़ेगा अगर कुछ advance लिया है तो वो बताना पड़ेगा और जित्ता बचा है वो clearly बताना पड़ेगा इसको कहते हैं कि आप evasive denial मत करी evasive मतलब है होता है avoid करने की tendency के साथ तो वैसा आपका denial नहीं होना चाहिए बहुत categorical clear होना चाहिए आपका denial ये कहता है rule 4 I hope you got this इसके बाद देखिए fifth इसके बाद है rule fifth so rule 5 कहता है every allegations of fact in the plane ये बहुत important है rule 5 बहुत ज्यादा important है क्योंकि हमने उपर भी पड़ा कि आपको specifically deny करना है जो allegations लगे है उनको आपको specific denial करना है generally नहीं करना है तो अगर आपने specific denial नहीं किया तो उसका consequence क्या होगा देखिए जरा every allegation of fact in the plaint if not denied specifically or by necessary implication or stated to be not admitted in the pleading of the defendant underline कर लीजिए shall be taken to be admitted this is very important this portion को underline कर लीजिए shall be taken to be admitted अगर आपने एक एक चीज़ expressly deny नहीं करी तो मान लिया जाएगा कि आपने वो admit कर लिया है जैसे मैंने आपको बताया है कि plaintiff न अगर आपके उपर 6 allegations लगाए है आपने सिरफ 4 के regarding reply कि या 2 के regarding आपने reply ही नहीं कि आपने return statement में तो ये quote मान लेगा कि वो जो 2 allegations है plaintiff के वो आपने admit कर लिया है आपने accept कर लिया है कि हाँ ऐसा है और अगर आपने admit कर लिया है तो उस admission के basis पे judgment हो सकता है quote का इसलिए कहा जा रहा है कि एक एक चीज़ आपको specifically deny करनी है clearly deny करनी है अगर आपने deny नहीं किया या आपने सिर्फ ये भी later portion ये भी कहता है कि अगर आपने सिर्फ ये लिख दिया not admitted तो अभी काम नहीं चलेगा तब भी admission ही माना जाएगा उसे अगर आपने सिर्फ लिख दिया not admitted आपको clearly deny करना पड़ेगा ये बहुत ज़रूरी है specifically आपको deny करना पड़ेगा allegation otherwise court ये presume कर लेगा कि ये admission है इसको कहते है deemed admission इसको क्या कहते है rule 5 is related to deemed admission कि आपने अगर किसी particular allegation को expressly ये specifically deny नहीं किया plaintiff के तो मान लिया जाएगा कि आपने उसे admit कर लिया है इसलिए से deemed admission कहते है rule 5 बहुत important है इसके बाद आईए 6 अब यहां से concept चालू होता है और काफी important concept है 6 है set off और 6a में दिया है counter claim समझते हैं जरा ये चीज क्या है तो rule 6 is important it is very important तो ये क्या है कैसे होता है थोड़ा उसको समझे अब आईए जरा set off पहले समझ लीजे होता क्या है basic बात समझे ये set off के बारे में और जैसा आप जानते होंगे कि set off जो है pre में ये भी सवाल बनते हैं कि set off जो है वो दो तरीके का है एक है legal set off दूसरा है equitable set off ये धान रखियेगा कि set off कितने तरीके का है तो set off की जब अपन बात करते हैं it is of two types एक होता है legal दूसरा होता है equitable अब legal set off तो यहां दिया है order 8 के rule 6 में equitable set off कहां दिया है या कहां से उसका derivation होता है या आपको खोजना है CPC में equitable set off करेक्ट करेक्ट तनवीर क्या बात है बहुत बढ़ी अविशाल good order 20 rule 19 sub rule 3 क्योंकि वह बात करता है set off given under this order 8 rule 6 or any other kind of set off उसने लिख लिए और any other तो इसका मतलब वहाँ इस बात को बताया गया है कि दूसरे तरीके का भी set off हो सकता है जबकि CPC में आप देखोगे तो order 8 rule 6 के अलावा expressly कोई set off दिया नहीं है तो वहाँ यह आप बाद में पढ़ ली ज का reference दे दूँगा वहाँ से derive होता है यह expressly नहीं लिखा है equitable set off कहीं expressly नहीं है CPC में बट वहाँ से derive होता है कि कुसी और तरीके का भी set off होगा अब क्योंकि common law में यह होता था equitable set off तो हमने उसी को consider कर लिया यह दूसरे तरीके का set off legal जो है यह तो expressly यहाँ लिखा है इसके essential आपन अभी पढ़ते हैं equitable borrow किया होगिया है common law का principle था equitable set off वहाँ से उठा लिया है दो उनों में क्या difference है अभी मैं legal पढ़ता हूँ rule 6 आपको एक एक essential समझाता हूँ उसके साथ इसका मैं आपको difference बताऊँगा चीक तो पहले जारा मैं इंपर आपको rule 6 के essential बता दूँ फिर पन इस difference पे आएंगे कि इस legal और equitable में क्या है जरा आई ये rule 6 पे एक एक करके essential mark करते जाएगा legal set off कर देगा एक बात समझे कि set off है क्या जैसे मान लीजे being the plaintiff मैं आपके against कोई claim कर रहा हूँ मैं आपके against suit का ही कर रहा हूँ किसी claim को लेके अब अगर आपके पास भी मेरे regarding जो आप मुझसे claim कर सकते हैं तो आप उसी suit में मैंने क्या बताया था पहली क्लास में CPC की कोट का समय बहुत important है अब मान लीजे मेरे पास ये ground है कि मुझे आप से 50,000 रुपे लेने इसका लिए मैं suit file कर रहा हूँ और आपके पास भी मेरे against एक claim है 10,000 रुपे का तो जब म आप बात हो नहीं है तो पूरी हो जाएगी comprehensive हो जाएगा और decision हो जाएगा आपके पास suit file करने का भी अधिकार है लेकिन court को तो अपना समय बचाना है इसलिए ये सब दे दिया है counter claim भी इसी तरीके की चीज़ है set off भी इसी तरीके की थोड़े basic differences है उन differences को मैं अगले 5-7 minute मे आपके concept क्या है ये set off or counter claim का concept क्या है तो concept बस ये है कि मैं आपके against court गया हूँ कुछ relief लेने तो अगर आपको भी मेरे against कोई आपके पास ground है relief मांगने के तो आप वो ले लीजे अब अगर आपन बात करें legal set off की जो rule 6 में दिया है तो क्या के essentials होने चाहिए ज़रा पढ़िए where a suit for the recovery of money the defendant claims to set off against the plaintiff's demand सबसे पहला essential क्या हो गया अगर आपको order 8 rule 6 के अंदर set off file करना है तो वो suit कैसा होना चाहिए recovery of money का तो set off के essential आप चाहें तो लिख भी सकते है इसलिए मैंने कहा है pen copy भी लेके बैठिये वेरेट के साथ recovery of money का suit होना चाहिए जिस suit में claim किया जाना है set off वो suit किस बात का होना चाहिए recovery of money का मतलब मैं भींगा plaintiff जब suit file कर रहा हूं मेरा suit किस nature का होना चाहिए recovery of money का होना चाहिए plaintiff की तरफ से भी क्योंकि clearly लिखा है where in a suit for the recovery of money the defendant claims to set off against the plaintiff तो मैंने being the plaintiff जो आपके against suit file किया है वो एक money की recovery का suit होना चाहिए इसके अलावा किसी और का है तो काम नहीं चलेगा अब एक बात समझे है यह जो मैंने suit file किया है money का claim है वो money ascertained और unacertained दोनों हो सकती है मैं आपके against damages का suit भी file कर सकता हूं जिसमें amount ascertained नहीं होता कि कितना पैसा लेना है मैं बस यह जाके suit file कर रहा हूं कि आपने contract का breach किया है एक मेरे against और उस breach के बदले में जो भी damages court को सही लागे वो मुझे दिलाए जाए एक specific amount नहीं मांगा है मैंने लेकिन sum of money मांगा है in damage क्योंकि इसका भी आगे आपको relevant समझ में आएगा इस ascertained और unacertained sum का तो जो original suit है जो plaintiff ने file किया है वो money की recovery का होना चाहिए इसमें दोनों तरीके का आ जाएगा ascertained sum unacertained दोनों में से कोई भी हो सकता है आगे देखिए वे रना suit for the recovery of money the defendant claims to set off against the plaintiff demand underline कर लीजे plaintiff's demand फिर underline कर ये any ascertained sum of money legally recoverable क्या लेखा है any ascertained sum of money legally recoverable by him from the plaintiff not exceeding the pecuniary limits of the jurisdiction of the court and both parties fill the same character plaintiff ने essential समझना जरा इस set of कहां claim होगा plaintiff ने एक recovery of money का suit file करा हो पहली चीज़ बदले में defendant जो claim कर रहा है वो क्या होना चाहिए एक ascertained sum of money ये किसके context में मैंने लिखा है suit के कि suit कैसा होना चाहिए recovery of money का suit होना चाहिए दूसरा essential जो set of के लिए जरूरी है इस पे conceptual question आते है इसलिए इसके थोड़ा detail में आपन जा रहे है ध्यान रखियेगा तो recovery of money का suit होना चाहिए defendant जो claim कर रहा है defendant क्या claim करें ascertained ascertained मतलब एक निश्चत sum ascertained sum of money एक निश्चत amount होना चाहिए अगर defendant को set off कराना है कोई amount तो वो ascertained होना चाहिए वो यह नहीं बोल सकता कि साव इनने मेरे contract का breach किया है तो उसको भी आप as a set of इसमें add कर लो और आप bitermine कर लेना otherwise वो किसी दूसरे तरीके से claim कर सकते हैं set of वो नहीं होगा set of अगर आपको claim करना है being the defendant तो आप एक ascertained sum claim करिए एक fixed amount होना चाहिए अगर वो amount fixed नहीं है तो वो set of नहीं मान जा सकता या उसको set of की तरह add नहीं किया जा सकता suit में अगर वो fixed amount नहीं है तो तीसरा क्या है legally recoverable होना चाहिए मतलब किसी legal rate के violation से वो आया हो तो legally recoverable की कोर्ट जो दिलाए ऐसा होना चाहिए legally recoverable होना चाहिए इसके बाद आगे लिखा है not exceeding the pecuniary limit of jurisdiction तो ये भी एक essential है not exceeding the pecuniary limit pecuniary limit exceed नहीं होनी चाहिए court की pecuniary jurisdiction पहली बता चुक हूँ पैसे से related हर court का specific अब उससे ज्यादा का amount है तो आप नहीं कर पाएंगे set of में के लिए इसके बाद पाचवा और बहुत important point है that both parties fill the same character our last जो essential है वो ये है कि both parties इसमें हूँ same character में हूँ अगर character बदल गया तो आप set of में नहीं मांग पाएंगे वो amount both parties should fill same character अब ज़रा इसको समझ नहीं के same character क्या है बाकी सारी चीज़ों आपको समझ में आ गए जो original suit है वो recovery of money का होना चाहिए set of के लिए अगर कोई interview देने जा रहा है मध्यपुरदेश का या किसी और state का डेली के भी चल रहा है तो सबसे बहुत ही prominent question है बहुत ही important सवाल है set of और counter claim का difference तो आप भी इस चीज़ को समझ सकते हैं तो recovery of money का suit होना चाहिए जो defendant ने claim किया है वो एक fixed amount होना चाहिए a certain sum of money और कैसा होना चाहिए legally recoverable होना चाहिए और pecuniary limit से ज्यादा नहीं होना चाहिए इसके बाद जो यह last point लिखा है तो आप समझ जाएंगे कि जहां character same नहीं है वहाँ set of claim नहीं हो सकता और यह काफी important है illustration a जो मैं पढ़ने जा रहा हूं this is really important a bequets rupees 2000 to b and appoints c his executor and residuary legatee b dies and d takes out administration to b's effects c pays rupees 1000 as surety for d then d's use c for the legacy c cannot set off the debt of rupees 1000 against the legacy for neither c nor d fills the same character with respect to the legacy as they fill with respect to the payment of rupees 1000 तो जरा समझीए गाइस इस particular illustration को जरा आप समझीएगा कि यह चल क्या रहा है देखिए मैं आपको हिंदी में इस illustration को जरा समझा दूं यहाँ पर चार लोग है एक a है एक b है और उसके लावा c और d चार लोग है मान लेजिए c और d यह जो दो लोग है यह दोस्त हैं दो जानने वाले हैं एक दूसरे की जान पैचान के यह लोग है c और d यह एक दूसरी की जान पैचान वाले है अब एक दूसरी काहा नींतर यह चल रही है a और b मान लेजिए a ने यहां illustration में लिखा रहे है a ने एक will दी है b के favor में a ने एक will लिखी है b के favor में और उस will के through b को मिलना है उस will के through b को मिलना है कितने 2000 रुपे चीक 2000 रुपीज will के through a ने b के नाम करे है और a ने अपना एक legacy अपॉइंट कर दिया है c किसको अपॉइंट कर दिया है कि वो उसका legacy होगा जो यहां illustration में दिया है and appoint c is executor और residue legatee executor appoint कर दिया कि a के मरने के बाद जो भी execution है उसकी will का या बाकी चीजों का जो भी property का settlement है वो किसको करना है c को तो c को अपना executor appoint कर दिया है किसने a ने चीक अब होता यह है कि a की death हो गई यह presumption है illustration को आप पढ़ेंगे तो यह presumption है कि a की death हो चुकी है पहले ही अब इसके बाद b को claim करना है 2000 रुपए क्योंकि will में मिले थे ए ने दिया थे बी को बी ने अपना administrator appoint कर दिया बी ने किसको administrator appoint कर वाल दिया d को और यह किसने किया court ने d को किसने appoint किया court ने बी के मरने के बाद b की मृत्तियू के बाद d को appoint कर दिया गया उसका administrator देखिए illustration में यह चीज़ लिखी हुई है बी डाइस आंड d takes out administration to b's effects c pays रुपी 1,000 assurity for d यह क्या है अब यह d के लिए c ने क्या पेखिए 1000 रुपे उसको समझेगा इतनी कहान ही आपके समझ माई कि a ने will के थू 2000 रुपे दिये है b को जो b को लेना है will में तो लिखती है a ने अब b claim कर सकता है a के अगिंस वह 2000 रुपे a ने अपना executor appoint किया था c को तो a की की भी death हो चुकी है पहले और b की भी death हो गई जब b की death हुई है at that point of time d was appointed as the administrator of b b का administrator appoint किया जाना था d को लेकिन court ने जब इसको administration administrator appoint किया जाना था तो court ने d से security मागी 1000 रुपे की court ने क्या बोला तुमको administrator appoint करेंगा 1000 रुपे security देना पड़ेगा 1000 रुपे की security मागी और d के पास वो 1000 रुपे नहीं थे तो उसने किस से लिए यह 1000 रुपे अपने दोस्स से ले लिए उसने 1000 रुपे administrator बनने के लिए b का उसने 1000 रुपे किस से ले लिए c से लिए as his friend I hope that is clear अब जब यह कारेकरम हो गया a को represent कर रहा है c यहाँ पर b को represent कर रहा है यहाँ पर d तो जो original है जो जो विल के थू 2000 रुपे दिये गए उसमें क्या हो रहा है जरा समझेगा अब b जो है b के बहाफ पर d आ लिया क्योंकि b की मौत हो गई है अब समझेगे कि d का इस पूरे illustration में है क्या d का एक claim है against c जिसका amount है कितना 2000 रुपे और यह claim कैसे है d क्यों claim कर रहा है against c d खुद के लिए claim नहीं कर रहा d जो claim कर रहा है c से 2000 रुपे वो खुद के लिए नहीं वो on behalf of b कर रहा है त्योंकि वो उसका administrator बन चुका है और a से क्यों लेना है sorry c से क्यों लिया जाना है यह पिकिस एक रेप्रेजेंटेटिव है c तो यह जो है वो amount claim कर रहा है arrow मैं सभी कर देतना हूं जड़ा इसका यह है all right यह है c c will be giving d amount कितना amount 2000 रुपे देना है c को देना है 2000 रुपे लेकिन क्या यह c का अपना पैसा देना है उसको नहीं being the executor of a देना है उसको देना है 2000 रुप और दूसरा claim क्या है जो d वापस करेगा c के पैसे दूसरा claim है d का claim जो यह वापस करेगा किसको वापस करेगा यह c को वापस करेगा इसका amount कितना है 1000 क्यों वापस करेगा d c को क्योंकि d को जब administrator बनना था अभी का तो पै किस ने किया था 1000 रुपे और यहां जो claim है यह जो उपर 2000 रुपे वाला claim है यह कैसे है c को जो पे करना है d को वो क्यों करना है because he is acting as the executor of a and d is acting as the administrator of b लेकिन जो दूसरा वाला transaction है 1000 रुपे वाला उसमें उनका character वो नहीं है यहां पे character बदल गया यहां वो personal यह जो करा है यह personal capacity में है और य यह जो किया है यह उन्होंने दूसरे legal character में किया है d यहां पे administrator है b का और c यहां पे a का executor है इस legal capacity में यह 2000 रुपे वाला claim है और यह 1000 रुपे वाला claim personal capacity में है इसलिए यह set off नहीं हो सकता जब d मांगेगा suit file करके c से 2000 रुपे तो वहां c यह 1000 रुपे set off नहीं करा पाएग because they are not filling the same character here यह लिखा हुआ है इस पूरे illustration में I hope you got this इसे यह last line में देखिया यह लिखा है कि the same character जो last line में लिखा है कि यह नहीं कर सकते c cannot set off the debt of rupees thousand against the legacy for neither c nor d fills the same character with respect to the legacy as they fill with respect to the payment of thousand that is the only thing which you need to understand बाकी के illustration है बहुत simple simple सी बाते हैं किसी में recovery of money का suit नहीं है किसी में some ascertained नहीं है main problem is character को समझने में आती है तो यह जो illustration है इसलिए वो मैंने आपको clearly समझा दिया and I hope you all got this yes or no एक बार comment में लिखके बता दो भाई समझ में आया की नहीं तो आगे बढ़ते हैं है अपन इसके बार एसेंशल्स आप समझी गाए yes all right चलिए इसके समरूल तू को देख लेजिए effect of set of set of effect क्या होगा simple सी बाते दर लिखिए the return statement shall have the same effect as a plant in a cross suit set of जो आप कर रहे हैं वो प्लेंट की तरह होगा किसमें फाइल हो रहा है return statement के साथ हो रहा है क्योंकि defendant कर रहा है इसके हो वो return statement के साथ हो रहा है लेकिन उसका effect क्या होगा plant माना जाएगा set of को एक separate plaint की तरह ही treat किया जाएगा क्योंकि उसमें defendant जो है वो कुछ claim करता है against the plaintiff इसी लिए इसके बाद आईए 6a counter claim अब जरा समझेए कि counter claim कैसे different है लेकिन before we move on to counter claim एक difference समझ लीजिए उस legal और equitable set of के बीच भी तो legal set of में आपने देख रहा कि recovery of money का suit होना चाहिए और sum ascertained होना चा इसके contrary जो equitable set of है उसके essentials क्या है आप चाहें तो no down कर लीजिए recovery of money का suit इधर भी होना चाहिए लेकिन equitable set of में दोनों allowed है ascertained sum या unaccertained sum दोनों amount fix नहीं भी है तो भी defendant claim कर सकता है under equitable set of लेकिन equitable set of की एक limitation है वो ये है कि जो claim है वो arise होना चाहिए out of same transaction कैसे arise होना चाहिए equitable set of out of same transaction जो की legal में जरूरी नहीं है या character same होना चाहिए और वहां लिखा है transaction same होना चाहिए transaction सेम होने का मतलब मान लीजे मैंने आपसे एक mobile order किया contract किया आपने और मैंने और मैंने एक mobile order किया है आपने वो mobile deliver करा दिया delivery charges भी आपको ही देने थे मान लीजे वो 5000 का mobile phone है और 200 रुपए उसके delivery charges है जो सारे आपकी price वो 200 रुपए included थे price में जो आपने 5000 रुपए मुझसे price claim करी है 200 रुपए भी उसमें included थे अलग से मुझे pay नहीं करना था लेकिन जब आपने mobile phone भेजा तो आपने courier service को वो charges pay नहीं करे इसलिए कि पहले वो सुरक्षित मेरे पास पहुँच जाए फिर मैं pay कर दूं 200 रुपए तो इसलिए आपने वहां से mobile phone तो set कर दिया मेरे पास लेकिन delivery charges आपने पह नहीं किया वो मैंने करे इदर पे 200 रुपए अब मैं आपको वो 5000 रुपए नहीं देता हूँ तो आप मेरे अगें suit file करते हैं 5000 की recovery का अब मैं जो मुझे जो 200 रुपए आपसे claim करने है delivery charges मैं वहां पे set off करा सकता हूँ यह equitable set off के लिए जरूरी कि transaction same होना चाहिए हमारा जो transaction है यह same होना चाहिए यह जरूरी है equitable set off में और यह basic difference है legal और equitable के बीच some ascertained है तो भी चल जाएगा equitable में बस transaction same होना चाहिए I hope that is clear इसके बाद आए counter claim अब अपन difference देखते है set off or counter claim का तो counter claim पढ़िए जरा 6a counter claim by defendant a defendant in a suit में in addition to his right of pleading a set off under rule 6 set up by way of counter claim against the claim of the plaintiff any right or claim यह important है any right or claim in respect of a cause of action accruing to the defendant against the plaintiff either before or after the filing of the suit but before the defendant has delivered his defense or before the time limited for delivering his defense has expired whether such counter claim is in the nature of a claim for damage or not इस बात को समझे अब आप counter claim को अगर अच्छे से देखेंगे ध्यान से पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा इदर वो सारे essential fulfill करने की जरुरत नहीं है जो set off में set off में लिखाता recovery of money का suit होना चाहिए set off में लिखाता कि defendant जो claim कर रहा है वो एक ascertained sum of money होना चाहिए यहां कुछ जरूरी नहीं है कहने का मतलब मैंने आपके against कोई भी suit file किया हो possible किसी भी relief के लिए बदले में आप जब अपना return statement file कर रहे हैं आप counter claim के माध्यम से मुझसे कोई भी relief मांग सकते हैं जो आपके पास हो मेरे विखाता कोई भी relief इसमें यह भी जरूरी नहीं है कि जो suit हो recovery of money का हो जो मैंने file किया वो recovery of money हो ऐसा भी बदले में जो मैंने suit file किया है साथ में आप अपना कोई भी ला सकते हैं अब और differences क्या है यह तो इस claim से related इसके अलावा जो differences है कि भाई जो हमने set off पड़ा original suit अगर खतम होता है तो set off भी खतम हो जाता है बट counter claim नहीं होता क्योंकि counter claim बिल्कुल अलग suit की तरह ही है ना इसमें transaction की बात है ना सेम character की बात है कुछ नहीं आप कोई भी claim कर सकते हो जो आपके पास है basic purpose counter claim का बस उत्ता ही है कि आप अलग से code जाते एक suit लेके और मैंने बताया code का समय सबसे कीमती अपने जो अगर अगर क्लेंट करना है अगर मानली चे मैंने आपके अगे इंसकोई फाइल किया है being the plaintiff और आप being the defendant किसी चीज को किसी relief को as counter claim अगर claim करना चाहते है तो आपको यह बात expressly लिखनी पड़ेगी अपने return statement के साथ आपको expressly लिखनी पड़ेगी कि मैं यह relief counter claim के माध्यम से मांग रहा हूं यह बात आपको expressly लिखनी पड़ेगी इसके बास 6C देखिए exclusion of counter claim यह भी एक difference है written of set of or counter claim के बीच का this is important where a defendant sets up a counter claim and the plaintiff contains that the claim thereby raised ought not to be disposed of by way of counter claim but in an independent suit underline कर लीजे the plaintiff may at any time before issues are settled in relation to the counter claim apply to the court for an order that such counter claim may be excluded अब मान लीजे being a plaintiff मैंने आपके against एक suit file किया बदले में आपने उधर से counter claim setup कर दिया मेरे against उसका आपने लिखके दे दिया तो मैं being the plaintiff मेरे पास यह option है कि मैं court को एक application लिख दूँ कि साब यह जो defendant है जो यह counter claim लेके आ रहा है इसको बोलिए उसके लिए separate suit file करें क्योंकि इससे यह जो suit है मेरा यह बिगड़ जाएगा या इसमें delay हो जागर मेरे पाँ इसलिए इतना तो समय आपको देना ही चाहिए इसलिए कोट कहता है कि अगर उस counter claim की वज़े से बेगड़ काया काम तो plaintiff के पास option है वो एक application दे कि साथ थोड़ा दी इतना जल्दी भी मत करो कि कामी खराब हो जाए उसको बो यही चीज काउंटर की है कि अगर ठीठा चल रहा है उससे काम हो रहा है देन इस वाइं लेकिन जहां जरूरत है समय कि वहां समय देना जरूरी है इसलिए यह option भी है इदर 6C में कि प्लेंटिफिक एप्लिकेशन दे और कोर्ट से यह प्लीड कर ले इसको हटाईए इतनी चल्दी नहीं थोड़ा समझ लेंदी तो कि हमें वह नहीं बनना है यह प्लिड देनी आपथा वह लुकर्त के बैस। इसके बाद आए 6D, this is again very important, effect of discontinuance of suit, this is the most important thing about counter claim, कि अगर original suit, जो plaintiff ने original suit फाइल किया है, अगर उस पे stay लग जाता है, अगर वो discontinue होता है, डिसमिस हो जाता है, counter claim पे इसका कोई effect नहीं होगा, the counter claim will still continue to exist, वो counter claim की proceeding चलती रहेंगी, बले ही original suit खतम हो जाए, यह exclusive feature है counter claim का, जो इसे set of select बनाता है, तो इसको ध्यान से देखिए सरा, if in any case in which the defendant sits up a counter claim, the suit of the plaintiff is stayed, plaintiff का suit पे इस्टे लग जाता है, discontinue हो गया और dismiss हो गया है, इसके बाद भी counter claim की proceeding चल सकती है, that is 6D, इसके बाद 6E देखिए, default of plaintiff to reply to counter claim, अगर आपने reply नहीं किया, तो admitted मान लिया जाएगा, यही सारी बाते हैं इदर लिखी होएं 6D में, इदर से जो important है rule, वो ध्यान रखिए, एक तो यह exclusion वाला बहुत important है, C, और D बहुत जादा important है, तो इसमें आप rule add कर लीजिए, एक तो 6E तो है ही, इसके अलावा जो बहुत जादा rule आपको याद रखने लायक हैं, वो है आपका 6C, exclusion, और उसके साथ rule 6D भी बहुत important है, effect of discontinence, यह expressly पूछा जाने वाला rule है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, इसके बाद आजाएए सीधे 8, कई सारे rule important हैं इदर से, यह 2-4 order ही हैं, जिन मैं ज़्यादा आपको बता रहा हूँ, इसके बाद आगे क्या आप दे आप पढ़ाँगा, उसके बाद आपन सीधे move कर जाएंगे towards the sections, बहुत जादा नहीं पढ़ना, लेकिन यह बहुत important है, इसलिए कोशिश करिए, इदर से कुछ ना छूटे है आपसे, और rule 8 देखिए, rule 8 कहता है, new grounds of defense, any ground of defense which has arisen after the institution of the suit or the presentation of a written statement, taming a sitter or counter claim may be raised by the defendant or plaintiff as the case may be in his written statement, कोई नए ground आ गए हैं बाद में, तो वो आप state कर सकते हैं, चीक, कोई नए ground आपके पास हैं, defend करने के, तो वो आप state कर सकते हैं, तो वो आप state कर सकते हैं by way of written statement, और हमने already पढ़ा रखा है, amendment of pleading, जरा order के साथ rule बता दीजिए, order तो आप जानते हैं, six pleadings generally, rule का number बता दीजिए, amendment of pleading किसमें दिया है, rule, rule, कौन सा, कौन सा rule है भाई, 17, that's correct, order 6, rule 17, that's correct, इसके बाद आजाए, rule 9 पे सके, order 8 का rule 9 भी important है, subsequent pleadings, subsequent pleadings, समझ लीजिए, कि अगर बाद में जरूराद पड़ती है, कुछ add-on करने की, आपको written statement में, claim में, तो आप अलग से भी ला सकते हैं, एक pleading, देखिए, no pleading subsequent to the written statement of a defendant, other than by way of defense, to set off or counter claim shall be presented, except by the leave of the court, तो जब आपने repliant और return statement जब आपके और अरड़ी फाइल हो चुकी है, return statement के फाइल होने के बाद, अब कोई और pleading लेके नहीं आना है, general rule यह है, हाँ, returns, जो आपका set off या counter claim है, उसका कोई reply अपलाय देना है, तो वो आप कर सकते हैं, इसमें भी intricacies और हैं, आप देखेंगे replica और बहुत सारी चीज़ें हैं, बट उत्ती detail में अपन नहीं जाएंगे, क्योंकि अपने को एक तम भी तेज नहीं भागना है, लेकिन इतना slow भी नहीं होना है, दर्वाइस पर वो mains और foundation batch की तरह अपन हो जाएंगे, तो जैसा मैं आपको अल्रड़ suitable set-off, legal set-off के beach के differences वो सब, but यहां अपना अलग purpose है, थोड़ा limited समय लेके अपन आए हैं, pre के लिए अपन बैटे हैं, subject का overall context समझने के लिए बैटे हैं, इसलिए मैं उस तरीके से यहां CPC को deal कर रहा हूं, लेकिन वो भी important है, आप इसको भी समझे, वो जो detail है, वो भी important है, वो revision भी important है, जिसकी वो relevant है, या काम का नहीं है, बट वो सिर्फ काम का है, जब यह सब आपको आता हो, सिर्फ एक बार आपको कोई उस नजर से वापस घुमबा दे, important point, वो उस purpose के लिए, तो purpose की बात है, अलग-अलग, you should know the limit, आपको अपनी सीमा पता होनी चाहिए, कि कहा आपको अपनी सीमा पता होनी चाहिए, कि किस समय कितना जाना है, पता है, मैं दूसरे सेक्शन में, मैं बाइली सीमा की बात है, नहीं कर रहा हूं जो तु कह रहा है, मैं लिमिट की बात कर रहा हूं, कि you should know the limit of the context, कि समय कितना जाना है, इसे तो बच्चे क्या किया जाए जाए किसे करें से जाए जैनरल रूल यह है कि एक बार रिटन स्टेट्मेंट फाइल हो गया है जनरल यह आप फिर दूसरी कोई प्रीडिंट फाइल नहीं करेंगे कोट की लीव से आप कर सकते हैं इधर ध्यान रखना सीपीजी में इंहरेंट पावर होता है सबसेविल कोट के पास तो आपको मैचारिटी ऑफ जगे में लिखा मिलेगा बहुत कम कोट के लिए यूज करा गया है शाल वर्ड में डिस्क्रिशन है बहुत सिविल कोट के पास का हो सकता है that's rule 9 rule 10 is very very important बहुत ही जादा important है rule 10 procedure when party fails to present written statement called for by court आपने written statement फाइल नहीं करा written statement फाइल नहीं करा तो मान लिया जाएगा देखो हमने rule 5 में पड़ा है कि अगर आपने especially specifically deny नहीं किया allegation को तो मान लिया जाएगा आपने accept कर लिया है अब जब आपने रिटन statement फाइल नहीं किया इसका मतलब क्या है आपने सारे allegation मान लिये आपके अगें judgment हो सकता है इस बाग पे court judgment भी दे सकता है या कुछ और procedure भी कर सकता है rule 10 ये कहता है बहुत important है rule 10 देखिये procedure when party fails to present return statement called for by the court where any party from whom a return statement is required in the rule 1 or rule 9 fails to present the same within the time permitted or fixed by the court as the case may be the court shall pronounce judgment just underline कर लिजे जरा the court shall pronounce judgment against him or make such order in relation to the suit as it thinks fit and on the pronouncement of such judgment a decree shall be drawn तो judgment भी प्रनाउंस कर सकता है code या कुछ और order भी पास कर सकता है और अगर judgment पास किया है तो उस पे decree भी draw हो सकती है तो अगर आपने return statement भी filing या being the defendant आपके against judgment हो सकता है that's rule 10 and this is very very important ये हो गया आपका order 8 order 8 में भाई साब इतने सारे रूल पढ़ने हैं आपको conceptual चीजे हमने यहां 2-3 पढ़ी set-off, set-off के भी दो पार्ट, legal set-off, equitable set-off, counter claim and I hope that is clear to everyone उसके बाद general rules पढ़े हमने and that's how we come to an end for order 8 now let's move on to order 9, appearance of parties and consequence of non-appearance अब कहानी ध्यान रखना वो पहले वाली CPC की, जो पहले दिन सुनाई थी institution of suit होता है, plaint get through, return statement होता है, parties का examine फिर क्या होगा, बुलाया जाएगा, समन बेजी जाएगी, defendant के लिए जो order 5 में पढ़ चुके हो समन बेजी जाएगी, एक date fix होगी कि किस दिन defendant को आना है और उस दिन दोनों party को आना है, order 5 में जो अपन समन पढ़ चुके हैं कि समन बेजी जाएगी, defendant को बुलाने के लिए, जो भी date decide होगी, defendant को पेश होना है जिस दिन court में, उस दिन plaintiff defendant दोनों को आना है अब ये जो पूरा order है, आपको ये बताता है, कि उनके appearance के बारे में, कि जब वो आएँगे तो क्या होगा, जीक, तो इसको ज़रा ध्यान से देखिये, rule 1 कहता है, parties to appear on day fixed in summons for defendant to appear and answer so about this, जो भी date fixed होई है, summons में, defendant को आने की, उस दिन दोनों parties को आना है, सिर्फ defendant को नहीं, दोनों parties को आना है on the day fixed in the summons for the defendant to appear and answer the party shall be in attendance at the courthouse, in person, खोद आएंगी, या प्लीडर को भेजेंगी, इसमें खुद भी आप प्रेजमेंट हो सकते हैं, प्लीडर के थू भी हो सकते हैं, लेकिन दोनों party का representation होना चाहिए उस दिन, दोनों party की तरफ से कोई आना चाहिए, जीक, कृति का party के लिए एक बार foundation course की class में आप हैं, अगर तो उधर पर जाके subsequent plating और ये rule 10 के बारे में पड़ी हो, वहां बहुत डीटेल में मैंने इस चीज़ को discuss किया है, और सांत में ये भी लिखा है कि कुछ और भी order pass कर सकते हैं, इसको लगभग मैंने 45 minutes पड़ाया है, उसका पूरा इसके बाद देखिये, rule 2, dismissal of suit where summons not served in consequence of plaintiff's failure to pay cost, this is also very important rule, तो ज़र हम है, order 9 के कौन-कौन से rule हम पड़ रहे हैं, वो इधर आपके लिए लिखते जाता हूँ, तो सबसे पहले rule 1 तो है, important rule to be important है, इधर, rule 2 बात कर रहा है, where on the days of it is found that the summons has not been served upon the defendant, summons नहीं सर्व नहीं हो पाई, in consequence of the failure of the plaintiff to pay, the court fee और postal charges रिपनी चार्ज़ेबल for such service or failure to present copies of the plaint as required by rule 9 of order 7, the court may make an order that the suit be dismissed, dismissal का order आ सकता है rule 2 में, कैसे आएगा dismissal का order, उसको जरा समझीए, बाइसाग, हमने plaint में पड़ा है, कि अगर plaint एक्सेप्ट हो गई है, suit duly institute हो गया है, plaint एक्सेप्ट कर ली गई है, तो फेर plaintiff की जिम्मेदारी है कि उतनी copies, जितने defendant हैं, उतनी copies submit करें और पैसा दे, एक तो court fee तो आपको देनी ही है, साथ में समन सर्व कराने का जो खर्चा वो भी बे करना है, अगर plaintiff ने ये नहीं किया, इस वज़़े से समन सर्व नहीं हो पाई है, in that case, the suit shall be dismissed, court कर सक दिया है, in that case, the court may dismiss the suit, इसके बाद देखिए, rule 3, where neither party appears, suit do be dismissed, दोनों नहीं आए, ना plaintiff आया, ना defendant, suit file तो कर दिया, suit institute तो हो गया, मगार जो date decide होती समन में defendant के आने कि, दोनों पार्टी नहीं आई है, दोनों पार्टी अगर नहीं आई है, तो court dismiss कर सकता है, ये rule 3 में लिख है, time pass के साब से suit file कर दिया, कि छलो कुछ नहीं हो रा जी, उनमें तो suit ही कर रहा है, दोनों नहीं आई है, इसका मतलब, कोई मतलब भी नहीं है, ऐसा CRPC में भी पढ़ा है, complaint class में, अगर complaint ही नहीं आ रहा, तो फिर क्या मतलब, खतम करो, same principle applies here as well, इसके बाद देखिए rule 4, this is very important, rule 4 effect को बताता है, plaintiff may bring fresh suit, और quote में restore suit to file, 4 में बस यह लेखा है, कि अगर suit dismiss हुआ, order 2 और 3 में, किसी में भी, अगर suit dismiss हुआ है, तो party आके उस dismissal के order को भी set aside करा सकती है, और उसी suit को continue कर सकती है, या फिर एक fresh suit भी file हो सकता है, दोनों option है, rule 4 आपको दोनों option देता है, कि जो dismissal का order है, उसको भी आप set aside करा सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं, fresh suit भी file कर सकते हैं, ये set aside करा लेंगे, उसी को continue कर लेंगे, तो जो पैसा वैसा भरा हुआ हुआ है, वो दुबारा नहीं लगेगा, quote fee बगर, लेकिन अगर fresh suit करने जाएंगे, दोनों option है, जिसम इसके बाद देखिए 5, 5 is again very important, rule 5, dismissal of suit where plaintiff after summons return, unserved fails for 7 days to apply for fresh summons, this is very important, primary question आते हैं, rule number ना पूछा जाएंगे, ये 7 दिन का सवाल आता है, कि अगर summons return हो गई है, देख ये होता क्या है, हमने order 5 के rule 9 में पढ़ा था, कि court summonserve कराता है, अब court of summonserve कराता है, अगर वो unserved वाप पाई और वापस आ गई, तो जो भी court का respective officer था, जिसकी responsibility थी, वो serv कराने की, वो इस बात का notice court को देगा, कि unserved वापस आ गई है, समन्स सर्व नहीं हो पाई है, और अगर समन्स सर्व ना होके वापस आ गई है, उसके बाद plaintiff की ये जिम्मेदारी है, कि 7 दिन के अंदर, उसक ordinary certifying to the court returns made by the serving officers, to apply for the issue of fresh summons, 7 दिन के अंदर plaintiff को fresh summons के लिए apply कर देना है, एक बार समन्स गई सर्व होने, लेकिन सर्व हो नहीं पाई, unserved ही वो वापस आ गई है, तो जिस दिन वापस आई, इस बात का notice court को मिला है, कि वापस आ गई है, 7 दिन के अंदर plaintiff की जिम्मेदारी है, कि दुबारा fresh summons issue कर वाले हो, ठीक, लेकिन आगे ये भी लिखा है, कि अगर court को plaintiff satisfy कर दे कि साभ हमारी तरफ से तो सब ठीक था, ये बैसिक ही तब है, जब प्लेंटिफ की कोई address-address की गलती हो, defendant की इस तरीके की, अगर वो प्रूफ कर देता court में कि साभ हमारी की कोई in order that the suit be dismissed as against such defendant, अगर साथ दिन में आपने fresh suit के लिए apply नहीं किया, तो suit dismiss कर सकता है court, लेकिन आगे उसके exceptions लिखे हैं, unless the plaintiff has within the set period satisfied the court that, ए में देखिये, he has failed after using his best endeavor to discover the resident, कि उसने पूरी कोशिश करी, plaintiff ने फिर भी घर का पता-बता नहीं मिल पाया है defendant का, या मानली चे defendant खुद avoid कर रहा है service of summon, कैने का मतला plaintiff की गलती नहीं है, अगर code को लगा कि summon unserved, इसलिए वापिस आई थी कि plaintiff की गलती थी, और उसने 7 दिन के अंदर fresh summon issue नहीं कराई है, उस गलती को सुदार के, अगर आपने 7 दिन के अंदर fresh summon issue करने का application नहीं थी, तो suit dismiss हो स यह rule 6 किसकी बात कर रहे है, कि भाया summons serve हो गई है defendant पे, date fix हो गई है, defendant आ गया है, लेकर plaintiff ही नहीं आया, जिसने suit file किया है, sorry plaintiff आया है defendant नहीं आया, summons serve होई, नहीं होई, यह सारी बाते अभी 6 में आएंगी, 6 में सीधे सीधे लिखा है कि जो date decide हुई है summons में, जिस दिन court क hearing होना है, जिस दिन defendant को पेश होना है, उस दिन plaintiff तो आ गया है, but the defendant is absent, defendant आया नहीं, ऐसे cases में क्या किया जाएगा, तो इधर पर देखिए, ABC तीन चीज़ें लिखी है, वो depend करेगा कि समन का हुआ क्या, उस पर depend करेगा कि आगे का action क्या होगा, अगर समन duty serve हो गई है, service of summon हो हो चुकी है successfully, फिर भी defendant नहीं आया, obviously बात है, उस case में क्या करेंगे, एक्स पार्टे प्रोसीड कर देंगे, अगर यह पता चलता है कि समन सर्वी नहीं होई, इस current defendant नहीं आया है, तो फिर सर्व कराएंगे, अगर माली जे देर से सर्व होई है, तो थोड़ा additional time दे देंगे लेकिए ABC में यही बाते लिखी है, विन समन्स डूली सर्व, अगर समन्स डूली सर्व हो गई थी, फिर भी plaintiff नहीं आया, तो एक्स पार्टे हेरिंग चालू हो जाएगी, A में लिखा है, विन समन्स डूली सर्व, डूली सर्व अगर नहीं हुई है, तो second समन सर्व कराई बी में लिखा है, अगर पहली बार में डूली सर्व नहीं हुई है समन्स, तो second समन्स डूली सर्व कराई जाएगी, C कहता है, when समन्स डूली सर्व, but not in due time, sufficient time नहीं मिला, date डिशाइड हुई थी, defendant के आने की, उसके एक दिन पहले, दो दिन पहले आपकी समन्स डूली है, त तो defendant जब नहीं आया है, rule 6 जिसकी बात करना है कि plaintiff आ गया है बढ़ defendant नहीं आया, यह देखा जाएगा कि किस कारण से नहीं है और accordingly action इस चीज़ पे लिया जाएगा, इसके बाद आईए rule 7, this is again very important, rule 7 is also very important, procedure where defendant appears on day of adjourned hearing and assigns good cause for previous non-appearance, अब मान लीजिये पहले किसी दिन defendant को बुलाया गया था, rate of hearing decide होती उस दिन उसको आना था, लेकिन वो नहीं आया, बाद में आया किसी letter rate पे, और जब वो letter rate पे defendant आता है, court के सामने, court को satisfy कर देता है, किसी sufficient cause को देखे, वो कि एक sufficient कारण बता देता है, ना आप आने का, जिससे court satisfy हो जाता है, तो फिर अब वो अपना defense बता सकता है court को, और ये माना जाएगा, जैसे defendant उसी दिन आया हो, जिस दिन उसको आना था, ये माना जाएगा, important है, काफी जादा, जरा पढ़िये इसको, where the court has adjourned the hearing of the suit, ex party, ex party adjourn कर दी है, and the defendant at or before such hearing, appears and assigns good cause, बाद में वो appear होता है, sufficient cost देता है for his previous non-appearance, he may upon such terms as the court directs, as to cost और otherwise, be heard in answer to the suit, underline कर लेजे, answer to the suit as if he had appeared on the day fixed for his appearance, तो आगे जिस भी दिन इजन होंके date मिली है अगली, उस दिन भी अगर defendant आता है, और court को satisfy कर देता है कि क्यों वो पिछली date पे नहीं आ पाया था, और जिस भी date पे वो आ जाए और अ as if the defendant had appeared on the previous day, इसके सामने लिख लीजिए, setting the clock back, एक term यूज होता है, एक doctrine यूज होती है, setting the clock back, ये सवाल पूछा जाता है prelims में, कि ये जो setting the clock back का principle है, ये कहां reflect होता है, order 9 के किस rule में reflect होता है, तो भाई साब ध्यान रखियेगा, ये reflect होता है rule 7 में, setting the clock back, तो कि ये वो future date पर आ रहा है, अपन प्रिस्यूम करना है कि जिस दिन date decide हो थी, उसी दिन आया, इसलिए इसको ये कहा जाता है, that is an important question for the prelims, चलिए, 8 पर आये, procedure where defendant only appears, अब भाया समंस में जो date decide हुई थी, appearance की, उस दिन defendant तो आ गया, plaintiff ही आया, जिसने suit file करा, को नहीं आया, सिर्फ defendant आया ह तो obvious ही बात है, क्या होगा, suit dismiss हो जाएगा, लेकिन ये भी संभाव ना है कि defendant कुछ claim admit कर ले, जैसे plaintiffs ने 6 claim करें है defendant के against, defendant सिर्फ appear हुआ, plaintiff नहीं हुआ, तो defendant अगर उसमें से 2 claim admit कर लेता है, तो उन 2 के context में judgment हो जाएगा, और बाकी के context में suit जो है, वो dismiss हो जाएगा, क्यो अगर मान लेजिए suit dismiss हुआ है, rule 8 के अंदर, rule 8 क्या है, तो rule 8 है कि defendant आ गया, plaintiff नहीं आया, और plaintiff नहीं आया, तो suit dismiss हो जाएगा, 9 उसका effect बताता है, कि अगर order 8 के अंदर suit dismiss हुआ है, because of, absent of plaintiff, plaintiff के non-appearance के कारण, अगर suit dismiss हुआ है, order 8 में, sorry, rule 8 में, तो rule 9 कहता है, कि fresh suit अब नहीं ला पाएगा, plaintiff, same cause of action पे वो fresh suit नहीं ला पाएगा, लेकिन, इस dismissal के order को वो set aside करा सकता है, देखिए, where a suit is wholly or partly dismissed under rule 8, the plaintiff shall be precluded from bringing a fresh suit, in respect of the same cause of action, आफ fresh suit नहीं ला पाएगे, लेकिन आगे लिखा है, but he may apply for an order to set the dismissal aside, जो dismissal का order हुआ है, rule 8 में, वो dismissal set aside करा सकता है, उसी को continue करा सकता है, एक fresh नया suit लेके नहीं आएगा, on same cause of action, that's rule 9, which is important, इसके बाद सीधे आजाईए, rule 13, rule 13 is very very important, बहुत जादा important है, याद रखिएगा, प्री में expressly पूछ लिया जाता है, setting aside decree x party against defendant, defendant के against x party, decree भी आ गई है क्योंकि हमने पड़ा, अगर summons duly serve हो गई है, अगर summons duly serve हो गई है defendant के उपर, फिर भी defendant नहीं आता है, तो court क्या करेगा, x party hearing चालू करतेगा, और हो सकता decree भी पास हो जाए, x party, x party अगर decree पास हो गई है, तो उसको set aside कराने का अधिकार भी defendant को दिया गया है, same court के पास वो उस same court के पास जाके वो उस decree को set aside करा सकता है, under rule 13, अब जरा एक बात समझिएगा, rule 13 तो application की बात कर रहा है, same court के पास, same court के पास application लेके चले जाए आप, x party decree को set aside कराने की, एक option और भी है, appeal भी रहेगा आपके पास, appeal तो रहेगी है, है ना, by trial court का अगर judgment है, उसकी decree है, तो appeal तो आपके पास anyways है, but ये एक additional चीज है, जो rule 13 में दिया है, कि आप same court के पास चले जाए जिसने, x party decree दिया, अगर आपने उसके पास जाके उस court को satisfy कर दिया, अपनी non appearance के लिए, कोई sufficient ground दे दिया, non appearance के लिए, और x party decree इस ground पे set aside करा ही जा सकती है, 13 में same court को application लेके, appeal का दि case in which a decree is passed, x party against a defendant, he may apply to the court by which the decree was passed, जिसने decree passed करी, उसी के पास apply कर दे, was passed for an order to set aside, and if he satisfies the court that the summons was not dually served, अगर वो court को satisfy कर दे कि आप समाई ही नही मिली थी, आते पास है, अमे तो पता ही ही ता suit चल रहा है, or that he was prevented by any sufficient cause from appearing, या कोई और sufficient current था, उसके पास non appearance का, ना आपने का कोई दूसरा sufficient current था, when the suit was called on for hearing, the court shall make an order setting aside the decree as against him, upon such term as to cost women into court, or otherwise, as it thinks would, and shall appoint a day for proceeding with the suit, तो set aside कर देंगे, एक स्पास लगाना है तो लगाएंगे, अल अगर लगता है कि भिए ठीकित, अगर अगर लगता है कि अगर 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 लगता है कि अगर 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 पार्टी का नुकसान हो दो तो cost देल पाएंगे, ठीक है, वो ex-party decree set aside करके, proceed कर लेंगे, लेकिन cost वस्का पेमिंट कर बातीया जाएगा, अब इसका explanation पढ़िए, this is very very important, explanation केता है, where there has been an appeal against a decree passed ex-party, आपने appeal भी करी है under this rule, and the appeal has been disposed off on any ground other than the ground that the appellant has withdrawn the appeal, no application shall lie under this rule for setting aside the ex-party decree, बहुत important है, थोड़ा ध्यान से समझना, थोड़ा सा framing उसकी ऐसी है, कि कई बार misinterpret कर लिया जाता है explanation, तो explanation basically यह कहा रहा है, अगर आपने appeal भी file करी हुई है, अगर आपने already appeal file करी, इस ex-party decree के against, जो trial court ने दी, और वो appeal अगर dismiss हो गई है, वो appeal अगर dismiss हो गई है, तो अब आप य यह वाला रास्ता नहीं अपना सकते, भाई देखिए, trial court ने आपके against ex-party decree दे दी, क्योंकि आप आए नहीं, अब आप appellate court के पास appeal में, और appellate court ने आपकी appeal dismiss कर दी है, इसका मतलब court को sufficient नहीं लगा higher court को, तो obviously बात है कि जब higher court ने appeal dismiss कर दी है, तो same court में आप यह application लेके ज dismiss हो गई है, बस एक ground ऐसा है dismissal का, जिसके case में आप 13 की application दे सकते हैं, वो है कि वो जो appeal dismiss हुई है, withdrawal से हुई है, कि आपने appeal करी तो थी, लेकिन आपने withdraw कर ली, अगर आपने appeal withdraw कर ली है, तो आप section 13 में, उस court के पास application लेके जा सकते हैं, decree set aside कराने के लिए, यह बात कहार से आ other than the ground that the appellate has withdrawn the application, अगर उसने withdraw कर ली थी वहां से, तो फिर वो तेरा का power exercise कर सकता है, लेकिन अगर वहां किसी और current से dismiss हुई है, appellate court में, अगर किसी और current से appeal dismiss हुई है, तो फिर आप यह तेरा वाला benefit exercise नहीं कर पाएंगे, that's what the explanation says and I hope that is clear, यह हो गया आपका, order 9 complete, अब आज जाईए ज़रा 10 पर, इसके बाद आजाईए, order 10, examination of party, कहानी याद है आए वो आप सब को, जो कहानी मैंने बताई थी इन सब से related, examination, अब मान लेजे आ गई है party, हमने 9 में तो पढ़ लिया, appearance or consequence of non-appearance, अब मान लेजे appear हो गई है तो उनका examination कर लेगा court, ठीक तो order भी याद रखिएगा, कुछ rule important है, वो देखिए, rule 1 देखिए, assertainment, whether allegations and pleadings are admitted or denied, अब जब party आ गई है, तो उनको examine करके मामला और समझ लेते हैं, क्या है दोनों के बीच में dispute, है कि ने, जब party दोनों आ गई है अगर court के सामने, तो court ज़रा समझ लेगा कि भाई, क्या है dispute, उसके लिए जबसे पहले क्या करेगा, सबसे पहले क्या करेगा court, सबसे पहले यह देखिएगा, कि कौनसी ऐसी चीज़ें है जो deny कर रही है पार्य और कौनसी ऐसी चीज़ें है जो admit कर रही है, इसकी कहानी भी मैंने पहली क्लास में बता जी थी, क्योंकि वो बातें जो दूसरी party already admit कर मैंने कोई चीज़ रेस करी है और defendant ने अडमिट कर लिया है तो उस पर जादा बात करने की ज़रूरत नहीं है उस पर issues framing नहीं होगी इसे ही है पहले court ये देखेगा कि क्या admit हो रहा है क्या denial यहां रहा है rule 1 में at the first sharing of the suit the court shall assert in from each party or his freedom whether he admits or denies such allegations of facts as are made in the plain or written statement of the opposite party and as are not expressly or by the necessary implication admitted or denied by the party against whom they are made the court shall record such admissions and denial admissions or denial record करेंगे कौन कौन सी बात एक दूसरे की मान रहे हैं और किस किस पर deny कर रहे हैं क्या actually conflict है basic purpose यह है court का कि पहले उसको court को समझना है कि वाकर कुछ है इनके बीच यह नहीं इसलिए वो देख रहा है दूनों party से पूछ रहा है तुम बताओ इसने यह allegation लगा इसमें से क् section 89 भी पढ़ना पढ़ेगा आपको तो इसी के साथ आप पढ़िए क्या section 89 देखिए रूल बने direction of the court to opt for any one mode of alternative dispute resolution और इसमें amendment है 1999 का जो effect में आया है 2002 में बहुत important है यहां mandatory कर दिया गया है ADR की तरफ रुख करना court की जिम्मेदारी है कि वो parties को एक बार यह opt करने का option दे कि आ आपको इसलिए पहले देनी बताया था पूरा जो CPC का में फोकस है वो यह है कि भाया यहां पर समय बचना चाहिए court का इसलिए alternative dispute resolution की जो methods है conciliation mediation इसमें चले आओ आप यह प्रयास करना है court को इसमें लिखा है after recording the admissions and denials the court shall direct the parties mandatory एक बार डारेक्ट जरूर करेगा करना नहीं करना opt उनका option है but आप डारेक्ट करिए the court shall direct the parties to the suit to opt either mode of the settlement outside the court as specified in subsection 1 of section 89 on the option of the parties the court shall fix the date of appearance before such forum और authority as may be opted by the parties तो court उनको जरूर एक option देगा शैल इसनी लिखा है कि court के लिए mandatory है कि आपको एक बार उन्हें option देना है कि भाई देखो आप बार जाके भी settlement कर सकते हो अगर हो जाए तो बढ़िया है अब एक section भी पढ़ लेते हैं इसी के साथ यहां से question आता है कि कौन-कौनसी methods available है तो यह rule number भी याद रखिएगा और 89 म settlement of disputes outside the court where it appears to the court that there exist elements of a settlement which may be acceptable to the parties the court shall formulate the terms of settlement and give them to the parties for their observation and after receiving the observations of the parties the court may reformulate the terms of a possible settlement and refer the same for kya-kya methods के लिए बोल सकतने है सबसे पहला याद रखिएगा arbitration, conciliation, judicial settlement including the settlement through local adalat और mediation तो arbitration, conciliation, judicial settlement which includes local adalat and mediation यह चार modes है इन पर भी question बनता है इसलिए इसको ध्यान रखिएगा opt करना आपके उपर है आप करते हैं या नहीं और वहाँ जब date fix करके आप जाते हैं तो वहाँ जो officer है जो यह ADR कर रहा है वो भी यह देखता है अगर उसे लगता है यार इन पर कोई असर नहीं होगा, कोई मतलब नहीं है तो वो यहाँ लिखके देगा जैसे 1C आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा बाद में इस सब पढ़ लेना story जानने के लिए मैं तो आपको काम की बातें बता रहा हूं तो 1C में लिखा है, appearance before the court, consequent to the failure of efforts of conciliation, अगर वो नहीं हो पा रहा है तो officer लिखके बेखतेगा वापस की साब, वो तो यही समझा होई, तो लड़ मरेंगे एक तम, मार काटने को उतारूने एक दूसरे को, इनका कोई settlement नहीं होगा, वो तो court decide करे, अब वो binding होता है, नहीं ह होता है, वो सब process पर depend करता है कि किस process के थूँ आप गए हैं और उसको आप detail में कभी आराम से बैठके पढ़िएगा, 12 फरवरी तक रहने दीजिए, उसके बाद पढ़िएगा कभी detail में कि इसका पूरा क्या process होता है, कौन सा मैंड ने की चान नहीं है, वो सब बाद में पार्टी इसको हो, क्योंकि उसको जानना है, अप्चुली कि मैटर क्या है, हमने CRPC में भी पढ़ा है, कि कोड जो है, वो अक्यूस से सवाल जवाब करता है, एक mandatory, एक discretionary, दोनों पढ़ा था, सेक्शन कोई बता दे, तो मजा आ जाए, CRPC का सेक्शन बता सकते है, जिसमें को जो prosecution ने उसके against allegations लगाए है, उसको जानने के लिए क्या राए है, accused की क्या राए है उस पर, कुन से सेक्शन है, पर, correct, correct, 3-1, all right, तो mandatory है, prosecution के evidence होने के बाद, और एक में लिखाए, कभी भी कर सकते हैं, ऐसे कोच इता लिखाए, देखिए, similar, जो क्या होता है, जब आप ये CPC बढ़ रहा है, तो जो similar provision है, उनको recall करते रहो, तो वहाँ का भी आपका थोड़ा सा revision हो जाता है, at the first hearing of the suit, the court, ये में लिखाए, shall, shall with a view, पहली hearing का करना है, shall with a view to, इसका सवाल ये भी आता है, प्री में, कि ये जो examination है, पार्टी का, इसका purpose क्या है, तो देखिए, shall with a view to elucidating matters in controversy, उसे जानना है कि controversy क्या है इन दोनों के बीच, इस purpose के लिए, ये mandatory examination है, पार्टी का, so with a view to elucidating matters in controversy in the suit, examine orally such of the parties to the suit appearing in person or present in court as a team's fit, इसलिए पार्टी का examination करता है, जानने के लिए, elucidate the matter in controversy, क्या है controversy, जानने के लिए, भी में लिखा है, may orally examine any person able to answer any material question relating to the suit, और किसी वक्ती को भी examine कर सकता है, अगर कोई accompany कर रहा है, पार्टी को, पार्टी के साथ आया है, तो उसे भी orally examine, quote कर सकता है, ज्यादा जनकारी के लिए, rule 2 important है, दोनों चीज़ें आ सकती है, rule का number भी पूछा जाता है, और purpose पूछा जाता है, party's case examination का, so that's also important, इसके बाद आज जाए, rule 4 पर, इसके बाद सीधा जाए, rule 4 important है दर, consequence of refusal और inability of pleader to answer, अब माल ने चाहिए, फर्स्ट येरिंग के दिन पार्टी खुद नहीं हाई है, pleader को भेजा है, और court को यसी चीज़ जानना चाता है, party, जो कि court को ऐसा लगता है, को ऐसा सवाल है, जो party answer कर सकती है, लेकि यह जो सवाल है, यह जरूरी है, और आपका वकील तो डंग से नहीं बता पा रहा है, वकील को नहीं बता है, वो बता नहीं पा रहा है, इसलिए party को बलाया जाएगा, ठीक, तो देखिए, where the pleader of any party who appears by a pleader or any such person accompanying a pleader as is referred to in rule 2, refuses or is unable to answer any material question relating to the suit which the court is of opinion that the party whom he represents ought to answer, court को लगता ह कि इसका जवाब जरूरी है, लेकिन यह देन नहीं पा रहा है, and it's likely to be able to answer if interrogated in person, और court को लगता है कि अगर उस विक्ति को बला के personally interrogate किया रहा है, तो वो इसका जवाब दे सकता है, लेकिन इनका pleader inefficient है उस बात को देने में, जान हो सकता है, पता ही ना हो उसके बारे में, तो ऐसे केस में, पार्टी को बला जाएगा, आगे लिखा है important question prelims का, the court may postpone the hearing of the suit to a day, underline कर लीचे, to a day, not later than seven days from the date of first hearing, साथ दिन के अंदर पार्टी को बलाना है, अगर pleader sufficiently नहीं बता पा रहा है, तो date fix करेगा, hearing postpone करेगा, लेकिन वो साथ दिन से ज्यादा नहीं होगा, में पूछा जाता है, ठीक, इसका sub rule 2 कहता है, if such party fails without lawful excuse to appear in person on the day, so appointed, the court may pronounce judgment against him, और जो date fix होई है, उस दिन पर कर पार्टी नहीं आती है, तो court के पास option है, judgment pronounce करने का, ठीक, इसके बाद आजाईए, order 11, आगे बढ़ते हैं, तो आजाईए, order 11 की तरह, discovery and inspection, and before we read order 11, पहले जर section 30, पहले substantial portion पढ़ेंगे, मैंने आपको section order का difference इसलिए पहले class में समझा दिया था, क्या purpose है दोनों का, क्या difference है दोनों में, कैसे पढ़ना है, इस सब बाते हम कर चुके है, तो section 30, देखे जरा power to order, discovery and the like, subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may at any time, either of its own motion or on the application of party, क्या लिखा है, the court may at any time, कभी भ interrogatories वाला, होता क्या है, मैं बताता हूँ, आपको एक बर दर रीट दब लीजे, फिर मैं आपको बताता हूँ, होता क्या है, so subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may at any time, either of its own motion or on the application of any party, make such order as may be necessary or reasonable in all matters relating to the, underline कर लीजे, delivery and answering of interrogatories, interrogatories की delivery और उनके interrogatories पहली बता चुका हूँ, सवाल लिख के दे दे कि साब, यह यह चानना है हमें दूसरी party से, यह यह आप पूछिए, the admissions of documents and facts, या फिर admission करा सकती है, जैसे मैं आपके अगे in suit file कर रहा हूँ, being the plaintiff, तो ऐसी कुछ बाते हो सकती है, जो मैं लिखके दूँ कि साब, आप इसको बोलिये, यह या तो admit करें इन चीज़ों को, या contract था, वो written था, दोनों ने execute किया था, तो वो document है, उस document का admission में करा सकता हूँ आपसे, किसी fact का admission में आपसे करा सकता हूँ, कि हमारे बीच में contract तो हुआ था यह तो एक fact है, कोई भी और fact, कि हम दोनों partner थे for a time period, तो document का भी admission करा जा सकता है, fact का भी, यह काम court किसी भी stage पर सक आगे देखिए, इसमें और, and the discovery, inspection, production, impounding, and written of documents or other objects produced as evidence, साथ में production कैसे होगा documents का, कोई documents से करा produce करने तो कैसे produce होंगे, उनकी impounding कर सकता है, क्या court, यह सारी बातें भी हैं, कि impounding भी हो सकती है, production होगा, discovery, inspection होगा, यह सारे order court कर सकता है, अब यहां तो लिख दिया section में कि court यह सारे order दे सकता है, इसका procedure क्या होगा, वो अभी अपने order में मिलेगा, order 11 में मिलेगा, 12 में मिलेगा, 13 में production, और impounding मिल जाएगा, आगे देखिए, और, admission की भी बात है, A में admission की भी बात है, इसके बात B लिखा है, issue summons to persons whose attendance is required either to give evidence or to present document or such other object, as a faucet, साथ में लोगों को summon भी कर करो, एफिद आप जानते ही है, पहली बताया है, पहली class में, authenticity बढ़ा देता है बस, तो ये जो section है, section आपको बता रहा है, कि ये बोट कर सकता है, किसी भी stage पे, कैसे करेंगे, उसके लिए order पर आ जाएए, तो order 11 में पता चलेगा, ये discovery inspection कैसे कराया जाएगा, ये जो interrogatories की बातपन करना है, इससे रिएटिड क्या rules है, वो सब आएए order 11 पे, discovery and inspection, rule 1 कैता है, discovery by interrogatories, interrogatories के थूर discovery होगी, facts जानना है, discovery जानना है, और जानना है matter के बारे में, interrogatories क्या हो सवाल जवाब देंगे, तो party जब जवाब देगी, तो जानकारी मिलेगी उससे जाएगा, ये ये ह जानना है, तो भाईयार ये जो parties है, चाहे plaintiff, चाहे defendant, दोनों अपनी interrogatories, court के पास दे सकते हैं, दूसरी party के examination के लिए, उससे पूछे जाने सवालों, वाले सवाल, interrogatories के form में, court में दे सकते हैं, अब आपने दे तो दिये, उस पर court चेक करेगा, कि वो काम का है, कि नहीं, भल particular interrogatories to be submitted, one ने सिर्फ ये बता दिया, कि ऐसा हो सकता है, जो कोई section ने बताया था, कि parties, plaintiff, चाहे defendant, डिलिवर कर सकते हैं, अपनी interrogatories, court की permission से, अब तू देखिये, on an application for leave to deliver interrogatories, the particular interrogatories proposed to be delivered, shall be submitted to the court, किसको देंगे आप पेले, court के पास देंगे वो interrogatories, and the court shall decide, underline कर लीजे, the court shall decide within seven days, from the day of filing of the set application, जिस दिन भी आपने application दी है, और interrogatories file करी है, court decide करेगा, साथ दिन के अंदर, कि वो सही है या नहीं, भेजना है नहीं, उसमें कुछ अगर कम ज्यादा करना है, तो आगे लिखा हुआ है, लेकिन साथ दिन के अंदर, इस पे decision लेना है, court को, court को decide करना है, within seven days, इसलिए order 11 के दोनों rule आपको पढ़ने चाहिए, rule one, rule two, याद रखने के लिए, अगर rule number याद रखना है, तो two याद रखिए, और ये साथ दिन याद रखिए, कि इसमें decide करना है, court को, अब आके पूरा वो दिया हुआ है, कि क्या क्या होगा, six भी आप बस देख लिजे, ब जो मैंने बता है, जो फालतू के सवाल आपने देदी है उस interrogatory में, उसको हटा दिया जाएगा, ये seven कहता है, any interrogatories may be set aside on the ground, that they have been exhibited unreasonably, or vexatiously, or struck out on the ground, that they are prolix, oppressive, unnecessary, or scandalous, and any application for this purpose may be made, underline कर लीजे, application may be made within seven days, after service of the interrogatories, interrogatories के सार वोने के साथ दिन के अंदर इस बात की application दी जा सक जाधा important है, prelims के लिए, rule eight और इधर से दिन का question आ सकता है, जैसे यहाँ ये 7 दिन है, eight में 10 days है, which is very important, majority of time prelims examination में ये पूछा गया है, देखिए, interrogatories shall be answered by if it is to be filed, underline कर लीजे, within 10 days, आप interrogatories के answer देंगे, if it is to be filed, within 10 days, ये important question है, rule eight से, 10 दिन के अंदर interrogatories के answer होने है, this is very very important, बाकी rule तो इसमें और भी बहुत सारे है, कभी फुरसत से बैठेंगे, तो CPC पढ़ेंगे, तो process जानने के लिए पढ़िएगा, pre के लिए इतने important है, एक, दो, साथ, आठ, पस, इसके बाद आ जाईए, अगले order की तरफ, that is, order 12, now this is important, admissions, अब हमने देखा कि section 30 भी कहता है, कि code किसी की stage पर admission करा सकता है, interrogatories का काम करा सकता, कैसे होंगे admission उसके बारे में, admissions कैसे कराए जाएंगे, admission आप समझते हैं, कोई भी party, fact को admit कर रहे हैं, इमान रही है, कितने दिन का notice होगा, कैसे होगा, बस ये rules हैं, और इधर से important questions आते है है, pre में, बहुत important है, सबसे पहले देखिए, rule 2, notice to admit document, document अगर कोई admit कराना है, आपको party से, जो मैंने भी आपको brief किया, कि अगर मुझे आप से कोई document admit कराना है, तो कितने दिन का notice देना है, कैसे होगा, वो दिया है, rule 2 में, rule 2 का number याद रखिएगा, बहुत important है, order 12 का rule 2, बह document, saving all just exceptions, 7 दिन के अंदर admit करना है, 7 दिन का notice देना है, either party may call upon the other party to admit within 7 days from the rate of service of the notice, जिस दिन notice सर्व होगा, उसके 7 दिन के अंदर admit करना है, 7 दिन का notice देना है, basically document admit होने के लिए, तो ये 7 दिन ध्यान रखिएगा, rule का number याद रखिएगा, कि document के admission के लिए, कितने दिन का notice है, और किस rule में दिया है, दोनों बातें बहुत important है, इसके बाट 2 के बारे में मैं आपको अल्रेडी थोड़ी बहुत बातें बता चुका हूँ, documents to be deemed to be admitted if not denied after service of notice to admit, अगर आपने admit करने का notice आया, आपने deny ने किया है, तो मान लिया जाएगा, deemed admission की बात वही, चिक, तो ये भी थोड़ा साथ ध्यान रखिएगा, या पूचर रहे है, या पूचर रहे है, शर, in rule 7, the code sets it aside, और on an application, किस वाले rule 7 की बात कर रहे हूँ, अच्छा, वो set aside करने है, ये code का है, 7 is code, 6 में objection के लिए लिखाएगा, आपको objection है, तो 6 में objection raise कर ये, दोनों तरीके से, 6 में objection के बार हो सकता है, अभी तो बटा पढ़ा है, नहीं है, receiver commission, sorry, अभी तो पढ़ाना है वो मुझे, अभी आऊँगा, मैं receiver और commission जब आएगा, तो पढ़ाएगे, वो तो brief बताया था, कहानी में तो बस brief था, आएंगे अभी उस पर, चलिए, इसके बाद आईए, next, four mark करिए इसमे, प्री के लिए जो बहुत important है, वो four है इसके बाद, अचा, एक चीज़ और, sorry, 3A और mark कर ले, rule 3A is also important, 2 के बाद, 3A भी mark करिए, यह court का power है, admit कराने का, 3A mark करिए, power of court to record admissions, notwithstanding, that no notice to admit documents has been given under rule 2, the court may at any stage of the proceedings before it, of its own motion, call upon any party to admit any document and shall in such a case, record whether the party admits or refuse, court bula सकता है, यह तो party तो बलाएगी, और party को बलाने के लिए तो notice notice की बात है, court जिस stage पर चाहे किसी भी person को बला सकता है, document admit करने के लिए, और इस बात को वो record करेगा, इस वक्ती ने document admit किया है, deny किया है, तो court का power के तार है, 3A rule रहां रखियेगा, this is also important, इसके बाद आईए 4, 4 is important then, next 4, 4 is also important, 4 है, notice to admit fact, जैसे हमने rule 2 में document admit कराया है, rule 4, facts के admission की बात करता है, कि अगर आपको कोई fact admit कराना है दूसरी party से, तो कैसे होगा, उसके दिन की कहानी ज़रा समझ भी लीजेगा, और याद भी रखियेगा, rule 4 देखिये, any party may buy notice in writing, at any time, underline कर लीजे, at any time, not later than 9 days, before the day fixed for the hearing, जो date decide होई है hearing की, उससे 9 दिन पहले notice देना है, call on any other party to admit for the purposes of the suit only on specific fact or facts mentioned in such notice, and in case of refusal or neglect to admit the same within 6 days, after service of such notice, notice सर वोने के 6 दिन के अंदर admission होना है, अगर वो नहीं हुआ, तो admitted माना जाएगा, आगे देखिये समझ, उसको proof करने के लिए पर पैसा लिया जाएगा, अगर आपने उस time पर admit नहीं किया, उसके बारे में कुछ reply नहीं किया, तो proceeding जब होगी, suit जब होगी, अब उस fact को proof करने का जो खर्चा होगा, वो उस ब्रक्ती से लिया जाएगा, जिसने यहाँ reply नहीं दिया है, यह 9 दिन की कहानी जरा समझेगा, कि किते दिन का notice देना है, तो पहली लाइन में लिखा है, एनी party may buy notice in writing at any time, not later than 9 days before the day fix for the hearing, मान लिजिए, hearing के लिए date decide हुई है, 15 जन्वरी, मान लिजिए, date of hearing decide हुई है, 15 जन्वरी, तो किया कहा जा रहा है, notice किते दिन पहले देना है, not later than 9 days before the date fixed, not later than 9 days before, 9 days before मतलब इसके 9 दिन पहले तक आपको notice दे देना है, तो 15 तारिक अगर decide हुई है date of hearing, तो 9 दिन पहले च्रहरी, क्या होगा, लग भग 6 तारिक, लगबग 6 तारिक तो 6 तारिक तक आपको वो दे देना है notice facts को admit कराने का और जिस दिन notice दिया जाएगा party को admit कितने दिन में करना है उसके 6 दिन के अंदर यहने का मतलब जो date of hearing होगी उससे 3 दिन पहले सब कारिकरम हो जाएगा या तो admit हो जाएगे facts या तो नहीं होगे है छे दिन के अंदर admit कर लेना है और अगर आपने admit नहीं किया तो बाद में उनको proof करने का जो खर्चा होगा वो आपसे लिया जाएगा यह लिखा है 4 में चीक इसके बाद देखिए 6 is very very important rule 6 से तो question आता ही आता है बहुत important है कि admissions के basis पे जो admission हो गए है जो facts admit होगा उनके इस पे judgment हो सकता है this is really very important where admissions of fact have been made either in the pleading or otherwise whether orally or in writing the court may at any stage of the suit either on the application of any party or of its own motion and without waiting for the determination of any other question between the parties make such order underline कर लीजे make such order or give such judgment as it may think of it having regard to such admission जो चीज़े admit हो गई है उसके बारे में तो आप अपना judgment दे सकते हैं बाकी question decide होते रही है जब होने है लेकिन जो चीज़े admit कर ली गई है party द्वारा उसके basis पे तो आप judgment या कोई दूसरा order pass कर सकते हैं यह किसमें दिया है कि admissions के basis पे आप judgment कर सकते हैं जो चीज़े admit हो गई है rule 6 this is very important for prelims यह rule 6 important है rule 2 बहुत important है rule 4 3a यह चार rule पढ़ना है आपको इस order के अंदर 6 इसमें से सबसे ज़्यादा important है इसके बाद आजाईए order 13 देखिए production impounding and return of document अंदर के rules पढ़ने की ज़रुरत नहीं है section 30 में यह भी लिखा था कि documents कैसे प्रोडूमेंट प्रोडूमेंट करा सकता है कोड किसी भी stage पर और उनकी impounding भी कर सकता है कैसे होगा वो सब वो इधर लिखा है rules पढ़ने की ज़रुरत नहीं है question जादा से जादा ही आता है कि production and impounding and return of document किस order में दिया है order अगर पूछे जाने की संभाव ना है तो 13 की बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि इसमें बागी कुछ important नहीं है and determination of suit on issues of law or on issues agreed upon अब देखिए इसको थोड़ा समझिएगा इस order की कहनी को कि यह क्या है देखिए कोर्ट ने क्या किया सूट institute करा लिया प्लेंट के बेसिस पे प्लेंट में सब कुछ सही था तो suit duly instituted मान लिया गया उसके बाद defendant को आपने समन्स भेचके date decide कर दी party को किस दिन appear होना है जो date decide हुई है defendant के appear होने के उस दिन दोनों party को appear होना है party appear हुई दोनों को examine कर लिया आपने जी Sozial Lu में सवाल जवाब एक party ने दूसरी से पूछ लिए दूसरी ने उसका जवाब दे दिया admissions हमने देख लिया एक order जिसमें parties ने कुछ fact admit कर लिये दो parties in dispute में एक तरफ आप है एक तरफ मैं हूँ मैंने कोई चीज़ें एलीच करी आपने उसमें सब बहुत सारी चीज़ें admit कर लिए आपने कोई चैलीच किया मैंने उसको admit कर लिया यह थे admissions तो बहुत सारी चीज़ें admit भी हो गई है आप देखिए court ने क्या किया suit institute करने के बाद parties को examine कर लिया है दोनों एक जांकारी उसके पास हो गई है matter से related इसके अलावा documents का facts का admission हो गया है denial हो गया है denial और admission भी अपने देखा था कि जो examination of party होता है उसमें basic purpose quote का यह होता है कि क्या चीज़ें एक party admit कर रही है क्या deny कर रही है इस सब देखता है जब अब इतना सब कारेकरम करने के बाद यह समझ में आ गया quote को कि वो कौन सी चीज़ें है जो parties admit कर रही है खुद से मान रही है एक party eligible कर रही है दूसरी उसको accept कर ले रही है बहुत सारी ऐसी बाते होंगी बहुत सारे ऐसे points और issues होंगे जो एक party eligible करेगी और दूसरी उसको deny करेगी दूसरी party उसको मानेगी नहीं वो बहले कि नहीं ऐसा नहीं है तो यह जितनी बाते होंगी जिसे एक party eligible करती है और दूसरी deny करती है इनी से निकल के आते हैं या इनी से बनते हैं हमारे issues जिस पर आगे की proceeding चलनी है मैंने आपको CPC की पहली class में भी ये बात बताई थी कि framing of issues या settlement of issues क्यों जरूरी है क्योंकि भाई साब court का समय limited है वो फालतू की बात ने सुनने के लिए free नहीं है court उसे point to point बात चाहिए जिसमें कोई substance हो और जो उस proceeding के लिए relevant हो तो proceeding के इस direction में जाना इसके लिए ये जानना जरूरी है कि इन दोनों parties के बीच में actual issues क्या है यही purpose है इस framing of issues का और यह issues कहां से frame करे जाते हैं जैसा मैंने आपको बताया यह सारी चीज़ है प्लेंट आई, return statement आया, साथ में हमने देखा प्लेंट के साथ list of documents आएगी कोश documents भी submit करेगा प्लेंट जिन पर वो rely कर रहा है ऐसे ही return statement आएगा defendant की तरफ से उस return statement के साथ वो अपने वो documents भी भेज़ेगा जिन पर वो rely कर रहा है इसके अलावा interrogatories आ गई है जिनका exchange हुआ है, सवाल जबाब parties के बीच में हुआ है, बहुत सारी ऐसी चीज़ है जिनका admission हुआ है और उस पर हमें decision देना है आगे, इसे लिए ये पूरा जो order है, ये basically decide कराएगा आगे की proceeding का direction और इसी लिए ये बहुत important है चलिए, अब issue framing को लेके देखते हैं क्या provisions दिये हैं, सबसे पहले rule 1, तो order भी मैं आपके लिए यहाँ लिखते जाता हूँ क्योंकि हम ये भी देख रहे हैं कि किस order में हमें क्या पढ़ना है तो order 14 में सबसे पहले आपको देखना है rule 1, framing of issues ठीक, basic purpose पूरा मैंने आपको समझा दिया, कैसे होता, क्या purpose है, और किन चीजों से issues frame होंगे, वो भी मैंने आपको बता दिया So rule 1 में देखिए issues arise when a material proposition of fact or law is affirmed by the one party and denied by the other जब एक party material propositions, चाहे वो fact की हुए या law की material propositions को affirm करती है, एक party और दूसरी उसको deny कर देती है यहीं बनेंगे issues, अगर दूसरी party ने admit कर लिया तो वो तो issue बनेगा नहीं क्योंकि वो dispute का matter नहीं है दोनों के बीच तो court उस पर अपना समय नश्र नहीं करेगा, court सिरफ उस पर emphasize करेगा जिस पर यह दोनों वेक्ति agree नहीं करते, इसलिए लिखा है denied by the other अब देखिए यह material proposition क्या होंगी, जो यहां लिखा है material proposition of fact and law So आगे sub rule 2 वो भी बताता है, material propositions are those propositions of law or fact which a plaintiff must elige in order to show a right to sue or a defendant must elige in order to constitute his defense, material proposition of fact and law वो चीज़े होंगी, जो assert करना necessary है for the plaintiff अपने claim को proof करने के लिए अगर plaintiff कोई claim कर रहा है, तो material proposition हर वो चीज़े जो उसे सामने रखनी है, जो उसे proof करना पड़ेगा अपने उस remedy को लेने के लिए तो जैसे मान लेजिए, breach of contract पे आप अगर suit file कर रहे हैं, तो आपको court में, अगर ये बात admit नहीं हुई है कि दोनों के बीच में contract exist करता है, तो ये material proposition होगी, कि whether there is a contract between the two parties or not and it is a material proposition of fact ये एक fact है कि दोनों के बीच में contract है या नहीं, तो ऐसी चीज़ें जो plaintiff के लिए necessary है अपने relief को claim करने के लिए, वो material propositions and similarly, defendant के लिए हर वो चीज़ जो ज़रूरी है, उसे अपना claim defend करने के लिए, वो material proposition होगी, ये fact और law दोनों की होती है अब देखिए, जो issues frame होते हैं, वो fact के भी होते हैं और law के भी, fact का जैसे मैंने आपको बताया कि whether there is a contract between the two parties or not whether the person has received some money or not, ये सब fact है, law के issues बनते हैं, जैसे अगर आप preliminary issues की बात करेंगे, whether the court has jurisdiction or not जहां question किस चीज़ का हो, law का, या कोई interpretation of law required है, कहीं पर interpretation को लेके विवाद है किसी particular law के, ये सब होते हैं, issues of law एक particular court का jurisdiction है या नहीं, उसका jurisdiction क्या है, या फिर क्या ये suit wired है by limitation, ये सब law के issues generally consider किये जाते हैं, दो there is a mixture of both as well law and fact के mixed issues भी होते हैं, बट उस detail में आपको नहीं जाना है, for the purpose of prelims, चीक, तो देखिए, इसके बाद, subsection, sorry, sub rule 3 देखिए इसका, each material proposition afforded by one party and denied by the other shall form the subject of a distant issue, हर वो एक allegation जो plaintiff ने लगाया है और defendant ने उसे deny किया है, हर वो चीज जो एक party ने elige करी है और दूसरी ने deny किया है, वो एक separate issue form करेगा, इसके बाद, four बहुत important है, sub rule 4, यहां से problems में question पूछे गए है, issues are of two kinds, जो मैंने आपको बताया, क्या दो तरीके के issues होते हैं, किन दो तरीके के issues होते हैं, तो issue of fact and issue of law, दो तरीके के issue होते है, issue of fact, issue of law, दोनों के बारे मैंने आपको जानकारी दे दी, कि law के issues कौन से हैं और फैक्त के शूस कौन से हैं इसके बाद सब रूल 5 देखिए at the first hearing of the suit the court shall after reading the plaint and the written statement if any and after examination under rule 2 of order 10 and after hearing the parties or their pleaders ascertain upon what material proposition of fact or law the parties are at variance and shall there upon proceed to frame and record the issues on which the right decision of the case appears to be depend आप देखिए sub rule 5 में वही सारी कहानी लिखी है जो मैंने आपको अभी बताई कि भाई court ये देखेगा सबसे पहले parties का examination जो किया उसमें क्या बात निकल के आई आई आपने जो plaint or written statement submit किया इन सारे चीजों को analyze करके court वह चीजें टूंडेगा जिसपे parties are at variance जिसपे party agree नहीं करत है तो एक prelims का important question ये भी होता है कि वह कौन सी चीजे हैं जिस पे issue frame होते हैं तो we have a specific rule for that that is rule 3 of this particular order तो सबसे पहले हमने कौन सा rule पढ़ा इस order में सबसे पहले हमने पढ़ा rule 1 इसके बाद देखिए सारा rule 2 court to pronounce judgment on all issues this is very very important for prelims ये बहुत जादा important है by rule 2 जितने issue frame हुए है सब प disposed of on a preliminary issue the court shall subject to the provisions of sub rule 2 pronounce judgment on all issues बहले हो judgment हो सकता हो preliminary issue पे लेकिन जितने भी issues frame होंगे सब पे judgment pronounce करना है court को जितने issue frame होंगे सब पे judgment pronounce होगा ये mandatory है by the virtue of rule 2 sub rule 2 कहता है इसका where issues both of law and of fact arise in the same suit and the court is of opinion that the case or any part thereof may be disposed of on an issue of law only it may try that issue first if that issue relates to a the jurisdiction of the court or b a bar to the suit created by any law for the time being enforced ये वो ही बात है sub rule 2 में जो मैंने आभी आपको बताई देखिया अगर मानलेजे कोई case ऐसा है जिसमें दोनों तरीके के issues हैं fact के भी issues है और law के भी issues है और इनको कहते है preliminary issues preliminary issues क्या है jurisdiction है कि इनी court का कहीं ये जो suit है ये limitation से barred तो नही है पता चला जो plaintiff suit लेके आया हुए law of limitation से barred है अब उसके पास ये right ही नहीं है कि वो suit institute करते क्योंकि limitation period घदम हो चुका है तो ये suit तो यहीं dismiss हो जाएगा आगे के चीज़ों पर जरूरत नहीं पड़ेगी इसलिए court क्या करेगा जहां ऐसे cases है जहां ऐसे suits हैं उसके पास ज लेडी कर सकता है court ये बात इतर लिखिए अगर वो issue कैसा है jurisdiction को लेके है court के या फिर limitation को लेके है कि ये suit allowed है भी या नहीं इसका institution यहीं dispose of कर देगा तो पहले इन issues को frame करके उनको deal करेगा court इसके बाद देखिए rule 3 पे आईए सीधे that is again very important बहुत important prelims के लिए पहले पूछा जा चुका है multiple states के prelims examination में materials from which issues may be framed वो कौनसे material है जिनकी मदद लेता है court issues frame करने के मैंने आपको already बता दिया plain written statement जो allegations लगाए parties ने जो fact admit हुए जो discovery हुए interrogatories के basis पे ये सब देखिए rule 3 में लेका है the court में frame the issues from all or any of the following materials a allegations made on oath by the parties or by any person present on their behalf और made by the pleaders of such party जो भी allegations on oath लगाए गये है एक दूसरे parties ने plain written statement में किया क्या है allegations लगाए तो जितने भी allegations on oath लगाए गये है उन सब की मदद लेगा court issues को frame करने में second देखिए allegations made in the pleadings pleadings by complaint or written statement allegations made in the pleadings or in answers to interrogatories delivered in the suit या फिर वो जो interrogatories दी गई थी party ने दूसरे से सवाल किये थे उनके जो जवाब आए है वहाँ जो allegations लगे और जो जवाब दिये गए उनके basis पे भी issues frame होंगे पहले वाला parties के examination को लेके है कि oath पे जो allegation लगा है क्योंकि party को examine भी करता है order 10 के अंदर court तो orally examination हो रहा है उस पे भी जो चीज़े एलीज करी एक party ने और दूसरे ने deny करी वो भी court देखेगा प्लस pleadings में आपने जो लिखके दिया pleadings बोले तो plaint or return statement इसमें जो चीज़े आपने raise करी है जो allegations लगाए उनको भी consider करेगा प्लस जो interrogatories है उनको consider करेगा और तीसरा C देखिए the contents of document produced by either party और भाई plaint or return statement के साथ आपने दूसरे document भी submit करें तो उनके basis पे जो allegations लगे हैं उनको भ की court दिखेगा for the purpose of framing of issues तो यह सारे material use किये जाते हैं for the purpose of framing of issues यह important question है prelims का चीख यह जरूर आप ध्यान दीजिए कि यह बहुत important है यह rule 3 इसके बाद देखिए rule 4 court में examine witnesses or documents before framing issues अब यह additional help है court की कि आप पहले examine कर लिजिए witness को भी examine कर सकते हैं या document भी बुलवा सकते हैं दूसरे अगर court को कठिनाई हो रही है issues frame करने में उसे exactly matter controversy में क्या है यह समझ नहीं आ रहा तो वो witnesses को भी बुलाके examine कर सकते हैं before framing of issues rule 4 देखिए where the court is of opinion that the issues can not be correctly framed without the examination of some persons not before the court or without the inspection of some document not produced in the suit may adjourn the framing of issues to a day not later than seven days and may subject to any law for the timing in force compel the attendance of any person or the production of any document by the person in whose possession or power it is by summons or other process देखिए rule 4 power दे रहा है court को कि इन सब को देखने के बाद भी आपने pleadings देख ली आपने admissions पे जो बात हुई वो देख ली आपने दूसरी जो interrogatories है या फिर उसके अलावा जो document produced हुए यह सब देखके parties का oral examination करके अभी भी correctly समझ नहीं आ रहा कि issue क्या है इन that case आप क्या कर सकत करके hearing को postpone करे और उन लोगों को बुलाई जिसे वह examine करना चाता है या उन documents को produce करा सकता है court जो उसे जरूरी लगते हैं for the purpose of framing of issues rule 4 ध्यान रखिएगा number भी बहुत important है यह important है rule 4 इसको जरूर आप ध्यान रखिएगा इसके बाद देखिए rule 5 b mark करिये power to amend and strike out issues the court may at any time before passing a decree बहुत important है कि court issues को strike out जैसे देखो भाई CRPC से थोड़ा correlate करते हुए चलना CRPC में अपने पढ़ा था framing of charges पढ़ा था यह नहीं framing of charges वहां हमने देखा था कि court charge frame करता है accused के against और उने properly explain करता है charges का basic purpose क्या होता है ताकि accused को समझ में आए कि उसकी गलती क्या है क्योंकि भाई साब वो court है वो wife नहीं है कि husband के समझ में नहीं आ रहा कि मैंने किया क्या है और क्यों लाया गया है और उसी के basis पे आगे की पूरी trial based होती है उसी direction में आपकी trial चलती है similarly यहां पे अपन issues frame करने है और issues frame करने का purpose क्या है to give a direction to the proceedings उसके basis पे और वहां हमने पढ़ाता framing of charges में clearly कि judgment के पहले कभी भी court charges alter कर सकता है कर सकता है या नहीं charges जरा section और बता देंगे तो मज़े आ जाए अच्छा पहले ही बता दिये क्या वारत है तो भयाना की तेज हो रही है जनता भाई कि पहले ही बता दिया आपने गुड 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 तो यहां पे rule 5 कहता है कि court किसी भी समय decree pass करने के पहले additional issues frame कर सकता है या struck out भी कर सकता है देखिए rule 5 में लि issues or frame additional issues on such terms as it thinks with and all such amendments or additional issues as may be necessary for determining the matters and controversy between the parties shall be so made or framed. तो ना issues भी frame कर सकते है या उन्हें alter भी किया जा सकता है दोनों बातें इधर पे लिखी हुई है regarding this बहुत जादा important नहीं है बट फिर भी एक comprehensive study के लिए जरूरी है rule 5 को आप अपनी list में include करें चीक इसके बाद rule 6 कई बार पूछा किया बहुत जादा important नहीं है बट limited importance है इस agreement के थरो भी fact और law के जो issues है उनकी framing हो सकती है by agreement बहुत जादा important नहीं है क्योंकि elaborated rule है बट आता नहीं है general ही जादा पूछा नहीं जाता है थोड़ा सा इसके बारे में अपन पढ़ लेते हैं where the parties to a suit are agreed as to the question of fact or of law to be decided between them they may state the same in the form of an issue and enter into an agreement in writing that upon the finding of the court in the affirmation of negative of such issues उसका होगा क्या parties mutual agreement से भी यह framing कर सकती है on certain things और उसके बाद उसके consequences के बारे में आपको सिर्फ rule number याद रखना है इस agreement वाली बात का सिर्फ rule number ध्यान रखिए इस से ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछा नहीं जाता 7 तो छोड़ दीजे इसके बाद आ नहीं है rules बहुत ज़्यादा important नहीं है इसलिए मैं उसको लिख नहीं रहा हूँ order 15 देखिए disposal of the suit at the first hearing यह मैंने आपको बताया था कि पहली hearing पे अगर court को लगता है कि दोनों के बीच में कोई dispute matter of controversy ही नहीं तो हम क्यों अपना समय बर्माद करें court महां क्यों अपना time waste करेग इसलिए वो dispose of कर देगा on first hearing देखिए कुछ एक दो rules अपन देखते है rule 1 देखिए इसका parties not at issue where at the first hearing of a suit it appears that the parties are not at issue on any question of law or of fact the code may at once pronounce judgment अगर लगता है कि कोई issue ही नहीं है तो judgment pronounce कर देंगे dismiss कर दिया जाएगा suit को इसके अलावा जो बाकी के rules हैं वो important नहीं है rule 3 आप देखेंगे parties are at issue अगर issue है तो थोड़ा बहुत उसके बारे में करके आगे dispose of कर दिया जाएगा जादा rule पढ़ने की ज़रूरत नहीं है सिर्फ इतना जानी है कि order 15 में है disposal of the suit at the first hearing इसके बाद आईए order 16 यहां से detail में question ब थोड़ा ज्यादा important in comparison to 15 जैसे हमने order 5 में पढ़ा था कि defendant को summon बेजा जाता है date decide की जाती है for the appearance of the parties अब आगे क्या हो रहा है witnesses को बुलाना है क्योंकि चीज़ें आप proof कैसे करेंगे with the help of witnesses और list of witness आप फाइल करते हैं उसके बाद witnesses को बुलाने के लिए summons बेजी जाती है और witness आते हैं फिर उनका examination होता है पहले तो summon and attendance उसके बाद उनका examination और hearing होती है suit की so order 16 देखिए rule 1 list of witnesses and summons to witness यह बहुत important है rule 1 यहां से अंदर से भी questions पूछे जाते है on or before such date as the court में appoint underline कर लीजे and not later than 15 days after the date on which the issues are settled the party shall present in court a list of witnesses यह बहुत important question है प्रिलिम का rule 1 का So rule 1 यहां से question क्या बनता है यह 15 दिन का question बनता है कि जैसे ही issues settle हो गए है 15 दिन के अंदर application देनी है on or before such date as the court में appoint and not later than 15 days जो भी date court देगा और यह date 15 दिन से जादा की नहीं होगी 15 दिन कब से not later than 15 days after the date on which the issues are settled जिस दिन issue settled हो गए है framing of issues हो गई है उसके बाद within 15 days एक date दी दी जाएगी उस क्या करना है the party shall present in court a list of witness उस 15 दिन के अंदर जो भी date fix होई है उस date पे आपको list of witnesses फाइल करनी है क्योंकि उन witnesses को समन भेजा जाएगा समन भेजा जाएगा तब तो वो court में appear होँगे उसके बाद तो उनका examination होगा और इस तरीके से suit की hearing होगी तो ये बात आप ज्यान रखियेगा 15 दिन important question है इदर list of witnesses फाइल करनी है कितने दिन के अंदर 15 दिन इसके बाद आगे देखिये sub rule 2 कहता है इसका party desires of obtaining any summons for the attendance of any person shall file in court and application stating there and the purpose for which the witness is proposed to be summoned आपको उसका purpose भी बताना है किसी उसको बुलाया जारा बहुत important नहीं है लेकिन sub rule 3 इसका important है कि आपको किसी witness को बुलाना था आपने list में नहीं नहीं दिया तो क्या बिना उस जो आप list file करेंगे at the beginning of the hearing कि हमें in-in witness को बुलाना है अगर किसी वेक्ति का नाम किसी witness का नाम आपने उस list में नहीं दिया है तो क्या लेटर स्टेज में court allow करेगा ऐसा witness उसके लिए sub rule 3 देखिए the court may for reasons to be recorded permit a party permit a party to call whether by summoning through court or otherwise any witness other than those whose names appear in the list referred to in sub rule 1 if such party shows sufficient cause for the omission to mention the name of such witness in the said list अगर कोई person छूड़ गया है कोई ऐसा person जिसको आपको ऐसा witness बुलाना था आपने जो list file करी उसमें नाम तो नहीं लिखा लेकिन लेटर स्टेज पे आप उसको बुलाना चाहते है तो court may permit court permit कर सकता है अगर आप court को sufficient cause दे दें कि क्यों आपसे वो नाम छूड़ गया था list देते समय इस बात को अगर आप court के सामने justify कर देंगे तो court में allow चीक इसके बाद the sub rule 4 देखिए this is again very very important यहां से यह 5 दिन का question बनता है subject to the provisions of sub rule 2 summonses referred to in this rule may be obtained by the parties on an application to the court पहले आप list of witness file करेंगे settlement of issue के फंदरा दिन के अंदर list of witness file होगी उसके बाद आपको summons obtain करना है summons obtain करने के लिए application देनी है जिसके regarding एका है maybe obtained by the parties on an application to the court or to such officer as may be appointed by the court in this behalf underline कर लीजे within 5 days of presenting the list of witnesses within 5 days of presenting the list of witnesses under sub rule 1 यह दोनों सवाल पूछे जाते हैं in problems में settlement of issues के बाद कित्ते दिन के अंदर आपको list of witness file करनी है 15 दिन के अंदर जिस दिन वो list आपने file करी है witnesses की list file करी है उसके 5 दिन के अंदर अंदर आपको summons obtain करने की application code को दे देनी है यह दोनों time period आप ध्यान रखिएगा इसके बाद इस order में आप सीधे आ जाईए 10 पे बहुत जादा important नहीं है बीच में कुछ सीधे आ जाईए order 10 पे तो सबसे पहले हमने पड़ा इसका rule 1 उसके बाद हम आ गए rule 10 एक superficial rating आप मार सकते हैं 1a की भी एक बार उसको mark कर लेजाए गर आपको लगे कि आप वो भी याद रख सकते हैं तो उसको एक बार देख लेजाए बहुत जादा important नहीं है बट बन ही आप mark कर सकते हैं इसके बाद सीधे आईए rule 10 पे procedure where witness fails to comply with summons summons को अगर comply नहीं करेगा witness तो क्या होगा and before we read this rule 10 let's see the substantial portion पार्ट का sections वाला जो portion है जहां यह बताया गया है कि क्या करना है थोड़ा उस पे भी आते हैं क्योंकि हमने witness की attendance की बात करी है तो इससे related section भी हमारे पास है जरा एक बार उस section पर आईए तो बेरिट में निकाल लेजिए आप section 31 बेरिट में द section 31 में है summons to witness witness को summons बेजे जाएंगे और 31 में बस यह लिखा है कि जो 17, 26, 29 में procedure है summons के related जो बातें लेकी है वो इस पे भी अपले के बहले है वो किसके लिए थी defendant के लिए section 27 में summons किसको बेजे जारी थी defendant जैसे order 5 section 27 और order 5 यह किसको summons की बात करता है defendant को ऐसे ही section 31 और order 16 य अगर किसी वेक्ति को court बुला रहा है और वो वेक्ति वहां नहीं पहुंचता है तो क्या penalty है section 32 is regarding important है section 32 में देखिए the court may compel the attendance of any person to whom a summons has been issued under section 30 and for that purpose may compel कर सकता attendance किसी भी वेक्ति की summons issue करके और अगर मालीजे इसके बाद भी वेक्ति नहीं आता है issue, summons तो issue कर दी लेकिन न similar provision हमने CRPC आपड़ा है कि कैसे किसी वेक्ति की attendance secure कराई जाएगी court में, पहले summons भेजा जाएगा, summons से नहीं आए तो warrant होगा, warrant से नहीं आए तो proclamation होगा, attachment होगा आपकी property का, यह सब हमने CRPC में पड़ा था, कि criminal proceedings में अगर किसी वेक्ति की attendance secure करानी है court को, तो क्या-क्या methods है उसी की तरह civil proceeding के लिए दिया हुआ है, कि आपने समन्तों भेज दिया, लेकर उसका compliance नहीं हो रहा है अगर, तो फिर आप क्या करिए, compel कैसे करेंगे, तो A, देखिए, issue a warrant of his arrest, यहाँ पे भी arrest warrant issue करे जाएंगे, B, देखिए, attach and sale has property, property attach करके बेज दीजे, इसके बाद C, impose a furnish security for his appearance and in default commit him to the civil prison, अगर कोई वक्ती नहीं आया है, तो उसके बाद security भी furnish कराई जाएगी, कि आगे तो मैं सानी करोगे, और अगर किया, तो in case of default, अगर आप security भी furnish नहीं करोगे, तो आपको civil prison में भी भेजा जा सकता है, तो यह सारे actions हैं, जो court ले सकता है, in case of default, समन के आपको बुलाया, आप नहीं आए, वो तो भाई substantive portion हो गया आपका, कि क्या करना है, वो लिखा है 32 में, अब यह execute कैसे होगा, कैसे किया जाएगा, उसके लिए ही अपनी orders पढ़ रहे हैं और इनके अंदर के rule, तो सिधा आईए rule 10 पे, procedure where witness fails to comply with summons, क्या procedure अपनाया जाएगा, अगर witness compliance नहीं करता है summons का, तो देखिये, where a person to whom a summons has been issued either to attend to give evidence, or to produce a document fails to attend, or to produce the document in compliance with such summons, तो आगे यह यह action उसके against लिये जाएंगे, इसमें जो important है, वो दिया है sub rule 2 में, so rule 10 का sub rule 2 देखिये, यहां पे भी आपको majorly जो याद रखना है, वो rule 10 का sub rule 2, this is very important, where the court sees reason to believe that such evidence or production is material and that such person has, without lawful excuse failed to attend, or to produce the document in compliance with such summons, or has intentionally avoided service, underline कर लीजे, it may issue a proclamation, proclamation issue कर सकते हैं, requiring him to attend to give evidence, or to produce the document at a time and place to be named therein, and a copy of such proclamation shall be effigged on the outer door to the other conspicuous part of the house in which he ordinarily resides, आप देखिये, जैसे CRPC में क्या था कि पूरा वो procedure आपको बताया गया था उस chapter में, यहां पर हमने क्या देखा कि section बस बता देता है कि करना क्या है, अगर default किया witness में आने में तो करना क्या है, यह section 32 ने बता दिया, उसका execution कैसे होगा, उसके लिए procedure क्या होगा, वो सब आप से visible हो, वहाँ यह चिपका दिया जाएगा, इसके बाद, sub rule 3 देखिये, sub rule 3 is also important, sub rule 3 is important, in lieu of or at the time of issuing such proclamation, proclamation के साथ ही आप क्या कर सकते हैं, और at any time afterwards, proclamation के साथ भी या उसके बाद भी, the court में in its discussion underline करिये, issue a warrant, warrant भी issue करा आ जा सकता है, either with or without bail for the arrest of such person, arrest करने के लिए warrant, अब criminal में अपने क्या देखा, पहले arrest warrant, फिर proclamation और attachment, इधर पे अपन क्या देख रहे हैं, आप नहीं आए summons के लिए तो पहले proclamation, उसके बाद, अगर लगता है, उसके साथ ही, साथ में भी करा जा सकता है, proclamation के या उसके बाद, arrest warrant निकाल दिया जाएगा, वित्ती का, and we make an order for the attachment of his property, और इसके साथ ही, property भी attach करा जा सकती है, method सारे वही है, proclamation करा जाएगा, arrest करा जाएगा, warrant निकाला जाएगा, या फिर property आपकी attach करा जाएगी, method, same है, आपकी appearance, compel करने के लिए, that's all for rule 10, इसके बाद देखिए, 12 mark कर लिए, rule 12, rule 12 में लिखा है, अगर आप, procedure of witness fails to appear, इसके बाद भी अगर आप appear नहीं होते हैं, तो आप पर fine लगाया जाएगा, और fine वह वाला आप देखिए, जो 5000 लिखा हुआ था, आपके section में, section 32 में, that is important, तो rule 12 भी उसी तरीकी की बात करता है fine की बात, बट वहाँ amendment होगया है, 99 में, that's why it is, that's why it is 5000 and that is important, rule 12 भी सकते हैं, बस मैं आपका, तकी वो sequence खराब नहीं हो, इसलिए, वो कुछ कुछ आपको बताते जा रहा हूँ, rule, इसके बाद जो exam point of view से important rule है, that is 14, court may of its own accord, summon as witness strangers to suit, this is important, which may be asked in exam, rule 14, अपने से भी court समन कर सक देखिये, एक तो क्या है, कि party ने application दी है, party ने पहले list of witness file करी, issue settle होने के 15 दिन के अंदर list of witness file करी, और summons obtain करी, witness बुलाने के लिए, किसने किया party ने, party को जो लग रहा है, कि इसको witness बुलाना चाहिए, वो, court अपने से भी बुला सकता है, किसी को भी, court जिसको चाहे उसको ब PCP भी पड़े हैं, correct tanvir, 311 CRPC, किसी को भी बुला के examine कर सकता, court, 14 में देखिये, subject to the provision of this court as to attendance and appearance and to any law for the time being enforced, where the court at any time thinks it necessary to examine any person including a party to the suit and not called as a witness by a party to the suit, the court may of its own motion, जिसको party ने नहीं बुलाया, लेकिन court को लगता है कि नहीं, इस वेक्ति को हमें examine करना है, और इससे हमें सुनना है, court may of its own motion cause such person to be summoned as a witness to give evidence or to produce any document in his possession on a day to be appointed and may examine him as a witness or require him to produce such document, court अपने से भी on its own motion किसी को बुला सकता है, as a witness यह document प्रोडूस करा सकता है, यह court खुद भी कर सकता है, इसलिए यह power दिया है rule 14 में, बहुत important है, इसको माग करिए, इसके बाद rule 20, इसके बाद माग करिए आप rule 20 में rule 20 is important here, consequence of refusal of party to give evidence when called on by court, evidence देने के लिए बुलाया और आप refuse कर देते हैं, ऐसे में क्या होगा, where any party to a suit present in court refuses, without lawful excuse when required by the court to give evidence or to produce any document, then and there in his possession or power, the court may pronounce judgment against him or make such order in relation to the suit as it thinks fit, तो अगर आप वहां मौझूद हैं और आप से कोई evidence मांगा गया है, कोई document मांगा गया है, अगर आप वो नहीं देते हैं, तो आपके against judgment प्रणांस किया जा सकता है, simple it is, आप अगर court की presence में मौझूद हैं, आप से कोई document मांगा गया है, कोई evidence मांगा गया, आप नहीं दे र 16A is also important. माल लीजिए, जिसको आपको बुलाना है, जिस वक्ति को as a witness, वो प्रिजन में है, जेल में है, तब क्या करेंगे? Attendance of witnesses confined or detained in prison. Order number ज्यान रखिएगा पहले. और जो वक्ति प्रिजन में है, उसको बुलाने के लिए, अगर समंस भेजना है, तो कहां भेजेंगे, एक तो ये सवाल, दूसरा ये सवाल की prison का meaning क्या है? ये सवाल उत्तर प्रदेश के 2015, 2015 में उत्तर प्रदेश में पूछा गया है, कि यहां prison का मतलब क्या है? So देख लिए जिए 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 जारा rule 1 definitions बताता है, in this order, detained includes detained under any law provided for preventive detention, preventive detention में भी detained है, तो भी उसको detained माना जाएगा, इस particular order के purpose के लिए, और जो इसका B है, this is very important कि prison में क्या-क्या include होगा? So prison includes, first, any place which has been declared by the state government, by general or special order, to be a subsidiary jail. कोई भी ऐसी जगे, जिसे एक subsidiary jail माना जाता है, state government के द्वारा, कोई भी ऐसी place, जो भले ही officially designated as a jail ना हो, वो subsidiary jail हो, उसे भी present माना जाएगा, साथ ही, इसका जो second part है, ये कहता है, any reformatory, postal institution or other institution of a like nature, जैसे जो इनलो इनल को रखने के लिए, जो होते हैं institutions, उनको नॉर्मल जेल में नहीं रखा जाता है, उनको रखा जाता है इस तरीके की चीजों में, तो वो उनको भी present consider किया जाएगा for the purpose of this order, और अगर प्रिजन से किसी रख्ती की attendance require करानी है आपको as a witness, तो किसको भेजी जाएगी, ये summons, तो rule 2 में underline कर लीजे, power to require attendance of prisoners to give evidence, where it appears to a court that the evidence of a person confined or detained in a prison within the state, is material in a suit, the court may make an order requiring the, underline कर लीजे, requiring the officer in charge of the prison to produce that person before the court to give evidence, किसकी जिम्मेदारी है इस witness को लाने की court तक in charge of prison की, जो भी officer in charge है उस prison का, उसकी जिम्मेदारी है इस witness को court तक लाने की, this is very important, तो इसमें आप रूल पढ़ लीजे दोनो, rule 1 और rule 2, दोनों important है, और question यहां से बनते हैं, इसके बाद आजाईए next order की तरफ, बस इतना ही important है इसमें, बाकिक बढ़ने की जरुरत नहीं है, परीकर question बस इधर से ही बनेंगे, इसके बाद आजाईए next order पे, that is order 17 adjournments, ज़्यादा कुछ आता नहीं है, order का number ध्यान रखिएगा, adjournment के इस order में है, और कितनी बार generally adjournment होना है, तीन बार लिखा हुआ है, इक एक करके मैं आपको बता देता हूँ, जो जो important points हैं, उस पर अपन emphasize करेंगे, तो अपन आजाते हैं, order 17 की तरफ, order 17, इसमें देखिए, adjournment, adjournment आप समझते हैं, जो postponement होता है, proceedings का, that is adjournment, rule 1 में लिखा है, court में grant time and adjourn hearing, ये भी सवाल पूछा गया है, कुछ प्रिलिम्स examination में, कि जो court adjourn करता हूँ, कितने time के लिए, ये बहुत important सवाल है, इसलिए rule 1 का number नहीं पूछा जाएगा आप से, कि ये चीज रूल 1 में दी हुई है, पूछा जाएगा इसका proviso, जो proviso लिखा है, वो बहुत important है, आपन पूरा rule पढ़ लेते हैं, the court may, if sufficient causes shown at any stage of the suit, grant time to the parties, or to any of them, and may from time to time adjourn the hearing of the suit, for reasons to be recorded in writing, तो अगर court को लगता है कि parties को थोड़े समय की जरूरत है अपनी बात रखने के लिए, तो वो समय grant करेगा, postpone कर देगा hearing, adjourn कर देगा, और adjourn करके समय देगा party को, लेकिन इसका जो proviso है, sub rule 1 का, ये बहुत important है, provided that, underline कर लीजे, provided that no such adjournment shall be granted more than three times to a party, during hearing of the suits, तीन बार से ज़्यादा नहीं मिलेगा, एक party को तीन बार से ज़्यादा adjournment नहीं मिलेगा, generally ये बात, ये question सबसे ज़्यादा important है यहाँ, तो इसमें तो मैं कहूँगा, कि rule 1 important तो है, बट rule 1 में simple बात ये question बनता है, कितने adjournment, तो भाईया ध्यान रखियेगा, तीन adjournment दिये जाएंगे, ये general rule ने प्रहेगा, बट दिये तो बहुत सारे जाते हैं, आप जाते हैं, civil court के पास अपने inherent powers हैं, इसका सब rule 2 cost of adjournment की बात करता है, अगर आप unnecessary adjournment लेना तो आपके cost लगाई जाएगी, ये कि आपने postpone कराया, एजन कराया, date fix होई, उस दिन आप नहीं आए, ऐसे कि इसमें suit dismiss हो सकता है, so देखिए rule 2, procedure if parties fail to appear on day fix, where on any date to which the hearing of the suit is adjourned, जिस भी दिन के लिए adjourn करी गाई है, the parties or any of them fail to appear, अगर फिर party नहीं हैं, तो court क्या कर सकता है, इसके बाद rule 3 से भी previously question आए है, rule 3 देखिए, court में proceed notwithstanding, either party fails to produce evidence etc, अगर मान लिजे कोई party evidence produce नहीं कर पाती है, तो भी court तो proceed करेगा, वो अपनी proceeding जारी रखेगा, बस इतनी बात ध्यान रखिएगा, rule 3 के regarding इस से जाधा पढ़ने की ज़रूरत इसे नहीं है, तो इसके तीनो rule important है, जो सबसे important prelims का question in German से बनता है, it is that, इसके बाद अपन आ जाते हैं, अगले order की तरफ हमारे, so order 18, hearing of the suit and examination of witnesses, अब देखिए, case की hearing होगी, suit की hearing होगी, और examination होगा witnesses का, जिनको समन भेजी गई, जिन witnesses को, बुलाया गया, quote अपने से भी भेज़ दकता है, 14 में लेका है, आप उनका examination होगा, और suit की hearing होगी, I hope you are getting the approach, for prelims की CPC को, prelims के लिए कैसे समझना है, I hope you are getting that, क्योंकि मैंने आपको overview पूरा समझा दिया, अब मैं सिरफ वो चीजें mark करा रहा हूँ, या ध्यान दे रहा हूँ, या आपन पढ़ रहे हैं, जहां से pre के direct question बने, overall जानकारी आपको पूरी है picture की, कि ये चल क्या रहा है, और क्योंकि कई जगे बहुत-बहुत rules है, बहुत सारे order आप देखिए, जिनमें बहुत-बहुत सारे rules है, हमने सारे नहीं पढ़े, जैसे अभी जो हमने recently order पढ़ा, आपका order 14, sorry, order 16 जो हमने पढ़ा, Summoning and Attendance of Witness, इसमें आप देखिए rules तो हैं, कई सारे भाई, 20 rules हैं, लेकिन हमने किंती के 3 पढ़े, क्योंकि प्रीमे सवाल भहीं से आता है, बाकि आप जब कभी detail में पढ़ें CPC, for your understanding, तो मेरा suggestion यह होगा, कि एक बार read आप हर चीज करें, ताकि वो story के जो कुछ थोड़े बहुत धागे, जुड़ नहीं पाए होंगे, वो और जुड़ जाएं, ताकि आपका एक confidence जो है subject को लेके, वो build आपो, कोईंट्स मैंने आपको अलग से mark कराई दिया है, जो problems में पूछे जाते हैं, तो याद आप सिरफ उतना content रखिए, ये बात आप समझ गए हैं या नहीं, एक बार ज़रा comment में बता दीजिए, yes or no, लिखते, कि approach क्या है CPC को problems के लिए पढ़ने की, समझ अपन रहे हैं सारी चीज़ें कि ये चल क्या रहा है, क्योंकि बिना समझ रटने वाला concept में belief मेरा थोड़ा नहीं है, इसलिए थोड़ा समयापन देते हैं चीजों को समझने के लिए भी, चलिए तो आजाईए अगले, order की तरफ, that is order 18, जो बात कर रहा है, hearing of the suit and examination of witness की, rule 1 देखिए, right to begin, the plaintiff has the right to begin, unless the defendant admits the facts, elish by the plaintiff, generally, suit begin कौन करता है, plaintiff ये बात रिखिए है, order 18 के rule 1 में लिखा है, शुरू करने का दीकार, generally किसका है, आपके plaintiff का है, तो rule 1 important है, नमबर नहीं पूछा जाता, rule का इदर, जो specifically rule के number पूछे जाते हैं, वो मैंने आपको अलग से बता दीगे हैं, हर जगा कि कहां इस rule का number पूछा जाएगा, यहां process पे ध्रान होता है, number नहीं पूछा जाता, rule 2 देखिए statement and production of evidence, evidences के production की अब बात हो रही है, क्योंकि आप proceeding चाले हो रही है, आप hearing हो रही है, अभी हमें witnesses को भी examine करना है, तो आपको सारे evidence produce करना है, यहां लिखा है, rule 2 में, on the day fixed for the hearing of the suit, or on any other day to which the hearing is adjourned, the party having the right to begin, जिसको भी अधिकार दिया है, begin करने का, जनरली यह अधिकार plaintiff का होता है, बट defendant भी कर सकता है, so and produce his, party having the right to begin, shall state his case and produce his evidence, in support of the issues which he is bound to prove, तो जिस पार्टी को अधिकार दिया गया है, suit को begin करने का, वो शुरुआत करेगा, अपने case को state करेगा, और अपने evidences लेके आएगा, criminal की अगर आपको याद हो, trial जो CRPC में हमने पढ़ा था, वहां हमेशा begin करने का अधिकार किसका होता है, prosecution का, prosecution अपने charges बताता है, कि क्या allegations है, उसके against the accused, और list of witness देता है, that's how they begin, एक prime office, और उसके बाद वहाँ अपनने पढ़ा था, discharge होता है, हर तरीकी की trial में, prosecution की, प्राइमाफिसी बात सुनने के बाद, discharge का option है, court के पास, कि वो discharge कर सकता है, और अगर court को लगता है, कि नहीं discharge नहीं करना, आगे बढ़ना है, और तो फिर आगे की चीज़ें, चालू होती है, framing of charges और वो सब है न, तो थोड़ा correlate करते जाएं, यह CPC, C, RPC, तो जहन में जादा रहेगा आपके, तो यहां आप, जिसको मौका मिला है शुरू करने का, वो start करेगा, अपना case state करेगा, और evidences लेके आएगा, बाकी सब आपको पढ़ने की ज़रूरत, फिलहाल नहीं है, और जैसा मैंने का, बाद में पुर्सत में बैठके पढ़ते रहना, प्री का question इतर जो बनता है, बहुत important वो है 3A, तो rule 2 भी हमने पढ़ा, basic जानकारी के लिए, rule 3A, यहां से rule का सवाल भी पूछा जाता है, यह किस rule में दिया है, यह question भी आता है, प्रीलिम्स में, rule 3A, बहुत important है, पार्टी तो अपियर, अपियर बिफोर अधर विटनेस, अगर पार्टी को खुद अधर विटनेस अपियर होना है, तो यह काम उसे करना है, दूसरे विटनेस के अपियर होने के पहले, यह rule का नंबर भी पूछा जाएगा आपसे, अगर उसको खुद भी आज़ विटनेस अपियर होना है, पार्टी को खुद अपियर होना है अज़ विटनेस, तो वो कब होगा, इसके पहले की कोई दूसरा विटनेस एक्जामिन हो, उसके पहले पार्टी को होना है, यह भी सवाल पूछा जाता है, और रूल का नंबर भी पूछा जाता है, दो प्रिलिम्स के क्वेश्चन दिदर बनते हैं, लेटर स्टेज पर कोट की पर्मिशन से तो सीपी सी में कुछ भी हो सकता है, तो वो तो हमेशा as an exception अपन लेके चलेंगे, कि कोट पर्मिट कर देगा, तो आप बाद में भी आ सकते हो as a witness, जनरल रूल वूट बी दाट, कि अगर पार्टी को खुद as a witness आना है, तो पहले बाती witnesses के examination के पहले आना है, अब जरा CRPC को correlate करते हो, तो तुरंथ मुझे बता दीजिए कि CRPC के कि सेक्शन में लिखा है कि accused is also a competent witness, और अगर accused को आज़ा witness आना है, तो अपनी written application पर आता है, यह सब पढ़ा है भाई CRPC में, किदर है, बता दूजरा कमेंट में जल्दी से, और राइट, there was a slight glitch in the network, थोड़ा से network issue था, I hope that is resolved, अभी clear है न, अभी भी glitch आ रहा है, थोड़ा से network issue था, network थोड़ा कम आ रहा है, मझे दिख रहा है system में, थोड़ा से network issue था, I guess, अभी it is fine, yes or no? 315 is correct, that's correct, 315 CRPC connect कर लीजे, तुरंथ, आल राइट, आल राइट, आल राइट, चलिए, तो मैं देखिए, इसी तरीके से आप पढ़िए, दोनों को correlate करते चलिए, सांथ सांथ, इधर की process, उधर की process, तो clarity भी ज़्यादा हो जाएगी, इसी लिए तो बेटा, अपन साइन्स और गड़िट से भागा है, तो कि गड़िट अपने बसका नहीं था, साइन्स अपने बसकी नहीं थी, ये सब बातें आप जो बोलते हैं, इंटर्वू में जाके, I opted law because of its unique features, and to serve the society, ये सब बगवास से आपको बथा, मुझे बथा, गड़िट बसका नहीं था, दीदी लोग आती हैं, उनसे पूछो कि, वाई ड़िट यू आप law as a career, तो बड़े फैंसी से आंसर मिलते हैं, सार, because it's a very lucrative career, and I'll get an opportunity to serve the society directly, इस थाइप के आंसर मिलते हैं, सच्चाई तो ये हैं, तीदी आप से फिर मैं हिंदीय बोल देता हूं, कि दीदी आप से घड़ेत नहीं बन रहता है, तो सच्चाई से बता नहीं क्यों भागते हैं, हमेशा से आदत रही है जनता हैं, that's why I try to confront all the truths, इसलिए मैंने आप से कहा है कि मैं कोई काम selflessly नहीं करता हूँ, है ना, नहीं, देर में भी exceptions तन्रीर, देर में भी exceptions, बट मैं majority कहानी बता रहा हूं, 80% अच्छे वो है, जिनके कलग बसका नहीं ता, मैं सच बता रहा हूँ, और या आप जानते हैं, इसलिए आप बहां से भागे थे, वो ही काम आप इधर मत करें, इसको जरा समझ के पढ़िए, मज़दार चीज है यह बहुत, इसलिए इसको जरा समझ के पढ़िए, वो अप्रोच इधर मत अड़ाउट करें ना, चीक है, आजाए ये रूल फोर पे, रूल फोर पे आजाए ये जरा तुरंट, रूल फोर इस वेरी इंपोर्टन, रिकॉर्डिंग ओफ एविदेंस, इन एवरी केस, इग्जामिनेशन इन चीफ, ओफ विटनेश शाल बी ओन एफट एफट, ये सवाल प्रिलम्स में पूछा जा चुका है, इसको जरूर आप पढ़िये, रिकॉर्डिंग ओफ एविदेंस बहुत इंपोर्टन है, रूल फोर इस ओडर का, इन एवरी केस, is the examination in chief of a witness shall be on affidavit and copies thereof shall be supplied to the opposite party by the party who calls him for evidence. based in award witness, examination in chief so that is important. इसके बाद इसका सबरूल डूँ देखेड़िँए, the evidence cross examination and examination of the witness in attendance whose evidence examination in chief by affidavit has been furnished to the court shall be taken either by the court or by the commissioner appointed लेकिन रूल 4 याद रखिएगा recording of evidence की बात करता है और examination in chief पर होने की बात करता है विटनेस के बहुत important rule है भाई साथ rule 4 इसके बाद सीधे मार्क करिए rule 12 अब देखिए इसमें बहुत सारे रूल है इस order को आप देखेंगे तो 19 रूल है सारे नहीं पढ़ना जो बहुत important जहां से परी का सवाल आ रहा है बस वो पढ़ेंगे अपन तो 4 पढ़ लिया 4 के बाद आ चाहिए rule 12 रूल 12 पढ़िया यहां लिखा है कि कोड विटनेस का जब एक्जामिनेशन होगा उसका डिमने और भी एक देखेगा उसके बाद उसको भी उसके भी प्लिए रिमार्क्स लिखेगा डिमने और मिकला उसका कंड़क उसकी बॉड़ी लांगवज बोलने का तरीका CRPC का सेक्षन बता दीजे बाई तुरंत यश ने बताई दिया है 280 डिमनर ओफ बिटनेस सिमिलर प्रोविशन सियार सीपीसी में रूल बारा में चीक और रेटीन रूल बारा CRPC 280 करेक्ट करेक्ट साथ साथ चलाते जाएं दोनों इसके बाद सद्रा माग कर लिजे 17 12 के माद माग करिए रूल 17 पढ़ना है प्री के लिए that is important कोट में recall and examine witness जिनका examination हो गया है उनको दोबारा बुला के court examine कर सकता है CRPC बताई ज़रा कहाँ प्रोविजन था CRPC बताई जिनका examination हो गया उनकी attendance दोबारा require करा सकता कोट दोबारा बुला के ग्जामिन कर सकता है सब CRPC में भी पढ़का आपने 17 देखिए the court may at any stage of a suit recall any witness who has been examined and may subject to the law of evidence for the timing and force put such questions to him as the court thinks fit किसी भी stage पे दुबारा बुलाया जा सकता है correct 311 में भी पावरे CRPC के की दुबारा बुला सकते है इसका examination हो गया उसको दुबारा भी बुलाया सकता है और multiple provisions CRPC में आपको मिलेंगे that's correct so यह हो गया आपका rules 17 और आखरी rule इस order का इसके अलावा आपको नहीं पढ़ना इतने rules पढ़े हमने इस order में और यह सबके सब important है order 18 इसके बाद आईए order 19 order 19 बहुत ज़्यादा important नहीं है सिर्फ order का number primarily आपको याद रखना है order number आपको primarily याद रखना है यह ज़्यादा important है so order 19 एफट एफट की बात करता है rule 1 देखिये power to order any point to be proved by एफट एफट court के पास अधिकार है कि वो यह compel कर सकता है कि कोई भी particular point proof होना है court में तो एफट एफट पे हो rule 1 में लिका है any court may at any time for sufficient reason order that any particular fact or facts may be proved by एफट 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 or that the effort of any witness may be read at the hearing on such conditions as the court thinks reasonable तो court चाहे तो किसी भी point को एफट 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 पे किसी भी समय मंगवा सकता है किसी भी party से यह ध्यान रखियेगा rule 3 भी सका आप माग कर सकते है matters to which effort shall be confined तो कुछ specific matters हैं जिन पर effort confined होता लेकिन बहुत जाद आने के chances नहीं होते major chances आपको इधर पढ़ना है जो आने की संभावनाई ज्यादा है वो आपको देखना है order का number that is quite important वो थोड़ा सा ज्यादा important है and I hope that is clear to all of you इसके बाद अगला जो order है वो है आपका judgment and decree लेकिन इसको मैं आज skip कर रहा हूँ इस judgment और decree को हम आज नहीं पढ़ रहे हैं इसको हम start करेंगे कल की class में and before that we will be studying about cost और judgment और decree में कल स्टार्ट करूँगा उदर एक conceptual चीज़ भी है तो जब कल स्टार्ट करेंगे सीधे उस concept से स्टार्ट करेंगे preliminary decree, judgment or decree के बीच का difference, preliminary decree, final decree, partly preliminary, partly final इन सब के बारे में इन सब को समझना है इसलिए ये judgment or decree का जो order है, इसको मैं करूँगा cover कल, इसके पहले और अभी आज का खतम नहीं कर रहा है, cost अपन complete करेंगे तो जरा sections की तरफ आ जाईए, cost पढ़ने के लिए, section 35 पे आ जाईए, cost के बारे में बात करता है, section 35 cost की briefing मैं आपको अल्रेडी दे चुका हूँ, उस introduction वाली class में, CPC की जो introduction वाली class थी, उसी में मैं आपको cost के बारे में brief कर दिया था, क्या purpose होता है, cost का क्यों लगाई जाती है, क्योंकि भाई, party का जवर जस्ती खर्चा हुआ, अब एक party ने, आपने तो being the plaintiff, मुझे code बोला सकता, अब जरूरी नहीं कि वो plaintiff पही लगाएगा, defendant पही लगा सकते है, अगर genuine cost है plaintiff के, तो आपने अगर उसके right का violation किया, तो आपको वैसी भरपाई करनी चाहिए, उसको code क्यों आ ना कड़ा, plaintiff को भी पैसे क्यों खर्च करने पड़े अपनी बात, मनवाने के लिए, त जो कर रूम को प्रूफ करने की cost उस party से लिजाती है, यह मैंने कल पड़ाया था, admissions में अपने यह चीज़ देखी, तो इस सब के इर्दगिर्द cost से related provision section 35, 35A, 35B, और 20A order जो है उसमें दिया है, तो इस topic को अपनाज करते है, 35 देखिए cost, बस इतना ध्यान रखिएगा इधर कि यह जो cost लगाई जाती है, इसका कोई amount fix नहीं है, ध्यान रखिएगा, cost लगाने का कोई amount fix नहीं है, generally cost discretion of the court होती है, यह बात section 35 में दी है, section 35 देखिए subject to such conditions and limitations as may be prescribed and to the provisions of any law for the time being enforced, the cost of and incident to all suits, suit की जो cost है, shall be underline कर लीजिए, shall be in the discretion of the court, तो suit की जो cost लगाई जानी है, वो क् कि हमेशा discretion of the court होगी, यह बात ध्यान रखनी है, बस आपको 35 में, कि suit की जो cost लगाई जा रही है, वो discretion of the court होगी, इसके बाद 35A देखिए, मैं section select से mention कर देता हूँ, cost की अपन बात कर रहे हैं, तो cost के regarding, सबसे पहले आपने देखा section 35, फिर अपन देख रहे हैं, section 35A और उसके बाद अपन देखेंगे, section 35B, so 35A में देखिए, compensatory cost in respect of false or vexatious claim or defense, अगर आपने vexatious claim या defense किया है, कोई false claim या false defense आपने किया, तो फिर यह compensatory cost लग रही है, यह as a penalty आपके उपर लगाई जा रही है, इसकी limit क्या होगी, यह भी देखिए, so if in any suit or other proceedings, including an execution proceeding, but excluding an appeal or a revision, any party objects to the claim or defense on the ground, that the claim or defense or any part of it is as against the object or false or vexatious, अगर false या vexatious है, वो फरजी claim आपने किया है, फरजी चीज़े आपने defense में डाली है, अगर यह प्रूफ कर दिया पार्टी ने, तो compensatory cost लगाई जाती है, question जो prelims में बनेगा, वो इस section का बनेगा, कि यह compensatory cost 6 के section में है, और इसकी maximum limit क्या है, वो आपको मिलेगी, subsection 2 में, इस section के 35A के, subsection 2 पे आईए, जरा, no court shall make any such order for the payment of an amount exceeding, underline कर जीजे, exceeding 3,000 rupees, और exceeding the limits of its pecuniary jurisdiction, whichever amount is less, court की जो pecuniary jurisdiction है, या फिर 3,000 rupees, 3,000 rupees तक की cost compensatory लगाई जा सकती है, for vexatious claim और vexatious defense, या फिर pecuniary limit अगर इस से कम है court की, तो जितनी pecuniary limit है, उतनी cost वो लगा सकता है, इसके बाद देखिए 35B, 35B है cost for causing delay, अगर आपने delay calls किया है, court का समय बहुत इंपोर्टन्ट है, court का समय बहुत इंपोर्टन्ट है, और अगर आपने वो बेस्ट किया, तो cost लगाई जाएगी, जैसे मैं आपको बता था, अगर जितना समय है, उससे ज्यादा लगाता है, captain, तो इसकी match fee में से पैसा काट लिया जाता है, ऐसा इधर है, court की proceeding, आपने unnecessary delay करी, तो पैसा ले लिया जाएगा, 35B देखिए, if on any day fixed for the hearing of a suit, or for taking any step there in a party to the suit, fails to take the step which he was required by, or under this court to take on that day, or obtains an adjournment for taking such step, or for producing evidence, or any other ground, से cost लगाया जाएगा, चीक, और यहां भी as such, बाकी और कुछ important नहीं है, इस section में, बस section number ध्यान रखिएगा, कि 35B जो है, वो किसमें deal करता है, delay cause करने के लिए जो cost लगाया जाती है, वो 35B है, false or vexatious claim or defense के लिए जो लगाया जाती है, वो 35B है, cost लगाया जा सकती है, इसी के साथ, इसका corresponding order ज़रा देख लीजे, कुछ है नहीं उसमें, सिर्फ order number ध्यान रखिएगा, order 20A, इसके साथ आपको पढ़ना है, order 20A, बस, यह collectively cost से related, भूली कहानी आपको मिल जाएगी, order 20A पढ़ना है, बाकि रूल इसके पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ order का number ध्यान रखना है, कि 20A में यह चीज दी हुई है, provisions relating to certain items, वो cost के बारे में और दूसरी बाते हैं, जादा कुछ important नहीं है पढ़ने के लिए, basic पूरा discussion है, it is about judgment and decree and its execution as well, ठीक, तो आज जो मैं आपको cover कराऊंगा, इसमें basically यह तीन चीज़े हैं, judgment, decree and execution, decree का execution, अब यह सब होता क्या है, इसकी कहानी मैं आपको basic already बता चुका हूँ, आपने अगर वो पहली class CPC की देखी थी, तो you very well understand कि यह क्या है, judgment क्या होगा, decree क्या होगा और उसका execution, क्यूं होगा, क्या होगा, यह सब अपन already discuss कर चुके हैं, आज इसको थोड़ा सा detail में देखेंगे, और यह जो particular topic है, judgment, decree and execution, इससे सबसे ज़्यादा questions आते हैं, किसी भी problems examination में, इस judgment decree order से आप देखेंगे, बहुत questions आते हैं, especially इसके execution, यह जो execution वाला portion है, इधर से बहुत questions बनते हैं, काफी सारे sections हैं, जो इससे related है, order सबसे बड़ा यह ही है, पूरे CPC में लग बग आप देखेंगे, सबसे बड़ा यह ही है, और इसमें कई सारे rules हैं, जिनसे कई सारी details से question बनते हैं, तो यह topic majorly cover करना है, this is one of the most important topics for the prelims examination, सबसे जाधा वेटेज जो CPC में होता है, वो इस से होता है, judgment decree और उसके execution से, पहले हम समझेंगे, कि judgment होता क्या है, decree क्या होती है, और इसका, इसको differentiate करेंगे with order, कि order में क्या difference है, उस basic understanding को लेंगे, then we'll move on to the respective orders, which deals with these topics, च तो इसको जरा समझिएगा पहले कि यह decree क्या है, यह order क्या है, इन चीजों को थोड़ा समझते होए चलिएगा, उसके बाद अपन उस execution और उस पूरे particular portion के उपर आएंगे, तो सबसे पहले to start with definition देखिए, इसके लिए decree, judgment और order तीनों के बीच का जो basic difference है, उसको समझने के ल अलग होगा, बस यही purpose है, उसको समझने का, तो जरा बेरिक निकालिए CPC का, उसमें आप निकालिए section 2, section 2 में यह तीनों चीज़ें है, आप इसका clause 2 देखेंगे तो decree defined है, clause 10 देखेंगे तो, sorry, clause 9 देखेंगे तो judgment defined है, और 14 देखेंगे, तो order defined है, चीक, तो decree है 2 में, judgment है 9 में और order है 14 में, चीक, इसको जरा देखते हैं, before we move on to decree, पहले जरा judgment और order की definition देखेंगे, order exclusion में बताया गया है, decree से की कैसे वो अलग है और होता क्या है, तो पहले देखेंगे, सबसे पहले, where it में section 2 का clause 9 देखेंगे, जो define करता है judgment को, judgment means the statement given by the judge on the grounds of a decree or order, decree या order के जो grounds हो judgment है, basically decree क्या है, वो final adjudication, उसके जो grounds है, वो judgment है, judgment में आपको पहले भी बताया था, एक court ने दो parties के matter को सुना, और अपना एक decision दिया, अब वो उस जो भी court जिसमें decision पे पहुंचा है, उसके पीछे बहुत सारे grounds होंगे, बहुत सारे reasons होंगे, वो पूरे grounds और reasons, वो सब मिला के constitute होता है आपका judgment, और जिसमें decision पे आप पहुंचे है, उसका जो formal expression है, जिसमें decision पे आप पहुंचे है, मानलीजे, recovery of immovable property का suit था कि वो property recover करनी थी, end में plaintiff जो है, वो recover कर पाएगा है, या उसको possession देनी है या नहीं देनी है, that will be the decision, that will be the adjudication, इसे उसका right determine होगा party का, कि उसे उस property की position दिलाई जाएगी या नहीं, ये बात लिखी जाएगी decree में, बस ये party का right determine करनी के लिए, लेकिन अगर court इस conclusion तक पहुचा है, कि जिस plaintiff ने suit file किया था immovable property की recovery के लिए, अगर court इस conclusion पे पहुचा है, कि उस plaintiff को वो property दी जानी है, तो इसके पीछे reasons होंगे, grounds ह वो पूरा collectively कहलाता है आपका judgment, और उसका जो formal expression है, जिसमें right decide होता है party का liability, उस expression को, उस formal certification को अपन कहते है, decree, order की बात, अभी मैं और detail में आ रहा हूँ, decree के जैसे ही definition के अपन जाएंगे, थोड़ा सा और इसको detail में देखेंगे, order देखिए, जो clause 14 में दिया, इसकी definition, exclusion में दी हुई है, कि जो decree नहीं है, वो order है, इस तरीके से बताया है, जरा 14 देखिए, order means the formal expression of any decision of a civil court which is not a decree, so order को कैसे define किया, कोई भी formal expression of decision, court ने कोई भी decision दिया, उसका formal expression जो decree नहीं है, तो जितने formal expression है decision के, जो decree नहीं है, वो सब order होंगे, और बाकी decree होगा क्या, यह आपको clause 2 म आप देखते जाहिए, section 2 का clause 2, clause 9 and 14, यह तीनों आपको देखना है, अब जरा आएए clause 2 पे, तो समझ में आएगा कि decree क्या है, तो जो decree हो गया, वो सब order नहीं होगा, clear, जरा decree पे आएए, जो clause 2 में है, decree means the formal expression of an adjudication, which so far as regards the court expressing it, conclusively determines the rights of the parties with regard to all or any of the matters in controversy in the suit, अब यह जो आप definition देख रहे हैं, जो यहाँ clause 2 में दी हुई यह decree के, इसके essentials निकालने की अपन कोशिश करेंगे, कि decree के क्या-क्या essential है, वो बहुत important है, उसी से आप समझ पाइने कि यह decree है, क्या, और order क्या है, दोनों के बीच का basic difference क्या है, एक जो बहुत important बात इस decree के बार हूँ, उसके पहले brief difference, जो सबसे major difference है, order or decree का, उसको समझ लीजिए, देखिए, order proceeding के दौरान दिये जा सकते हैं, जब civil proceeding चल रही है, उस दौरान order pass किये जा सकते हैं, बाद में भी pass किये जा सकते हैं, लेकिन decree जो है, वो decision होता है, finally, end में ही decree आती है, कई बार preliminary decree भी आती है, जो की बीच में आती है, basic difference, order or decree का ये है, कि decree वो pronouncement है, जिसके through किसी party का right determine किया जाता है, वो है decree, order में as such right का determination नहीं होता, for example, जैसे मान लीजिए, court ने order दिया attachment का, अगर आपने पहली class CPC के attend करी है, तो आप जानते हैं, मैंने वहाँ बात करी थी, कि court during proceeding भी attachment और arrest के order दे स जाल रहा है, defendant उस property को ही dispose of कर सकता है, जब तक suit खतम होगा, तब तक property खतम हो जाएगी, अगर इस तरीगी की संबाबना है, तो in between attachment court करा सकता है, तो attachment जो करा रहा है court, it's an order, कि बाइस साब इस property को attach किया जाना चाहिए, वो court के संगर्षन में रखी जाएगी property, ये एक order है, ये जो order दिया, ये जो decision है court का, कि इस property को attach करके रखना है, आप जरा बताइए मुझे, क्या इसमें किसी party के right को determine किया गया है, क्या इसमें किसी party के right को determine किया गया है, the answer is no, हाँ, जिसको जिसका भी right end में determine होगा, कि ये property, right determine मतलब किसका अधिकार है उस property पे, ये तो अभी में decide करेंगे ना अपन, अभी थोड़ी ना determine कर रहा है, राइट हम किसी का, लेकिन फिर भी court का ये decision है, जिसमें कुछ किया जा रहा है, property को attach किया जा रहा है, that will be an order only, that cannot be a decree, that is just an order, लेकिन decree क्या करती है, parties का right determine करती है, conclusively ये बात ध्यान रखिए, अगर court ये decision दे रहा है, कि मालेजे तीन partners थे, जिनके बीच में बात में dispute हो गया या उनकी firm dissolve हो रही है, अगर court ये order देता है, कि जो तीनों partner है, ये equal share के लिए entitled है, जितने भी asset है उनकी partnership firm के, वो equal share के लिए entitled है, 33, 33, 33, में बाटा जाना चाहिए, ये अगर decision court नेक लिया है, तो बताइए ये decree होग के लिए entitled है उस partnership firm में, ये right का determination है या नहीं, yes, this is a determination of right, आप एक party का right decide करें कि इसको one third मिलना है, माल लेजे तीन बच्चे हैं, एक family में, और वो अपना right मांग रहे, ancestral property में वो अपना अजिकार मांग रहे, court ने decide कर दिया, कि तीनों को equal share मिलेगा, तीनों lawfully entitled है, succession के अंदर और तीनों को equal share मिलेगा, property का, ये जो determination, ये जो decision है, court का whether it is decree or not, so the answer is yes, क्यूंकि यहाँ पे conclusively right determined हो रहा है, इसको अपन कहेंगे decree, जिन decisions में right determined नहीं होता, generally वो होते हैं, orders, that is the basic difference between decree and order, अब जरा वापस अपने clause 2 पे आईए, और decree के essentials को एक एक करके देखिए, तो आप औ पूरा judgment है, अब वो decision order का भी हो सकता है, चाहे, decree का हो सकता है, वो formal expression है, कि भाई ये हमने decide किया है, final क्या decide होगा, वो या तो order होगा, या तो decree होगा, order or decree को कैसे differentiate करेंगे, I hope you got this, एक बार जरा yes लिक के बता दीजिया, अगर ये बात convey हो गई है, because this is important, general clarity के लिए CPC में ये अच्छा law graduate अगर आप कहना चाहते हैं, तो, जी, all right, yes, चलिए, अब ज़रा decree की definition पर आईए, तो इधर अपन समझेंगे कि preliminary decree क्या होती है, final decree क्या होती है, और partly preliminary और partly final decree क्या होती है, ये सब विद example अपन समझेंगे, अब ज़रा clause 2 पर आईए, decree means the formal expression of an adjudication, किस चीज का final expression एडिटिकेशन है, ये formal expression है, एडिटिकेशन का, now, what do you understand by the word, एडिटिकेशन, एडिटिकेशन का मतलब होता है, किसी legal matter को decide करना, जच या court, जब कोई matter, decide करता है उसको कहा जाता है, एडिटिकेशन,即ि decision किसी का भी हो सकता, आपका भी, हो सकता, मेरा भी हो सकता, लेकिन, important essential decree का इस underline कर लीजे, conclusively determines the right of the parties with regard to all or any of the matters in controversy in the suit, conclusively determine करता है party के right को, जो adjudication party के right को conclusively determine करता है, उसका formal expression कहलाता है decree, आगे देखिए, and में, अब आगे बता है, deemed decree के बारे में कुछ इस तरीके के adjudication CPC में हैं, जिसमें से कुछ अपन पड़ भी जोके हैं, उनको decree माना जात है, इसे कहते हैं deemed decree, आगे देखिए, and maybe either preliminary or final, decree कैसी हो सकती है, decree preliminary भी हो सकती है, decree final भी हो सकती है, it shall be deemed to include, this is very important for prelims, it shall be deemed to include the rejection of a plaint, underline कर लेजिए, decree में क्या include होगा, rejection of plaint, so rejection of plaint को भी decree माना जाता है, जरा order और rule बता दीजिए, कहां पड़ा है, आप पड़ चुके हैं, इसी सीरीज में हम पहले ये कवर कर चुके हैं, rejection of plaint, तो जरा order और rule बता दीजिए, comment में, correct करती, order 7, rule 11, और वहां देखा आपन ने कि at 1 सीधे rejection नहीं होता, पहले chance दिया जाता है, correction का, फिर भी अगर आप नहीं कर पा रहे हैं, फिर भी चीज़ें समझ में नहीं आ रहे हैं, पो of any question within section 144, 144 में जो determination होता है, वो भी decree माना जाता है, 144 बात करता है, restitution की, होता क्या है restitution, brief में मैंने आपको उस दिन भी बताया था, जिस दिन अपन ने, पहली class करी थी CPC की, दो अभी जब हम sections की sequence पे आएंगे, sequence में सारे section कवर करेंगे, वहां में आपको थोड़ा detail में बता अब मेरे favor में जब court ने decree दी, तो हो सकता है कुछ ऐसा decision वो court का decree में कुछ ऐसी चीज़ा हो, जो मुझे आपसे लेनी है, पैसा लेना है, recovery of money है, मान लेजे 50,000, कोई property मुझे आपसे लेनी है, by that decree, अब मान लेजे अगर वो property में आपसे ले लेता हूँ execution में, लेकिन आप ज ले लिया, out of the decree, जो मुझे आपसे लेना था, ऐसे में court क्या करेगा, अगर appeal में वो reverse हो गया, तो जो भी benefit मैंने obtain किया है, उसको वापस मुझे आपको करना पड़ेगा, इसको कहते हैं, restitution, to give back the property, जो मेरे को मिल गई है, वो मेरे को वापस करनी पड़ेगी, ये order pass होता है, 144 में, and that is also considered as a deemed decree, all right, इसके बाद देखिए आगे, but shall not include, क्या include नहीं होगा decree में, ये भी बहुत important है, is this clause 2 से ही, 3 से 5 सवाल बन जाते हैं, ये बात ध्यान रखिए, अभी preliminary, partly preliminary, ये सब भी बहुत important है, तो इधर से ही आपको 3 से 5 questions बड़े आराम से मिल जाएंगे, इसके बा appeal लाए करती है, इसका मतलब वो adjudication कैसे है, वो adjudication order है, तो अगर वो चीज order है, तो वो decree नहीं होगा, ये बात हमने clause 14 से भी interpret कर ली है, इसके बाद भी देखिए, और any order of dismissal for default, default के case में जो dismissal का order pass करता है, it is not considered as a decree, तो ये 3-4 question इतर से बहुत important है, किस clause में decree defined है, decree के essentials क्या है, और for your conceptual clarity, मैंने आपको वो difference भी बता दिया, कि judgment, decree और order के बीच में क्या difference है, question जो बनते हैं, वो major lease clause 2 से बनेंगे, कि decree के क्या-क्या essentials होते है, and I hope you understood the difference between order and decree as well, अब explanation पर आईए, बहुत important explanation, explanation कहता है, decree is preliminary when further proceedings have to be taken before the suit, can be completely disposed of, preliminary decree क्या होती है, जहां भी further proceedings होना है, completely disposed of नहीं हुआ है suit, right का adjudication तो हो गया, भाई देखिए, decree कब होगी, जब right का determination होगा, through an adjudication of the court, तो right determined तो हो गया, लेकिन अभी completely disposed of नहीं हुआ है suit, ऐसे adjudications को, या ऐसी decree को क्या कहा जाता है, preliminary decree, और वो decree जिसससे finally suit खतम हो जाता है, उसको कितने final decree, आगे देखिए, it is final when such adjudication completely disposes of the suit, adjudication जब completely dispose of कर देता है suit को, उसको कहा जाता है final decree, और इसके आगे लिखा है, it may be partly preliminary and partly final, decree जो है, वो partly preliminary और partly final भी हो सकती है, अब ज़र आ जाईए इन तीनो terminologies पे, preliminary decree कैसे आएगी, final decree क्या होगी, और partly preliminary और partly final क्या होगी, तीनों के मैं आपको example बता देता ह तीन भाईयों ने अपनी जो ancestral property है, उसके लिए एक suit file किया उनमें से किसी एक ने, किसाब partition कर दो हमारी property का, अभी decided नहीं है, partition नहीं है, माल लेजे एक family की property है, जिसमें तीन बंगले है, दो plots हैं, और इसके अलावा दो चार बहुत सार इमोवेबल property है, बहुत सारा bank balance है, तरीके की पूरी एक family की property है, अब एक बंदे ने उसमें से partition का suit file किया, कि साब हमारा ये property का, आप partition कर दीजे, अब जब ये suit file हुआ, तो A, B और C, तीन ये भाई हैं, इन तीनों के बीच में ये partition होना है property का, अब court ने ये decide कर दिया, proceeding की कि किसी भी stage पे, जहां court ने ये decide कर दिया, कि these three are entitled for one third share each, one third इसको मिलेगा, total property का, one third इसको, one third इसको, तीनों person, one third share के लिए entitled है, court ने ये कह दिया, ये हो गई आपकी preliminary decree, court ने क्या कह दिया, कि तीनों भाई, one third share के लिए entitled है, this is a preliminary decree, अब ये final क्यों नहीं है, क्योंकि अभी suit dispose of नहीं हुआ, आपने ये तो बता दिया, कि A को one third मिलेगी, B को one third मिलेगी, और C को one third property मिलेगी, ल रही है, अभी हमने सर्फ ये समझा है, court ने सर्फ इतना determine किया है, कि तीनों को एक तिहाई भाग दिया जाएगा, जब finally ये होने के बाद, court जब ये decide कर देगा, कि भाई साब, दो बंगले तुम्हारे, एक piece of land तुम्हारा, इतना तुम्हें मिलेगा, इस भाई को दे दिया दो piece of land दे दिये, और एक घर दे दिया, और कुछ cash दे दिया, इसको भी similarly, एक particular portion of property as one third दे दिया, ये हुआ final disposal of the suit, so ये जो है, this is final decree, कि किसको कौनसा portion मिलेगा, will be a final decree, और ये जब court ने decide किया, कि तीनों one third के लिए entitled है, that is preliminary decree, and I hope that is clear, clear है बाई, preliminary कब होगी, final कब होगी, final जब suit, completely dispose off होगा, and I hope that is clear, इसके अलाबा, मान लिजे, partnership business था, एक तीन लोगों का, तीन पार्टनर्स थे, एक firm में, तीनों, मान लिजे, firm dissolve हो रही है, और तीनों अपने share के लिए court जाते है, अब यहाँ court is determined करता है, कि एक partner जो है, उसको 40% share मिलना चाहिए, एक partner जो दूसर उसको 30% मिलना चाहिए, और तीसरे को 30% मिलना चाहिए, तो एक court ने जहाँ यह decide कर दिया, कि एक partner को 40% मिलेगा, दूसरे को 30, और तीसरे को 30, यह हो गई आपके preliminary decree, इस suit में final decree कब आईगे, जब court यह भी बता देगा, कि 40% में कौन से asset जाने है, उसके पास, 30% में second partner के पास कौन से asset जाने, और तीसरे partner के पास 30% में कौन से asset जाने, जब यह determine होगा, this will be the complete disposition of the suit, और उसको बोलते हैं, अपन final decree, तो यह है आपका preliminary, और यह है आपका final, आप कई बार आपसे यह भी सवाल पूछ लिया जाता है, कि किन suit में preliminary decree आईगी, तो अगर आपने concept समझ लिया, देखने, पढ़ने या समझने जाएंगे, तो आपको मुश्किल नहीं होगी, आपको लिस्ट हर जगे मिल जाएगी, कि किन में preliminary decree pass हो सकती है, partition के suit में हो सकती है, partnership firm के उसमें हो सकती है, इन सब चीज़ों में generally होती है, उसको याद रखने के लिए concept अगर clear है, तो से आप उन चीज़ों को समझ सकते हैं, आप अपना logic लगा सकते हैं, कि हाँ इसमें होगी या नहीं होगी, छीक, इसके बाद आजाएए, अब next, partly preliminary, अब कभ एक decree partly preliminary और partly final होगी, क्योंकि explanation ये भी कह रहा है, कि it can be partly preliminary and partly final, देखिए ये कैसे होगा, माल लिजे एक suit file किया गय और उसमें mean profit भी claim किया गया, किस-किस का suit है भाई साब, possession का, और mean profit का, अब ये mean profit क्या होता है, तो ज़रा इसकी भी definition देख लिजे, दो मैं आपको पहले ये चीज़ बता चुका हूँ, clause 12 देख लिजे, आप section 2 खोल के बैटे हैं, clause 2 ज़रा देख लिजे, mean profits of property means those profits which the person in wrongful possession which the person in wrongful possession of such property actually received or might with ordinary diligence have received there from together with interest on such profits but shall not include profit due to improvement meant by the person in wrongful possession. Wrongful possession में अगर कोई वक्ती किसी property के है, उस wrongful possession में रहते हुए जो profit उसने कमाया, उसको कहते है mean profit. जब रजस्ती किसी ने adverse possession ले रखी, कभजा कर रखा घर पर, ये घर है जिस पर किसी वक्ती ने कभजा कर रखा उससे जो profit कमाया, वो mean profit. जो actually entitled है इस घर के लिए उसने suit file किया, जब उसने suit file किया, possession और mean profit का suit है वो, अब इस suit में decree partly, preliminary, final भी आ सकती है, जैसे माल लीजे, और एक final decree और एक आपकी आ सकती है इसमें preliminary decree. तो माल लीजे अगर court ने ये decide कर लिया, माल लीजे B इस पर कभजा करे हुए है, इस land पे और यहां से उसने कुछ main profit भी कमाया, अब माल लीजे A जब B के again suit file करता है court में, तो decree आती है किसके favor में, A के favor में, इसके favor में आ गई, court ने कभी या, इसको दिलाना है possession, तो यहां प court ने ये भी decide कर लिया, कि इसको mean profit भी दिया जाएगा, decide कर लिया, finally adjudication हो गया, कि भाई सहाब, आपको possession भी दिलाई जाएगी, because you are entitled for this home, and जो mean profit is, पूरे adverse possession के duration में, B ने इस घर से कमाया है, वो भी आपको मिलेगा, अब आप एक बात समझेएगा, यहां, in respect of possession, the decree is final, yes or no, कि बता दिये ना कोटने इस घर की possession आपको मिलेगी, जिस पर B ने कबजा कर रखा है, so in respect of possession, the decree is final, but in respect of mean profit, in respect of mean profit, the decree is preliminary, इसके respect में क्या है, preliminary है यह, क्योंकि बता दिया mean profit मिलेगा, अभी उसका calculation नहीं हुआ कितना मिलेगा, कितने दिन से adverse possession था, क्या-क्या उसने कमाया, उ as per clause 12, clause 12 also says, mean profit के साथ interest भी दिया जागा, वो सब calculation आभी बाकी है, लेकिन आपने right बता दिया, right determined हो गया, कि आपको possession भी मिलना है, और mean profit के respect में decree final है, sorry, possession के respect में decree final है, और mean profit के respect में it is preliminary, so that's where we call it, partly preliminary, partly final, check, तो यह होता है आपका, जो explanation में last लिखा है, it may be partly preliminary and partly final, I hope that is conveyed to you, कि किस तरीके से यह चीज़ें होती हैं, क्यों होती हैं, और मैंने आपको यह भी बताया है, कि जो, यह जो आप चीज़ें पढ़ रहे हैं CPC में, इसके लिए थोड़ा आपको, जो substantive laws हैं, उनकी भी जानकारी होनी चाहिए, बहुत सारे ऐसे provision भी आएंगे, जिसमें थ कि जोड़ी substantive जानकारी आपको होनी चाहिए, substantive laws की जोड़ी जानकारी आपको होने चाहिए, कुछ ऐसे concepts भी हम CPC में देखने को मिलते हैं, फिर भी मैंने आपको कहा है, जितना हो सकेगा, I'll try my best, कि उसके बिना भी आप in procedures को, इन चीज़ों को समझ पाएं, इसलिए जहां ऐ या फिर profit के distribution का suit and all that, and I hope that is conveyed to you, yes or no, clear हो गया भी यह decree की कहानी, judgment decree order, तो अब अपन properly उस procedure पर आ जाएंगे, जो CPC में पढ़ना है, अब अपन section देखेंगे judgment decree के कहां दिये हुए है, और फिर उसका execution अभी हमें पूरा देखना है, कैसे कैसे execution होगा, and this is one of the most important topics of CPC, जिसमे से किसी भी state का judiciary का आप exam देने चले जाएए, सबसे जादा सवाल आपको इस particular topic से मिलेंगे परीके, judgment, decree और decree का execution, right, all right, चलिए, हो गया भाई, clear, convey to everyone, चलिए, कुछ basic जांकारी आपको देदू, before we move on to the provisions related to decree and judgment, जैसा आप जानते है, 36 गड़ का exam है, 26 फरवरी को, उसके मिलेंगे 10 mock tests exactly on the pattern of 36 गर्ड़, तो अगर आप उसको भी target कर रहे है, you can go for this test series, जिसमें आपको 10 mock tests मिलेंगे exactly on the pattern of 36 गर्ड़, जिसमें answer के explanations भी आपको मिलेंगे और आपको add कर दिया जाएगा, doubt discussion group में भी, अगर उन questions में कहीं आपको कोई doubt है, तो you can ask that doubt as well and the faculties will revert on that, तो यह सारी facility आपको इस test में मिलती है, इसके साथ आपको ranking मिल जाएगी आपकी where you stand, this is exactly on the pattern, यह आपको for judiciary के mobile application पे मिल जाएगा, इसके बाद similar pattern पे उत्तरफरदेश की भी mock test series है, जिसमें law और GK दोनों के mock test है, law के separate है 10 और GK के separate है 10, यह भी आपको course वाले section पे मिल जाएगा features same है, answer के साथ explanation मिलेगा, doubt discussion group मिलेगा, और इसी के साथ एक scholarship test conduct होने वाला है 22nd January को, that is Sunday को, सुबह 9 बज़े से रात के 11 बज़े तक आप कभी भी इसको attempt कर सकते हैं scholarship test को, अगर आप foundation course में admission लेना चाते हैं, तो you can avail up to 50% of scholarship, और exactly जो fees आप अभी अगर आप लेके आपके आप देख रहे हैं after discount, उसमें further 50% additional आपको मिल जायरा, अगर आप टॉप करते हैं scholarship test में, वो up to 50%, 50% के लिए है और फिर slab है आगे के rank holders के लिए, so that is a scholarship test where you can appear, चलिए इसके बाद अब आपन आ जाते हैं, उन exactly उन provisions की तरफ, जो हमें इस से related पढ़ने हैं, इस judgment or decree से related जो provisions पढ़ section, section में पहले देख लीजे, judgment decree से related, तो section 33 निकालिए जरा, where it में निकालिए section 33, 33 talks about judgment and decree, section 33 के अता है, the court after the case has been heard, shall pronounce judgment and on such judgment a decree shall follow, तो भाई, court क्या करेगा, case सुनने के बाद, judgment प्रणांस करेगा, और उस judgment के basis पे decree ड्रॉ करेगा, लेकिए judgment के basis पे decree होगी, क्योंकि judgment तो पूरा decision है उसका, जो भी उसने case में hearing करी, दोनों parties को सुना, और judgment पे पहुँचा, वो judgment बड़ा ही lengthy होता है, उसमें सारी बात ने लि पूर किया, तो क्यों किया, यह सारी बाते मा लिकी जाएंगे, और जैसा मैंने आपको बताया, कि जो parties है suit में, वो आपकी तरह जल्दी में है, उन्हें कोई मतलब नहीं है concept पढ़ने से, उन्हें बस इससे मतलब है कि कोई यह से बेरग लेको उन्हें बस यह बता दे कि यह आप तो डिकरी दे दो, आप तो यह बता दो end में कि conclusion है क्या, education में जो आपने right determine किया है हमारा parties का right determine हुआ आप तो बस वो लिखके दे दो certificate में, कि भाया यह यह बहर मेरा होगा या उसका होगा, बस बात में तब, क्यों होगा, क्या साब आपने कहानी रची, उसमें हमें मत करी जाएगी, अब आजाएए इससे related order की तरफ, यह होगी आपका section वाला portion, अब इसके corresponding order पे आजाएए जरा, तो निकालिए आप order 20, order 20 देखिए, judgment and decree, यहां और आपके वोची समझ में आएगी कि judgment में क्योंकि बहुत सारी चीज़ें है, चीक, तो क्रती कह रहे हैं कि concept यही मतलब है, इसलिए बस class लेते हैं, आपको चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद इस बात के लिए, कि आपने यह इस बात को acknowledge किया, कि concept अभी पढ़ना है हमें, इस बात को सुनके मुझे नीद आईगी अच्छे, कि अभी भी ऐसे बच्चे इस दुनिया में exist करते हैं, जो चीज़ों को conceptually भी जानना चाहते हैं, सिर्फ objectivity से नहीं पढ़ रहे हैं, बहुत ही हर शो उल्लास का विशय है, यह मेरे लिए, तो दे जजमें देखिए judgment when pronounced, कब judgment pronounce होगा, तो जैसे ही कोट की hearing complete होगी case की, at once judgment pronounce करना है, यहां लिखा है, at once, अगर आप sub rule 1 पढ़ेंगे, तो उसमें लिखा है कि जैसे hearing complete होगी, आपको judgment pronounce करना है, at once, लेकिन फिर प्रवाइशों important है, जहां से सवाल आएगा, question किदर से आएगा प्रवाइशों से आएगा, किते दिन के अंदर हो जाना चाहिए judgment pronounce, अगर at once नहीं कर रहे हुआ, तो आप postpone कर दीजे hearing, और किसी दूसरी डेट पे आप judgment pronounce कर सकते है, लेकिन यह किते दिन के अंदर होना है, इस बात को समझेए, तो प्रवाइशों में लेका है, provided that where the judgment is not pronounced at once, अगर at once प्रणास नहीं हुआ, तो क्या होगा, every endeavor shall be made by the court to pronounce the judgment, underline कर लीजे, to pronounce the judgment within 30 days, from the date on which the hearing of the case was concluded, किते दिन के अंदर करना है प्रणास, 30 days के अंदर, this is an important question for prelims, 30 दिन के अंदर, और अगर यह भी लिखा है, अगर यह प्राक्तिकली संभवना हो, तो थोड़ा और सम practicable, so to do on the ground of the exceptional and extraordinary circumstances of the case, the court shall fix a future day for the pronouncement of the judgment, and such day, underline कर लीजे, shall not ordinarily be a day beyond 60 days, from the date on which the hearing of the case was concluded, अगर तिस दिन में प्राक्तिकेबल नहीं है, नहीं हो पारा किसी extra ordinary circumstance के कारण, तो थोड़ा और पोस्पों कर सकते हैं, but it should be, should not be, generally it should not be beyond 60 days, तो अगर सवाल आता है, प्रोग्यम्स में कि जजमें कितने दिन में प्रोनाउंस होना है, सबसे पहले भाईया, आटवन्स कर दीजे, आटवन्स नहीं हो पारा, तीस दिन के अंदर करनी हो पारा, तो फ़र extraordinary circumstances होनी चाहिए, in that case, the day may be extended up to 60 days, यह दोनों सवाल important है, तीस दि और साथ दिन, और इसके बाद आभी decree का भी important है कि judgment कि कितने दिन में decree ड्राउं होनी है, so the answer is routine days, किसी ने comment में लिख भी दिया, चलिए, इसके बाद rule 3 पे आईए, यह दो question important है, rule 1 में से जो आने हैं आपको, तो यहां में order भी लिखते जाता हूं, for your convenience, जैसा हम बाकी orders में कर रहे थे, so this is order 20 that we are studying, और इसमें हमने सबसे पहले देखा हमारा rule 1, rule 1 में से क्या important है, days का question बनता है, कितने दिन में judgment प्रनांस होना है, rule 3 देखिए, rule 3 is important, judgment to be signed, the judgment shall be dated and signed by the judge in open court at the time of pronouncing it, and when one signed shall not afterward be altered or added to save as provided by section 154, और on review, so judgment पे sign होना है, और एक बार sign होगया, तो फिर conclusion 152 में जो दिये है, उसके हिसाब से होई clerical arithmetic या फिर review में change हो सकता है, यह है, review हमने CRPC में भी ऐसा पढ़ा था कि judgment एक बार sign होगया, तो फिर उसमें alteration नहीं होगे, वहाँ पे भी clerical और arithmetic error correct हो सकने है, लेकिन वहाँ review का power नहीं है, यहाँ क्योंकि review का भी power है, तो code जब review क परेगा तो पर उसको देख सकता है, change कर सकता है, तो rule 3 देख लिए, this is important, मिताली का doubt है sir, which is the best book for studying, IPC, आप किस परपस के लिए मिताली पढ़ना चाहरे हैं, it all depends on that, अगर आप detailed में पढ़ना चाहते हैं, IPC, so my recommendation would be KD Gors, IPC के किताब है KD Gors, जिसमें section wise चीज़ हैं, बढ़ काफी थोड़ी सी detailed है, पिल्लाई भी आप refer कर सकते हैं, वो इक्दमी conceptual है, बढ़ topic wise है, हर section का explanation नहीं मिलेगा, ऐसे ही रतन लाल है section wise है, बढ़ explanation थोड़ा कम है, तो आप KD Gors की तरफ जा सकते हैं, अगर आपको ढंसे है किसी पढ़ना है in that case, बाकि अगर आपको किताबों पर ग्यान चाहिए, तो थोड़ा ज़रा इतना भी selfish होना सही नहीं, प्लेलिस्ट पर जाईए, एक्स्प्लोर करिए, वहां referral book की separate playlist बना रखी है, हमने, महनत करके वो वीडियो भी बनाए, थोड़े views उनके भी बढ़ा हो, थोड़े likes उन पर भी करो, इस अभी एक ही में जा आईए, और वहां देखिए, सब कुछ बताया है, किस subject से किस year में कितने सवाल आए हैं, उक्तर प्रदेश में, वो सब बताया है, कैसे पढ़ना everything, चीक, हान जी, पंकत जी, रोज class लेते हैं, कभी बीच में काथ दिन break ले लेते हैं, subject complete होने के बाद, या कुछ substantive portion होने के ब पर सिरफ point or determination, और उनका decision, उन points पे क्या लिया गया, बस इतना लिखा जाता है, कई बाद, बहुत जादा chance नहीं है, order 4 के आने के, बट, प्रिलिम्स में कई बार ये पूछ लिया जाता है, कि small causes court के judgment में क्या-क्या होता है, तो point of determination और उसका decision, that's it, इसके बाद, इसका sub rule 2 है judgment of other courts, तो दूसरे courts के judgment में देखो क्या होगा, this is important, judgments of other courts shall contain a concise statement of the case, case का concise statement होगा, साथ में the point for determination and the decision thereon, concise statement पूरे case का, फिर point for determination की कैसे क्यों, आप उस decision तक कहुंचे और उसके साथ, आखरी में decision, इसलिए judgment क्या होता है, बड़ा होता है, लेंदी होता है, जनता हो क्या इसलिए decree का concept है, जजमेंट के बाद, decree इसलिए ते दी जाती है, आप चाहें तो content of decree पड़ सकते हैं, इसके बाद rule 6 में दिया है, but exam point of view से बहुत important नहीं है, समझने के लिए जरूर आप पढ़ियेगा, rule 6 b, important जो है, वो है 6 a, pre के लिए जो important है, that is, 6 a, preparation of decree, every endeavor shall be made to ensure that the decree is drawn up as expediently as possible, जितना जल्दी हो, जजमेंट आने के बाद, decree draw करनी है, and in any case, underline कर लीजिए, within 15 days, from the date on which the judgment is pronounced, जिस दिन जजमेंट प्रनांस हुआ है, 15 दिन के अंदर decree draw हो जानी चाहिए, कोशिस तो यह होनी चाहिए, कि जितना जल्दी हो जाए, लेकिन maximum 15 दिन के अंदर decree draw होनी चाहिए, that is an important question है, यह prelims में पूछा जाने वाला सवाल है, वाई साहब आप से, इसके बाद rule 7 बहुत जादा important है प्री में पूछे जाने के लिए, कि जो date होगी decree पे वो कौन सी होगी, क्योंकि judgment अलाग्डे प्रनांस हुआ है, decree अलाग्डे बनी है, तो decree पे जो date दलेगी, कौन सी दलेगी, तो rule 7 केता है, the decree shall be a date, the day on which the judgment was pronounced, underline कर लीजिए, the day on which the judgment was pronounced, decree पे date दलेगी, जिस द judgment प्रनांस हुआ है, decree वाले किसी दूसरे दिन ड्रौ हुई है, जिस दिल judgment प्रनांस हुआ है, suit का, vote it डलेगी decree पे, that is an important question for prelims, इसके बाद rule 11 का subrule 2 important है, rule 11 का subrule 2, rule 11 basically कहता है कि installment में भी payment हो सकता है decree में, जैसे माल लीजिए decree आई, अब आप जानते है, decree holder और judgment data, यह मैं में decree आई है, मुझे आप से कुछ लेना है, उस decree के बाद, तो rule 11 कहता है कि वो installment में भी लिया जा सकता है, लेकिन installment court order करेगा मेरे consent से, I am the decree holder, मेरे consent से यह होगा, कि हाँ ठीक है, जो भी payment है, एकटा मत दो installment में दे देना, so 11 का subrule 2 यह बात बताता है, कि order after decree for payment by installment, installment में पे करा आए जा सकता है, लेकिन कैसे होगा, third line में लिखा है, with the consent of the decree holder, decree holder के consent से यह काम किया जाता है, चीक, तो इसको आप परी के लिए ध्यान रखियेगा, बस इतना ही पढ़ना है, इस पूरे order में, order में से specific यही questions आपके लिए, prelims में important है, इनी में से आने की समभबना है, इसके यह पढ़ा था, अब आपन आगे हैं आज, decree की तरफ, तो अब decree का हमें पढ़ना है execution, लेकिन before we switch to this order, इसका भी अपन section वाला portion पढ़ेंगे, पहले हमने वो section पढ़े, जो सिरफ judgment decree के बारे में बता रहे थे, decree के executions से related section अभी हमने नहीं पढ़े है, तो पहले हम वो section 24 मैंने इंट्रो क्लास में आपको पूरा समझाया था, यह पूरी बेरिट की structuring मैंने आपको समझाया थी, तो 36 से 74, section निकाल लीचे ज़रा 36, part 2 है execution, judgment आचुका है, decree भी आचुकी है, यह execution है, क्या क्यों हो रहा है, वो भी मैं आपको अरड़ी बता चुका हूँ, भाई दे decree आने के बाल, जो भी decree holder है, अगर उसको compel करना है judgment data को, कि भाई साथ decree में जो court ने करने को बोला, वो करिये, इसके लिए भी decree holder को court जाना पड़ता है, application लेके, suit file करने वो क्या लेके गया था, plaint लेके गया था, execution proceeding के लिए वो क्या लेके जाएगा, application लेके जाएगा, अब कि इस court में जाना है, सबसे पहले आपन देखेंगे इस part में, execution जो part है, जिसमें 36 से 74 तक के section है, इसमें सबसे पहले ये देखिए कि execution के लिए किस court के पास जाना है हमें, ये application लेके, इसके लिए rule, sorry, section 38 देखिए जाए, इस part में section देखिए 38, तो मैं इस order के बाद लिख दूँ ये चीज़ें, ये हो गया judgment, और इसमें हमने section कौन सा पढ़ा, तो section 33 प्लस ये order पढ़ा हमने judgment degree से लेटेड, अब हम आ गए हैं, sections की तरफ, तो अगर मैं section यहां लिख दूँ सारे, जो की execution से related हैं, तो इसमें हमें पढ़ना है 36, 37, 38, और अभी आगे क्या मैं बताऊंगा, पहले पढ़िए जरा 38 सबसे पहले, सबसे पहले 38 और उसके उपर heading देखिए, quotes by which decrees may be executed, decree execute करेगा, कौन उसको इधर बताया है, तो सबसे पहले देखिए 38, quote by which decree may be executed, decree may be executed, either by the quote which passed it, कौन करेगा, decree को execute, जिसने pass करा है, वो ही, जिस quote ने decree pass करी है, वो ही execute भी कराएगा, आगे लिखा है, और by the quote to which it is sent for execution, या फिर जिस quote ने decree pass करी है, वो अगर execution के लिए किसी दोसरे quote के पास भीज देता है, तो जिस quote के पास उसने भीजा है execution के लिए, वो quote execute करेगा decree को, execute करवाने के लिए orders pass करेगा, I hope that is clear, simple सी बात 38 में, जिसने pass करी हो, या फिर उसने जिसे transfer कर दी है execution के लिए, वो, transfer कब की जाती है, कौन करता है, कैसे करता है, उसके लिए देखिये 39, section 39 is important, prelims में सवाल पूछे गए हैं इससे, transfer of decree से, तो देखिये, the court which passed a decree may on the application of the decree holder send it for execution to another court of competent jurisdiction, किसी तूसरे court के पास भी बेश सकता है, जिसके पास competent jurisdiction हो, decree को execute करने का, और normally यह होता है, कि जिस court ने decree pass करी है, उसी के बराबर jurisdiction होना चाहिए, दूसरे का, territorial अलग होगा, but power wise, जो subject matter और pecuniary, जो jurisdiction होना चाहिए, वो सेम होना चाहिए, competent होना चाहिए, execute करने वाला court भी, territorial अलग होगा, क्यों भेज रहे हैं दूसरे के पास, एक बात यह समझे, सबसे पहले 38 ने कहा कि, जिस court ने decree pass करी है, वो execute करा देगा, लेकिन हम 39 में देखना है, या फिर 38 में देखा है, जिसको उसने based the execution के लिए, वो कराएगा, execute, क्यों भेजएगा, हो सकता है, execution ऐसा है, जो उसके territory में होई नहीं सकता, जैसे माल लीजिए, मैं आपको 39 summarize कर दे रहा हूँ, आपको बस याद रखना है, transfer of decree यहां दिया हुआ है, किन circumstances में transfer होता है, 39 में देखा है, माल लीजिए, decree जिस वेक्ति के against execute होनी है, वो इस court के jurisdiction के बाहर रहता है, जिस court ने decree pass करी है, उसके jurisdiction के बाहर रहता है judgment data, तो अब उसको अगर compel करना है, तो यह court के limited powers है, इसलिए इसको क्या करना होगा, यह decree transfer कर सकता है, ऐसे court के पास, जिसके jurisdiction में वो judgment data रहता है, जिसके against decree pass होई है, वो व्यक्ति, जिस court के jurisdiction में रहता है, उसके बेजाजा सकता है, माल लीजिए, जो judgment data है, जिसके against decree pass होई है, उसकी सारी कारा है, की सारी property इस court के jurisdiction में है ही नی, जिसने decree pass करी, जिस court के पास करी, उसके jurisdiction में उसकी property ही नहीं है, अब आप पढ़ेंगे execution के mode, किसे execute करा ही जाती है, तो property प SOUNDख करेंगे, अब उसकी property है ही नहीं हमारे jurisdiction में, तो ङा करेंगे, इसके लिए क्या कर देंगे, transfer कर सकते है decree, एसे court के पास, जिसके jurisdiction में उसकी property हो, तो I hope you got the idea कि कैसे और किन circumstances में ये, transfer generally होता है, 39 को एक बार read करेंगे, we understand the same thing is given here, जी, इसके बाद आईए, आप आते हैं 36 और 37 पे, तो पहले हमने 38 देख लिया, कि कौन करेगा execute, जिसने पास करी, वो करेगा, या फिर वो जिससे ट्रांसवर करतेगा, execution के लिए, वो करेगा, 36 देख लिए, application to orders, ये बताता है, कि ये जो पूरा part हम पढ़ने जा रहे हैं, ये जो execution से related, decree के execution से related, जितने provision हम पढ़ रहे हैं, ये सब order के execution पे भी applicable होंगे, तो कि orders को भी execute कराना पड़ेगा, तो जैसे मानलीज़ अटाच्मेंट का order है, अब order को जब आपको execute कराना है, तो भी same rules apply होंगे, जो decree के execution पो थे लिखाए, the provisions of this court relating to the execution of decree, so far as they are applicable be deemed to apply to the execution of order, order के execution पे भी applicable होंगे, बस ये बताता है, 36 इस से जादा importance नहीं है, लेकिन section number important है, section 36 is important, इसके बाद देखिए 37, definition of court which passed the decree, इससे भी सवाल prelims में पूछे जाते हैं, क्योंकि 38 ने तो कह दिया कि execute किसको करना है, जिसने decree pass करी, तो ये जो word यूज किया गया है, court which passed the decree, इस term का मतलब क्या होगत है, जिसने पास करी, अगर मान लीजे, ये जो 37 बताना चारा है, वो ये बताना चारा है, कि मान लीजे, decree अगर appeal में pass हुई है, मान लीजे, decree अपील में pass हुई है, ऐसे case में कौन execute कराएगा, appellate court नहीं कराएगा, first instance, court of first instance, जहां trial शुरू हुई थी, वो executing court होगा, ये बात यहां लिखिये, 37 देखिये, जरा, the expression court which passed a decree, और words to that effect, shall in relation to the execution of decrees, unless there is anything repugnant in the subject or context, we deem to include, A, देखिये, where the decree to be executed has been passed, in the exercise of appellate jurisdiction, ऐसे case में, किसको माना जाएगा, decree किसने पास करी है, माना जाएगा, the court of first instance, first instance मतलब जहां suit institute हुआ था, उसको माना जाएगा, court which passed the decree, भले ही वो appeal में हुई है, appellate jurisdiction exercise करके किया, लेकिन माना किया जाएगा, court of first instance, किस परपस के लिए, execution के लिए, क्योंकि execution तो उस court of first instance कोई कराना है, appellate court नहीं कराएगा, यह बात यहां लेकि हुई है, इसका जो भी आप देखेंगे, तो भी में यह लिखा है, कि मानली जी एक court था, dry court है, और उस court के jurisdiction में वो particular matter आ रहा था, उन्होंने decide करा, इसके बाद मानली जीए, वो court महाँ से हट जाता, उसकी जगे कोई दूसरा court आ जाता है, with same competent jurisdiction, या वो जो matter था, वो किसी दूसरे court के jurisdiction में, अब आने लगा, पहले एक court के jurisdiction में आता था, अब दूसरे के में आने लगा, तो decree जब आ चुकी है, decree जब pass हो चुकी है, execution के लिए आपको किस के पास जाना है, अब जिस court का jurisdiction है उस matter पे, आज अगर वो suit institute होता, तो किस court में होता, उस court के पास execution के लिए जाना है, एक diagram से इस बात को समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए, there is court 1, and this is court 2, चेक, यह दो अलग-अलग court है, अब मान लीजिए, जो, मैं territorial से आपको समझा दे रहा हूँ, it may not be in that context, but just to understand this concept, कि भी क्या कह रहा है, उसको समझने के लिए बस इतना ध्यान रखियेगा, जैसे मान लीजिए, जो disputed property थी, जिससे related matter था, वो exist करती थी इधर कहीं पे, इसे लिए इसके jurisdiction में आके, jurisdiction है, इसको कर दिया लिया, extend, जैसे, इसको थोड़ा सा लगतरी के सपन बना लेतने, so that you will understand this, जैसे ये है court 1 का jurisdiction, और ये है, ये था आपके court 2 का jurisdiction, court 2 का jurisdiction अब इधर तक आ गया है, court 2 का jurisdiction अब इधर तक आ गया है, जब decide हो गया उसके बार, तो अब execution के लिए अगर जाना है, तो किस के पास जाना है, जबकि decide तो इसने किया है, लेकिन आप उसकी जगह पर कौन सा court है, court 2 है, तो आज अगर ये suit institute होता, तो किदर होता, इससे रेल है, court 2 में, so court 2 के पास जाना है, आपको execute कराने, बले decide इसने किया है, लेकिन जाना किस के पास है, court 2 के पास ये बात लिखी है, इसलिए 37 ने ये सारी बाते बताई, तो 38 ने जनरल ही बता दिया था, कि जिस court ने decide करा है, decree जिसने pass करी है, वो ही execute कराएगा, लेकिन 7 वो बता रहा है कि किन cases में वो change हो सकता, और किसको माना मैं आपको mark करा रहा हूं और पढ़ा रहा हूं इस particular part में, और जब order पर भी जाएंगे execution के, क्योंकि है बहुत कुछ, मैं आपको flow chart पूरा समझा दूँगा, मैं story बता दूँगा कि क्या है execution की, but provision हम वो ही पढ़ेंगे और mark करेंगे, जिनसे सीधे problems में सवाल बनते हैं, तो मान लीजिए उसको execution के लिए कोई यसी property attach करनी है, जो दूसरे के jurisdiction में, अगर पूरा सब कुछ उधर ही है, तो 39 का power exercise करके, वो decree भी transfer कर सकता है, या अगर उसे लगता है कि यह decree transfer करने की ज़रूरत नहीं, उधर से attachment अपन करा सकते हैं, वो actually preset, कि एक court, दूसरे court को बोलता है, उसके jurisdiction की property attach करनी के लिए, एक court, एक दूसरे court से request करता है, कि भाई, तुम्हारे jurisdiction में यह property उसको attach कर लेजे, that's basically preset, क्या duration होती है, attachment कितने दिन तक होता, यह सावाल आता है, तो देखिए, 46 जो लिखा हुआ है, upon the application of the decree holder, decree holder की application पर यह होगा, upon the application of the decree holder, the court which passed the decree, जिसने decree passed करी है, may whenever it thinks fit, issue a preset to any other court, which would be competent to execute such decree, किसी ऐसे दूसरे court को precept issue कर सकता है, जो से execute करने का अधिकार रखता है, आभी transfer नहीं कर रहे हैं, पहले precept से देख ले रहे हैं, अगर attachment हो जाएगा, तो well in would, execute such decree, underline करिये, to attach any property belonging to the judgment data and specified in the precept, दूसरे court को बोल सकता है, कि आप judgment data की जो property है, वो attach कर लेजे, basically attachment का order होता है, precept, इसके बाद, इसका, subsection 2 देखे, the court to which a precept is sent, shall proceed to attach the property in the manner prescribed in regard to the attachment of property in execution, जैसे execution of decree में प्रोसेस दिया, उस प्रोसेस को अडप करके, वो दूसरा court attach करेगा, प्रवाइशो बहुत important है, this is very important, provided that no attachment under a precept shall continue for more than 2 months, इसको underline कर लेजे, it shall not continue for more than 2 months दो मेहने बस, अगर 2 मेहने से ज्यादा बढ़ाना है, तो फिर ऐसा करो, transfer कर दो आप, फिर आप decree ही transfer कर दीजे, for execution, फिर वो कितने भी लंबे समय तक कर सकता, इसलिए आगे लिखा है, unless the period of attachment is extended by an order of the court which passed the decree, या तो जिसने decree पास करी है, वो extend कर सकता है, इस precept की duration को, या फि before the determination of such attachment, the decree has been transferred to the court by which the attachment has been made, या फिर दो तरीके है, जिसने decree पास करी है, या तो वो extend कर सकता है, या फिर वो क्या कर सकता है, उस decree को ही, दूसरे court को दे सकता है, जिसके jurisdiction में जर्मेंट इंटर की property है, वहाँ transfer कर सकता है, या तुम ही execute करा देना, तो हम इत्ते लफ्ल मेनी सकता है, ये सारी बाते हैं, इस से important है, और बहुत ही जादा important section है, और जैसा मैंने आपको बार-बार बताया, कि ये जो particular portion है, judgment decree और उसका execution, ये सबसे जादा important portion है, CPC का, prelims के लिए में में भी बहुत सवाल बनते है, इसके बाद next part देखिए, 46 के बाद जो subheading लिखी है, that is important, questions to be determined by court executing degree, अब आपने देख लिया कि कौनसा court decree execute कर सकता है, जो court decree execute कर रहा है, वो कौन-कौन से सवाल का जहाद देगा, वो क्या-क्या question determine करेगा, that is also important, ये धिया है 47 में, पहले तो आप section number ही आद कर लिजी, this is important, कि जो executing court है, उसको कौन-कौन से question determine करने का अधिकार है, that is important section number और किस-किसी से related question determine करता है, तीन चीज़े ध्यान रखनी है, आपको execution, discharge और satisfaction, ये याद कर लिजे, execution, discharge और satisfaction, decree का execution, discharge और satisfaction से related, जितने सवाल है, वो decide करेगा, court, देखिए, इसमें लिखा हुआ है, all questions arising between the parties to the suit in which the decree was passed, or their representatives, and relating to the, underline कर लिजे, relating to the execution, discharge, or satisfaction of the decree, shall be determined by the court executing the decree and not by a separate suit, ये किसी separate suit के थुरू determined नहीं होंगे, इस तीनों, इन तीनों, execution, discharge, और satisfaction से related, जितने भी question होंगे, decree का satisfaction, decree का discharge, decree का execution, उससे related, जितने सवाल है, executing court determine करेगा, एक और question जो इदर से बनता है, वो बनता है, इसके subsection 3 से, that is very very important, कि legal representative कौन है, एक party का legal representative कौन है, या ये person उस party का legal representative है या नहीं, ये भी executing court determine कर सकता है, देखिए, subsection 3 में लिखा है, where a question arises as to, whether any person is or is not the representative of a party, such questions shall for the purposes of this section be determined by the court, executing court determine कर सकता है, कि ये व्यक्ती party का representative है या नहीं, चीक, अब देखिए, ये होता क्यों है, ज़रा थोड़ा से legal representative की कहानी समझ नहीं, क्योंकि है, वो आने वाला है, हमने कहा है, legal representative कौन होगा, कौन नहीं होगा, ये को decide करेगा, legal representative क्यों आ रहा है, मान लिजिए, जिसके favor में decree pass होई, वो मर गया, तो अब उसके बिहाफ पर कौन लेगा समान चीज़े, जो भी legal representative, मान लिजिए, judgment debtor की death हो गई है, तो judgment debtor का legal representative होगा, उसके against decree execute कराई जाएगी, तो legal representative हो ताक कोहन है, ये भी समयन है, section 2 में भी definition दिए, वो भी देखना है, और इधर provision भी देखना है, section भी देखना है, अब एक concept सरा समझ लीजे, तो इधर section में जादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, जब हम कह रहे हैं, कि एक decree हम execute कर लेंगे legal representative के against भी, उस गरीब में कोई कुछ नहीं किया था, मान लीजे, मेरे और एक व्यक्ति के बीच में contract हुआ, उस व्यक्ति ने contract का breach किया, मैंने उसके against suit file किया और वो तो निपढ़ गया, अब उसके निपढ़ने के बाद decree तो मेरे favor में है, मुझे execute करानी है वो decree, लेकर वो व्यक्ति exist नहीं करता, तो उसके legal representative के against में execute करा लूँगा, लेकर एक common sense से इस बात को समझेए, कि वो legal representative किस हद तक liable होगा उस decree के लिए, जित तरीके से being the legal representative, उतने के लिए ही वो liable होगा, वो अपनी personal कमाई से decree execute करता नहीं बैठेगा, deceased person की, इस बात को समझना, वो किस से decree execute करेगा, किस हद तक उसके against execute हो सकती है, जितना उसने acquire किया है deceased की property से, क्योंकि अगर आप acquire कर रहे है deceased की property से, asset आपने ले लिया, तो पिटा liability भी लेनी पड़ेगी, and decree can be considered as a liability, वो liability ही तो है कि उसमें देना है आपको, तो अगर आपने acquire करी है deceased वक्ती की property, तो आपको decree satisfy भी करना पड़ेगा, ठीक, यह concept अगर आपके समझ में आ गया, तो आगे एक दो section है, उनको mark कर लीजे, 50 देखिये, legal representative, 50 is very important, इससे prelims में question why नहीं हुए है, judgment data मर जाता है, the holder of the decree may apply to the court, which passed it to execute the same against the legal representatives of the deceased, so decree holder किसकी against execute करानी की application दे सकता है, legal representative के against दे सकता है, यह बात 50 में लेखिये, अब इसका subsection 2 देखिये, where the decree is executed against a legal representative, he shall be liable, क्या लेका है, he shall be liable only to the extent of the property of the deceased which has come to his hands and has not been duly disposed of, जो property deceased वक्ती से इसने गेन करी ह जो इसको मिली है, और उसका कोई वो dispose of अभी नहीं हुई है, किसी और liability के लिए deceased वक्ती की बची हुई जो property है, उससे ही decree satisfy कराई जाएगी, यह अपनी personal property से decree satisfy नहीं कराईगा, I hope that is clear, so that is section 50, इसके बाद आजाएए procedure and execution 51, बहुत ही important है, powers of court to enforce execution, जेखिये, एक बात ध्यान हम क्या पढ़ रहे हैं, अभी section पढ़ रहे है, section क्या बताता है, मैंने आपको CPC की पहली class में यह बात समझा दीती, section क्या बताता है, कि क्या करना है, करना क्या है, यह section बताएगा, कैसे करना है, यह order बताएगा, तो decree execute करने के लिए, क्या करना है, यह section बता रहा है, उसको क इसे किया जाएगा वो order में detail में देखेंगे तो इधर देखेंगे 51 power of powers of court to enforce execution कैसे execution को enforce कर सकता है court क्या power है court के पास इसमें लिखा है subject to such conditions and limitations as may be prescribed the court may on the application of the decree holder order execution of the decree decree holder की application पे execution order कर सकता है क्या क्या कर सकता है उस order में देखिए अ अंडर्लाइन कर लिजाए बाई delivery of any property specifically decreed को specific property है तो इसके delivery करा सकता है जनली mobile property तो इसके delivery करा जा सकती है वी देखिए by attachment and sale or by the sale without attachment of any property को दूसरी property attach or sale करके decree satisfy करा जा सकती है तो कोई भी दूसरी property attach करके satisfy करा जा सकती है see देखिए by arrest and detention in prison for such period not exceeding the period specified in section 58 where arrest and detention is permissible under that section arrest or detention से भी decree satisfy करा सकते है अभी हम क्या पढ़ रहे है क्या क्या कराया जा सकता है execution of decree के लिए कैसे कराया जाएगा इसकी detail आगे मिलेगी order में तो देखिए attachment and sale हो सकता है arrest and detention हो सकता है और last ready by appointing a receiver receiver appoint कर सकते है कोई property उसकी देख रहे हैं उससे lending करने के लिए यह मैं आपको पहली बता चुका हूँ receiver का role in brief इसके बाद in such other manner as the nature of the relief granted may require को किसी दूसरे manner में भी करा सकता है जो relief दिया है उससे related कैसे execute होना चाहिए code decide कर सकता है यह general चीज है लिकी है कि in-in तरीकों से कराया जा सकता है यह बहु भी suitable उस particular relief को दिलाने में उस तरीके से किया जा सकता है अब इसके बाद आगे जो proviso बताता है कि कव arrest और detention नहीं करना है कि इन cases में security भरवा के भी काम चल सकता है वो एक बाद रीड करिएगा you'll understand बहुत जादा important नहीं है इसके बाद 52 में भी इसी तरीके की बात है enforcement of decree against legal representative कि तरीके से legal representative के अगेंस decree execute होगी तो property attach कर ली जाएगी जो उसने deceased से acquire करी है वो ही similar provision है बहुत जादा याद रखने की जरूरत नहीं है 54 से directly question पूछे गाए हैं इसके बाद section 54 से directly सवाल पूछे गाए है enforcement of decree against legal sorry partition of estate or separation of share जब भी decree execution के लिए separation होना है property का या partition होना है और वो property अगर ऐसी है जिससे state government को revenue पे होता है अगर उस property से state government को revenue पे होता है तो यह partition कराएगा कौन यह सवाल आता है प्रिलम्स में and the answer is collector आप लास्ट की third line देखेंगे तो वहां collector मेंचन है या फिर collector के बिहाफ पे कोई subordinate तो बस यह ध्यान रखिएगा section 54 में दिया है उन properties के बारे में which pays revenue to the government और उनका अगर partition कराया जाना है separation होना है तो वह कौन कराएगा collector कराएगा that is an important question इसके बाद अग नमबर याद रखिएगा बस section का number बस याद रखिएगा कि section 55 में दिया है arrest and detention arrest and detention कहां कराया जाता है civil prison में कराया जाता है इसको भी mark कर लेजे third line में लेखा है civil prison of the district district की civil prison होती है उसमें रखा जाता है execution के लिए जब arrest कराया जाता है बागी section number important है कि execution of decree में arrest and detention के section में दिया है 55 ध्यान रखिएगा इसके बाद आजाए 56 this is very very important 56 बहुत सारे state के exams में पूछा गया है section 56 is very important prohibition of arrest or detention of women and execution of decree for money money decree के execution में किसी woman का arrested detention नहीं किया जाएगा अगर money decree है तो इसके execution के लिए किसी woman का arrested detention नहीं किया जाएगा यह बात लेकिए 56 में and that is very very important इसके बाद 57 बात करता है subsistence allowance की यह भी पूछा गया सवाल है prelims में section 56 is all sorry 57 is also important यह भी पूछा गया subsistence allowance होता क्या है brief में समझे लीजे state government बनाएगी subsistence allowance देखिए judgment data के इस decree पास हुई आप उसको execute करा आए है हो सकता है decree execute कराने में उस गरीब का सब को चला जाए judgment data के पास कुछ ना बचे तो decree holder जो है जिसने decree ही है उसकी responsibility है उसके पालन पोशन के लिए थोड़ा पैसा देने की जैसे ने decree execute करा है जो decree holder है उसकी responsibility है कि judgment data को subsistence allowance दे जीविका के लिए पूछ दे तो वो दिलवाएगा वो को determine कर सकता है यह दिया हुआ है subsistence allowance 57 में यह बहुत important सवाल है section number important है इसके बाद 58 पर आई है detention and release very important section number उतना important नहीं है इसके अंदर की detail है but section B आपको याद रखना है 58 में दिया है अगर किसी वेक्ति का detention किया गया है for the execution of decree तो कितने दिन तक maximum वो detention continue होगा अगर पैसे की decree है तो तो यह बात ध्यान रखिएगा यह scale बहुत important है आपको वो पूरी बात पढ़ने की जरूरत नहीं है जो 58 में लिखी है मैं आपको brief में summarize कर देता हूँ उस पूरी कहानी को जो वहां लिखा हुआ है अगर decree है up to 2000 रुपीज डिक्री कितने की है इसको जरा इधर डिटेल में समझ लीजिए अगर decree है up to 2000 रुपीज दो हजार तक की decree है तो no imprisonment 2000 तक की decree execute कराने के लिए no imprisonment कोई detention नहीं होगा विक्ती का up to 2000 रुपीज लेकिन अगर मान लिजे decree 2000 से 5000 के बीच है this is very important 2000 से 5000 रुपे तक की decree है in that case जो maximum duration है प्रिजन की वो होगी up to 6 weeks maximum किते दिन up to 6 weeks यह ध्यान रखिएगा months नहीं है अदर up to 6 weeks है this is very important और अगर 5000 से उपर की decree है above 5000 अगर decree है उसको execute कराने के लिए up to 3 months इसके लिए क्या है 3 months है 2 से 5000 रुपे के लिए 6 हफते 2000 तक कुछ नहीं 2 से 5 के लिए 6 हफते और 5 से उपर में तीन महीने तक retention में रखा जा सकता है यहां प्रोवाइजों में यह भी दिया है कि कब detail नहीं किया जाएगा अगर वो तुरंट सारे चीज़ें देने को तयार है पैसा वैसा देने को तो रिटेन नहीं किया जाएगा या छोड़ दिया जाएगा अगर decree holder subsistence allowance नहीं दे रहा है तो भी छोड़ दिया जाएगा वो सब reasons के एक बार रीड कर लेना important सवाल यह ही है और एक बार अगर release कर दिया गया है किसी वेक्ति को judgment data को तो दोबारा रियरस नहीं होगा यह subsection 2 में लिखा है बाकी subsection 1 इसका 1A 1 और 1A पढ़ेंगे तो यह रीच on this conclusion जो मैं आपको यहाँ table बना दिया बस इसको ध्यान लखना है सवाल आपका बन जाएगा जो इदर से आता है 59 पूछा गया है 59 section उत्तर प्रदेश UP PCSJ 2015 में यह सवाल पूछा गया था कि illness के ground पर अगर किसी वक्ति को execution of decree में detain किया गया है तो illness serious illness अगर है seriously बिमार है तो इस ground पर छोड़ा जा सकता है section number ध्यान रखिएगा पढ़ने की आससा जरुरत नहीं है जब फुरसत में बैठ हैं बाद में कभी तो read कर लिजएगा अभी बस ध्यान रखिए 59 मे है release on ground of illness serious illness अगर है उस वक्ति को छोड़ा जा सकता है इसके बाद आईए attachment अगली subheading देखिए attachment section 60 this is very very important बहुत ही जाधा important है section 60 आपका property liable to attachment and sale and execution of decree कौनसी वो property है जो decree के execution में attach और sale हो सकती है यह बहुत ही जाधा important question है section 60 में बताया है कौनसी property attach हो सकती और यह बताया कौन पूछा जाता है कौनसी वो property है जो attach नहीं हो सकती decree के execution में यह बात दी हुई है section 60 में इसका जो subsection 1 है वो brief में बताता है उन properties के बारे में जिन्ने attach किया जा सकता है तो जिन्ने attach किया जा सकता है उसमें लिखा है land, home, other building goods, money, bank note, check, bill of exchange, hundi, promissory note, government security, bond, debt यह सारी चीज़े attach करी जा सकती है उसके बाद आप नीचे proviso देखेंगे this is the most important part from this section क्या चीज़ अटाच नहीं होगी यह question आने के जाधा chances होते है तो इसको देखिए provided that the following property shall not be liable to such attachment or sale यह जो list दी है property की यह attachment के लिए liable नहीं है इस property का attachment नहीं किया रह सकता मैं बहुत brief हर point का मैं brief बताऊंग बस पूरा पन नहीं देखेंगे आप बाद में एक बार रीड करिएगा तो आपके देमाद में बैठ जाएगा ए में दिया है the necessary wearing apparels, cooking vessels, beds वगएरा जो कपड़े पहनने के जो कपड़े है, सूने का विस्तर है, utensil से खाना बनाने के cooking के basically जितनी necessities है जो necessity का समान है essential वो attach नहीं होगा, भी देखिए tools of artisans के बारे में दिया है, जो artisans हैं उनके tools, माल लीजिए कोई ले बर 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 हैं उनके tools हैं कोई artisans हैं जिससे उसकी जीविका चलती है, जिससे उसकी जीविका चलती है, उसके tools attach नहीं किये जाएगे, जिससे वो अपने livelihood चलाता है, वो नहीं किये जाएंगे, c है houses and other buildings, किनकी last line देखिए c में, an agriculturist और laborer और a domestic servant, इनको accept किया गया है, कि इनके घर वर जहां वो रहते हैं, वो attach नहीं किया जाएगे, लेबर के, agriculturalist के और domestic servant के, ये जिन buildings में अपना रहते हैं, survival करते हैं, वो attach नहीं किया जाएगा, d books of account, ये बह पैसा ले जाओ नो भाइट, इसके बाद e a mere right to sue for damage, किसी के पास right है, suit file करने का, किसी दूसरे का, ये राइट ये, जो right है, ये right attach नहीं होगा, इसको आप भणा भी correlate कर सकते हैं, जैसे टीपे में आपने पढ़ा होगा, कौनसी properties transferable नहीं होती, उसमें और इसमें भी करमचारियों को gratuities और stipends दिये जाते हैं, जो gratuity मिलती है, retirement के बाद या stipends दिये जाते हैं, वो attach नहीं होगा, क्योंकि बहुत common sense की बात है, कि अगर ये हो जाएगा, तो फिर उसमें बचे गाने जीवन में, आई देखिया, ये तो हो गया, कि इनका लेबर्स और इनका आपको जो domestic servant है, ये जो इनके wages, salary की अगर आपन बात करें, तो salary कितनी attach हो सकती है, आई में दिया है, बहुत important है, ध्यान से समझना, इसमें दो categorization है, salary कितनी exempt करी जाएगी, उसके लिए दो categorization है, एक, अगर maintenance के decree है, तो अलग rule है, maintenance के अलवा कोई और decree है, उसमें rule अलग है, तो आपके against, अगर maintenance के decree pass होई है, तो याद रखना, ज्यादा property attached हो सकती है, और maintenance के अलवा कोई दूसरी decree pass होई है, तो थोड़ा ज्यादा portion आपके पास बचेगा salary का, इसे लिए, ये सिर्फ exam point of view से नहीं, जीवन के लिए भी बहुत तो पहले हजार रुपे नहीं होगा, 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 तो इसमें से कितना portion अटैच नहीं होगा, सबसे पहले 1000 रुपे हटा दीजिए, बचा कितना 9000, तो 9000 का कितना portion अटैच नहीं किया जाएगा, तो इसके लिए लिखा है 2 3rd नहीं किया जाएगा, 2 3rd नहीं किया जाएगा, इसका मतलब अटैच कितना हुआ, सिर्फ और सिर्फ वन थर्ड वो भी 1000 रुपे निकालने के बाद, तो 9000 का 2 3rd आप निकालेंगे तो वो आएगा 6000, तो 9000 में से 6000 अटैच नहीं होगा, अटैच होगा कितना, अगर किसी व्यक्ति की 10,000 सेलेरी है, तो other than maintenance, अगर attachment होना है, तो सिर्फ 3000 अटैच होँगे, सिर्फ 3000 अटैच होँगे 10,000 सेलेरी में से, कब जब decree maintenance के अलावा कोई और decree है, लेकिन जहां maintenance के decree आईगी, यहां यह कारेकरम चेंज हो जाएगा, इसलिए 1A में, इसको देखिए, 1 3rd of the salary in execution of any decree for maintenance, maintenance में exempt, अपन क्या पढ़ रहे हैं, यह ध्यान रखिएगा, हम पढ़ रहे हैं, कौनसा portion अटैच नहीं होगा, तो अगर maintenance के decree है, तो आपकी जो भी total salary है, उसका सिर्फ 1 3rd attached नहीं होगा, बाकी पूरा हो जाएगा, तो अगर आपकी salary 10,000 रुपे है, और maintenance के decree है, तो 1 3rd attached नहीं होगा, 3,330 रुपे attach नहीं होगे, बाकी सब attach हो जाएगा, बाकी सब attach हो जाएगा, सिर्फ 1 3rd, 10,000 में से 1 3rd attached नहीं होगा, बाकी पूरा जो 2 3rd portion है, आपकी salary का वो attach हो सकता है, for the purpose of maintenance, 3,330, that's correct, 3,000 क्रती ने calculate भी करके बता दिया, देखिए, 3,333 रुपे बचेंगे, अगर maintenance के degree है, तो अब भारत में, जो ये एक शादी का कारेकरम आप देखते हैं, अभी मेरे ख्याल से शादी शायद वेडिंग्स वापस चाली हो गई है, इन वेडिंग्स में अपन देखते हैं, बड़ा ही भयानक समारो होता है भारत में शादी, तो मैं देखता हूँ बहुत सारे जो दूले होते हैं, बहतरीन आलीशांसी बरात निकल रही है, बगई है, और वो भाई बहतरीन शेरवानी बेहन के तलवार अलवार लेके बैठा है, जिर्फ पता नहीं कितनी सल्तिनतें चल भाई है, इनकी सुबह जाना है, इनको राजावन के वहाँ, इस तरीके से तैयार होते हैं लड़के एकदम, उस गरीब की बगई पर चड़के मेरा मन होता है, कि उसे ये सब प्रोविशन पढ़ा दू जड़ा लौके, थोड़ा बहुत यह और थोड़ा बहुत दोमिस्टिक वाईलेंस, कसम से उतर के नीचे आजाएगा क्या गसन नहीं करनी, रहन दो, ऐसा ही ठीक है अपन, उसको कोई उस बगई पर चड़के अगरी साब बता देना, कि बैटा, अगर मेंटनेंस हो, अगर माल लो, खुदा ना कसता, ये शादी नहीं चली, और अगर सामने वाली पार्टी ने मेंटनेंस लेना शालू कराना, तो जितना कमारा होना सल्तनत है, तो वेसा ही नहीं है तुमारी जो तुम राजा बने यहां बैटे हो, जो थोड़ा बहुत कमारा हो, उसका भी टू-थर्ड तो बोले जाएगी, तो यह ध्यान रखियेगा कि मेंटनेंस की जो नोटों की माला पहन के वाज़ा भाज़ा भी उसकी वाज़ा प्री वेडिंग लोग्लास होनी चाहिए, उसका भी कोर्स लांच करेंगे, आपान में सोच रहूं, इसका भी कोर्स बना के लांच कर दिया जाए, जिसमें इंट कितना पोर्शन छोड़ा जाएगा और कितना अटाच हो सकता है, that is really very important, इसके बाद, J में सिंपल सी बात है, Air Force, Arms Act और Navy Act के तहट जो लोग आते हैं, उन पर ही applicable नहीं है, K में Provident Fund की बात है, जो Provident Fund का पैसा है, वो attachable नहीं है, इसके अलाभा आगे आप देखेंगे, इंश होगा, किस में नहीं होगा, यह ध्यान रखियेगा, books of account ध्यान रखियेगा, attach नहीं होगा, इसके बाद आजाएगे, इसके subsection 1A पर, यह जो सारी list खतम हो रही है, इसके बाद लिखा है 1A, notwithstanding anything contained in any other law for the time being enforced, underline कर लीजे, an agreement by which a person agrees, an agreement by which a person agrees to waive the benefit of any exemption under this section shall be void, अगर कोई यह agreement कर लेता है, यह जो exemptions दिये हैं, कि इतना portion attached नहीं होगा आपका, execution में, अगर मान लीजे, कोई ऐसा contract या agreement करता है, जिसमें अपने इस exemption को waive off कर लेता है, मान लीजे, मैं आपके साथ contract कर रहा हूँ, तो उसमें मैं यह भी, एक clause जलवा दूँ, a contract में, कि भी मेरे पास advantage है, जो भी exemption है, इसमें कि यह property मेरी attach नहीं होगी, मैं उसको waive off करता हूँ, अगर ऐसा मैं agreement में लिख रहा हूँ, तो वो agreement का portion क्या होगा, वो valid होगा, वो valid होगा, वो valid होगा, आप mutual consent के through भी इन चीज़ों को नहीं छोड़ सकते, क्यों कि सारी basic necessities हैं, इसलि दीजे क्या है, partial exemption of agriculture produce, state government अगर चाहे, तो वो ये भी rule बना सकती है, कि जो agricultural produce होता है, जो फसल कटती है, जितना भी agriculture का produce होता है, जो भी production होता है, उसका कुछ specific portion exempt कर सकती है, state government, कितना portion, जितना उस family के survival के लिए, अगले season तक दोबारा फसल बोई जाए, कटे, तब तक उनक खाने पीने के लिए, जितना चाहिए, उतना, प्लस अगली बार, production करने के लिए, फसल बोने के लिए, जितना produce जरूरी है, इतने को exempt करा सकती है, ये state government कर सकती है, रूल बना के, ये power यहाँ दिया है, 61 में, इसके बात 64 भी देख लिजे, 64, क्योंकि आप देखेंगे, decree के execution से related, पहले बहुत limited question आते थे, बट अब थोड़ा सा na mbit बढ़ गया है, exams का, थोड़ी ज्यादा चीज़ें execution से पूछने लगे, because this is one of the most important thing, इसलिए थोड़ा सा, मैं आपको कुछ additional sections भी बता रहा हूं इसलिए, जो आपको जहन में रखने चाहिए, क्योंकि हमें exam crack करना है So 64, देखिए, private alienation of property after attachment to be void, किसी property का attachment अगर हो गया है, बस brief में समझ लिजे, 64, किसी property का अगर attachment हो गया है, तो attachment होने के बाद उस property का alienation नहीं होगा private, जो होगा court के consent से होगा, कोई भी party जो जिसकी वो property है, वो किसी दूसरे को transfer नहीं कर सकता, basically, attach होने के बाद, ऐसे जितने transfer या जिस भी तरीके का alienation होगा, वो alienation valid नहीं होगा, वो valid नहीं होगा, अगर attachment के बाद हुआ है, तो, इसके बाद 65 भी आपको पढ़ना चाहिए, ये section number important नहीं है, number तो इदर 60 और 61 ही important है, सबस्या तो 60 important है इदर, इसकी बात समझ लिजे, ये purchasers title, ये किस हमेड के अंदर आ रहा है, sale के अंदर, अब देखे, समझ येगा, जब execution of decree के लिए कोई property sale करी जाती है, decree को execute करने के लिए, जब कोई property sale करी जाती है, तो उसका पूरा procedure है, लंबा चोड़ा, auction के थूरू sale होती है, objection लिए जाते है, वो सबब ये पना आगे, order में पढ़ेंगे, तो, जिस व होगा, और जो sale होगी, वो absolute कभी और जाके होगी, उसकी कहानी अभी पढ़ेंगे, detail में जाएंगे, अभी ये समझ ये, कि जो date of purchase, या जो title derive होगा, वो होगा purchase की date से, उस दिन से नहीं, जब वो sale absolute होगी, क्योंकि purchase की date और sale absolute होने की date में difference होगा, कई दिनों का, तो उस purchaser का title किस दिन से माना जाएगा, जिस दिन purchase हो गया था, उसी दिन से, भले sale absolute बाद में हुई हो, ये बात अभी आप आगे समझेंगे, आगे के provision, जब हम order पे जाएंगे, वहाँ आप ये बात समझेंगे, तो 65 is also to be understood, इसके बाद 73 है, rule उत्ता important नहीं है, बट ब्रीफ में ये ब purpose of execution, अब जो net proceed आया, जो पैसा आया property sale करने के बाल, उसका distribution कैसे होगा, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, सबसे पहले court अपने expenses लगाएगा, निकालेगा, क्योंकि भाईया, auction करके विखवाई जा रही है, property sale करी जा रही है, तो court का जो खर्चा पानी हुआ, सबसे प पतलब होता है, distribute करने का, कि जिसका जितना share, जो जितने के लिए entitle, उसको उतना दे दिया जाएगा, लेकिन उसमें से पहले कौन निकाल लेगा, court अपने expenses निकाल लेगा, उस net proceed से, फिर जो बचेगा, जो भी decree holder है, अगर multiple है, तो जिस भी, जो भी उनका share बनता है, उस share ब उनको दे दिया जाएगा, बस यह है, डीटेल में समझाया, बहुत ज़्यादा पढने की अंदर जरूरत नहीं है, इसके बाद 74 एक mark कर लेजे, 74 is also important, section 74, resistance to execution, और यह किस चीज़ से है, immovable property, अगर immovable property से related कोई decree है, किसी व्यक्ति को immovable property की possession दी गई है, decree में, उसके execution को अगर कोई resist करता है, उसके execution को अगर कोई रोकता है, तो उसके against court के पास power है action लेने का, civil prison में भेज सकते हैं 30 दिन के लिए, देखिए, यहाँ 74 में लेका है, where the court is satisfied that the holder of a decree for the possession of immovable property, or that the purchaser of immovable property sold and execution of a decree has been resisted or obstructed in obtaining possession of the property by the judgment data, judgment data या कोई दूसरा व्यक्ति उसको obstruct कर रहा है, यह रोक रहा है, रोक रहा है, रोक रहा है, रोक रहा है, प्रोपर्टी की पदेशन लेने से, ऐसे किस में क्या होगा, in that case, by the judgment data or some other, some person on his behalf and that resistance or obstruction was without any just cause, the court may, at the instance of the decree holder or purchaser, order the judgment data or such other person to be detained in civil prison, 30 दिन के लिए, civil prison में भेजा जा सकता है, 30 दिन के लिए, ऐसे वेक्ति को, जो immov property की possession लेने से रोख रहा है उसे 30 दिन के civil prison में भीजा जा सकता अब यह हमने पढ़ा कि execute करने के लिए एक decree को execute करने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं तो यह सारी चीज़ें कर सकते हैं आप प्रोपर्टी अटाइच करके कर सकते हैं और आप possession ले सकते हैं उस property की या delivery करा सकते हैं या फिर property अटाइच करके sale कर सकते हैं विक्ति का arrest and detention आप करा सकते हैं या पिर receiver appointment कर सकते हैं कोई और तरीके से कर सकते हैं तो अब यह हमने section वाले portion में पढ़ा कि क्या-क्या आप कर सकते है for the purpose of execution of decree, अब आजाएए इसके corresponding order की तरफ, so let's move to order 21, अब देखिए जरा 21 is very important, लेकिन बहुत बड़ा order है, बट मैं आपको सिरफ वो particular rules बताऊँगा जो important है, जिनसे सवाल बनेगा prelims का, बस मैं आपको वो बताऊँगा कहानी, अपन पूरी समझते चलेंगे, कि ये चल गया रहा है, लेकिन पढ़ेंगे हम सिरफ वो rule जो exam में आने की संभावना ज्यादा है, तो ये हमने पढ़े sections, execution से related, अब मैं आपको बता देता हूँ, execution से related rules, कौन-कौन से rules आपको ध्यान रखने हैं, सबसे पहले rule 1 से yes, सवाल आता है, इस section को मैं अलब कर दे रहा हूँ, यहाँ देखिए rule 1, सिर्फ ये पूछा जा सकता है कि mode of paying money, अगर decree में पैसा pay करना है, decree किस चीज़ के है, payment of money की, मैं decree holder हूँ, मेरे favor में decree आई है कि मुझे आप से 50,000 रुपे लिना है, तो इस 50,000 का payment कैसे होगा, court ने तो लिख दिया कि money का payment करवा दें, section में तो लिख दिया कि money का payment करवा दें, कैसे करवाएंगे ये, वो details इदर दिया है, तो ये दिया है, rule 1 में, mode of paying money under decree, पैसे का payment, अगर decree में करना है, तो क्या mode होगा, मैं आपको brief कर दे रहा हूँ, सारी बाते हैं, एक एक चीज़ पढ़ने की ज़रुवत नहीं पढ़ेगी, येदर, मैं आपको brief कर दे रहा हूँ, सबसे पहला है, कि सीधे जाके court में जमा करवा दू, जो भी judgment data है, वो court में जाके जमा करा सकता है, वो amount, court में नहीं जमा कराना है, तो फिर किसी दूसरे payment mode से कर दीजिए, B में लिखा है, किसी भी दूसरे, ऐसे mode of payment से आप पे कर सकते हैं, पैसा decree holder को, जिसमें acknowledgement मिले आपको, जहां आपके पास proof हो कि यहां साफ पैसा दे दिया, bank account में जमा करदा दीजिये, आप तो multiple mode आगा है, phone पे कर दीजिये, पे ATM कर दीजिये, Google पे, जहां भी acknowledgement हो इस बात का, कि यहां साफ payment हो गया, उसकिसी भी mode से आप कर सकते हैं, या फिर इसके लाबा, court जैसे direct करें, वैसे कर सकते हैं, इसके लाबा, C में लिखा है, जैसे court direct करें, वैसे payment हो सकता है, तो यह mode of payment है, कि पैसे का payment अगर होना है, तो या तो court में दे दीजिये, direct उसको दे दीजिये, या कोट जो डारेट करें वैसे कर दीजे यह है rule 1 में इसके बाद rule 2 this is also important payment out of court to decree holder यह तो सब court के confidence में हो रहा था, court के knowledge में हो रहा था कि या तो आपने court में करा दिया या फिर आपने court में बता के कि साब हम इस mode से कर दे रहा है और उसका acknowledgement है या फिर court जैसे डारेट करें आउट of court अगर payment आप कर रहे हैं आपने अगर decree holder को कुछ pay किया है तो ऐसे case में rule 2 कहता है इसकी fourth line में आप देखेंगे decree holder shall certify such payment तो अगर मांगीजे out of court पैसा दिया है judgment ditter ने तो decree holder इस बात का certificate submit करेगा certificate देगा court में कि साब मैंने receive कर लिया पैसा judgment ditter के गेंस जो decree थी जितने पैसे का payment तो से करना था वो मैंने receive कर लिया यह बाद certify कॉन करेगा decree holder इसके बाद next जो rule आपको पढ़ना है that is 22 सीधे आजाए यह 22 पे बीच का सब शोड़ दीजे rule 22 केता है notice to show cause against execution in certain cases अब देखिए यहां कुछ specific cases दिये हैं जहां decree execute करने के पहले court notice देगा उस वक्ति को जिसके against decree execute होनी है जिस वक्ति के against decree execute होनी है court उसको notice देता है कि आप आईए और show cause करिए कि आपके against क्यों यह decree हम execute ना करें एक मौका देता है उस वक्ति को जिसके against decree execute होने वाली है लेकिन यह कुछ specific circumstance में होता है आप circumstance देखेंगे तो आप समझ जाएंगे ऐसा क्यों हो रहा है और मैं आपको circumstances देख लिए जिनमें यह किया जाएगा notice दिया जाएगा यहां लिखाए लेन application for execution is made a more than two years after the date of the decree application execution की कवाई है decree pass होने के दो साल के बाद अब भाई साब decree older दो साल बाद अगर जागा है judgment debtor के against तो आप judgment debtor को मौका दिया जाना चाहिए उसको notice दिया जाएगा कि तुमारे बताओ कि क्यों तुमारे against decree execute ना करी जाए क्योंकि समय बहुत हो गया दो साल हो गया और या तो दो साल हो गया हो जब decree किसके against execute होनी है judgment debtor के against जब execute होनी है तो दो साल बीच चुके हो तब या फिर आप आगे जो लिखा है B और C में वो दोसरे वेक्ति हैं वो actually judgment debtor ही नहीं किसी और के against execute हो रहे है वो देखिए तो और में लिखा है B against the legal representative of a party to the decree अगर आप decree किसके against execute करा रहे है judgment debtor के legal representative के अगेंस्ट कराने जा रहे है तो उसको notice मिद्धी आ जाएगा और उससे पूछा जाएगा कि आप बताईए कि क्यों आपके against execute ना करा जाए क्योंकि वह यह देखना रहे है कि उसने कुछ acquire भी किया डिसीज वेक्ति से या नहीं अपने जिव से थोड़ी और टिक्री execute करेगा इसके बाद सीधे कि against the assignee or receiver in insolvency मान लीचे judgment ditter insolvent हो गया है तो जो भी उसका assignee है या जिसको भी receiver appoint किया गया है जो dispose off करेगा उसकी property को उस वेक्ति को अगर उसके against आप execute करा रहे हैं तो यह notice जाएगा judgment ditter के against करा रहे हैं तो जब दो साल बीच चुके हैं डिक्री आने के उसके बाद अगर आप जा रहे ह हैं in that case आप notice देंगे आगे देखें लिखा क्या है the court executing the decree shall issue a notice to the person against whom execution is applied for requiring him to show cause on a date to be fixed why the decree should not be executed against him एक date fix करके उसको बलाया जाएगा उसको बुचा जाएगा कि उसके against the decree execute क्यो ना करी जाए यह जाए यह का doubt है कि 1b और 2 में क्या difference है 1b और 2 में यह difference है कि जो 1b है वो court के consent से हो रहा है सब कुछ court ने बोला payment of method ऐसे करिये जिसमें acknowledgement आता उससे आप कर रहें और 2 बात कर रहा है out of court court का interference नहीं है ऐसे ही execute कर लेना है खुद सही वो है 2 तो वहाँ पे certify करके देगा decree holder कि यहां साब पैसे मिल गए क्योंकि उसको भी तो satisfy होना है ना court को ठीक पूरा है execute करने के कुछ specific decrease के जहां से सवाल पूछे जाते हैं 31 32 32 32 तो बहुत ही जादा important है djs vjs में भी आपको question मिलेंगे prelims में 32 से तो देखिए पहले 31 देखते है decree for specific movable property अगर decree में कोई specific movable property की delivery होना है तो वो कैसे होगी देखिए where the decree is for any specific movable or for any share in a specific movable it may be executed underline कर लीजे it may be executed by the seizure उस property को seize करके execute कराया सकता है अगर कोई movable property है specific movable property की delivery करना है तो उस movable property को seize करके कराया सकता है अगे लिखा है if practicable अगर practicable है तो अगर वो practicable नहीं है तो फिर क्या करेंगे आगे देखिए of the movable or shares and by the delivery thereof to the party to whom it has been adjudged or to such person as he appoints to receive delivery on his behalf और दूसरा तरीका एक तो क्या करेंगे seize करके उस वक्ती को दिला देंगे जो entitled है जो भी decree holder है उसको वो movable property दिला देंगे यह अगर practicable नहीं है तो क्या करेंगे उसके लिखा है underline कर लीजे और by the detention in the civil prison of the judgment data or by the attachment of his property और by both अगर वो movable property seize करके decree holder को दिलाना संभव नहीं है in that case detention से कराई जा सकती है execute decree उस वक्ती को detain किया जा सकता है civil prison में या फिर उस वक्ती के कोई दूसरी property attach करके sale करा दी जाएगी और attach दोनों के थूँ भी करा सकते है उस वक्ती को detention में डालके या property attach कराके इन किसी भी माध्यम से decree execute करा सकते है अगर देखो हो क्या रहा है इसका purpose समझना इस attachment का और इस detention का purpose क्या है कि जो judgment data है वो court की बात मान ले और court ने उसको जो direct किया है उसको जो भी obligation दिया है कि तुझे यह करना है in favor of decree holder वो वो कर दे जैसे हमने CRPC में पढ़ा था ना attachment and sale मैंने बहां भी बताया था court को आपकी property में कोई interest नहीं court बस यह चाता है कि आप उसके सामने page हो जाए इधर पर execution ने court किया चाता है कि आप वो चीज कर दे सीधे कर दो नहीं तो jail में डालेंगे फिर करना पड़ेगा समझे रो अगर वो property cease करना possible नहीं है आपने destroy destroy कर दी तो आपकी किसी दूसरी property को attach करके execute करा लेंगे आपसे नि अगे attachment नहीं रहेगा वह तो बहुत ज़्यादा important यह सवाल नहीं है सिर्फ यह ध्यान रखिएगा कि specific mobile property का attachment किस rule में दिया है और किन-किन method से कराया जा सकता है तो एक है Caesar दूसरा है detention in prison या फिर attachment of property और बोट यह modes है इसके बाद आईए आप 32 पर इसके पाद आईए rule 32 this is very very important यह किन decrease के execution की बात कर रहा है specific performance of contract की या फिर restitution of conjugal right की या injunction तीन तरीके के दिक्री के execution की बात करता है rule 32 जहां contract का specific performance कराना हो या conjugal rights restitution की degree और restitution of conjugal rights से बसने spouse के एक married couple में जो दोनों spouse है एक दूसरे के प्रती जो उनके obligations है domestic obligations उनको fulfill कराने की decree को केते हैं restitution of conjugal right वो decree कैसे execute कराई जाएगी या specific performance of contract की decree कैसे execute कराई जाएगी या फिर injunction से related decree हो तो व order है तो वो कैसे execute कराया जाएगा इसके बारे में लिखा है और बहुत important है ये rule where the party against whom a decree for the specific performance of a contract or for restitution of conjugal right or for an injunction has been passed has had an opportunity of obeying the decree and has willfully failed to obey it. underline करिए the decree may be enforced ये पूरा portion underline कर लीजे the decree may be enforced in the case of a decree for restitution of conjugal right पहले किसका enforcement बताया है decree for restitution of conjugal right इसको कैसे कराया जाएगा तो underline करिए by the attachment of his property, property attach करके और in the case तो भाई restitution कैसे कराई जाहेगी restitution की decree attachment of property ध्यान रखेगा सावाल ये पूचा जाता है कि क्या in the execution of a decree of restitution of conjugal right क्या arrest and detention हो सकता है? So the answer is no. इसको कैसे कराया जाएगा? Attachment of property से ही कराया जा सकता है. और in the case of a decree for specific performance or for injunction. Specific performance और injunction की decree को कैसे execute करा सकते है? तो आगे लिखा है. Why is detention in the civil prison or by the attachment of its property or both. तो भाईया, specific performance और injunction को में attachment के थू भी कराने जा सकता है. civil prison में भेज के भी करा जा सकता है. लेकिन restitution of conjugal right की decree को execute कराने के लिए सिर्फ attachment of property अवैलेबल है. Civil prison में detention अवैलेबल नहीं है. यह बहुत important सवाल है. ध्यान रखियेगा. और यहाँ जो attachment होता है, 6 मेने से जादा नहीं होता है. वो सब rule 3 में दिया है, बट वो बहुत important नहीं है. इसके बाद mark कर लेज़े 35. अंदर की detail पढ़ने की ज़रुरत नहीं है. immovable property की decree को कैसे execute कराया जाएगा, वो लिखा है decree for immovable property. तो वो चिपका दिया जाएगा उस immovable property के भाईया की. पहले proclamation होगा. सीधे attachment नहीं करेंगे, proclamation होगा और उसके बाद attach करके sale well या फिर पाजिशन वाजिशन दिलानी है, वो सब होता रहेगा. तो बस ध्यान रखिएगा rule 35 में decree for immovable property, आप चाहना तो पढ़ भी सकते हैं बाद में से. इसके बाद सीधे आजाएए 46A. This is very important. Rule 46A, जो की बात करता है notice to garnish, 46A और 46B, दोनों हमारे लिए important है. 46A and B. दोनों important है. Notice to garnish, देख ये garnish होता क्या है? एक वेक्ती है आपका, मैं जब आपको ये चीज समझा दूँ, एक वेक्ती है आपका decree holder, और एक वेक्ती है आपका judgment data. Decree किसके favor में आई है? Decree holder के. किसके against आई है? Judgment data के against. अब decree execute करने के लिए, इसका पैसा, इस decree holder को दिया जाना है. अगर decree holder कहता है, कि पास कोई debt है, debt मतलब इसको किसी से पैसा लेना है. There is a person, G, garnishy. इस garnishy से judgment data को पैसा लेना है, और decree holder को इस judgment data से लेना है. तो court क्या करेगा? Court सीधे इसको notice भेज सकता है. Judgment data अगर चाहेगा, तो सीधे court जो है, judgment, sorry, decree holder तो नहीं भेजेगा, बट decree holder के benefit के लिए, court सीधे किसको notice भेज देगा? इस garnishy को. Garnishy कोन होता है? Judgment data का जो debtor होता है, उसको garnishy करते हैं, जिसने judgment data से पैसा उदार ले रखा है. Court notice भेजएगा इस garnishy को, कि भाई साफ जिसका आपने पैसा ले रखा, उसके against decree आईए, और आप decree execute करनी है. अब इस garnishy के पास दो option है, जो भी पैसा है, judgment data से उसने लिया, अब भो लाके court में जमा करा दे. अगर ये काम वो नहीं करता है, court में जमा नहीं कराता है, तो court के पास power है, उस decree को इसके against execute करने का, as if the decree was passed against this person. तो जितने भी methods अभी अभी अपने decree के execution के लिए पढ़े, वो सब इसके against भी हो सकते हैं. अगर ये judgment debtor का पैसा देता नहीं है for the execution of decree, ये आप पढ़ेंगे 46A में और B में, यही सारी बातें, दो-तीन चीज़ें लिखी हुई है, that's garnishing और ये जो number है rule का, ये बहुत important है भाईया, 46A में notice है, और 46B में order against garnishing, वही मैंने बताया, कि अगर वह पैसा जमा नहीं कराएगा, तो हर वो चीज़ अपना ही जा सकती है, मान लिया जाएगा, कि इसके against decree pass हुई है, और ऐसे execute कराई जाएगी, उस garnishing के against ये decree, so that is about 46A and B, इसके बाद मार्क करिये rule 57, rule 57 मार्क करिये, that is determination of attachment, attachment मान लिजिये, किसी court ने एक property को attach कर लिया, समझना द्यान से, for the purpose of execution, court ने किसी property को attach कर लिया है, लेकिन बाद में court इस execution की, जो application इसको dismiss कर देता है, अगर किसी current से, अगर किसी current वर्ष, ये court इस execution की application को ही dismiss कर देता है, तो इस attachment का क्या होगा, जो आपने for the purpose of execution कर आया था, उसके लिए लिखा है 57 में, जब court इस dismissal का order पास करेगा, इस application को जब dismiss करेगा, तो साथ में बता देगा, कि भाईया वो जो property हमने attach करी थी, वो attachment continue होगा या नहीं होगा, अगर court बोलेगा कि continue नहीं होगा, और attachment के regarding कुछ नहीं बोला, तो मान लिया जाएगा, that the attachment has come to an end, attachment will cease, तो दोई चीज़े होगी, या तो dismissal के साथ court बता देगा, कि क्या करना है, नहीं बताएगा, तो attachment cease मान लिया जाएगा, ये लिखा है 57 में, जो की है आपका determination of attachment, इसे ही इसको भी ध्यार्म रखियेगा, इसके बाद आप सीधे आजाएगे 82 पे, 82 के उपर आप एक subheading देख पा रहे होंगे, sale of immovable property, rule 82 के उपर आप, sale of, अब हमने पढ़तो लिया, कि decree के execution में, property attach हो सकती है, या property sale हो सकती है, उस sale का procedure क्या होगा, इसलिए जो section में मैंने आपको बताया था, purchaser's title, वो इसलिए बताया था, कि जब property sale करी जाती है auction में, तो purchaser purchase तो करता है, लेकिन उस sale को absolute होने में समय लगता है थोड़ा, और इसलिए वो section आपने पढ़ा कि purchaser का title उसी दिन से होगा, तो इसमें लिखा है, sales of immobile property and execution of decree may be ordered by any court other than a court of small court, small court के अलावा कोई भी court immobile property की sale कर सकता है, ये भी एक प्रीखा question है कि कौन से वो court है, जो immobile property की sale नहीं कर सकते for the purpose of execution, इसके बाद आजाए 84, 82 के बाद पढ़ना है, 84, this is important, deposit by purchaser and resale on default, जिस दिन भी purchase करेगा purchaser, जिस दिन भी purchaser purchase करेगा, जो amount decide हुआ है, उसका एक portion उसे तुरंत देना है, तो देखे 84 में लिखा है, on every sale of immobile property, the person declared to be the purchaser, shall pay immediately after such declaration a deposit of, underline कर लीजे 25% on the amount of his purchase money, जित्ते में भी उसने property खरीदी है, immobile, उसका 25% उसे तुरंत जमा कराना है, immediately जमा कराना है purchase करने पर, इसके बाद आगे लिखा है, on the amount of his purchase money, to the officer or other person conducting the sale, and in default of such deposit, the property shall forthwith be resold, और अगर वो, आपने auction में जाके, hero बन के खरीद तो ली पैसे हैं या गिन आपके पास, 25% आप जमा करना नहीं पा रहा है, और वहाँ जाके आपने खरीद ली property, तो ऐसे case में, वो sale cancel करके, दोबारा resell कर दी जाएगी property, अगर आप immediately 5% जमा नहीं करा पाएंगे, तो इसके बाद 85 देखिए, यह भी important है, 85 में बताया है, बाकी का amount कब कराना है, जो अभी immediately तो 25% कराया, पिछ 70% कब होना है, और कितने दिन में और नहीं हुआ तो क्या, 85 देखिए, फुल अमांट अप पर्चेस मनी पेबल शाल बी पाइड बाइधी पर्चेसर इंटो कोड, before the court closes, underline कर लीजे, on the 15th day from the sale of the property, जिस दिन sale होई थी, 15 दिन के अंदर बाकी का amount करा दीजे, immediately जब आपने property पर्चेस करी है, 25% और अगले 15 दिन के अंदर, remaining amount, that is the 75% आपको जमा कराना है, 86 में लिखा है, इसके बाद, 86 में लिखा है, कि अगर आपने 15 दिन के अंदर, ये remaining amount, जमा नहीं कराया, तो बहुत भैतरीन खेलता, court इदर, वो जो 25% जमा किया था, वो भी forfeit हो जाएगा, कहने का मतलब ये, क्या court को पसंद नहीं है, court का समय बेस्मत्तर है, आप जीवन में खाली है, तो आप पहुँच गए कि चलो देखें, क्या property विखरी या खरेल लिया जाए, पैसे आपके पास है नहीं, पहले दिन आपने 25% इम्मिडिटली करवा भी दिया, पर्चिस करने के बाद, लेकिन 15 दिन में अगर आप बाखी कामाउंट पे नहीं कर पाए, तो बेटा वो 25% भी court रख लेगा, court अपना खर्चा निकालेगा, उसमें से जो sale करने को बाखी state government को देदेगा, जो बेटा आश करो, और आपका वो पैसा 4 feet हो जाएगा, यह ध्यान रखिएगा, यह 86 में, इसके बाद देखिए, सीधे आईए 89, इसके बाद आईए rule 89, so 89 में देखिए, application to set aside sale on deposit, अब इस sale को set aside कराया जा सकता है, तो ज़रा एक बात बताएए, कौन होगा जो इस sale को set aside कराएगा, भाईस आप execution of decree में, immovable property sale हो रही है, एक व्यक्ति है, जिसने ये purchase कर ली है, amount amount deposit करा दिया, लेकर एक व्यक्ति आ रहा है, जो इस sale को set aside कराना चाहता है, similar चीज़ अपन ने CRPC के section 84 में पड़ी थी, अगर आपको याद हो, claims and objections against attachment, यहाँ sale में, के बाद व्यक्ति objection raise करने आ रहा है, यह व्यक्ति कौन है, कोई प्यसा व्यक्ति हो सकता है, जो इस property में interested हो, कोई प्यसा व्यक्ति जो अपना interest क्लेम कर रहा हो, इम्मूवबल property में, वो आके set aside कराएगा, देखिए यह एदर लिखा है, वेर इम्मूवबल property has been sold in execution of decree, एनी person claiming an interest in the property sold, at the time of the sale, और at the time of making the application or acting, for or on the interest of such person, may apply to have the sale set aside on his depositing in the court, तो कोई भी व्यक्ति जो इस property में interest क्लेम कर रहा हो, आके set aside करा सकता है, लेकिन उसके लिए उसको कुछ deposit करना पड़ेगा, क्या deposit करना पड़ेगा, sales set aside कराने के लिए तो ए रेखिए, for payment to the purchase, a sum equal to, underline कर लीजए 5% of the purchase money, जिस वेक्ति ने खरीदिया property, जितना उसने purchase money pay करा है, उसका 5% आपको पहले court में जमाह कराना पड़ेगा, तब आपका claim सुना जाएगा, क्या आपका interest है उस property में, इसके बाद B, for payment to the decree holder, the amount specified in the proclamation of sale, as for the recovery of which the sale was ordered, क्याने का मतलब decree का amount, जितना decree holder को लेना है, एक तो पहले तो आप क्या कराईए, 5% purchase money का जमाह कराईए, और उसके साथ साथ, जितने के decree है, जो amount है decree का, वो भी जमा कराईए, तब आपका claim देखा जाएगा, जिक, तो that is important, 89, इसके बाद 90 है, application to set aside sale, on ground of irregularity or fraud, this rule is also important, rule 90, is also important, rule 90 कोई भी आके करा सकता है, decree holder, या कोई दूसरा, decree holder या purchaser, दोनों में से कोई भी, जिसने वो property purchase करी है, वो या फिर जो decree holder है, वो आके, इस ground पे इस sale को set aside करा सकते हैं, कि sale का जो procedure था, वो proper नहीं था, irregular procedure के थूरू ये काम हुआ है, ये कर सकता है, decree holder या, या फिर purchaser of the property, दोनों में से कोई भी, इस ground पे sale को set aside करा सकता है, कि जो sale का जो procedure था, वो proper नहीं था, ये है 90 में, इसके बाद 91 है application by purchaser to set aside sale on ground of judgment data having no saleable interest, 91 में judgment data का एक और अधिकार है, जिसके ground पे वो sale को set aside करा सकता है, 91 में कौन करा रहा है, याद रखना, judgment data करा रहा है, किस ground पे, sorry, purchaser करा रहा है, I'm really sorry, 91 में purchaser sale को set aside करा रहा है, इस ground पे, कि जो judgment data है, जिसकी property बोलके, आपने decree के execution में इस property को sale किया है, उस judgment data का तो कोई interest नहीं था, इस property में, उसका कोई interest नहीं था, तो फिर आपने कैसे, या property बेज दी, इस ground पे purchaser set aside करा सकता है, that is 91, इसके बाद 92 important है, so rule 92 की कैसे sale absolute होगी, sale when to become absolute और भी set aside, मैं ब्रीफ कर देता हूँ 92 आपके लिए, sale absolute कैसे होगी देखिए, या तो कोई claims आए होंगे, जैसा लिखा है 89, 90, 91 हमने पड़े, sale set aside करने के लिए, अगर कोई objection या claim आया, तब तक ये sale absolute नहीं होगी, और अगर 89, 90 में कोई substance नहीं लगा, court को कोई substance नहीं लगा, कोई substantive नहीं लगा, उन्हें नहीं लगा कि ये sale set aside करनी चाहिए, in that case वो sale को absolute कर देंगे, अगर court को लगता है कि नहीं, इसमें substance है, कोई वाकई ही एक वेक्ति आया, जिसने अपना interest claim किया उस property में, तो उस sale को set aside भी कराया जा सकता है, दोनों में से कोई भी order pass हो सकते 92 में, इसलिए हमने वहाँ पढ़ा था, कि जिसने ये immovable property purchase करी, अगर मालीजे sale absolute होई है उसके favor में, तो उसका title किस दिन से माना जाएगा, इसलिए हमने section पढ़ा था, purchasers title किस दिन से माना जाएगा, जिस दिन sale होई थी, ये सब कारिकरम नहीं, तो कि जिस दिन sale होई, इमेडियेटल उसने 25% जमा करा दिया, फिर उसको 15 दिन का समय दिया गया, बाकी के 55% के लिए, फिर हमने समय दिया कि किसी को objection है, तो वो लिया हो, उसको हमने सुना, settle down किया, ये सब करने में समय लगा, इसलिए date of purchase, और date of absolute of sale, किस दिन absolute होई है, दोनों में difference है, लेकिन purchaser का title किस दिन से माना जाएगा, resistance और obstruction to possession of immovable property, ऐसा आपनने section भी पड़ा है, यहां भी वो बात लिखी है, कि यहां जो पूरा execution में, अगर किसी वक्ति को property धिलाई गई है, immovable property, उसकी possession लेने में, अगर कोई वक्ति obstruction कॉज कर रहा है, या फिर resistance कर रहा है, बात किसी वक्ति को, इन दाट केस, उसके against code action ले सकता है, यही बार इस rule में लिखी है, so rule 97 is also important, and that's all for this particular order, और इस तरीके से आपका खतम होता है, judgment, decree and execution of decree, सारे section हमने पड़ लिए, इस से related, judgment and decree से related, उसके execution से related, बहुत सारे section हमने पड़े, 36 to 74 के बीच में, जितनी important question बन सकते हैं, वो सब में आपको बता दिये, इस particular order, order 21 से 20 और 21, दोनों से जो pre-K question बन सकते हैं, वो हमने देख लिया, और I hope आपको एक comprehensive idea भी लग गया, कि सब चल गया रहा है, क्यों judgment आता है, उसके बाद decree अलग आती है, और decree के बाद execution अलग होता है, यह सब क्यों हो रहा है, I hope you have understood that as well, तो यह पूरा concept मेरे खहल, आपके जहन में बैड़ गया है, अगर यह concept आपके जहन में बैड़ गया है, तो बेड़ा सबसे पहले तो इस वीडियो को कर दीजे लाइक, अब आजाईए ज़रा order 22 की तरफ, order 22, और जैसा हमने पहले भी discuss एक बार किया है, जब हम लोग पहली class कर रहे थे, CPC की, उसमें मैंने आपको बताया था, कि यह जो chapter है, यह बहुत ही बहतरीन है, जैसा कि आप इसका नाम देख सकते हैं, order 22 का, death, marriage and insolvency of parties, तीन चीज़ों को एक साथ रखा गया है इस order में, death, या तो आप मर जाएए, या तो insolvency of party, या तो आप insolvent हो जाएए, या फिर आपकी शादी हो जाए, तीनों को बड़े भेतरीन तरीके से, इस CPC में equate किया गया है, बट, इनका purpose कुछ अलग है, इसलिए इन चीज़ों को यहाँ साथ में रखा गया है, purpose यह है इस पूरे order का, वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, वो वाले purpose के लिए ने equate नहीं किया गया है, साथ में नहीं रखा गया है, यहाँ इसलिए इने साथ में रखा गया है क्योंकि इसके हुने के बाद अगर एक suit institute होता है और उसके बाद एक party की death हो जाती है तो उसका suit पर क्या impact होगा अगर एक suit institute होने के बाद एक वेक्ति, especially female की शादी हो जाती है, तो उसका क्या impact होगा suit पे, कोई वेक्ति अगर insolvent हो जाता है suit institute होने के बाद, तो उसका impact क्या होगा, इसको बताया गया है इस पूरे order में, चीक, और इसको abattment भी कहा जाता है, abattment of suit, क्या suit end हो जाएगा, क्य एक party, जो कि उस कोई भी वेक्ति, जो एक suit में party है, let him be plaintiff और defendant, अगर एक वेक्ति party है, यहाँ suit में, तो क्या, उसकी death के बाद, suit await हो जाएगा, या फिर suit आगे continue होगा, ये सारी बातें इस particular order में हमें देखनी है, उसका impact क्या होगा, यह यहाँ पे, basically, बताया गया है, चीक ह तो चलिए, order 22 पे आईए, क्या-क्या पढ़ना है, वो देख लेते हैं, कौन-कौन से rule important है, होता क्या है, meaning is abitment का, ये भी आप ज़रा देख लेजिए, so we are coming to order 22, हाँ शिवानी, constitution की भी classes होगी, बता, constitution contract के बाद start होगा, contract की कल last class है, उसके बाद दो जो GS के acts बचे हुए है साथ आपके already playlist में है, दो बचे हैं, वो कराए जाएंगे, then contract will be started, I guess 23rd or 24th से contract आपका जो है, वो start हो जाएगा, probably 24th से contract आपका, sorry, constitution, constitution, constitution आपका उदर start हो जाएगा, ठीक, तो that will be started, there is, कुशान का क्याना, कि जन्वर ही नहीं, बटा, there is a change in that, पहले वो जो दो special arts बचे हैं, उनको cover कर रहा हैं, जो GS के लिए, कि मैं जो नए add हुए हैं, उसमें से दो subject नहीं हुए हैं, जो आपको इस playlist में नहीं मिलेंगे, उनको पहले cover कराया जाएगा, then we'll be coming up with constitution after life, ठीक, तो rule 4 तक यह बताया गया है, कि अगर किसी व्यक्ति की death होगी, तो इस case में क्या होगा, so rule 1 से 4 important है, यहां, मैं लिखते जाता हूँ, और आपको उसकी summary बताते जाता हूँ, rule 1, rule 2, rule 3 and rule 4, यह चारों के चारों important है, अब इस concept को थोड़ा समझना पढ़ेगा हमें, जो abitment से related है, जिसको थोड़ा से समझना पढ़ेगा, देखिए, rule 1 देखिए, no abitment by party's death if right to sue survive, अगर एक party की death हो जाती है, suit institute होने के बाद, अगर एक party की death हो जाती है, तो क्या suit abit होगा, rule 1 कहता है, कि अगर right to sue survive करता है, अगर right to sue अभी भी exist करता है, in that case, suit जो है, वो abit नही होगा, the death of a plaintiff or defendant shall not cause the suit to abit if the right to sue survives, अगर right to sue survive कर रहा है, तो suit abit नहीं होगा, suit abit नहीं होगा, तो क्या करेंगे, why legal representative को लाके replace करेंगे, बंदे की death होगा, यह party की death होगा, यह होगा, क्या, उसका legal representative replace हो जाएगा, अगर suit ऐसा है, which cannot, where the right to sue doesn't survive, cause of action survive भी नहीं करता, अब द पहले भी CPC पढ़ने के लिए कई चीज़े यह बताई हैं, कि आपको थोड़ा सा substantive laws का भी knowledge होना चाहिए, कभी कुछ ऐसे concept हैं, जो आप CPC के समझ पाएंगे, इसके लिए आपको कुछ substantive laws का knowledge होना चाहिए, substantive laws में यह बात बताई गई है, कि कभ एक party की death हो जाएगी, तो right to you survive होगा या नहीं, CP से सिर्फ इतना बताता है आपको कि अगर right to you survive कर रहा है, तो suit abit नहीं होगा, 1 से लेके 4 तक सब में यही बात बताई है, चाहे plaintiff की बात करिए, plaintiff की death हो जाए, अगर उसकी death होने के बाद भी right to you survive करता है, तो the code will, the suit will continue, अगर right to you survive नहीं करता है, the suit will come to an end, किसी एक defendant की death हो गई है, अगर उस defendant की death होने के बाद भी right to you survive करता है, plaintiff का, against the remaining defendant, तो suit continue करेगा, और otherwise, अगर वो continue नहीं कर सकता है, तो in that case, उस defendant के legal representative को लाके suit में पार्टी बनाया जाएगा, उसके बाद suit continue होगा, that's how it is to be done, तो देखिए, एक एक करके rule को थोड़ा स समझ लेते हैं, बहुत जादा detail में मैं नहीं चापाऊँगा, क्योंकि substantive law से आपको ये बात समझनी पड़ेगी, कि कब right to you survive करता है, कब नहीं करता, लेकिन एक basic understanding, क्योंकि ये provision हम पढ़ रहे हैं, इस order के, उसके लिए basic understanding जरूरी है, कि right to you survive कब करेगा, कब नहीं करेगा, क Rule 2 आपको बता रहा है, जहां one of several plaintiffs or defendants died and right to sue survive, वो अलग अलग दो तीन plaintiff हैं, और या फिर दो तीन defendant हैं, वहां अगर एक particular, एक plaintiff की death हो जाती है, या फिर एक defendant की death हो जाती है, in that case, क्या होगा, ये Rule 2 में बताया है, Rule 3 कहता है, procedure in case of death of one of several plaintiffs or of sole plaintiff, multiple plaintiff है, किसी एक plaintiff की और 4 similar बात करता है, defendant के context में, अलग अलग multiple defendant है, किसी एक की death हो गई, तो कब suit continue करेगा, कब legal representative को आपको लेकिया आना, ये सारे Rules बताएं, मैं 2-3 examples है, ये 4 rule आपको clear कर दूँँगा, 2-3-4 जो अलग अलग बातें कह रहे हैं, देखिए, सबसे पहले एक बात ये समझीए, य मान लीजिए, जहां sole plaintiff and sole defendant है, एक plaintiff FB, इसने एक suit file किया है, against defendant D, check, plaintiff ने suit file किया, against defendant D, अब अगर मान लीजिए, इस suit को file करने के बाद, इस plaintiff की death हो जाती है, अगर ये suit file करने के बाद, plaintiff की death हो जाती है, और death होने के बाद भी right to sue, अगर survive कर रहा है, ये भले ही मर गया ह लेकिन right to sue survive कर रहा है in that case suit await नहीं होगा और इसकी जगे legal representative को ले आएंगे इसकी जगा कौन आ सकता है legal representative आ सकता है suit इस बात से अवेट नहीं होगा कि ये sole plaintiff था और ये मर गया अगर right to sue survive कर रहा है same होगा defendant के साथ माल लीजे plaintiff जिन्दा है लेकिन defendant की death हो गई है during the pendency of the suit अब इस case में defendant की जगा legal representative को लाया जा सकता है अगर right to sue survive कर रहा है after the death of defendant तो defendant की जगा किसको ले आएंगे legal representative को ले आया जाएगा और इस defendant को substitute कर दिया जाएगा by legal representative अब एक example इसका आप ये समच सकते हैं sole defendant के case में जैसे मान लेज़े आप सब जानते हैं suit for specific performance specific performance का suit अगर specific performance किसी ऐसी चीज की है जिसमें कोई artistic चीज है या कोई individual personal skill की अगर कोई चीज है तो specific performance का जो cause of action है वो सिर्फ उस व्यक्ति के against होता है किसी और के against नहीं उसके legal representatives के against यह सब बाते कहां से पता चलेंगी आपको मैंने कहा substantive laws CPC इसकी बात नहीं करता CPC न तो बस स्रिफ यह लिख दिया है कि अगर आपका right to sue survive कर रहा है तो continue कर ये नहीं कर रहा है तो legal representative को लाना पड़ेगा इस तरीके के बात CPC ने बस इतना बताया वो यह नहीं बताएगा कि कहा right to sue survive करेगा आप एक example यह समझ सकते हैं Contract Act में भी यह चीज़ मिल जाएगी Specific Relief Act में भी आपको यह चीज़ मिल जाएगी कि मान लीजे अगर कोई personal skill से related काम है उसका अगर contract था और अगर मान लीजे इस वेक्ती की death हो गई है और फिर अगर आप specific performance का अगर suit है तो आप बताईए क्या specific performance legal representative के against आप claim कर सकते हैं क्या उस case में specific performance claim करने का suit क्या exist करता है after the death क्या वो right to sue exist करता है specific performance का after the death of that person नहीं करता ऐसे case में suit abit हो जाएगा वेर देर इस single difference हाँ लेकिन अगर damages का suit है अगर मान लीचे damages claim करने का suit है तो बिल्कुल right to sue survive करता है damages आप legal representative से claim कर सकते हैं उस case में एक application देखे LR को ले आएगे अगर आप damages claim करना चाते हैं वो कर सकते हैं उस case में आप क्या करेंगे legal representative को party बना देंगे बात करता है plaintiff की application पे हो जाएगा यह पोट कर देगा जहां right to sue survive कर रहा है वहाँ replace कर दिया जाएगा जहां right to sue survive नहीं करता वहाँ suit बंद हो जाएगा अबेट हो जाएगा यह तो होगा single plaintiff single defendant की बात same चीज़ apply होती है multiple pb अगर मान लीचे there are multiple plaintiffs and multiple defendants अब देख लिए एक बात समझना अगर मान लो यहाँ पर multiple plaintiffs है p1 है p2 है p3 है तीन plaintiffs है तीनों ने मिलके एक suit file किया किसके against dk against defendant rule 3 की बात कर रहा है अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ rule 3 चीज़ को बता रहा है तीन अलग-अलग plaintiff है तीनों ने मिलके suit file किया है dk against अगर मान लीजिये इन में से एक बंदे की death हो जाती है किसकी इस p3 की अगर death हो जाती है अब यह देखा जाएगा कि क्या इन दोनों का p1 और p2 का individually alone क्या इनके पास right to sue survive कर रहा है क्या इनके पास अधिकार है कि बिना p3 के यह suit file कर सकते है इसके against यह कहां से पता चलेगा substantive law से पता चलेगा अगर यह right to sue survive करता है इन दोनों में alone अगर सिरफ इन दोनों में वो right to sue survive करता है in that case यह suit continue हो जाएगा और अगर इन दोनों में वो right to sue survive नहीं करता है in that case क्या किया जाएगा इस P3 की जगे लाया जाएगा इसके legal representative को उसको add किया जाएगा तब sue continue होगा क्योंकि इन दोनों के पास अधिकार नहीं है right to sue survive नहीं करता ऐसे case में आपको क्या करना पड़ेगा जो just plaintiff की death क्योंकि तीनों साथ में ही इसको लाना पड़ेगा इसको लाना पड़ेगा इसको आपको पार्टी बनाना पड़ेगा तब continue होगा otherwise नहीं होगा I hope that is clear yes or no समझ महाँ है same applies to defendant the same exactly same applies to defendant defendant के case में देखी जारा क्या होगा अगर मान लिजिए एक plaintiff है P P ने मान लिजिए एक suit file करा है P ने मान लिजिए एक suit file किया है against D1, D2 and D3 तिन defendant है multiple defendant है अब मान लिजिए इसकी death हो जाती है D3 की अब यह देखा जाएगा कि क्या plaintiff का जो right है right to sue है वो क्या इन दोनों के against भी रहता है क्या यह इस capacity में है क्या इन दोनों के against भी इसके पास अधिकार है कि दोनों को individually suit file कर दे if the answer is yes then the suit will continue लेकर अगर answer यह है कि नहीं नहीं भाईया तीनों के against suit file करना है आपको आपका जो right to sue है वो तीनों के against collectively है jointly एक के against नहीं है individual के against इन दोनों के against आपके पास right to sue नहीं था तीनों के against collectively था in that case क्या करना पड़ेगा इस D3 को LR से replace करना पड़ेगा यहां किसको लाना पड़ेगा legal representative को लाना पड़ेगा इस defendant के add कराना पड़ेगा वो court करेगा यह लिखा है आपका rule 4 में तो दोनों की यह बात है अब यह कहानी कि कहां right to sue survive करता है कहां नहीं करता जैसा मैंने कहा इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहा substantive laws की तरफ एक example में आपको इसका contract act का बता दू ना से शायद आप थोड़ा यह connect कर भाएं कि कहां right to sue आपका exist करता है कहां नहीं आपने पड़ा होगा contract act में dissolution of joint rights and dissolution of joint liability आपने section 42 और 45 पड़ा होगा Indian contract act का devolution of joint liability 42 devolution of joint right 45 वहां से थोड़ा सा correlation निकाल सकते हैं कि कहा right to sue survive करता कहां नहीं मैं आपको recall करा देता हूँ उन provisions में क्या लिखा है जहां पे अब 42 कहता है जहां भाई साथ joint promisor थे मान लीजिए A ने B ने और C ने तीनों ने मिलके एक promise किया था किसको D को कि भाईया तिरे को हम 60,000 रुपे देंगे A, B और C ने मिलके joint promise किया था किसको D को कि तेरे को हम 60,000 रुपे देंगे अब Indian contract act ये कहता है section 42 ये कहता है Indian contract act का कि अगर मान लीजिए इसकी death इन में से अब D का जो अधिकार है वो कैसा दिया है substantive law में कि D चाहे तो पूरे 60,000 जहां ये joint promisors है D चाहे तो पूरे 60,000 सिर्फ A से ले सकता है सिर्फ B से ले सकता है C से ले सकता है या तीनों से collectively ले सकता है वो जिससे चाहे उससे claim कर सकता है ऐसे case में अगर मान लीजिए उसने तीनों के against claim किया और C की अगर death हो गई तो अब आप बताईए क्या D का A, B के against right to see survive करेगा येस क्योंकि वो तो एकसे भी मांग सकता है ये अधिकार उसको किस ने दिया आपके substantive law ने दिया contract ने दिया कि आप किसी एकसे भी मांग सकते हो दो से भी मांग सकते हो जहां joint promissor थे तो आप मांग लीचे उन से यहां कोई फर्ट नहीं पड़ागा यहां जरूरी नहीं है कि आप C का legal representative लेकिया आए आपका right to see survive कर रहा है इन दोनों के against भी independently तो the suit will continue LR को replace करने की जब़त नहीं पड़ेगा I hope that is clear Yes or no इक बार लिखके बता दीजिए कि समझ आया की नहीं यह मैं आपको एक्जाम्पल बताना चाहरा हूँ कहा right to see survive करेगा कहा नहीं करेगा And I hope that is clear to everyone यह आपको मेलेगा Indian contract act के 42 बात में यह जरूर है कि आपस में एक दूसरे के against claim कर सकते है बट इसको आपने अधिकार दे दिया ना इसको आपने अधिकार दे दिया ना जिससे चाहे मांगे हो कोई दिक्कत नहीं है इसको आपने right proper दे दिया है कि वो जिससे चाहे मांगे लेकिन अगर आप उसी में section 44 बढ़ेंगे resolution of joint right की बात करते है resolution of joint liability joint right दोनों दिया है 42 और 45 में अब अगर मान लीजिए promise ही joint है मान लीजिए A ने एक promise किया कि भाई साब मैं 60,000 रुपे दूँगा किसको B को C को और D को इन तीनों को 60,000 रुपे देने का promise किसने किया है A ने किया है कि तुम तीनों को मैं 60,000 रुपे दूँगा अब Indian Contract Act ये कहता है कि अगर मान लीजिए यहाँ D की death हो जाती है तो क्या B और C के पास अधिकार है A से 60,000 मांग लेने का क्या B और C individually या alone क्या अधिकार रखते हैं suit file करने का A के against as per the sub-frontive law as per the Indian Contract Act बताइए yes or no क्या A, B और C के पास अधिकार है कि वो individually मांग सकते हैं A से या दोनों collectively मांग सकते हैं without D तो इसके लिए आपको जवाब मिले रहा Indian Contract Act के section 45 में और वो कहता नहीं इनके पास अधिकार नहीं है जब यह plaintiff बनेंगे इस case में आप समझना जब यह तीनों plaintiff बनेंगे कौन-कौन बनेगा plaintiff आपका तो B, C और D जब यह तीनों suit file करेंगे against A और आप इसमें अगर मान लीजिए D की death हो जाती है तो क्या B और C के पास अधिकार है कि बिना D के representative को बोला है A से पैसा मान सकते हैं The answer is no Substantive Law का अधिकार नहीं देता Substantive Law कहता है कि भाईया इधर पर आपको लाना पड़ेगा है आप इंडिविचुली क्लेम नहीं कर सकते हाँ जहां प्रॉमिसर मल्टेपल थे वहाँ प्रॉमिसी के पास अधिकार है कि कि किसी एक से क्लेम कर ले लेकिन जहां मल्टेपल प्रॉमिसी है तीनों को प्रॉमिस किया था एने कि तुम्हें साथ हजार दूँगा यहां यह दोनों मिलके क्लेम नहीं कर सकते साथ हजार इन तीनों को आना पड़ेगा सांत वो क्लेम करने के लिए तो राइट तो स्यू यहां सर्वाइब नहीं करता अफ्टर देट बन परसंग इसलिए ऐसे किस में क्या करा जाएगा इसके लर को लाया जाएगा इसके लर को एड किया जाएगा बस यही बातें रूल बन से रूल फोर तक आपको मिलेंगी और इनके समझ में ना आने का ना आप आने का जो कारण है में वो मुझे लगता है सब्स्रेंटिव लॉज की कम क्लारेटी जैसे फैमिली लॉव में भी आपको बहुत जगी सब मिल जाएगा कहां को पार्सनर है तो उनके क्या र नहीं होगा वेन राइट गट की डच के बाद तो सूट अबेट नहीं होगा अगर आपका राइट उस्यू सर्वाइब कर रहा है इन टाट केस कि अल्राइट हम इसके बाद माग करें तरहब प्री के दूसरे सवाल यहां से तो देखो तो सिंपल रूल में से कुछ आप से पूछा जाता है, नंबर जनरल ही नहीं पूछा जाता है, एक से चार का, सिर्फ यह पूछा जाता है कि कब सूट अबेट होगा, कब नहीं, और जैसा मैंने आपको कहा था कि CPC अपन सिरुफ याद नहीं करेंगे, कि राइट टीसु पर जाता है, यार कर रहा है, इसलिए उस हिसाब से मैं आपको इतना जरू समझा दे रहा हूं कि आपको चीज़ा याद रहे हैं, इसके बाद देखिए, रूल फॉर ए पर आ यह यह दिस वेरी इंपोर्टन्ट, रूल फॉर ए देखिले जी इसके बाद, प्रोसीजर वेर अब माल लेजिए, सूट को continue करने के लिए legal representative की जरुरत है, बिना legal representative की सूट continue नहीं हो सकता, क्योंकि right to sue survive नहीं कर रहा है, जितने remaining parties है, जो भी remaining plaintive है, remaining defendant है, उनमें right to sue survive नहीं कर रहा है, LR को लाना ज़रूरी है, लेकिन जो गक्ति deceased है, जिसकी मृत्य हुई है, जो मरा है उसका कोई LR ही नहीं है, ऐसे case में क्या करेंगे, यह दिया है 4A में, यहां से primary question आता ही, बहुत important है, कि जहां LR नहीं है, वहां कौन आएगा, यह officer है court का, इसका नाम कई बार problems में पूछा जा चुका है, if in any suit, it shall appear to the court that any party who has died during the dependency of the suit has no legal representative, कोई legal representative नहीं है, उसका जिसकी of a person, absence में भी proceed कर सकती है, representing the state of the deceased person, अगर कोई नहीं है तो absence में भी proceed कर सकती है, और लिखाया आगे, और में, underline कर लीजे, और में, by order, appoint the administrator general or an officer of the court, और such other person as it thinks but to represent the state, या फिर किसी वक्ति को appoint कर देगी, किस को कर सकती है, administrative general को, या किसी दूसरे officer of court को appoint कर सकती है, as legal representative of that deceased person, जो उसकी property, क्योंकि मर गया विक्ति property तो होगी न, उसको manage कर लेगा, उसमें से जो linden होगा, वो हो जाएगा, इसे लिए 4a में ये बताया गया है, this is very important, इसके बात, जो important rule है, जहां से question आता है, वो बहुत important है rule 6, rule 6 is very very important, अगर आपसे कोई rule पूछा जा सकता है, इस particular order में तो वो है rule 6, और इसमें ये बात, इसका concept भी पूछा जाता है, rule 6 basically है, क्या no abattment by reason of death after hearing, अगर एक party की death होई है, जहां hearing complete हो गई है, judgment pronounce नहीं हुआ, किस बीच death होई है party की, hearing complete हो गई है, लेकिन अभी judgment pronounce नहीं हुआ है, इस बीच में अगर किसी party की death होई है, तो इसका कोई impact नहीं होगा उस सूट, इस बात का कोई impact नहीं होगा उस सूट पर इह लिखा है rule 6 में, notwithstanding anything content in the foregoing rules, whether the cause of action survives or not, इसे मतलब नहीं है, cause of action survive कर रहा है या नहीं कर रहा है, अगर hearing complete हो गई है, उसके बात किसी के death होई है, तो इस बात का कोई impact नहीं होगा, there shall be no abattment by reason of the death of either party between the conclusion of the hearing, between the conclusion of the hearing and the pronouncement of the judgment, but judgment may in such case be pronounced notwithstanding the death and shall have the same force and effect as if it had been pronounced before the death, judgment वैसे ही प्रनौंस होगा, जैसे बेखती इनना मरा होता तो होता, और इस बात का कोई impact नहीं होगा, खल भी हमने देखा था कि जैसे hearing complete होगी, या तो at once judgment प्रनौंस हो सकता है, जरा comment box में तुरंद मुझ पहली limit क्या है, court के उपर, क्या कोशिश होनी चाहिए, किते दिन में judgment प्रनौंस होना चाहिए, अगर advance नहीं कर रहे है, hearing complete होने के बाद, बताव भाई, 30 days, that's correct, 30 दिन में होना चाहिए, अगर 30 दिन में नहीं हो पा रहा है, extra ordinary situation है, तो किते दिन, अगर 30 दिन में हो पा रहा in that case कोई कुछ है क्या, अगर मान लीजिए, 30 दिन में नहीं हो पा रहा तो, फिर कुछ है क्या, correct, 60, correct, और judgment प्रनौंस होने के किते दिन के अंदर decree रहा होनी है, चाहिए, और जारा यह भी बता दो, क्योंकि यह सब question आने है, judgment decree execution से बहुत question है, तो judgment प्रनौंस होने के बाद किते दिन में होगा, decree रहा होनी चाहिए, 15 दिन, that's correct, correct, और जारा यह भी बता दो, कि decree पे date कौन सी होती है, decree पे जो date होती है, वो कौन सी date होती है, यह भी बता दीचे, तो decree पे जो date डाली जाती है, correct, तन्वीर, judgment की date डाली है, जो judgment की date है, वो होगी decree पे, correct, चलिए, good, revision कर रहे हैं, उनके test available है, app पे, देते जाओ उनको, उनको देते जाएए, और full-fledged अगर आपको exactly वो feel लेना है, उक्तर प्रदेश के paper का, तो फिर mock test को जाएए, चलिए, तो rule 6 आपके समझ में आ गया, कि अगर conclude हो गई है hearing, और death कब हुई है, conclusion of hearing के बाद, judgment, pronouncement से पहले, तो क knowledge का impact देखेंगे, death का देख लिया हमने, death में क्या impact होगा, कब suit abate होगा, जब right to sue survive नहीं करेगा, ताब abate होगा, और अगर right to sue survive कर रहा है, तो फिर तो भाई, कोई समझ जाए नहीं है, इसके बाद 7 देखिए, suit not abated by marriage of female party, अगर मान लीजे, कोई भी party, जाए, plenty for child defendant, वो female ह उसके शादी होने से suit abate नहीं होगा, उसका को impact नहीं होगा, यह जनरल बाद rule 7 में लिखी है, इसके अलाब rule 7 में यह भी लिखा है, कि अगर मान लीजे, female party की शादी हो गई है, अगर by law husband liable है for the debts of the wife, वाइफ ने जो उदार उदार ले रखा है, उसके लिए अगर husband liable है, in that case, जो भी decree आएगी, वो husband के अगेंस भी execute हो सकती है, यह लिखा है, यह कैसे पता चलेगा, यह आपके personal law से पता चलेगा, जिन personal law से आप गवन होते हैं, वहाँ से पता चलेगा, कि husband के अगेंस्ट अधिकार फैया या नहीं, जहां wife के debt है, उस case में husband के अगेंस्ट क्लेम कि to judgment and judgment किया जाएगा and where the decree is against a female defendant, अगर defendant female है और उसके against decree आई है, it may be executed against her alone, सबसे पहले general बात लिकिये, अगर female के against, वो defendant है और उसके against decree आई है, in that case, उसके अकेले के against ही execute किया जाएगा, लेकिन इसका जो sub rule 2 है, वो कहता है, where the husband is by law liable for the debts of his wife, the decree may with the permission of the court be executed against the husband. लेकिन अगर by law wife के debt के लिए husband liable होता है, तो ऐसे case में ये जो defendant wife के against decree आई है, ये उसके husband के against be execute करी जा सकती है, husband के against be execute करी जा सकती है, तो कल भी मैंने आपको एक बात बताई थी, ये जो बहुत सच दच के बक्री मग्रीम बैठ के जो गड़के दूला बनते हैं, उनके लि उनको ये बताना चाहिए, तो नहीं है, पता चला आप liable है wife के debt के लिए बाद में डिकरी आ रही है, और इतने पैसे चले जा रहा है और उस डिकरी के execution में, इसलिए मुझे लगता है बहुत जरूरी है, ऐसे भावी दूलों के लिए एक कोर्स चलाना, प्री वेडिंग लोग क्लासिस के नावन से, और शायद जल्दी उस दाहिच को लाँच या जाए, उक्तर खृदेश निपट लें जाना, फिर इन शादी वालों को देखेंगे, इसके बाद आईए रूल एट पे, तो भाई, मैरिज का सिंपल है, अगर फीमेल है तो कोई इंपैक्ट नहीं होगा, शादी का सूट अवेट नहीं होगा, हाँ, डिकरी का एग्जेक्यूशन जनरल बात यह है कि फीमेल का अगेंस्ट ही होगा, बट अगर बाई लॉव डि एग्जेक्यूट भी करा सकता है, इसके बाद आजाए एट, एट is important then, rule 8, so rule 8 कहता है when plaintiff's insolvency bar suit, अगर plaintiff insolvent हो गया, तो क्या suit अबेट हो जाएगा, तो जनरल बात ही है कि जनरल ही नहीं होता, उसके लिए conditions है, यह जहनना बहुत ज़रूरी है, इसको समझेगा जारा, य insolvency of a plaintiff in any suit, which the assignee or receiver might maintain, for the benefit of his creditors, shall not cause the suit to abate, भले plaintiff insolvent हो गया है, लेकिन अगर assignee या receiver उसको continue कर सकते है, in that case, suit abate नहीं होगा, किस condition में abate होगा, जब यह assignee और receiver अपनी duty फुल्फिल नहीं करेंगे, वो court में जो cost loss जमा करानी है, वो नहीं कराएंगे, आगे यह बहुत important है, इतर से question आता है, unless such assignee or receiver declines to continue the suit, अगर मान लीजिये, अगर हम किसकी बात कर रहे है, plaintiff की, जिसने suit file किया, वो insolvent हो गया, तो क्या उसके भिहाब पे suit continue किया जा सकता है, yes, उसके जो भी assignee or receiver हैं, वो continue कर सकते है, कब suit abate होगा, अगर वो खुद मना कर दे such assignee or receiver declines to continue the suit, अगर वो continue करने को मना कर दे, या फिर और, or to give security for the cost thereof within such limit, या फिर cost के लिए security जो मांगी जाती है, वो देने से मना कर दे, थोड़ा सा इस cost की security का भी समझ लेना, आगे order ज़रूर आएगा, but इस concept को समझ दे, कई बार क्या होता है, जैसे माल लीजिये, आप ऐसे plaintiff हैं, जिससे अभी हमें security, पता चला, आपने defendant के लिए suit file करा, वो defendant आया, आपने को defend किया, suit decide हुआ, और बाद में अगर court को लगता है, कि आप plaintiff से cost पे करवानी चाहिए defendant को, ये concept अपन पहले ही समझ चुक है, हो सकता है, ऐसा find out करे court end में, कि भालतू का suit था defendant को जब defendant को तो ये सता दे suit file करके, लेकिन उसका पता नहीं cost दे पाएगा कि नहीं, इसलिए court पहले ही, court plaintiff से पहले ही security मान सकती है, for payment of cost, कि भाई या तुम ऐसा करो, पहले कुछ security रख दो, क्योंकि बाद में तुम बग जाओगे, इसलिए तुम पहले ही, इसको कहते है, security for cost, इसक जो कि plaintiff जो है, वो insolvent हो चुका है, plaintiff जो है, insolvent हो चुका है, तो court assignee or receiver को बोलेगा, पहले security रख दो, कि कल को आपका suit भरजी निकला, तो defendant को cost दिलवाएंगे, और उसके लिए आप security furnish करिए, अगर ये security नहीं furnish करते हैं, तो suit await हो जाएगा, insolvent होने के बाद plaintiff, I hope you got this कि ये क्यों चल रहा है, इसके बाद इसका sub-roll 2 देखिए, procedure where assignee fails to continue suit or give security, अगर मान लीजे वो continue नहीं कर पाता है, security नहीं देता है, in that case suit will come to an end, देखिए, where the assignee or receiver neglects or refuses to continue the suit and to give such security within the time so ordered, the defendant may apply, the defendant may apply for the dismissal of the suit on the ground of the plaintiff's insolvency and the code may make an order dismissing the suit and awarding to the defendant the cost which he has incurred in defending the same to be proved as a debt against the plaintiff's state, तो मान लीजे अगर ये जो assignee है, plaintiff ने suit file किया, और suit file करने के बाद वो plaintiff, during the pendency of suit, वो plaintiff क्या हो गया, insolvent हो गया, तो general provision तो ये कि अपने आप suit अबेट नहीं होगा, अगर उसके जो assignee or receiver है, उस insolvent क्या करते है, जो वेक्ति insolvent हुआ है, उसके receive कम करना है, लेकिन अगर कुछ receive करने को बचाया, तो उसके लिए एक person appoint किया जाता है, जो वो receive करेगा, और आपके जो creditor है, जिनसे आपने ले रखा है, जिनको आपको पैसा pay करना है, उनको थोड़ा बहुत दिलाएगा, proportionately, ये काम करने के लिए assignee receiver बैसे भी होते हैं, तो इनको ये अधिकार दिया है, कि plaintiff नगर suit file किया था, और उसके बाद वो insolvent हुआ, तो आप continue कर सकते हैं, लेकिन continue करने के लिए, आप एक चोग होने चाहिए, कि आप continue करना चाते हैं, अगर आप फोड continue नहीं करना चाते हैं, तो suit में come to an end, suit dismiss हो सकता है, और आपको security furnish क करनी पड़े की for payment of cost, अगर ये आपने नहीं किया, तो defendant एक application देदेगा, court में किसाभ ये, assignee receiver करना नहीं चाह रहे हैं, continue, या फिर उने security नहीं दिये for the purpose of cost, और इस ground पे court dismiss कर सकता है, suit को, I hope that is clear to everyone, yes or no, समझ मैंना भीया, क्या चल रहा है, क्या चल रही है, क्या security for cost, I hope that is clear, see, चल ये, इसके बाद आजा ये 9, effect of abitement or dismissal, this is also important, 9 is very important, 9 is very important, effect of abitement or dismissal, where a suit abits or is dismissed under this order, underline कर लीजे, अगर एक suit abit हुआ है, या dismiss किया गया है, underline कर लीजे, no fresh suit shall be brought on the same cause of action, अगर इस order में suit abit हो गया है, या dismiss कर दिया गया है, तो fresh suit नहीं लाया जाएगा, same cause of action पे, this is very, very important, इसका sub-rule 2 कहता है, the plaintiff or the person claiming to be the legal representative of a diseased plaintiff, और the assignee or the receiver in the case of an insolvent plaintiff, may apply for an order to set aside the abitement or dismissal, जो भी व्यक्ति है, जो plaintiff या उसके, जो assignee है, receiver है, insolvent के, या party जो मर चुकी है, उसके legal representative, वो चाहें तो इस order को set aside, इस abitment के order को या फिर इस dismissal के order को set aside करा सकते हैं, माल लीजे, court मैं आपने समय पर security furnish नहीं करी, assignee या receiver ने, और court ने क्या करा, dismiss कर दिया, इस dismissal के order को बाद में अगर वो आते हैं कि आप security ले लो, उस समय नहीं कर पाएते हैं, आप कर दे रहे हैं, तो इस court जो है, अगर उसको आप satisfy कर देंगे for sufficient reason, तो वो set aside कर सकता है, उस dismissal को और suit को continue कर सकता है, उस abatement के order को भी अगर बाद में legal representative आता है, तो भी उस abatement के order को set aside करके continue किया जा सकता है, लेकिन fresh suit नहीं लापाऊगे, इस dismissal के abatement के order को आप set aside करा सकते हैं, बट fresh suit नहीं आएगा, ये है आपका rule 9, इसके बाद 11 भी देखिए, important है for prelims, rule 11 बस इतका है अध्यान रखना है कि rule 11 में है क्या application of order to appeal, appeal पे apply होता है या नहीं ये, और जो 12 है, 12 भी important है, इसका rule 12 भी important है execution, जो proceedings है उस पर applicable है या नहीं, इसके बारे में 11 और 12 कहते हैं, तो 11 देखिए, in the application of this order to appeal, so far as maybe the word plaintiff shall be held to include an appellant and the word defendant or respondent, बदब जो plaintiff लिखा है उसकी जगे अपन appellant मालेंगे, जहाँ appeal की बार चल रही है और defendant की जगे respondent मालेंगे, उसमें ये दो parties होगी है, when it comes to appeal, appeal पे ये apply होगा, ये जो order है, ये appeal पे apply होता है, ध्यान रखिएगा, बट इसका जो rule 12 है, वो कहता है कि execution की जो proceedings होती है, जिसके बारे में कल हमने पड़ा था, execution की जो proceedings हैं, उस पे इस order का rule 3, 4 और 8, rule 3, 4 और 8 applicable नहीं है, execution proceedings पे, ये ध्यान रखिएगा, 11 और 12, important है, तो ये होगे आपका order 22, which is abitment, और किन-किन cases में ये बताता है, कि suit के सांथ क्या होगा, suit abit होगा या नहीं होगा, तो death, marriage और insolvency of a party के बारे में बताता है, सबसे पहले हमने death के बारे में देखा, फिर female party की शादी होती है, उसका क्या impact होगा, वो देखा, और हमने देखा कि अगर plaintiff insol हो जाएगा, in that case, क्या होगा, तो ये सारी बतें यहां दी होगा, and I hope that is clear, थोड़ा भग concept भी आपके समझ में आया है, कि ये सब चल क्या रहा है, इसके बाद आजाएए अगले order की तरफ, that is order 23, this is also very important, withdrawal, बहुत important है, order 23, देखिए इस order 23 में हमें क्या-क्या पढ़ना है, order 23 का नाम है, withdrawal and adjustment of suit, withdrawal and adjustment, इसमें basically हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे, इस order में, इसमें हम पढ़ेंगे, abandonment, abandon मतला छोड़ देना, कुछ नहीं है, suit institute किया, उसके बाद छोड़ दिया, खतम कर दिया, that is abandon, उसके साथ होगा withdrawal, एक तो abandonment पढ़ेंगे, आपकी suit abandon हो जाएगा, दूस इस ने किसी lawful agreement से आपस में compromise कर लिया, तो court क्या करेगा, court दोनों party को बुलाएगा, और उस agreement के हिसाब से decree draw करके suit खतम कर देगा, तो basically इस order में आपको तीन चीज़ें बताई गई है, abandonment, withdrawal and compromise, ये तीनों इस order में हमें पढ़ना है, कौन-कौन से rule important है, वो में यहां लिखते गया है, compromise के लिए separate rule है, rule 3, इस rule 1 में क्या-क्या मिलेगा आपको, abandonment और withdrawal, तो देखिए rule 1, withdrawal of suit or abandonment of part of claim, at any time after the institution of a suit, the plaintiff may as against all or any of the defendants, abandon his suit or abandon a part of his claim, पूरा suit abandon कर सकता है, या कोई part छोड़ सकता है, कि ठीक नहीं चाहिए, जाओ ask करो, that is abandonment, ये काम कर सकता है, लेकिन एक बा नहीं लापाऊगे, provided that where the plaintiff is a minor, ये proviso भी important है, minor के case में suit का abandonment खुद से नहीं होगा, क्योंकि minor खुद suit file नहीं करता, वो आगे के order में पढ़ेंगे, minor के बिहाफ पे suit file किया जाता है, by next friend, कोई दूसरा person जो competent है, वो suit file करता है, उसको केते है next friend, तो अगर next friend ने suit file किया, तो वो खुद से abandon नहीं कर सकता, बिना permission of court के वो abandon नहीं कर सकता, ये proviso लिखा है, provided that where the plaintiff is a minor or other person to whom, the provisions contained in rules 1 to 14 of order 32 extent, neither the suit nor any part of the claim shall be abandoned, underline कर लिजे, shall be abandoned without the leave of the court, बिना court की permission से abandon नहीं किया जाएगा, चिक in this case, इसके बाद देखिये sab rule 2, वह सव रूर 2 बात करता है कि अगर ये आपको application देना है तो if it effect देगा next friend, बहुत important नहीं है, इसका sab rule 2 बहुत important नहीं है, sab rule 1 important है, क्योंकि ये बात करता है abandonment की, और sab rule 3 बहुत important है, क्योंकि ये बात करता है withdrawal की, सब रूल 3 बताएगा विड्रॉल के बारे में तो सब रूल 3 देखिए विएर दा कोट इस साटिसफाइड एगर कोट को लगता है कि किसी फॉर्मल डिफेट के कारण सूट वैसे भी खतम हो जाएगा फिल हो जाएगा सूट कोई भी फॉर्मल डिफेट की वज़े से अगर कोट को लगता है कि सूट डिसमिस एणिवेज हो सकता है ऐसे केस में कोट परमीशन दे सकती है प्लेंटिफ को कि भाई या तू विड्रॉ कर ले तो सूट विड्रॉ कर ले देखो एक बात त्यान रखना कोट का परमीशन देता है इन केसे में तो ए है अगर को लगता है कि सफीशन रीजन है कि प्लेंटिफ को एक मौका दिया जाना चाहिए फ्रेश सूट फाइल करने का इन दाट केस ओलसो दा कोट में कि प्रमीशन तो धी प्लेंटिफ कर लो और तुभारा सूट ले आना आगे लिखा है it may on such terms as it thinks which grant the plaintiff permission to withdraw from such suit or such part of the claim underline कर लिजे with liberty to institute a fresh suit यह जो withdrawal with the permission of court किया जाएगा इस case में court उसको liberty देगा क्या liberty देगा liberty to institute a fresh suit in respect of the subject matter of such suit और such part of उसी subject matter के respect में आप fresh suit ले आईए यह liberty के साथ withdraw करने की permission court देगा इसके बाद sub rule 4 देखिए where the plaintiff abundance any suit or part of claim under sub rule 1 अगर आपने abandon किया है suit या फिर और भी withdraw from a suit or part of a claim underline करिए without the permission referred to in sub rule 3 बिना court की permission से आपने withdraw किया है या फिर आपने suit को abandon किया है दोनों cases में आप fresh suit नहीं ला पाएगे fresh suit कब ला पाएंगे जब आपने sub rule 3 के हिसाब से with the permission of court withdraw किया हो तो कि वहाँ court आपको liberty देता है to institute of fresh suit आगे लिखा है sub rule 4 में he shall be liable for such cost as the court में about and shall be underline कर लीजे and shall be precluded from instituting any fresh suit in respect of such subject matter और such part of the claim तो अगर आपने बिना court की permission से withdraw कर लिया है तो भी आप fresh suit नहीं ला पाएंगे य properly court की permission लेकर withdraw किया है in that case आप fresh suit ला सकते है otherwise नहीं ला सकते यह बहुत important है rule 1 बहुत important है कई सारे सवाल इदर से बन जाते है rule 2 भी important है दो रूल 2 में तो काफी concept भी है जो आप limitation act के साथ पड़ते हैं पट यहाँ उतना important नहीं है basic बात समझे जो समझने लायक है for the purpose of problems limitation law not affected by first suit law of limitation affect नहीं होगा first suit के institution से यहां लेखाए in any fresh suit instituted on permission granted under the last preceding rule the plaintiff shall be bound by the law of limitation in the same manner as if the first suit had not been instituted law of limitation आप पर वैसे यह applicable होगा जैसे वो पहला suit ना file हुआ हो जिसको आपने withdraw कर लिया है ना यह माना जाएगा कि वो suit file ही नहीं हुआ और अगर आपका limitation period खतम हो गया है तो फिर उस limitation period को खतम मान लिया जाएगा आप fresh suit उसके बाद नहीं ला पाएंगे अगर आपका cause of action arise होता है law of limitation में limit दी है कि कित्ते दिन के अंदर आप suit file कर सकते है on the basis of that cause of action मान लीजे तीन साल की limit है आपने एक suit file किया लेकिन उसको withdraw कर लिया तो माना जाएगा आपने वह suit file किया ही नहीं cause of action से within three years अगर आपने दूसरा suit file नहीं किया fresh suit file नहीं किया तो आपकी जो remedy है वो lapse हो जाएगी as per law of limitation इसको पढ़ा जाता है along with limitation act उसके साथ correlation में but prelims के लिए उतनी technicality फिलहाल required नहीं है एक basic idea मेरे ख्याल से आपको लगया कि अगर आपने withdraw किया है तो इस बात का law of limitation पर कोई effect नहीं होगा वो वैसे ही applicable होगा जैसे होता है इसके बात देखिए rule 3 this is very important सीधे सीधे सवाल आ जाता है कि compromise of suit किस rule में दिया है यह direct question बनेगा और इस से related आगे कुछ बाते बताई गई है कि इस compromise वाले suit को set aside करने के लिए आप एक suit file नहीं कर सकते यह बात rule 4 3a में बताई है that is important 3a is also important तो जारा देखिए rule 3 क्या है क्या है यह compromise of suit where it is proved to the satisfaction of the court that a suit has been adjusted wholly or in part by any lawful agreement or compromise underline कर लीचे कैसा होना चाहिए agreement lawful agreement होना चाहिए by any lawful agreement lawful agreement से दोनों पार्टी के बीच में compromise हो गया है और compromise in writing and signed by the parties writing में होना चाहिए parties के sign होने चाहिए और where the defendant satisfy the plaintiff in respect of the whole or any part of the subject matter of the suit the court shall order underline कर लीजे the court shall order such agreement compromise or satisfaction to be recorded and shall pass a decree in accordance therewith तो वो जो agreement हुआ है वो जो satisfaction हुआ है दोनों पार्टी के बीच court उसको record करेगा और उस agreement के basis पर decree ड्रॉ कर देगा उस agreement decree होगी इसमें ऐसा नहीं कि compromise हो गया तो decree नहीं होगी आपने suit institute किया है तो decree होगी लेकिन जो decree होगी वो उस agreement या satisfaction जो आपस में समझोता हो गया है उसके basis पर decree court draw करेगा ठीक इसके बाद इसका explanation भी important है वाई साब explanation important है क्योंकि हमने यहां क्या पड़ा है कि lawful होना चाहिए agreement और explanation कहता है agreement or compromise which is void or voidable under the Indian contract act shall not be deemed to be lawful within the meaning of this rule अच्चों agreement होगा है दोनों parties के भीच अगर वो agreement void or voidable है इस पर Indian contract act तो वो lawful agreement नहीं माना जाएगा उसके basis पर decree drop नहीं करी जाएगी इसके बाद rule 3a जैसा मैंने बताया is also important that is also very important 3a bar to suit no suit shall lie to set aside a decree on the ground that the compromise on which the decree is based was not lawful अब इस ग्राउन पर माल लेजे एक आपको का compromise हुआ उस compromise के basis पर court ने decree भी ड्रॉ कर दी अब decree ड्रॉ होने के बाद कोई party एक suit file इसलिए उस decree को set aside कराने के लिए कोई suit file नहीं कर सकती fresh suit file नहीं कर सकते आप उस decree को set aside कराने के लिए इस ground पर कि वो जो agreement था हो लॉपल नहीं था इस ground पर आप suit file नहीं कर सकते दूसरी जो remedies आप वो कर सकते हैं आपी उपी कर सकते हैं suit file नहीं आप कर पाएंगे suit क्या होता है similar jurisdiction के court में जो आप decree को set aside कराने के लिए करते हैं वो आप नहीं कर पाएंगे यह बात ध्यान रखिएगा so that is about 3a इसके बाद 3b that is very very important क्योंकि पूरे अभी हमने representative suit world पहले भी सुना है CPC पड़ते समय लेकिन representative suit की कहीं definition नहीं मिली हम है कहीं CPC में हमने नहीं देखा जहां representative suit को define किया गया हो लेकिन इसके लिए एक rule है 3b जिसमें यह बताया गया है कि representative suit का आप जानते हैं कोई एक वेक्ति है जो बहुत सारे लोगों के interest को represent कर रहा है अकेले तो भाया उन गरीबों को भी पता होना चाहिए कि तुम्हारे नाम के क्या क्या हो गया है तुम्हें जो वेक्ति रप्रेसेंट कर रहा है उसने compromise कर लिया है यह बिना court की permission के नहीं होगा इतर लिखा है no agreement or compromise in a representative suit shall be entered into underline कर लिजे without the leave of the court, बिना court की permission के नहीं होगा, और अगर court की permission के बिना हुआ तो last line में लिखा है shall be void, entered into without the leave of the court, so recorded shall be void, वो वाइद माना जाएगा, क्योंकि आप court की permission लेंगे किसाथ हम ने compromise होगया, with the permission of court ही वो compromise किया जाएगा, और क्योंकि जब विद्धी permission of court करेंगे, तो court क्या करेगा, जितनी interested party अगर उसको लगता है कि उन्हें ये बात पता होनी चाहिए, तो उसको notice बिजेंगे, बता चला हूँ गरीबों का suit इसने पैसे ऐसे लेकर compromise कर लिया, जो represent कर रहा था, क्योंकि बहुत सारे लोगों के interest को represent कर रहा है इसलिए अगर court को inform नहीं किया है, तो आपका महाँ malified कुछ हो सकता है, लेकिन आपने court को inform कर दिया, तो court को अगर लगता है, कि जिन लोगों का interest effect हो रहा है, हमको notice देना चाहिए, तो court ने notice बिज देगा, कि भईया, तुमारे suit का compromise हो रहा है, देख लो तुम क्या करना है, और यह बात सब rule 2 में दी है, notice बिजने माली, explanation 3B का जो explanation है, वो बताता है कि representative suit कौन से होंगे, in this rule, representative suit means, a suit under section 91 और 92, अभी पढ़ेंगे, अपन section 91 और 92, public nuisance से related है, वो representative suit माने जाएंगे, B कहता है, a suit under rule 8 of order 1, order 1 का rule 8, वहीं पढ़ा था अपने representative suit, कि किसको plaintiff की तरह जोइन करना है, किसको नहीं करना है, उससे related, वहाँ आपने देखा था कि representative suit हो सकता है, इसके बास सी देखिए, suit in which the manager of an individual Hindu family issues, और a suit or representing the other members of the Hindu undivided family अगर है, हुए तो उसका जो main percentage और represent कर रहा है, अगर वो कोई suit फाइल कर रहा है, तो उसे on behalf of the other members, उसे representative suit माना जाएगा, इसके अलाबाद D कहता है, कोई भी ऐसा suit, जिस व्यक्ति ने फाइल किया है, और जिनके बिहाफ पे फाइल किया, अगर वो लोग liable होंगे उस suit के judgment से, तो ऐसे suit को भी representative suit माना जाएगा, basically explanation ने ये बताया है, कि कौन से suit representative suit माने जाएगे for the purpose of this rule, ये बात इसके explanation में लिखी हुई है, ये important है, आपके prelims examination के लिए, order है, आपका पूरा suit withdrawal और abandonment ये execution proceeding पर applicable नहीं है, तो बहुत important नहीं है, वो rule is use को में इधर mention नहीं कर रहा हूँ, ये होगा आपका order 23, बहुत important है, rule 1 सबसे ज़्यादा important है, rule 1, 2 और 3, बहुत important, rule 1 में भी आपने देखा, sub rule में abandonment, sub rule 3 में withdrawal, अगर with the permission of court withdraw किया, तो fresh suit ले compromise of suit, ये सारी चीज़ें ध्यान रखियेगा इस particular order के लिए, बहुत important है, इसके बाद आपनाते हैं, अब आगे, तो अब देखिए, जैसा मैं आपको बताया, हर order के अंदर की चीज़ें पढ़ना important नहीं है, जाहां से question बनते है, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ, कुछ ऐस order है, जिनको मैं सिर्फ बताऊंगा, कि इस order का नाम याद रखियेगा, कि किस order में क्या है, सवर ने लिखा है, सवर ने लिखा है, सवर और नोबडी के इच प्रसीजर लाइं सच अवे, थैंक्यू सो मच for this compliment, hope of more law videos on YouTube like this, वार प्रलें सवर, और वार फोकसिंग उन दाट, स कि आप जितने भी crash course available होते हैं, generally online mode में, यह crash course चलाने का परपस ही था, कि आपको किसी paid course की जरूरत नहीं पड़ेगी, if you are attending these crash course classes, और यह जो common subject है, यह किसी विस्टेट के लिए आप पढ़ लीजे, यहाँ, they are beneficial for you, they are anyways beneficial for you, thank you so much for this appreciation, and I would appreciate it more, कि अगर इस live के end के बाद, लोग हैं, but इसके बाद इसे बहुत लोग देखते हैं, तो they may also get an idea about this, जो यह चल रहा है, चलिए, इसके बाद आईए, order next pay, that is 24, अब यहाँ कुछ order है, जिनके सिर्फ नाम ध्यान लखना है, तो 24 is that order, जिसका सिर्फ नाम याद रखना है, payment into court, basically है, क्या court में, defendant को payment करना व उसे, या किसी और चीज़ के लिए, उस पर cost लगाई गई है, तो वो जो payment उसे करना है, कोई debt है, वो कैसे होगा court में, इसके बारे में rules दिये हुए है, order 24 में, order का नाम है, payment into court, 24 का सिर्फ नाम याद रखना है, nothing है, जरूल बूल पढ़ने के जरूरत नहीं है, generally questions नहीं बाद में भाग सकता है, या इस से पैसे देते नहीं बनेंगे, defendant को cost के, तो पहले ही आप से security रखवाई जा सकती है, that is security for cost, उससे related rule इस order में लिखे है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जरूरत नहीं है, सिर्फ order का नाम और नमबर ज्यान रखिएगा, यहां से कोई भी order आप से पूछा जा सकता है, कि किस order में क्या दिया है, 24-25 डीटेल में नहीं जा रहे हैं, लेकिन order number याद रखना है, इसके बाद आएगा commission, लेकिन commission का order उतना important नहीं है, जितने section important है, order में से भी कुछ rule हमें पढ़ने है, बट पहले आपने हैं, इसके section वाले portion पे, तो यहां जो commission बेज आ जाता है, यह कुछ और भी purposes fulfill करने के लिए हो सकता है, सबसे पहले section निकाल लीजिए, जहां part 3 आ जाता है, incidental proceedings, उसमें पहली subheading है commissions, इस commission में 75, 75 से commission चालू हो रहा है, जो 78 तक ही आ है, तो अब मैं आ रहा हूँ अगले topic पे, हमारे that is commission, तो commission में हमें section पढ़ना है, commissions, यह जो commissions है, इसमें हमें पढ़ना है section 75 to 78 और उसके बाद इसका order को लेंगे, तो पहले देखिए section 75, power of court to issue commissions, क्यों court issue करेगा, किस purpose के लिए सब बताया हुआ है, subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court में issue a commission, किस किस purpose के लिए कर सकता, देखिए, सबसे पहला है a, to examine any person, किसी person के examination के लिए, यह हमने CRPC में भी पढ़ा है, किसी भी witness के examination के लिए कर सकते है, यहाँ पे भी लिखा है, किसी भी person के examination के लिए commission हो सकता है, b, to make a local investigation, कोई local investigation करने के लिए, अब यह होते क्या है, examination of person क्यों करा जा रहा है, commission के 12 court में क्यों नहीं बला रहे हैं आप उसको, इसके बारे में आके दिया हुआ है, उसके अभी आएंगे, चीक, तो examination of person के लिए हो सकता है, local investigation, किसी जगे पे जाके investigation करना है तो, और खुल चीज, जो court में present नहीं हो सकती, उस जगे पे जाके investigate करना है, उसके लिए commission issue हो सकता है C है, to examine or adjust account, accounts को examine या adjust करने के लिए, माल लिजे पैसे वैसे का मामला है, partnership में हेर फिर होई है, company में हेर फिर होई है, accounts को examine करना है, या adjust करना है, उसके लिए commission हो सकता है, और D, to make a partition, partition कराना है, property का, for that also, commission में भी issued, E, to hold a scientific, technical, or expert investigation, कोई scientific या technical investigation कराना है, जो lab web में हो सकता है, court के सामने नहीं हो सकता, उस case में भी commission issue होगा, FA to conduct sale of property, which is subject to speedy and natural decay, कोई यासी property, जो थोले टाइम में खराब हो जाएगी, उसकी sale के लिए, भी commission, दिया जा सकता है, इसके बाद जी है, to perform any ministerial act, कोई और ministerial act, ministerial acts, वो acts होते हैं, जिसमें further कोई decision making की ज़रुरत नहीं है, आप को जैसा instruct कर दिया आप वैसा कर दीजी, चुप चाब बस, उनको कहते है, ministerial act, तो court खुद नहीं करके, किसी भी वक्ति को कर सकता है, एक बात ध्यान रखिएगा, CPC में commission issue किसको होता है, किसी भी वक्ति को, जो competent वक्ति लगता है court को, कि इस काम को वो अच्छे से कर सकता है, उसको commission दे देते हैं, जैसे माल लीचे, local investigation की, scientific investigation की अपनने बात करी, तो अब बात करी, तो अब बात करी, तो अब बात करी, तो किसी भी वक्ति को commission में शुकरी जा सकती है, अगर person का examination करना है, तो generally court का इस्तेमाल किया जाता है, कि किसी person को examine करना है, जो इस court के jurisdiction में नहीं ह कि उसके बाहर है, तो जिस court के jurisdiction में वो person है, उसको commission शुकर दिया जाएगा, उसको interrogatories वही, सवाल जवाब लिखके बोल देंगे, कि भाई, उस court को बोल देंगे, कि आप इसको examine कर दीजे, और वो interrogatories हमें पहुचा दीजे, interrogatory आप समझते हैं, सवाल जवाब, इसके बात in a state other than the state in which the court of issue is situate, जिसने issue किया, वो एक अलग state में है, जिसको आप issue कर रहे हैं, वो किसी दूसरे state में बहां के किसी भी आप court को भेज सकते हैं, except high court, high court को ने बेच के, बहा कि किसी दूसरे court को भेज देजे, जिसके भी jurisdiction में वो वक्ति है, जिसे examine किया जाना है, उस court को भेज सकते हैं, and having jurisdiction in the place in which the person to be examined resides, जिस वक्ति का examination होना है, वो जिस भी court के jurisdiction में रहता है, उस court को भीज दिया जाएगा, commission for the purpose of examination of the person, that's it, इसके बाद आजाएए 77 देखिए, letter of request, अगर भारत के किसी दूसरे state में है, तो आप ये भीज देंगे, commission भीज देंगे, भारत के ब provision CRPC में पढ़े हैं, आपने एक दम, वहाँ भी मैं आपको बता है था, भारत के बार भीज लेटर of request, letter of request भीज दिया जाएगा, 78 commissions issued by foreign court, foreign court ने अगर commission भेजा है, तो जो भी central government के, state government के norms है, उसे साफसे, उसे execute किया जाएगा, बहुँ जादा important नहीं है, correct, या शौर करती 66 investigation के purposes के लिए पढ़ा था, भारत के बाहर investigation होना है, तो letter of request भी जाता है, correct, तो 77 यह कहता है, 78 बात करता है, बाहर से इधर आने वाले, जो रूल ज्यादा important है, वह आपका 75 ही है, basically, कि किन-किन purposes के लिए किया जाता है, यह सवाल आएगा कि commission किन-किन purposes के लिए issue किया जा सकता है sections हो गए, इसके साथ हमें क्या पढ़ना है, order, order 26, अब इसके अपन rules देख लेंगे, कौन-कौन से important है, तो देखिए, इस order में rule 1 देख लिजे सबसे पहले, तो, इस order में क्या देख लिजे, rule 1 देख लिजे सबसे पहले, cases in which court may issue commissions to examine witness, तो भाई, वो कौन से cases है, जहां court, witness को बेख सकता है commission, any court में in any suit issue a commission for the examination on interrogatories or otherwise of any person, resident within the local limits of its jurisdiction who is exempted under this court from attending the court or who is from sickness or infirmity unable, अपने ही jurisdiction में भी commission issue कर सकता है, अपने ही jurisdiction में किसी विक्ती का examination के लिए, जो बिमारी की वज़े से court नहीं आ सकता है, या किसी infirmity की वज़े से court नहीं आ सकता, उस case में commission issue कर देंगे, interrogatories, सव बोट से करेगा, जवाब लिखके court में submit कर देगा, यह होता है interrogatories, बस, तो यह हो गया rule 1 में, अपने ही jurisdiction, third देखिए, rule 3 देखिए, where witness resides within court's jurisdiction, a commission for the examination of a person who resides within the local limits of the jurisdiction of the court issuing the same may be issued to any person, किसको करेंगे, किसी भी वेक्ती को कर सकते है, rule 3 बताता है, कि जब आप किसी ऐसे वेक्ती को examine करने के लिए, commission issue कर रहे है, जो आपके ही jurisdiction में है, तो किसी भी वेक्ती को, अगर किसी दूसरे court के jurisdiction में है, तो उस court को, यह हमने section में पढ़ लिया, rule 4, rule 4 is important, rule 1 के बाल, ज्यादा important जो है, वो है rule 4, persons for whose examination commission में issue, किन लोगों के examination के लिए commission issue किया जाएगा, this is very very important, CRPC में हमने पढ़ा था, कि अगर कोई ऐसा witness है, जो जिसे लाया नहीं जा सकता court में without unnecessary delay और expense, उसको examine करने के लिए commission issue होता है, लेकिन वहाँ जो मैंने आपको example बताया था, कि मानलीजे मोदी जी को बलाना है court को examine करने, तो जितना खर्चा मोदी जी को ऐसा witness भपाल बलाने में लग लेकिन CPC के अगर बात कर रहे हैं, तो ऐसे लोग already exempted हैं, इधर जो इस तरीके के offices hold कर रहे हैं, वो already exempted हैं अपनी presence के लिए, तो जिनको वो immunity दी गई है, उनके लिए commission issue किया जाएगा, ये लिखा है इधर, तो देखिए, any court may in any suit issue a commission for the examination on interrogators or otherwise, any person resident beyond the local limit of its jurisdiction, अपनी local limit के, जो court issue कर रहा है commission, उसकी local limit के बाहर अगर कोई व्यक्ति reside कर रहा है, तो वो उस particular court को commission issue कर रहा है, क्यों कर रहा है, क्यों कर रहा है, क्यों कि वो बाहर रहता है, बी देखिए, any person who is about to leave such limits before the date on which he is required to be examined in court, जस दिन उसको आना है court में, उस दिन के पहले वो jurisdiction छोड़के बाहर चला जाएगा, in that case, आप commission issue कर दीजिए, वहां के court को, जहां वो जा रहा है, see, देखिए, any person in the service of the government who cannot in the opinion of the court attend without detriment to the public service, कोई भी ऐसा सरकारी करमचारी, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो सरकार की service में है, और उसको बुलाने से, वो जो public duty perform कर रहा है, वो हिंडर हो की, ऐसे किसमें commission issue कर दिया जाएगा, उसको बुलाने की बजाए, ठीक, तो ये 4 भी आप ध्यान रखिएगा, थोड़ा important है, बाकि यहां क्योंकि rule जादा important नहीं है, जैसा मैंने का section 75 जादा important है, इसके बाद एक rule mark कर लीजे, कुछ गिनी चुनी जगे, इस सवाल पूछा गया है, rule 9 और rule 10 A, rule 9 और rule 10 ने, कुछ गिने चुने states में कई बार ये सवाल किये गए है, commission to make local investigation, हमने 75 में पढ़तो लिया, कि local investigation के clear कर सकते है, उससे related rule इदर दिया है, detail में, कि कहीं पे जाके ही investigate करने की अगर जरूरत है, in that case, commission issue कर दिया जाएगा, in any suit in which the court deems a local investigation to be requisite or proper for the purpose of elucidating any matter in dispute, or of ascertaining the market value of any property, ये सब काम है कि जो जाके उस जगे पर जाके हो सकते हैं, उसके लिए commission issue कर सकते हैं, किसी भी जानकार वेक्ती को, आप आगे देखेंगे, तो लिखा है, the court may issue a commission to such person as it thinks for directing him to make such investigation, जो भी appropriate person लगे, उसको कर सकते हैं, कहने ही बात करता है, commission for scientific investigation, मैंने आपको बता कोई experiment scientific investigation कुछ करा करना है, किसी expert के दौरा जो court में नहीं करके बताया जा सकता, तो भी commission issue कर दिया जाएगे, ये तुम कर लो अपने वहां जाके experiment और वो जो investigation है, scientific है, technical, और उसकी report बना के court में submit कर देना, तो ये भी उसके जानकार विक्ती को कर दिया जाएगा, इसके पावर तो बड़े ही normal है, जो आप अपने general prudence से भी समझ सकते है, ये लिखाए, any commissioner appointed into this order में, unless otherwise directed by the order of appointment, a, examine the parties themselves and any witness, parties को भाई, examine करने के लिए, तो commission issue हुआ है, commissioner बना है, वो examine कर सकता है, b, मैं लिखाए, call for and examine documents and other thing, document, document महा सकता है, गर examine करना है, तो बुलवा सकता है, reasonable समय पे, किसी भी building में, या land पे जा सकता है, जहां जाने के लिए, court ने उसे बूला है, ये सारे power है, commissioner के पास, जो rule 16 में दिये है, कोई ज्यादर technicalities नहीं है, लेकिन important हैं ये, that's all for commission, बस इतना ही पढ़ना है, ये sections हमने पढ़े, जिसमें सबसे important पिछितना है, commission से related, कि किन आपका काम हो गया, अब इसके बाद, जिन, और जिस order पर अपन जा रहे हैं, वो है आपका order 27, लेकिन, जैसा मैंने कहा order 27 में, पढ़ना कुछ नहीं है, हमें पढ़ना है section इसे related, देखिए, order 27 क्या है, suits by or against the government or public officers in their official capacity, सरकार के against, या किसी public officer के against suit file कर रहे हैं, और किस लिए जो official capacity में उसने काम करे, उसके लिए, तो भाईया, सरकारी करम चारी है, अब वैसी बात है, कुछ immunities उसके पास होनी चाहिए, मैंने आपको CPC की पहली class में बताया था, कि अगर government officials को immunities नहीं दी गई, तो रोज उनके against suit file होंगे, और वो कोटी attend करते रहेंगे, अपना जो public duty है, जो काम करना वो छोड़के, वो खोड़ी attend करते रहेंगे, इसलिए proper checks और safeguard इस पे दिये हुए है, जो यहाँ आपको देखने को मेलेगा, इसके लिए, इसको पढ़ने के पहले, order में से तो कुछ पढ़ना नहीं है, section important है, तो जड़ा section 79 निकाल लीजे, बेरिट में, त पहुंचिए section 79 की तरफ, commission खतम हुआ 75 से 78, उसके बाद 79 suits in particular cases, कुछ specific cases के suits है, जिसमें पहली subheading है, suits by और against the government और public officers in their official capacity, 79 बहुत जाधा important है, 79, 80, 81, 82, यह तीन section अपन पढ़ेंगे, तो भाई, किसके against suit के अपन बात कर रहे हैं, government, servant के against, या फिर सरकार के against, इनके against के अ रहे हैं, section जो हमें पढ़ना है, वो देख लीजिए, कौन-कौन से section यहां important है, तो section important है, 79, 80 important है, इसके बाद 81 और 82 इंपोर्टन्ट है, 81 and 82 बस हैं और भी, बट वो इतने ज़्यादा important नहीं है, और order जो है, वो उसका सिर्फ number याद रखिएगा, आप तो that's it, काम हो जाए तो जब आप सरकार के against suit file करेंगे, या सरकार किसी के against suit file करेगी, तो plaintiff का नाम क्या लिखा जाएगा और defendant का नाम क्या लिखा जाएगा, क्योंकि यह suit file कौन कर रहा है, सरकार कर रही है, अब जब तुरंट मुझे वो order का वो rule बता दीजिए, जहां यह लिखा था, ति अगर plaintiff या defendant किसी भी party का description सही नहीं दिया गया है, तो उसको correct कराया जा सकता है, इस चीज़ के बारे मैंने आप से वहाँ बात करी थी, plaintiff या defendant गलत अड़ नहीं हुआ, उसका description proper नहीं दिया गया है, यह किस order के, किस rule में मैंने आपको CPC पढ़ा है, ज़रा को comment में बता दे, तो यह जो चिला रहा हूं में इतनी देर से और पछले 5 दिन से सफल हो जाएगा कसम से, order 1, rule 10, very good, very good, rule 10, sub rule 1, वो description की बात कर रहा था, है ना, कि अगर description गलत दे दिया है, तो भाया जो यहां लिखा है कि सरकार, अगर suit file कर रही है, या सरकार के अगर suit file कर रहे हैं आप, तो न तो किसका नाम लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा, the union of India, word गया यूस किया जाएगा, the union of India, और अगर state के against है, तो state का नाम लिखा जाएगा, इसके बाद 80 है, notice, this is very important, notice बहुत जादा important है, किसी भी सरकारी अफसर के against, आपको अगर suit file करना है, दो महीने का notice देना on respect of any act or voting to be done, by such public officer in his official capacity, until, underline कर लीजे, until the expiration of two months, next, after notice in writing has been delivered to, writing में notice देने के, दो महीने बाद आप suit institute कर सकते हैं, writing में notice देने के, दो महीने बाद ही आप suit institute कर सकते हैं, सरकार या सरकारी करमचारी के against, अगर उसकी official capacity में किये जाने वाले act के against, आप suit file कर रहे हैं, तो, notice किसको दिया जाना है, इससे भी question आ चुके हैं, prelims में, आगे जो AB और WB और C आप देख रहे हैं, इससे भी सवाल Central Government के against suit है, तो notice किसको बेजा जाएगा, Secretary to the, to that government, Central Government के Secretary को, ये भी सवाल पूचा गे, और सबसे ज्यादा पूचा जाने वाला railway वाला है, B, कि railway के against suit करना है, तो notice किसको बेजा जाएगा, General Manager of the railway, इसको mark कर लीजे जारा, General Manager of the railway, को deliver किया जाएगा, और इसके बाद C, आप जाएगा, और ज्यादा पूचा जाने वाला General Manager of the railway, के सवाल है, इसको ध्यान रखिएगा, इसका sub-rule 2 आप देखेंगे, तो आपको ये समझ महाएगा, कि अगर immediate relief required है, सरकार के against, तो बिना इस notice के भी suit file करा जा सकता है, General rule ये होगा, कि दो मैने का notice देना है, वो expire होगा, उ बिना notice के भी हो सकता है, बट ये exception होगा, ये exceptional circumstances में होगा, इसके बाद 81, 81 important है by section, exemption from arrest and personal appearance, सिर्फ execution of decree में arrest या attachment of property करा जाएगा, during the pendency of the suit, क्यों कि अभी एक order अपन ये भी पढ़ने पाले है, जहां judgment के पहले ही, judgment के पहले ही, arrest or detention of property हो सकता है, तो सरकार के against, अ सरकारी के against suit file किया है, during proceeding, ये सारे काम नहीं किया जाएंगे, ये T1 में लिखा है, in a suit instituted against a public officer, public officer के against a suit institute किया है, in respect of any act, purporting to be done by him, in his official capacity, the defendant, underline कर लेजे, shall not be liable to arrest, nor his property to attachment, otherwise than in execution of a decree, सिर्फ decree के execution में ये किया जा सकता है, उसके अलाबा नहीं, and B, where the court is satisfied that the defendant cannot absent himself, from his duty, without detriment to the public service, it shall exempt him from appearing in person, साथ में वो ये भी कर सकते हैं, कि जिस public officer के against a suit file किया गया है, उसकी presence ही exempt कर दें, कि तुम्हें कोट में आ रहा ही नहीं है, क्योंकि भाईया सरकारी करमचारी है, उसके पास काम है, वो आपकी तरह दिन वर वैटके यूट्यूब नहीं देख रहा है, और आप क्या देखते हैं, यूट्यूब में या आप बहुत अच्छे से जानते हैं, वो सरकारी करमचारी बन गया आपाना भी तब क्योंकि अगर आपको वो ही देखना है, तो भी उस तो हमें भी चाहिए, लेकिन एक साही हिदायत देना भी मेरा काम है आपको, इसलिए वह मैं भी इस वीच में आपको दे देता हूं, आप यह मत कहना कभी आपके आपके चैनल है, बिलकुल मिले हैं, आपन तो समाज की क्योंकि परिक्षा के इस जाल से वह बाहर निकल के नौकरी पा चुका है, उसको काम करना है, इसको काम है, इसके बाद 82 देखिये, this is again very important, execution, execution की बात करते हैं कि public officer के अगेंस या सरकार के अगेंस, डिक्री execution के लिए एक बात ध्यान रखियेगा, अगर तीन महीने तक satisfied नही जाएंगे, otherwise नहीं जाएंगे, देखिये हैं लिखाए, we're in a suit by or against the government or by or against the public officer in respect of any act purporting to be done by him in his official capacity, a decree is passed against the union of India or a state decree, पास हो गई है सरकार के अगेंस्ट, और as the case may be the public officer's decree, such decree shall not be executed except in accordance with the provision of subsection 2, subsection 2 के हिसाब से ही execute करी जाएगी, उसके लाब execution नहीं होगा, और subsection 2 क्या कहता ह है, तीन महीने के बाद ही execution होगा, execution shall not be issued on any such decree, underline कर लिजे, unless it remains unsatisfied for the period of 3 months, decree पास हो गई है सरकार के अगेंस, तीन महीने तक अगर वो unsatisfied रहती है, उसके बाद ही आप execution proceeding के लिए जाएंगे, क्योंकि हो सकता है कि वो खुद से ही execute करते हैं, satisfy करते हैं, जो भी liability आई है सरकार क पर पे करते हैं, इन मैंने का समय दिया जाएं, पैस एक बात वही है, सरकार और सरकारी करमचारी के पास समय है, वो परिच्छत तयारी नहीं कर रहे हैं, फिर वेट हैं जी मनने, बस, तो ध्यान रखिएगा, so that's all for this particular sections, और जैसा मैंने कहा, order में तो बढ़ा अपने वो कु बढ़ान suits by or against government में यही बताया है, कि किसके against by करना है, तो उस अपन ने section में देख लिया, कि अगर central government के against करना है, तो किसको party बनाना है, state government के against करना, तो किसको party बनाना है, क्या नाम लिखना उस अपन ने देख लिया, इधर कुछ important नहीं है, order number ध्यान रुकिए, अगला जो हैं, इन से बहुत question पूछे जाते हैं, 31 तक, 27 से 31 order का नाम और number पूछे जाने की संभावना बहुत जादा होती है, क्योंकि इन orders से rules generally पूछे नहीं जाते है, इसलिए सिर्फ order का नाम याद रखना है अपने को, कि क्या है, तो 27A देख लिए, suits by or against the government और public officer होगे अपना, इ किसी दूसरे statutory instrument की validity को लेके है, तो उससे related rules इस order में दिये हैं, पढ़ना पढ़ना नहीं अंदर, इसके बाद next order देखिए, 28, suits by or against military और naval men और arm, airmen, तो यह जो arm forces के person है, उनके लिए थोड़े से special rules बनाएगा है, वो इस order में दिये है, order का number ध्यान रखिएगा, बस 28, इसके a name other than their own, partnership firm हम है, तो उनसे related कुछ rules दिये हैं, इस order में, order 30, जी, तो सिर्फ नमबर याद रखिए, ऐसे 31 में भी सिर्फ नमबर याद रखिए, order 31 डिल करता है, suits by or against trustees, executors और administrators से related, बाकी अंदर से सवाल पूछे, नहीं जाएंगे, इसलिए पढ़ने की ज़रूरत उसको हमे बिलकुल भी नहीं है, तो यह हो गए आपके order 31, अब अपनाते हैं order 32 पे, अब आईए ज़रा order 32, that is important, किदर से अंदर से question पोचे जाएंगे, इसके rules भी बहुत important है, और यही मैंने target रखा था, आज की class का, और आपसे कहा तक, यह हम बड़े आराम से कर लेंगे, 22 दे चालू किया, 32 पे आगए है, तो कि भी यह वीच में ज्यादा चीज़ा है, important नहीं है, कल हमने सिर्फ दो order डिल करें, क्योंकि वहाँ वैसी requirement, आज आईए ज़रा 32, सबसे पहले तो order number का सवाल आता है, कि minor और unsound mind के person से related, जो suit के लिए rules दिये हैं, वो किस order में दिये हैं, ध सबसे पहले इसमें rule 15 मार्क कर लीजिए, यह कहता है, rules 1 to 14, except rule 2a, to apply to person of unsound mind, यही जो 14 rule है, यही 14 rule किस पे applicable होंगे, person of unsound पे भी same apply होंगे, इसलिए पहले हमने इसको देख लिए, अब देखते है rules, rule 1 पे आईए, तो भाई देखिए, order आगए है, अपन 32, आज का आखरी order, order 32, सबसे पहले rule 1, important है, minor to sue by next friend, एक minor अगर plaintiff है, किसी minor को अगर suit file करना है, तो वो खुद नहीं करेगा, उसके बहाफ पे कौन suit file करेगा, next friend कहते हैं उसे, यही सिदे सिदे question आते है, कि minor को different कौन करेगा, तो guardian add return कहते हैं उसको, वो करेगा, और suit file कौन करेगा, plaintiff के बहाफ तो, sorry, minor के बहाफ पे suit file कौन करेगा, next friend, ध्यान रखियेगा, तो बस इतना ही ध्यान रखना है, every suit by a minor shall be instituted in his name by a person, who in such suit be called the next friend of the minor, minor के बहाफ पे अगर suit file करना है, तो suit file कौन करेगा, next friend करेगा, ध्यान रखियेगा, इसके बास सीधा आ जाई है, 3, rule 1 के बाद आ जाई है, सीधा, 3, guardian for the suit to be appointed by court for minor defendant, अगर minor के against suit file किया गया है, minor किसी suit में defendant है, तो इसके लिए guardian appoint किया जाएगा, इसको क्या कहते है, guardian ad litem, लिख लीचे, guardian ad litem, कहते हैं इसे, gillotent term है, guardian मनाया जाएगा, कौन बन सकता है, यह सवाल आता है, बहुत important है, इसका retirement, यह सब सवाल बनते है rule 3, where the defendant is a minor, the court on being satisfied of the fact of his minority shall appoint a proper person to be garden for the suit for such minor, इसे भी proper person को बना सकते है, अभी proper person को बना सकते है, अभी proper person को होगा, कोई भी वेक्ती हो सकता है, जो कि competent हो, contract करने के लिए, उस age हो और वो सब satisfy, अभी आगे वो चीज़ आप देगा, अगर बना जाता है, अगर natural parent है, तो नहीं किसी और परसन को रूणा जाता है, इसके बाद देखिए sub rule 2, in order for the appointment of a guardian for the suit, may be obtained upon application in the name and on behalf of the minor, minor के बिहाफ पे भी application हो सकती है, कि भी या गार्दन अपॉंट कर दिया जाए, या फिर plaintiff भी application दे सकता है, जो suit file करने, क्योंकि उसको बता है, minor के again suit file करने जा रहा हूँ, वो तो लड़ेगा नहीं आपके गार्डिन अपॉंट कराना तो प्रिंट भी एप्लिकेशन दे सकता है कोई दूसरा वेक्ति दे सकता है जो गार्जन बनना चाहिए कतम सबर्ड भाएंड बहुत इंपॉन करेगा इसलिए गार्डिन किस वक्ती को बनाया जाएगा इसलिए इडर्स इंच्रेस्ट निधुम sub rule 5 बहुत important a person appointed under sub rule 1 to be guarded for the suit for a minor shall unless his appointment is terminated by retirement or removal or death continue as such throughout all proceedings arising out of the suit including proceedings in any appellate revisional code and any proceeding in execution एक बार जसको गार्टन अपोइंट कर दिया गया है minor defendant का वो continue करेगा जब तक retire ना हो जाए terminate ना हो जाए retire ना हो जाए, remove ना कर दिया जाए death ना हो जाए, तब तक वो continue करेगा आगे की सारी proceeding, appeal वापील में भी वो ही represent करेगा execution में भी वो ही represent करेगा इसके बाद आजाए rule 3A this is important decree against minor not to be set aside unless prejudice has been caused to his interest अगर मान के जाए यह proof होता है कि जिस व्यक्ति को appoint किया गया था, उसका interest adverse था, लेकिन जब तक यह proof नहीं होगा कि उस adverse interest की बज़े से minor का interest affect हुआ है, तब तक set aside नहीं करा जाएगा decree को, अगर minor defendant था, उसके बिहाफ पे किसी गाजन को appoint किया गया और decree आ गई है और यह पता चलता है कि interest adverse था उस व्यक्ति का, तो सिर्फ मेरली इस बात से decree set aside नहीं होगी यह भी प्रूफ करना पड़े का हुआ कि उस adverse interest की वज़े से minor का interest prejudice हुआ है no decree passed against a minor shall be set aside merely on the ground, that the next friend or guardian for the suit of the minor had an interest in the subject matter of the suit adverse to that of minor, कि minor's adverse interest सेफ इस ground पे set aside नहीं होगी but the fact that by reason of such adverse interest of the next friend or guardian for the suit, prejudice has been caused to the interest of the minor, उस adverse interest की वज़े से minor को prejudice cause हुआ है, minor का interest affect हुआ है, in that case only the decree will be set aside otherwise not, इसके बाद आई है rule 4, who may act as next friend or we appointed as guardian, very important किसको appoint करा जा सकता है next friend या guardian, तो देखिए any person who is off underline कर लीचे sound mind and has attained maturity may act as next friend of a minor or as is guardian for the suit sound mind का होना चाहिए maturity attain कर ली हो और उसका interest adverse नहीं होना चाहिए यह आगे लिखा है, provided that the interest of such person underline कर लीचे, provided that the interest of such person is not adverse to that of the minor minor के interest से adverse interest आपका नहीं होना चाहिए तो आपको appoint किया जा सकता है as a plaintiff or guardian sound mind होना चाहिए, यह of majority होना चाहिए sub-roll 3 भी पढ़िए important है no person shall without his consent in writing the appointed guardian for the suit बिना उस वक्ति के written consent किसी भी वक्ति के बिना written consent के उसको guardian नहीं बना जाएगा किसी minor different hand का इसके बाद rule 6 भी थोड़ा important है rule 6 भी थोड़ा important है इसको भी देखिए reset by next friend or guardian for the suit of property under decree for minor अब यह वक्ति क्योंकि minor के बेहाफ पर suit file कर रहा है या defend कर रहा है तो इसके पास अपने individual right नहीं होगे property property लेने के our next friend or guardian for the suit shall not without the leave of the court receive any money or other movable property on behalf of a minor minor के बेहाफ पे कोई पैसा या और more property आप नहीं लेंगे बिना court की permission के court को confidence में लेना है इसके बाकि उसके पहले काफी सारे questions है जैसे rule 4 बहुत ही जादा important है कि किसको बनाया जा सकता है rule 1 बहुत important है कि next friend suit file करेगा on behalf of minor guardian बना जाएगा तीन में तो यह वाले rule थोड़े जादा important है इसके बाद rule 7 वैसे important नहीं है सिर्फ इतना समझ लीजे agreement or compromise by next friend or guardian अगर बिना court की permission के हुआ है तो वो valid नहीं होगा इसका जो sub rule 2 है वहाँ लिखा है any such agreement or compromise entered into without the leave of the court so recorded shall be voidable against all parties other than the minor minor को छोड़के बाकि सारी parties के against वो voidable होगा अगर कोई compromise कर लिया गया है बिना court की permission के तो बाकि सारी parties के against वो voidable होगा minor चाहे तो उसे avoid कर सकता है यह ध्यान रखिएगा 8 बहुत ज़्यादा important 8 बहुत ज़्यादा important और 9 भी बहुत ज़्यादा important यहां से directly question आये है prelims के retirement of next friend किस rule में दिया है या removal of next friend किस rule में दिया है और किन किन ग्राउंड पर removal हो सकता है यह direct question आते है प्रिलम्स में rule 8 देखिए retirement of next friend unless otherwise audit by the court a next friend shall not retire without first procuring a fit person to be put in his place next friend अगर retire होना चाहता है वो बंतो गया next friend minor का और suit file कर दिया अब वो retire होना चाहता है तो पहले उसे कोई दूसरा fit और suitable person लाना पड़ेगा एक दूसरा next friend लाके देना पड़ेगा fit person तब आप retire हो सकते है नाइन देखिए removal of next friend कैसे next friend हटेगा हटाया जाएगा where the interest of the next friend of a minor is adverse to that of minor अब से पहला माग कर लीजे जहां उसका interest adverse है वहां आटाया सकता है और where he is so connected with a defendant minor का interest affect हो सकता है तो यह ground है कि व्यक्ति का interest जो है next friend जो है उसका interest adverse है to minor पहला ground of removal दूसरा है और where he does not do his duty यह सीधे सीधे mark कर लीजे सीधे सावाल आता है which of the following is not a ground of removal of next friend या which of the following is a ground of removal of next friend यह ध्यान रखिएगा सबसे पहले है interest adverse है अगर तो दूसरा अगर आप duty दंग से नहीं कर रहा है तो where he does not do his duty or during dependency of the suit underline कर लीजे ceasers to reside within India भारत छोड़के आप बाहर चले गए हैं इस ground पे भी remove किया जा सकता है और उसके बाद है और for any other sufficient cause इसके अलावा कोई दूसरा sufficient cause तो ये चार बाते ध्यान रखिएगा अगर interest adverse है तो या फिर आप अपना काम धंग से नहीं कर रहे हैं तो या भारत छोड़के चले गए हैं या फिर कोई और sufficient cause ये चारों बाते ध्यान रखिएगा इसके बाद rule 10 भी important है number नहीं पूछा जाएगा 10 का लेकिन stay of suit पूछा जाएगा कि अगर मान लीजिए next friend का removal हो गया है या death death हो गई है तो ऐसे case में जब तक दूसरा appointment नहीं हो जाएगा stay हो जाएगी proceedings on the retirement removal or death of the next friend of a minor further proceeding shall be stayed until the appointment of a next friend in his place जब तक दूसरा next friend नहीं होगा proceedings stay कर दी जाएगी ये भी सवाल पूछा जाता है इसके बाद 12 course to be followed by minor plaintiff or application attainment majority अब दिखिए ये कहानी के लिए आप समझ लीजिए 12, 13, 14 important नहीं है अब ये बात हो रही है कि कैसे minor के against और कौन minor के बिहाफ पे suit पाई करेगा प्री में जादा कर question वहाँ से आते हैं 12, 13, 14 बस ये बता रहे हैं कि अगर वो minor major हो गया during the pendency of the suit तो उसके पास क्या-क्या option है वो क्या-क्या कर सकता है जैसे 12 बता रहा है course to be followed by minor plaintiff और applicant on attaining majority उसने majority attain कर ली है तो उसके पास option है वो चाहे तो suit abandon कर सकता है छोड़ सकता है या फिर हो सकता है continue करें अगर continue करना है तो वो application देगा next friend की जगे next friend को replace कर दिया जाएगा उस minor से क्योंकि अब वो major हो गया है तो अब वो अपने नाम से suit continue करेगा यही basic बात नहीं है क्यों है कोई जादा technicalities में नहीं है 13 देखिए where minor co-plaintiff attaining majority desire to repudiate suit co-plaintiff है उसके साथ कोई दूसरा plaintiff भी था minor co-plaintiff है minor क्योंकि वो co-plaintiff minor था इसलिए next friend उसके भी हाफ पे suit में co-plaintiff बना अब यह co-plaintiff जब major हो गया तो उसको option दिया जाएगा कि यह तो चाहे तो continue कर तो चाहे तो छोड़ दे अगर वो छोड़ता है अगर ऐसा co-plaintiff जो minor था major हो गया है अगर वो suit छोड़ना चाहता है लेकिन अगर वो necessary party यह सब concept अपन पहले सीपी सीम पर चुके हैं अगर वो necessary party है तो आप जानते हैं उसका suit में होना party ज़रूरी है as a plaintiff वो तो छोड़ना चाहता है लेकिन क्योंकि necessary party है इसलिए उसको defendant की तरह add कर दिया जाएगा इसको कहते है pro forma defendant इसके बाद 14 है unreasonable or improper suit अगर मान लीजे एक minor plaintiff जिसके विहाफ पे suit file किया गया था major होने के बाद उसे लगता है कि भाई साब ये तो फर्जी suit था फालतों में next friend ने ये suit किया था reasonable नहीं था या improper नहीं है तो वो suit खतम कर सकता है या अधिकार उसके पास है rule 14 ये बताता है that's it लेकिन free में ज़्यादा पूछे जाने की संभावना 1 की है 3 की है 6 की है ये थोड़े ज्यादा इनके पूछे जाने की संभावना है थोड़ी ज्यादा है और 15 जैसे आपने देखा यही सारे प्रोवेशल किस पर अप्लिकेबल है इसके अलावा 16 16 पढ़ने की ज़रुवत नहीं है देखिए 32a इसका भी सिर्फ ओडर नंबर ध्यान रखिएगा नाम याद रखिएगा कि इस ओडर में क्या है 32a में है suits relating to matters concerning the family family related matters के suit के बारे में कुछ special rules दिये हुए है ये इस ओडर में 32 बस नंबर ध्यान रखिएगा इस से जादा नहीं पढ़ना इसके बाद है order 33 suit by indigent person अब आजाईए ज़रा आज के order पे that is order 33 suits by indigent person देखिए थोड़ा सा brief समझते हैं इस order का जैसा हमने हर दूसरे order के साथ किया है कि पहले मैं आपको थोड़ा सा brief introduction उस order के बारे में उसकी कहानी बता दूँ है फिर आपन rule follow करेंगे ताकि वो जो rule है वो court fee लगाई जाती है तो माल लेजे आपके पास इतना पैसा भी नहीं है कि आप court fees अभी हम पढ़ेंगे कि indigent कौन होता है इस particular order के हिसाब से detail में उसमें जाओंगा आप इतना समझे इसके पास एकदम पैसे नहीं है उसको अगर suit file करना है तो क्या करना है तो suit file करने के पहले एसा व्यक्ति court जाके application file करता है जहां वो यह permission सीख करता है court की कि साब मुझे permission दी जाए to file the suit as an indigent person or as a popper वो व्यक्ति पहले application file करेगा court में कि मुझे आप permit करिये कि मैं as an indigent person suit file करका हूं अगर यह application उसकी accept हो गई तो फिर उसको court fee नहीं देना पड़ता है लेकिन फिर भी बहुत processing fees वगेरा लगती है court fee से आप माफ हो जाएंगे लेकिन कुछ nominal processing fees वगेरा स्टिल practical बता रहा हूं कि थोड़ी बहुत लगाई जाती है लेकिन जो major portion है वो सब आपका माफ हो जाता है court fees का ठीक तो यह होता है indigent person का suit अगर मालनीचे आपकी application reject हो गई आपने application फाइल करी to see you as a proper लेकिन आपकी application अगर reject हो गई तो फिर आप ordinary suit की तरह ला सकते हैं फिर आप पैसे भरके normal suit की तरह ला सकते हैं उससे अगर reject हो गई है तो अगर आपकी application grant कर दी अगर को to file a suit as an indigent person तो उससे withdraw भी कर सकते हैं उसके भी provision इदर पर दिये हुए है important question इदर से आते है indigent person कौन है और indigent person अगर किसी वेक्ती ने as an indigent person suit file किया है suit का जो judgment आएगा उसमें आप जानते है suit से related cost में दिलाई जाती है cost के बारे में अपने detail discussion CPC में already कर चुके है CPC की पढ़ा कैसे जाता है वेरेक्ट से comfortable कराया था उस class के हमने discuss किया था cost का purpose क्या है judgment आने के बाद भी या दूसरी party की जो समस्या है उसको जो expenses हुए इसको defend करने में या माली जे plaintiff जीता है तो उसने suit file किया उसका पैसा खर्चा हुआ तो opposite party से adverse party से cost दिलबाई जाती है यहा important question यह आता है कि indigent person अगर succeed हो गया rule 10 में लिखा है तो cost कौन पे करेगा अगर suit fail हो गया तो cost कौन पे करेगा यह important question problems में पूछेगा है multiple state judiciary examination में तो I hope the brief is clear है क्या एक गरीब व्यक्ति है जिसके पास court fee जमा करने के पैसे नहीं है वो पहले court से permission मांगता है के application के थ्रू और उसके बाद उसको अगर permission मिलती है तो वो suit file करता है as in indigent person नहीं मिलेगी तो आप ordinary person की तरह normal suit file करेंगे अब आजाई जाए जारा order 33 के rule 1 पे suits may be instituted by indigent person subject to the following provisions any suit may be instituted by an indigent person explanation बता है कि indigent person होता कौन है a person is an indigent person बहुत इंपोर्टेंट सवाल है प्रलम्स का कौन है indigent person यहां थेखिए A if he is not possessed of sufficient means other than property exempt from attachment and execution of a decree on the subject matter of the suit underline कर लीजे to enable him to pay the fee prescribed by law for the plaint in such suit अगर व्यक्ति जो suit file करने जा रहा है उसमें plaint के साथ जो fees pay करनी है आपको अगर वो fees pay करने में आप सक्षम नहीं है उतने resources आपके पास नहीं है आपके पास उतना पैसा नहीं है court fees pay करने का तो आप indigent person है इसमें कुछ चीज़ें exempt करी जाएंगी जब यह देखा जाएगा कि आपके पास resources है या नहीं as an indigent person suit file करने के ऐसी properties जो attach नहीं होती decree में execution of decree में जिन properties का attachment नहीं किया जा सकता उन properties को include नहीं किया जाएगा यह देखने में कि आप indigent person है या नहीं अब तुरंत मुझे section का number बता दीजिए कि कहां वो properties mention है जिनको attach नहीं किया जा सकता for the purpose of execution of decree जरा तुरंत बता दीजिए provision पढ़ाय है भाई हमने maintenance वाली भी बताई थी मने कि maintenance के decree है तो salary कितनी attach होगी correct section 60 that's correct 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 60 तो भाया वह जो properties है उसको consider नहीं करेंगे यह देखने में कि वक्ति इंडिजन है या नहीं that's it इसके बात भी देखिए we are no such fees prescribed अगर मान लीचे किसे suit में fees prescribed भी नहीं है तो फिर कैसे देखेंगे कि यह वक्ति इंडिजन है या नहीं तो उसके लिए लिखा है this is very very important if underline कर लीचे if he is not entitled to property worth 1000 rupees अगर उसके पास 1000 रुपे की भी property नहीं है अधर देंद प्रपरपरटी इंडिजन फिर्म बाकी सारी चीज़ें वही है कि जो exempted है उसको छोड़के दिखा जाएगा कि इसके पास 1000 रुपे भी है या नहीं एक 1000 रुपे यह 1000 की property आपके पास नहीं है तो आप indigent person माने जाएंगे उन cases में जहां कोई fees prescribed नहीं है जहां fees prescribed है अगर आपके पास वो fees देने का पैसा नहीं है तो आप indigent माने जाएंगे तो indigent कौन होता है जहां जब वह suit file कर रहा है अगर कोई fees prescribed है वो देने की हालत में न जाएगा to file a suit as an indigent person उस application पर hearing होगी देखा जाएगा कि वह इतना गरीब है कि नहीं इसके बाद सीधे आ जाएए rule 5 पे जरा मैं order इदर लिख देता हूं आपको कि क्या हम कर रहे हैं कौन सा order हम पढ़ रहे हैं इसमें कौन-कौन से हमें rule पढ़ना है so order 33 हम लोग पढ़ रह है रूल कौन-कौन से हम पढ़ रहे हैं इसमें तो सबसे पहले हमने पढ़ा है rule 1 इसके बाद आजाए रूल 5 rejection of application मैंने बताया यह जो indigent person इसको एक application देनी है इसको permission लेनी है quote की to file a suit as an indigent person कब वो application reject हो जाएगी कब आपको permission नहीं मेलेगी to file a suit as an indigent person वो इतर लिखा हुआ है the quote shall reject an application for permission to sue as an indigent person A where it is not framed and presented in the manner prescribed by rules 2 and 3 इधर जो पहले rule 2 और 3 दिये हुए जिसमें दिया है content of application और presentation उसके कुछ rules prescribe किये गए है इसी order में कि इस तरीके से आपको application देनी है अगर आपने वो rule following करे तो इस ground के application reject हो सकती है to suit a file as an indigent person B देखिए where the applicant is बहुत important है यह सारे grounds of rejection आपको याद करने है इनको underline करते जाहिए B कहता है where the applicant is not an indigent person अगर आप indigent person नहीं है तो आपकी जो application reject हो जाएगी court कैसे पता लगाएगा कि आप indigent person है या नहीं एसस करेगा आपकी property को देखेगा अगर fees prescribed नहीं है तो अजार रुपर तक की property है fees prescribed तो उतना पैसा आपके पास नहीं है अगर court के सामने यह proof हो गया कि नहीं आपके पास उतता पैसा है तो आपको permission नहीं मिलेगी to file a suit as an indigent person और आपकी जो application है reject हो सकती है इस ground पे see देखिए where he has within two months this is important where he has within two months next before the presentation of the application disposed of any property fraudulently just then इस व्यक्ती ने application file करी है to file a suit as an indigent person अगर उस date से immediately पिछले दो महने के बीच पिछले तो महने में अगर इसने अपनी कोई property dispose off करी है fraudulently तो इसको permission नहीं मिलेगी to file a suit as an indigent person ऐसा क्यों क्योंकि आपने intentionally अपने आपको गरीब बनाया है आपके पास property थी आज आप application file कर रहे हैं to sue as an indigent person लेकिन पिछले दो महने में आपने एक fraudulent transaction किया जिसमें आपने अपनी property किसी और को देदी अगर आपने ऐसा कोई fraudulent transaction पिछले दो मेने में किया है तो कोट आपकी इस application को reject कर देगा इसके बाद देखिए डी वेर हैस allegations do not show a cause of action आपके पास अगर cause of action नहीं है तो तो आप अगर indigent person नहीं है तो भी suit file नहीं होगा यह तो rejection of plaint में भी हमने पड़ा था जरा order or rule number लिख दीजे एदर rejection of plaint all right Vishal that's correct rejection of plaint के साथ आपको देखना है भाई normal विक्ति की भी plaint reject हो जाती है याभी अपनने देखा है to cause of action ही अगर आप disclose नहीं कर पा रहे हैं तो भी plaint reject होगी इधर भी होगी that's correct इसके बाद देखें next where he has entered into any agreement with reference to the subject matter of the proposed suit under which any other person has obtained an interest in such subject matter just subject matter का suit file करने वो आया है अगर उस subject matter से related उसने कोई agreement कर लिया है उस subject matter से related इस व्यक्ति ने कोई agreement किया किसी दूसरे व्यक्ति के साथ और इसमें उस दूसरे व्यक्ति का कोई interest create हो गया है माल लेजिए एक घर से related suit file करना था एक व्यक्ति को और वो व्यक्ति as an indigent person suit file करना चाता है उस घर का लेकिन इसने क्या किया है एक agreement कि थूरू इसने किसी दूसरे व्यक्ति को उस घर में interest दे दिया तो अब हो सकता है कि उस दूसरे व्यक्ति के पास पैसा हो आप बले इंड उसरे व्यक्ति का interest अगर create कर दिया उस subject matter में तो तो भी आपकी जो application है to see you as an indigent person और as a proper ये reject हो जाएगी इसी के तरह अगला भी है F देखिए where the allegations made by the applicant in the application show that the suit would be barred by any law for the time being in force अगर वो suit barred है by any law ये हमने order 7 के rule 11 में भी पड़ा था कि अगर वो suit barred है by any law मान लिजे it is barred by limitation तो complaint आपकी reject हो जाएगी वो ground इदर पे भी दिया हुआ है इसके बाद G, D की तरह है जी देखिए where any other person has entered into an agreement with him to finance the litigation किसे दूसरे उस indigent वेक्ति उसके खुद के पास पैसा नहीं है लेकिन उसने किसे दूसरे वेक्ति के साथ एक agreement कर लिया है और वो दूसरा वेक्ति इस indigent person का litigation finance करने वाला है उस agreement के थूँए अगर आपने कोई agreement कर लिया कि भाया हमारा जो पूरा खर्चा होगा इस case को करने में वो आप उठाएंगे अगर यह agreement उसने किसी के साथ कर लिया है तो obviously इस ground पे यह application जो आप file कर रहे हैं जिसमें आप अपने आपको indigent बता रहे हैं और court से permission मांग रहे है suit file करने कि under order 33 वो application reject हो जाएगी तो I hope all the grounds are clear और इन सारे grounds को आपको दिमाग में रखना है यहां से question आता ही आता है बहुत important है यह rule 5 किन-किन ground पे reject होगा तो सबसे पहले तो 2 और 3 का compliance नहीं किया आपने या फिर आप indigent ही नहीं है या फिर तीसरा कि पिछले 2 मेने में आपने अपनी property dispose off कर दी है या फिर आपके पास cause of action ही नहीं है या फिर आपने किसी agreement के थो किसी दूसरे person का interest create कर दिया है उस subject matter में उस property में जिससे related suit है in that case also your application में भी rejected या फिर इसके अलावा law से बार्ड है वो suit तो भी application reject हो जाएगी या फिर अगर आपने किसी दूसरे वेक्ती के साथ agreement कर लिया है कि कोई दूसरा वेक् finance करेगा in that case also your application में भी rejected तो यह rejection के grounds है बहुत जादा important है आपका rule 5 इसके बाद देखिए 9 rule 9 बात करता है विड्रॉल की देखिए rejection आपने application दी court ने देखा समझा hearing curry reject कर दीगे आपको permission नहीं दे रहा है विड्रॉल कब होगा rule 9 का जब permission आपको मिल गई है लेकिन उसके बाद court उस permission को withdraw कर रहा है एक बार देने के बाद court उस permission को withdraw कर रहा है that is rule 9 इसको देखिए जरा withdrawal of permission to see you as an indigent person the court may on the application of the defendant defendant की application पे यह हो सकता है और of the government pleader या फिर government pleader की application पे of which seven days clear notice in writing has been given to the plaintiff साथ दिन का return notice देख दिया जाएगा plaintiff को order that the permission granted to the plaintiff to see you as an indigent person be withdrawn कि भाई तुमने जो permission ले ली थी court से तुमें जो court ने permission दे दी थी to file a suit as an indigent person उसको withdraw किया जाना है किस ground पे withdraw कर सकते हैं देखिए जरा a if he is guilty of vexatious or improper conduct in the course of the suit वो during the course of the suit उसका जो conduct है वो vexatious है improper conduct है उसका conduct सही नहीं है उस suit में एक तो फ्री में permission मिली है तुमें court ने फ्री में आपको यह सुबधा दे कि चलो ठीक है आप court fee मतो और suit और उसके बाद आप hero बन रहे हैं वहाँ तो this is not allowed जैसे यह crash course चल रहा है यूट्यूब पर लाइग अब इसमें आपकी demands नहीं हो रही है कोई कर लो कोई कर लो ब्लैक बटा पढ़ लो है वाइट और ब्लेक में कुन सब्सक्राइब तो क्या भारत की जनता बहुत अतरंगी है भारत की जनता को यहीं समझ में आता कि कि एक यह मैं चाहिए का जीवान में जिस दिन में वाइट रखता हूं उस दिन जनता के 30 से बिलैक कर लो एक जे जो फिरफ खांथाम में हमेशा स्टूडेंट्स को देता हूं कि अब एक्षिली मैं सेलेक्ट करते हूं आज ब्लैक है तो थोड़ा कंट्रास रहेगा बोट तो प्रपर ली विजिबल रहेगा लेकिन मैं बता रहा हूं इस देश की जंता को सेटिस्फाय करना भाई साहब नेक्स्ट विंपसिबल है उपर से देश की जंता कि जो इक्षाय कोक्रिट करना असमभव है । क्यों पता jest यहां कि जंता आगर बाहर जाती है खाना के कि तो वो ऐसा restaurant हुंती है जहां मिले घर जिसा खाना, restaurant marketing कर रहा है ये बोलके, कि हमारे हां घर जिसा खाना मिलता है, एक तो ये हो गया, कि आप जब बहर खाने जा रहे हैं, तो आपको चाहिए घर जिसा खाना, restaurant पर जहां, जो ये बोलके marketing कर रहा है, कि हम घर जिसा खाना देते तो मेरे भाई, अगर तुम्हें बजार का टेस्ट चाहिए, तो किसी रेस्टोरेंट में चले जाओ, तुम क्यों चाह रहे हो कि महां जाके घर जिसा खाना खाना है, और अगर तुम्हें घर वाला खाना है, तो नॉर्मल मसाले में खाना बनाओ, घर वाला खाओ, उसके लिए क्योंकि आपकी इसलिए इसलिए कोई भी वैक्ती अपनी मार्केटिंग स्किल्स से आपको बना जा रहा है और आप बने जा रहे हैं करेक्ट तनली ये डोगला पने अशनीर्वाही अपने फिवरेट है सीलिए इसलिए मैं कहता हूं आप अपना समय कहां व्यर्थ कर रहे हैं कि कैसे करें इसी में पूरा समय आ रहा है वह देख लिया चलोड़ी अच्छी बाते देखना देख उसके बाद कुछ हो नहीं रहा है उसके बाद भी मोटिवेशन चाहिए दिन भर पता नहीं कौन सा मोटिवेशन चाहिए पढ़ाई करने कर वाई इतना क्या मोटिवेशन का वीडियो चल रहा है इसी लिए इस तरीके की मार्केटिंग भारत में सक्सेस्फुल हो जाती है क्योंकि आपको बाहर जाना है तो घर में बने तो बाहर रहता है तो आजा यह रूल नाइन पर वापस इसलिए अगर यह जो इंडिजेंट परसन है जिसको परमीशन देदी ग if it appears that his means are such that he ought not to continue to sue as an indigent person अगर बाद में को लगता है कि इसके पास sufficient means है या आगे है इसके पास sufficient means है और इसको indigent person की तरह suit करने की जरूरत नहीं है in that case withdraw किया जा सकता है वो जो permission आपको दी गई है to file a suit as an indigent person see देखिये if he has entered into any agreement with reference to the subject matter of the suit under which any other person has obtained an interest in such subject matter आप permission लेने के बाल रिजेक्शन वाले में भी ये similar point था लेकिन वहां क्या था कि आपने पहले ही agreement में enter कर लिया यहां आपको permission मिल गई है उसके बाद court को बता चल रहा है कि आपने एक agreement कर लिया है जिसमें आपने उस subject matter में किसी दूसरे विक्ती का interest create कर दिय है तो इस ground पे आपको जो permission दी गई थी to file a suit as an indigent person वो permission withdraw करी जा सकती है under C I hope that is clear यह तीनों ध्यान रखिएगा यह तीनों बहुत important है इसके बाद आजाए 9a this is also important 9a is also important court चाहे तो pleader भी दिला सकता है अब क्योंकि indigent वक्ती है इसके पास पैसे नहीं है court fee पे करने के तो वकी represented indigent person अगर court को लगता है court ने किसी वक्ती को permission दे दी है to file a suit as an indigent person और court को लगता है कि इसको represent करने के लिए कोई वकील नहीं है कोई pleader नहीं है तो court अपने से assign कर सकता है pleader that is 9a इसके बाद आजाए 10 this is very very important सबसे ज़्यादा chances जो यहां आने के है रूल से question वो है आपका जो ज़्यादा chances है वो है 1, 5, 10 और 11 यह बहुत important है 10 देखिए cost where indigent person succeeds इसके बार में मैंने पहली बताया इस order को start करते समय cost where indigent person succeed indigent person जीत किया है plaintiff suit जीत किया है जो judgment आया है जो decree आई है वो plaintiff के favor में आया है plaintiff कौन है हमारा indigent person ऐसे case में जो cost दिलाई जाएगी वो state government recover करेगा उस party से recover करेगा court जो direct करे अब जरूरी नहीं कि जो जीता वो ही recover करेगा दूसरे से court पूरे observe करता है proceeding क्योंकि cost के अगर आपने delay किया है proceeding में तो भी आपके ऊपर cost लगाई जा सकती है वो सारी बाते हमने देखी है तो भाई यहां कौन पे करेगा जिसको court order करे रूल 10 देखी ज़रा where the plaintiff succeeds in the suit the court shall calculate the amount of court fees which would have been paid by the plaintiff if he had not been permitted to sue as an indigent person अगर उसको indigent person की तरह suit file करने की permission नहीं मिली तो फिर court fees पिली जाएगी उससे such amount shall be recoverable by the state government this is very important such amount shall be recovered by the state government from किसे करेंगे recover यह बहुत important है from any party ordered by the decree to pay the same decree में जिसको order दिया जाएगा तो में पे करना है cost वो पे करेगा and shall be a first charge on the subject matter of the suit और जो भी subject matter है suit का उसके उपर यह चार्ज होगा चार्ज समझते हैं कि वो subject matter अगर आपको बाद में लेके जाना है अगर आप उसके लिए entitled पाए गए और आप चाहते हैं कि court subject matter माल लीजे कोई mobile property है अगर वो आपको मिल जा है तो पहले आपको पैसा पे करना पड़ेगा जो उस पे charge है उस property पे वो पैसा पे करेंगे तब property आपको मिलेगी that's what charge is ठीक तो 10 ध्यान रखिएगा court decree में जिसको सीधा सीधा सवाल आप से पूछा जाएगा कि indigent person succeed हुआ तो कौन पे करेगा तो court जिसको order करेगा जिस party order करेगा decree में वो पे करेगा और इसको recover करने का काम करती है state government करती है ध्यान रखिएगा इसके बाद 11 11 बात करता है procedure where indigent person fails अगर indigent person fail हो गया दो एक तरीके के failure है माल लीजे suit dismiss हो गया या माल लीजे उसकी application ही reject हो गई उसको permission नहीं मिली to sue as an indigent person अगर उसको permission नहीं मिली to sue as an indigent person तो वो normal की तरह treat किया जाएगा और सारा पैसा उससे फिर लिया जाएगा अगर आपकी application reject हो या फिर आपको जो permission दी गई थी to file a suit as an indigent person वो permission withdraw कर ली गई है और where the suit is withdrawn or dismissed या पर suit ही withdraw कर लिया गया या suit dismissed हो गया ऐसे case में क्या होगा यह देखिये because the summons for the defendant to appear an answer has not been served upon him in consequence of the failure of the plaintiff to pay the court fee or postal charges if any chargeable for such service or to present copies of the plaintiff or concise treatment इन मेंसे किसी भी ground pay अगर suit dismiss हो यह सब अपनोड़ेटी कर चुके है कि अपको फीपे नहीं हुई है माल लेजे withdrawal हो गया आपको पहले तो permission मिली to file a suit as an indigent person लेकिन यह उसमें भी deal कर रहा है जहां आप क्या ऐसी permission withdraw कर ली गई है तो अगर permission withdraw कर ली गई है तो फिर आप तो आप तो आपको कोई immunity में विलेगी आप तो आपको सब करना है तो उसके बाद अगर आपने court fee pay नहीं करी इसकारण से court suit dismiss हुआ है या फिर जो समन सर्फ कराने थे dependent के उपर उसकी cost भी आपसे ली जाती है आप dismiss हो रहा है या तो वह appear नहीं हुआ या उसने जो requisites है वो फुल्फिल नहीं कर रहे है ऐसे किसमें हो क्या होगा last line देखिए the court shall order the plaintiff or any person added as a co-plaintiff to the suit to pay the court fees which would have been paid by the plaintiff if he had not been permitted to sue as an indigent person तो फिर plaintiff से court fee pay कराई जाएगी plaintiff से court fee pay कराई जाएगी इन circumstances में अगर मान लीजे आपकी जो application है withdraw कर ली गई है या आपके failure के current suit dismiss हुआ है आपने सारी requisites fulfill नहीं करें आप appear ही नहीं हुए तो वही बात है एक तो फ्री में permission मिली है और उसके बाद आप ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो यह मत करिए जो मिला है फ्री में उसका फायदा उटा ही है जिए तो यहां से question आता है प्रिलिम्स में 10 बहुत important है और 11 भी equally important है दोनों याद रखिएगा रूल 10 में अगर plaintiff succeed होता है तो जिस party को court order करेगी वो पे करेगा cost ठीक इसके बाद आजाईए 17 सीधे आजाईए rule 17 बहुत ज्यादा important नहीं है 17 और 18 लेकिन थोड़ा सा concept बस ध्यान रखिएगा by chance पूछा जा सकता है defense by an indigent person अगर indigent person suit defend कर रहा है तो तो उसे filing तो करनी नहीं है file तो suit किसी और ने कर दिया लेकिन defendant को अगर मानलो कोई return set off या counter claim file करना है set off और counter claim पड़ा है order rate में defendant file करता है और set off और counter claim को भी plaint की तरह treat किया जाता है तो पैसे उधर भी लगेंगे तो अगर आप defendant है किसी suit में लेकिन आप indigent है और आप अगर set off या counter claim प्लीड करना चाहते है तो आपके उपर भी यही सारे rule applicable होंगे जो अभी हमने पड़े कहने का मतलब आपको वहाँ permission लेनी पड़े कि और with permission आप विना court fee कर सकते हैं file इसके बाद 18 देखिए power of government to provide for free legal services to indigent person अब सरकार चाहे तो ऐसे provision बना सकती है राजी सरकार केंदर सरकार दोनों central government या state government provision बना सकती है कि जहाँ जहाँ विक्ति को permission मिल रही है to sue as an indigent person उनको free legal services दिलाई जाएं इसके लिए provision बनाने का duty या यह provision 18 में दिया है कि central government और state government इसके regarding rule बना सकती है कि अगर कोई विक्ति indigent है और उसको permission मिली है तो उसको legal aid free provide कराए जाए यह 18 में दिया है बहुत ज्यादा important नहीं है बट कुछ exams में कई बार यह पूछा गया है ज्यादा जो important है वो मैंने आपको अलग से लिग दिये अब आईए जड़ा इसके बाद जो हमें आगे बढ़ना है यह हो गया आपका order 33 indigent person से related I hope the whole story the whole flow chart is clear in your mind और जो relevant rules है वो भी हमने पढ़ लिए process क्या होता है वो भी मेरे खाल आपको clear हो गया है इसके बाद अगला जो order है that is 34 इसमें ज्यादा चीज़ा important नहीं है कुछ limited order के बस number याद रखिएगा that's it यह sorry rules के यह order का number तो आपको याद रखना ही है suits relating to mortgages of immovable property immovable property के mortgages से related है यह पूरा का पूरा order that is order 34 और इसमें limited rules सिर्फ head note याद रखिएगा in rules के जैसे rule 2 preliminary decree in foreclosure suit foreclosure के suit में preliminary decree pass करनी है court को यह लिखा है preliminary decree क्या होती है final decree क्या होती यह मैं आपको समझा चुका हूँ already एक जो पूरी class हमने सिर्फ judgment decree और उसके execution पे करी है इस series में उसमें मैं आपको बहुत clearly समझा चुका हूँ preliminary क्या होता है और final क्या होता और मैंने आपको यह भी कहता है कई बार यह सवाल आता है कि इन में से कि suit में preliminary decree दी जाएगी किस में preliminary decree नहीं दी जाना है उस परपस के लिए यह important है rule 2 कहता है preliminary decree in foreclosure के suit में preliminary decree दी जानी है इसे की तरह rule 4 देखिए इसके बाद preliminary decree in suit for sale sale की जो suit होगा उसमें भी preliminary decree दी जाएगी इसके बाद 7 preliminary decree in redemption suit redemption का जो suit file होता है उसमें भी preliminary decree दी जाएगी redemption foreclosure क्या होता है यह भी मैंने deal किया है CPC के अंदर इनी classes में मैंने आपको brief में वो भी बताया था जब अपन देख रहे थे कि cause of action का joiner कैसे होता है immovable property की possession का suit है तो उसमें क्या join किया जाएगा कौन सा को the option नहीं किया जाएगा वहां मैंने आपको यह भी brief में समझा दिया था तो 7 भी आपको ध्यान रखना चाहिए preliminary decree in redemption के suit में preliminary decree दी जानी है अगर पढ़ेंगे जो तीनो रूल मैंने आपको बताए चाहे वो 2 हो चाहे 4 हो चाहे 7 हो रूल 2 रूल 4 चाहे रूल 7 इनमें लिखा है the court शाल पास्पटी मिनरी डेकरी तो बस इस point से यह relevant है बाकी इस order से कुछ और पढ़ने की जरूरत आपको बिलकुल नहीं है इसके पहला order आपका है इसमें एक section है और order है बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें भी important नहीं है बट यह topic काफी important है CPC में इस topic से question आने के संभावनाएं काफी जादा होती है तो देखिए order 35 interpleader काफी important है section कौन सा है तो section 88 पहले जरा section पर आजाईए फिर आपन order की बात करेंगे जो relevant section आते जा रहे है orders में आपन उनको कबर करते जा रहे है बाकी जैसा मैंने आपको कहा कल की class में मैं सारा बचा कुछ आपको पढ़ा दूआ जितने इसे section है जिसके corresponding orders नहीं है वो सब अपन कल कबर करेंगे जितना portion बचा रहेगा आई प्राय कि कल अपन वो सब निपटा दें तो देखिए 88 पर आईए जरा इंटर पीडर की बात करता है 88 यहीं हमने इसके बारे में दिया हुआ था तो गर्मेंट वाला अल्रेडी पढ़ चुके है इसके बाद आज आईए 88 पे इंटर प्लीडर सुट में बी इंसिट्यूटेट इंटर प्लीडर सुट कहां इंसिट्यूट होता है जरा मैं आपको फिर इस पोरे इंटर प्लीडर टॉपिक क अब ब्रीज बता दू तो अपन प्रोविशन पे जाएंगे इंटर प्लीडर सुट बेसिकली होता क्या है कि मान नीचे मैं ये सुट पाइल करने जा रहा हूँ इंटर प्लीडर तो ऐसे में होता क्या है कि मेरे पास कोई प्रॉपर्टी है मेरे पास किसी प्रॉपर्टी की possession है यह movable या immovable किसी भी तरीके की property हो सकती है और दो लोग और है मेरे अलावा दो और लोग है जो इस party में अपना interest claim करने हैं जो मांग रहे हैं यह property adverse interest claim करने वाले दो लोग हैं जो मेरे पास आके वो property claim कर रहे हैं मैं उस property में कोई interest claim कर रहा हूं मैं कर रहा है मेरी नहीं है यह property मुझे तो देना है जिसकी हो लेकिन मुझे यही समझ में नहीं आ रहा है कि यह property है किसकी मैं किसको दूँ क्योंकि A, B, M, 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 मुझसा बाँगँ वो कहते हैं मी यह property अब मैं तो फज गा मैं कैसे determine करूं कि एक ही है कि इसके लिए मैं क्या करूंगा मैं जाओंगा court और एक suit file करूंगा जिसको कहते हैं inter-pleader suit मैं जाएक suit file करूंगा. कोट में कि साथ मेरे पास यह प्रॉपर्टी है और मैं इसमें अपना कोई इंट्रेस्ट क्लेम नहीं कर रहा हूं आप तो इस सूट को डिटर्माइए यह दो लोग है इनको मैंने डिफेंडेंट बना दिया है आप जड़ा इनको लडवाओ इनसे एविडेंस लो और आप मेरी तो प्रॉपर्टी है नहीं मेरा तो कोई इंट्रेस्ट इस प्रॉपर्टी में है नहीं तो फिर मैं जो गोट जा रहा हूं पैसे खर्च कर रहा हूं सूट फाइल कर रहा हूं जो कश्क ले रहा हूं उसका क्या तो मुझे कॉस्ट दिलवाई जाएगी क्योंकि मैं प् पहले वो cost pay करनी पड़े कि उसके बाद property के लिए entitle होंगे, क्योंकि वहाँ जाना पड़ा मुझे. मेरा तो कोई interest था यहीं ना उस property. That's what interpleader is. तो normally क्या होता है, ये interpleader plaintiff बनता है, दोनों को defendant मनाता है, फिर अगर court इस बात से satisfy हो जाता है, जहाँ इसकी अब जरुवत नहीं है, इस interpleader की मेरी अब आके जरुवत नहीं है suit में, इन दोनों का पंड decide कर लेंगे, तो मुझे वहाँ से हटा दिया जाएगा. मुझे ऐसा party उस suit से हटा दिया जाएगा, मेरे कुक को अस्वास दिला के खतम कर दिया जाएगा, इन दोनों को फिर आपस में लडवाया जाएगा, plaintiff defendant मना दिया जाएगा, और वो अपना claim प्रूफ करते रहेंगे उस property के ऊपर. That's what interpleader is and I hope that is clear. यह जो suit फाइल करता है उस वक्ति का आज सच इंटरेस्ट नहीं है. इसी के बारे में section 88 बताता है, तो देखिए ज़रा where interpleader suit may be instituted, where two or more persons claim adversely, two or more persons claim adversely to one another the same debts, sum of money or other property movable और immovable कैसी भी property हो सकती है. from another person, यह तोनों मेंके किसी तीसरे वक्ति से claim कर रहे हैं और यह जो तीसरा वक्ति है, from another person who claims no interest therein other than for charges or cost, और यह जो तीसरा वक्ति है, वो subject matter में कोई interest claim नहीं कर रहा, वो सिर्फ कैरा भया कि मेरा जो खर्चा हुआ है, suit file करने में आप मेरे को दिला दो बात कातम, मेरा इस property में कोई interest नहीं है, मैं तो clear हूँ कि इन दोनों में से किसी की है, बट यह clear नहीं है कि किसी है, इसलिए मैं court के पास आया, उनकी court determine कर दे, and who is ready to pay or deliver it to the right claimant, वो जो तीसरा वेक्ती है, वो ready है, कि साब मेरा कोई interest में इस property में मैं तो जो सही वेक्ती है, जो entitled है, उसको देने के लिए ताहिया हूँ, लेकिन समस्या का है, यही समझ नहीं आ रहा कि देना किसको है, किसी लिए court के पास आया है, सच अधर परसन में institute a suit, तो तीसरा वेक्ती है, वो एक suit institute करेगा, institute a suit of interpreter, against all the claimants for the purpose of obtaining a decision, as to the person to whom the payment or delivery shall be made, and of obtaining indemnity for himself, जित्ते भी लोग claim कर रहा है, चाहे दो लोग claim कर रहा हूँ, चाहे पांच लोग claim कर रहा हूँ, सबको में defendant मना दूँगा, मैं प्लिंटे पर हूँगा, सबको defendant मना दूँगा, किसाब ये लोग claim कर रहा है, अब आप decide करो, किसको देना है, मेरा तो कोई interest इसमें नहीं है, प्रवाइशो देखिए, provided that where a suit is pending in which the rights of all parties can properly be decided, no such suit of interpreter shall be instituted, जब ये interpreter अपना suit file करने जाएगा, और अगर court को ऐसा पता चलता है, कोई एक party उसमें कहती है, कि साब इस subject matter से लेड़ेट अलरड़ी suit चल रहा है, मान लीजिए, A और B मुझसे property claim कर रहा है, अब मैं confused दूँ कि किसको दूँ, मैं चला गया suit file करने interpreter suit, और वहाँ पे भी कहता है कि साब मैंने अलरड़ी एक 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 इन suit file कर रहा है इस property को cover करने के लिए, तो जब अलरड़ी एक suit चल रहा है, in that case interpreter suit entertain नहीं होगा, यह भी section 88 कहता है, अब इसी का पूरा detailed जो provision है, यह तो सिर्फ मैंने आपको brief बात बता दी, कि होगा क्या interpreter suit में, यह सब कैसे होगा, इसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा, order 35 interpreter, पूरा order important नहीं है, सिर्फ ध्यान रखिएगा, section number important है, समझना जरूरी है, interpreter suit होता क्या है, एक-एक rule में नहीं पढ़ाऊंगा, मेंस का बहुत important question होता है, interpreter, तो मेंस में अपन पढ़ते हैं, इधर में आपको as such वो नहीं पढ़ाऊंगा, यहां बस आप इतना ध्यान रखिए, कि भाई साब section 88 plus order 35, यह मिला के बनता है, interpreter suit, एक important सवाल इदर से आया है, आने के chances ज़ादा होते हैं, वो यह कि कौन वो व्यक्ति है, जो interpreter suit file नहीं कर सकता, यह important सवाल इस order से पूछा जाएगा, बकि process मैंने आपको पूरी समझा दी है, वो ही सब इन orders में दिया है, में सके लिए कभी पढ़िएगा, तो डीटेल में इसको आपको जानना और समझना चाहिए, यही बातें order में लिखी हुए है, जो मैं आपको बताई, Is there any technical glitch? कृतिगरी है, कुछ technical glitch हो रहा है, कृतिगरी है, वीडियो आडियो में और एवरिटिंग इस फाइन, एक बार जाना confirmation दे दीजिए, इफ एवरिटिंग इस फाइन, फाइन, फाइन फाइन लेग दीजिए एक बार या थम बाया के बता दीजिए मुझे, कि अपने अपना टेक क्या है कि मैं उस टाइप का व्यक्ति हूं जो स्मार्टफोन लॉंच होने के बाद भी मार्केट में कीपड वाला फोन रहा था, फिर मुझे मिला था Nokia का C5, जब 60% जनता स्मार्टफोन लेकर घूम रही थी, तब मैं कीपड वाला फोन रहा था, आपन थोड़ा उस टाइप के व्रेक्ति हैं, इसलिए थोड़ा सा इस पे मेरी reliability कम है, एक पे, क्लियर पर तो है, कॉंसेट पर कोई डाउट नहीं है, मुझे इस पर है थोड़ा, चीक है, चलिए, ओल्राइट, तो देखें, एक व्वेश्चन जो इंपोर्टेंट आता है, कि भया, इंटर पीडर सूट जो है, यह कौन फाइल नहीं करेगा, तो एक टेनेंट अपने लैंडलोड के अगेंस नहीं कर सकता, और एक एजेंट अपने प्रिंसेपल के अगेंस सूट फाइल नहीं कर सकता, जैसे मान लीजिए, मैं किसी व्वेश्चन का एजेंट हूँ, एक कंपनी है दिल्ली में, उसने वो मुबाइल फोन बनाती है, उसने मुझे एजेंट बनाया है भुपाल में, कि आपको हम एक लॉड अफ मुबाइल फोन देंगे, कुछ मुबाइल फोन देंगे, आपको भॉपाल में बेजना है, मैं उनका एजेंट हूँ, अब बाद में कोई व्यक्ति आके कहता है, कि आ रहे ये मुबाइल फोन उस प्रिंसिपल कंपनी के नहीं है, इसके लिए तो हम इंटाइटल हैं, हमारा अधिकार है इस पे, और वो मुझसे क्लेम करते हैं, और जिस कंपनी से मैंने लिये था, जिसका मैं एजेंट हूँ, वो मेरा प्रिंसिपल भी मुझसे क्लेम कर रहा है, कि अभे मेरे हैं फोन उसको कहां देरा, और वो आके कर रहा नहीं मेरे हैं, ऐसे केस में क्या मैं इंटर्पीटर सूट फाइल कर सकता हूँ, आंसर इस नो, बहुत सिम्पल सा लॉजिक है, कि जिससे मैंने टाइटल डेराइब किया है, उसके अगेंस्ट में नहीं जा सकता, किसी वेक्ति ने, लैंडलॉड ने टिनेंट को रखा है, इम्मूवेबल प्रॉपर्टी में, तो वो इम्मूवेबल प्रॉपर्टी, वो टिनेंट उस लैंडलॉड के टाइटल को चैलेंज जनरल ही नहीं कर सकता, यह कई जगे लॉज में दिया हुआ है, यहां पर भी वो इचीज एपले केबल है, कि टिनेंट अपने लैंडलॉड के अगेंस्ट और एजेंट अपने प्रिंसिपल के अगेंस्ट यह नहीं कर सकता, कोई तीसरा वेक्ति जो इस प्रॉपर्टी को क्लें कर रहा है, अगर उसने इंट्रेस्ट जराइफ किया है, फ्रॉम दी लैंडलॉड हिंसेल्फ और फ्रॉम दी प्रिंसिपल हिंसेल्फ, इन दाट केस मैं इंटर्प्लीडर सूट फाइल कर सकता हूँ, इसके इलस्ट्रेशन दिये हैं, जरा एक बार देख लिजे, कुछ बढ़िया स्टेट के एक्जाम आप, डीजेस वीजेस टाइप के अरेन टाइप के एक्जाम आप देंगे, मतलब बढ़िया से मेरा मतलब थोड़ा डिफिकल्टी लेवल हाई होता है, थोड़ा ज्यादा कॉंसेप्चुल पूछे जाते हैं, उसके लिए थोड़ा सा एक बार, रूल 5 के जो इलस्ट्रेशन है वो देख लिजे, और 35 का, जो रूल 5 है, एजेंस और टेनंस में नॉट इंसिट्यूट इंटरप्लीडर सूट, इसके इलस्ट्रेशन दरह देख लिजे, क्योंकि लिखा है, जनरल ही आप नहीं करेंगे, लेकिन अगर उस तीसरे वक्तिन है, आपके लेंडलोड से ही, आपके प्रिंसिपल से ही, टाइटल डराइफ किया है, उसके इसमें कर सकते हैं, इंदी केपासिटी as an agent, और फिर P ने क्या किया, इसके बाद P ने जो गुड्स यहां दिये थे, जैसे मान लिजिए एक बॉक्स था इसके बास, इसमें कुछ गुड्स थे, अब मान लिजिए as an agent यह होल्ड कर रहा था, इसके बाद यह जो प्रिंसिपल है, इसने वो गुड्स जो इसके agent की position में है, उनको as security रखके C से उधार ले लिया, एक debt ले लिया C से, C से पैसा उधार ले लिया किसने, इस प्रिंसिपल ने, क्या करके, इसको बना दिया क्या security for the debt, security बना दिया, ए भी यह बात जानता है, कि security, goods जो मेरे पास है, वो security है, अभी किसके लिए C से जो debt लिया गया, पचास अजार रोपे का loan लिया है इस प्रिंसिपल ने, और इसको security रखा है, security रखागा मतलब, अगर principle पचास अजार रोपे वापस नहीं करेगा C के, तो इसके लिए हकदार कौन है, इस goods के लिए C हकदार हो जाएगा, अब debt तो ले लिया, इसके बाद बाद में, थोड़े टाइम बाद, यह principle यह से कहता है, कि भाईया, उसका debt wait पे हो चुका है, तेरे को मैंने goods दिये थे, तू वापस कर, और यह जो व्यक्ति था, जो creditor है इस principle का, जिसने पैसे उधार दिये थे, जिसके पास security रखी थे, यह भी आके claim करता है, कहता भाई, तेरे प्रिंसेपल ने पैसे नहीं दिये है, और तुझा पता है, security रखा है, एस security की लोन वापस पे हुआ है, नहीं, in such situation, this agent can file a suit, against the principle as well, ऐसी situation में, file किया, जा सकता है, इंटर प्लीडर सूट, यह ध्यान रखियेगा, concept चांदना थोड़ा ज़रूरी है, illustration जो दिया है, दोनों वही हैं, जो मैंने आपको बता दिया, and I hope that is clear to everyone, यह हो गया आपका इंटर प्लीडर सूट समाथ, अब आगे बढ़ते हैं इसके बाद, अब जो provision हम पढ़ने जा रहे हैं, उनके लिए थोड़ा सा दो मिनट आपको शान दिमाथ से समझना पड़ेगा, कि कौन से section और फिर कौन से order से relevant है, एक order और इसी sequence में summary procedure है, उसको बस समझ लीजे, उसके बाद हम उस पर आएंगे, summary procedure के लिए कोई as such corresponding section की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यह order ही है, कि जो चीज लंबी है वो चाहिए नहीं हमें, तो इसलिए एक shortcut बनाया गया, summary procedure बनाया गया, जहां उतना detailed procedure नहीं होगा, जल्दी निप्तारा करेंगे, लेकिन यह कुछ specific courts के पास यह अधिकार है, और basically यह कुछ specific matters में ही deal होता है, कुछ specific matters हैं, जिनमें यह summary procedure अपनाया जा सकता है, high court permit करता है courts को, कि किस court को summary procedure अड़ॉप करने का अधिकार मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, किन matters मिलेगा, यह बताया गया है, और जहां वो summary procedure है, उसमें होता क्या है, जरा पहले brief में वो कहानी समझ लीजे, ताकि फिर जब अपन rule पढ़े, इधर से question भी आता है rule में, वो आप समझ लीजेगा, देखे एक तो आप यह चीज़ पढ़ेंगे, कि कौन से वो court हैं, जो summary procedure अड़ॉप कर सकते हैं, दूसरी चीज़ आप यह पढ़ेंगे, कि कौन से वो matters है, जिन में summary procedure अड़ॉप किया जा सकता है, चोटा procedure, यह चोटा procedure है क्या, तो चोटे procedure में यह होता है, कि plaintiff अपनी plaint लेके आता है, अपने allegations लगाता है, और क्योंकि वो specific matter, जनरली कौन से matter, जिसमें पैसे ऐसे की recovery है, बस, इस तरीके के जो matter है, उनको जनरली रखा गया है, summary procedure के लिए, तो यहाँ पर plaintiff क्या करता है, plaintiff लेके आता है, उसमें अपनी allocation लगाता है, defendant के against, अब होता क्या है, कि defendant को ऐसे ही नहीं chance मिलेगा, to defend his case, हमने normally पढ़ा है, कि pleader के थुरू भी आप अपने को defend कर सकते हैं, और इनी सब में तो लंबा कारिक्रम खिछता है, इसलिए इदर पर इन्होंने, क्योंकि summary procedure है, चोटे मूटे matters के लिए है, इसलिए इदर पर क्या रखा है, कि अगर defendant को, इस suit को defend करना है, अपने आपका बचाव करना है इस suit में, तो उसको appear होना पड़ेगा, तो जब भी summary procedure के under suit file होता है, defendant को appear होना है, appear होके उसे ये proof करना है, कोट के सामने, कि सहाब मैं इस suit को defend करना चाहता हूँ, और या तो क्या होगा, या तो ये होगा, कि भाया, प्लेंटेफ बोलेगा, साब बस इतना सा मेरा claim है, तो आप तो ऐसा कर ये claim दिलवा दीजे, अगर मालने चाहिए वो appear होता भी है, defendant और अपने आपको defend करने की बात, या तो वो appear ही नहीं होगा, खुद appear ही नहीं होगा defense के लिए, अगर appear नहीं होगा, तो सीधे सीधे judgment pass कर दिया जाएगा, in the favor of plaintiff, और defendant को बोल दिया जाएगा, ये पैसा है, तो देदेश को बात ख़ता है, इस तरहीं के बात अपने CRPC पे में पढ़ी थी, petty cases, petty cases में special summon याद है, कि सीधे defendant को ये बोल दिया जाता है, उसी तरीके का provision यहाँ summary procedure में अपनाया जाता है, कि अगर मान लीचे वो appear नहीं हुआ defendant, तो उसको suit defend करने का मौका ही नहीं मेलेगा, आपको against पर आजाएगा, आप सीधे decree execute कर ये, बात खतर, अगर मान लीचे वो appear हो के permission मानता है defend करने की, तो फिर जो plaintiff है, वो एक समन भेजेगा किस चीज़ की, judgment की, फिर एक समन भेजेगा कि भाईया, आप तो judgment होना, आप defend कर रहे हो, judgment की समन सीधे वहाँ आईए और अपने आपको defend करिये, और उसके बाद अगर वो defendant convince कर देता है court को कि हा मुझे defend करना है, तो फिर नॉर्मल defend होके, वो दोनों की बात सुनके फिर decision होगा, और अगर ये अपने आपको defend करने के लिए agree नहीं होता है, इन डाट के सीधे-सीधे प्रेंटेफ के favor में इस ओच चला जाएगा, ये basically summary procedure इदर है, और CRPC में correct, 206 में हमने पड़ा था, वो offenses जो 1000 रुपे तक coin से punishable हैं, पूरा कारे करम रचने की जरूरत नहीं, सीधे समझ में आप तो पैसा मंगा लीजिए, कुछ वैसा ही, not exactly the same, बट वैसा ही कुछ प्रोविजन ये है, परपस दोनों के सेम है, क्योंकि छोटा मोटा मामला है, जल्दी से नफटा हो, ज्यादा time खराब नहीं करना है, तो देखिए ज़रा summary procedure, कौन-कौन से court कर सकते हैं, रूल बन केता है, courts and classes of suits to which the order is to apply, कौन से वो courts हैं और कौन से वो suits हैं, जिन पर ये order applicable होगा, this order shall apply to the following courts, namely high courts, city civil courts, and courts of small causes, and other court, other court में high court जिसको चाहे, empower कर सकता है, इनके पस तो power है, city civil courts, high court, court of small causes, इसके अलाबा, other courts empower किये जा सकते हैं, official gazette के थूँ, ये empowerment हो सकता है, इसके sub rule 2 में सरा देखिए, subject matter बताएगा है, किन पर ये applicable है, एक brief नसर मांख लीजिए, बस रटने की सरुवरत नहीं है, सिर्फ समझने के लिए देखिए जिए एक बार की किन पर अपलिकेबल है, subject to the provisions of sub rule 1, the order applies to the following classes of suits, namely इन पर अपलिकेबल है, सब सब देखिए, suits upon bills of exchange, undis, promissory note, इन पर अपलिकेबल है, V, suits in which the plaintiff seeks only to recover a debt, or liquidated damage, और money payable by the defendant with or without interest, पैसे वैसे कई suit है, या फिर, negotiable instruments हो, हुंडी है, promissory note, a bill of exchange, इस से related है, या फिर किसी return contract का suit है, उससे आपको पैसा लेना है, attachments से related है, बैसे कि छोटी मोटी properties, पैसे या debt, इन सब से related suit पे ही, या अपलिकेबल है, इसके बाद rule 2 में इसका institution बताया है, यहाँ से सवाल पूछा जाता है, प्री में, प्री में जो सवाल यहाँ पूछा जाएगा, this is very important, जरा मैं आपको rule भी यहाँ लिख दूँ, कि कौन-कौन से important है, so order 37, rule 1 तो सबसे पहले important है, इसके बाद rule 2 भी important है, rule 2 से भी question आता है, कितने दिन का समय मिलेगा, और वो different होना है, नहीं होना है, यह सारी बाते हैं, तो rule 2 में, अलग-अलग sub-rule है, कौन सा important है, जरा उसको देखिए, sub-rule 1 जो है, वो तो basically बताता है, कि suit institute हो जाएगा, application पे, that's it, इसका जरा sub-rule 3 देखिए, rule 2 का sub-rule 3 देखिए, जरा बेहरेट में, the defendant shall not defend the suit, referred to in sub-rule 1, unless he enters an appearance, यह अंदर लाइन कर लीजे, unless he enters an appearance, and in default of his entering an appearance, the allegations in the plaint shall be deemed to be admitted, and the plaintiff shall be entitled to a decree, for any sum not exceeding the sum mentioned in the summons, together with interest, तो भाया, आपको appearance में enter होना पड़ेगा, नहीं तो आपके against decree आजाएगी, वो ही जो मैंने आपको बताया, यह तो आई है, नहीं तो decree, दोनों में से कुछ एक, अब इसके बाद जो rule 3 है, इसका, rule 3 है procedure for the appearance of defendant, defendant के appear होने का procedure, वो चारा है, वो कह रहा है कि हाँ मेरको appear होना है, तो इससे related rule 3, इसका sub rule 3 ध्यान रखिये, और इसका sub rule 5 important है, rule 3 का sub rule 5, अब यह procedure for the appearance of defendant, मैंने जो आपको कहानी बताई होता है, उसको समन भेजी जाती है, वो आ जाता है, आने के बाद वो permission मांगता है, कि हाँ साब मैं defense, enter होना चाता हूँ, मेरको defend करना है इस suit को, यह जब हो जाएगा कि हाँ वो defend करने के लिए agree होता है अगर, तो फिर एक further समन भेजी जाएगी judgment के लिए, कि इस दिन आपको आना है, और उस दिन आपको आना है, जो भी further समन भेजी जाएगी, यह आपको समझ आ जाएगा, अगर आप rule 3 का, sub rule 1, 2, 3, 4 पढ़ेंगे तो, आपन सीधे आ रहे हैं, sub rule 5 की तरफ जहां से सवाल आता है, the defendant may at any time, underline कर लीजे ज़रा, the defendant may at any time, within 10 days from the service of, such summons for judgment, by if it if it or otherwise disclosing such fact as may be deemed sufficient to, entitled him to defend, underline करिये, apply on such summons for leave to defend such suit, summons serv होने के बाद, 10 दिन के अंदर आपको apply करना है, कि साब मैं defend करना चाहता हूँ, इस suit को यह सवाल पूछा जाता है, problems में, कि summons for judgment जब serv हो गई है, defendant के उपर कितने दिन के अंदर, उसा यह application file करनी है, कि वो suit defend करना चाहता है, 10 दिन के अंदर, summary procedure का purpose क्या है, कम में निप्ताना, चल्दी निप्ताना, इसलिए time limit रखी गई है, 10 दिन में अगर आपने यह application file नहीं करी कि आपको defend करना है suit को, तो आपकी against judgment हो जाएगा, बात करता हम, थोड़ा और आपको अगर उस procedure को पढ़ना है, तो बस rule 3 के जो बाकी सब rule है, एक बार read करिएगा, जो brief है मैंने story बताईए, वही इधर पे applicable है, so that's it about order 37, अब अपना आते हैं अपने अगले orders की तरफ, और इन orders को पढ़ने के पहले, हमें कुछ section पढ़ना है, जिसमें इन सब का mention है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, CPC की जो पहली class इस series में ली थी, वही मैंने आपको purpose बता दिया था, कि section का purpose क्या और orders का purpose क्या है, section बताता है कि क्या करना है, quote को, orders बताते हैं कि ये चीज कैसे करी जाई, तो क्या करना है section में देखेंगे पहले, कैसे होगा अपन इदर order में देखेंगे, सबसे पहले इन orders को पढ़ने के पहले, आगे कि जो orders अभी अपन पढ़ने वाले हैं, जैसे order 38, ये है arrest and attachment before judgment, order 39 देखिए, temporary injunction and interlocutory order, इसके बाद order 40 देखिए, appointment of receiver, इससे related details provision दिये हुए हैं, ये जो तीन अलग-अलग हम order पढ़ने वाले हैं, और इसमें भी अगर आप order 38 देखेंगे, तो उसमें arrest before judgment है, एक heading, और rule 5 के उपर एक sub heading है, attachment before judgment, so arrest before judgment, attachment before judgment, और इसके बाद क्या, temporary injunction, interlocutory order और receiver, इन सब के बारे में detailed rule इदर मिलेंगे, लेकिन पहले section इन सब की बात करता है, एक section इन सब की बात करता है, कि quote ये सारी चीज़ें कर सकता है, कैसे करना है वो आपको order में मिलेगा, तो जरा section 94 निका लिए, वेरिक्र में आप निकालिये section 94, part 6, supplemental proceedings और section 94, section 94 जो है part 6 का supplemental proceeding की बात करता है, 94 देखिये जरा, supplemental proceeding in order to prevent the ends of justice from being defeated, the court में if it is so prescribed, ends of justice for preventing the ends of justice, ताकि एक case में, एक suit में properly justice किया जा सके, अच्छे से उस suit को decide किया जा सके, इस purpose के लिए court कई सारे action ले सकता है, देखिये, एक चीज़ तो हमने ये प्रली, कि court ने एक suit decide किया, एक judgment आया, एक decree आई, और फिर उस decree को execute किया जाएगा, ये हम पढ़ चुके हैं, decree को execute कैसे किया जाता है, ये भी देख लिया, decree को execute करने के लिए, arrest हो सकता है, attachment हो सकता है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, वो हमने देख लिया, लेकिन अभी चो हम बात कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, कि for the ends of justice, आप कुछ supplemental proceeding कर सकते हैं, during the proceeding of the suit, जजमेंट आने के बात, execution के लिए आप करेंगे, बहुत सरी चीज़ें, that's a different thing, execution is a different thing, लेकिन during the proceeding, कुछ supplemental चीज़ें, कुछ power code को दिये गए हैं, for the ends of justice, आप ये सब कर सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं, वो देखिये, जरा इदर लिखा हुआ है, 94 में, A, issue a warrant to arrest the defendant and bring him before the court, to show cause why he should not give security for appearance, and if he fails to comply with any order for security, commit him to civil prison, court क्या कर सकता है, for the ends of justice, defendant को arrest करा के, बुला सकता है अपने सामने, अगर court को लगता है, कि defendant पेश नहीं होगा, करेगा, कैसे होगा ये, वो अभी अपना के पढ़ेंगे, क्यों होगा, वो सब order में पढ़ेंगे, ends of justice तो इदर लिखा है, detailed बातें उदर बताई गई है, order में, इसके बाद B, भी देखिये, direct the defendant to furnish security, to produce any property, belonging to him, and to place the same at the disposal of the court, or order the attachment of any property, defendant को ये order दे सकता है, court की कोई particular property, आप court मिला के submit करिये, या फिर court property को attach भी करा सकता है, ये भी court कर सकता है, defendant को arrest करके बुलवा सकता है, उसकी property बुलवा सकता है, या property attach करा सकता है, इसके बाद सी देखिये, grant a temporary injunction, and in case of disobedience, commit the person guilty thereof to the civil prison, temporary injunction grant कर सकता है, injunction क्या होता है, कुछ करने या ना करने का order देना किसी व्यक्ति को, तो injunction grant कर सकता है, और अगर कोई इस injunction का breach करता है, तो उसके बदले में उसे civil prison में भेजा जा सकता है, jail भेजा जा सकता है, पहले आपके ओपर injunction issue होगा, और अगर आप उस injunction का breach करते हैं, तो आपको civil prison में भेजा जा सकता है, यह सारे supplemental proceeding court के पास हैं, यह सारे powers है court के पास, इसके बाद D, देखिए, appoint a receiver of any property, and enforce the performance of his duties, by attaching and selling his property, इसके लाभबा court क्या कर सकता है, receiver appoint कर सकता है, receiver किसलिए होता है, property को manage करने के लिए, मैंने आपको पहले भी बताया, कि suit तो चल रहा है, proceeding तो चल रही है, judgment आना है, decree आना है, लेकिन भाइया, वो property तब तक बची रहे, यह भी तो जरूरी है, इसे लिए उसका attachment हो सकता है, या फिर उसके लिए, receiver appoint कर सकता है, जो देखभाल करेगा उस property की, ऐसे वक्ती का appointment हो सकता है, इसके बाद देखिए, make such other interlocutory orders, as may appear to the court, to be just and convenient, इसके अलावा कोई और interlocutory order भी, court कर सकता, interlocutory मतलब जो during the proceeding किये जाने हैं, जो जरूरी लगे, वो during proceeding कर सकते हैं, अब देखिए, यह solid power आपने court को दे दिये, यह यह आपको करना है, यह आप during the dependency of the suit, यह सब आप कर सकते हैं, अब जरूरी एक बात यह समझिएगा, कि यह जो power दिये हैं, इनी के corresponding orders हैं, जिनके बारे में मैं भी आपको बता रहा था, अब चला एक बार दुबारा orders देखिए, और उन orders की heading देखिए, वो सब यहां लिखा है 94 में, जो जो court को करना है, वो ही करने के लिए detailed orders बनाए गए हैं, तो सबसे पहले आप अगर order 38 देखेंगे, arrest and attachment before judgment, इसमें लिखा है arrest before judgment, तो defendant को कब arrest कराया जा सकता है, क्योंकि 94 में लिखाता है कि court ऐसा कर सकता है, तो वो जो arrest and detention कराया जाना, वो कैसे कराया जाएगा, वो आपको इधर मिल जाएगा order के अंदर, एक subhead में, फिर order 38 का, जो rule 5 है, उसके उपर जो subheading लिखी हुई है, attachment before judgment, प्रॉपर्टी अटाच कराया जाएगी तो, इसका पावर भी section 94 में code को दे दिया है, आप देखिए, direct the defendant to furnish security to produce, security furnish करा सकते हैं, या property आप डिस्पोज आफ नहीं करेंगे, खतम नहीं करेंगे, इस इस इसीज़ का detailed order आपको मिल गया, और अगर कोई injunction का violation करता है, breach करता है, तो इसको आप civil present में बेच सकते हैं, इस सब कैसे होगा, इसका detailed provision आपको इधर में लेगा, order 39 में, इसके बात देखिए, D, appoint a receiver of any property, receiver appoint करने की बाद, तो order 40 देखिए, order 40 देखिए, जराब वो है appointment of receiver, क्या से किया जाएगा, क्या काम होगा यह सब, इमें जो लेखा है, make such other interlocutory order, यह भी 39 में ही deal कर लिया गया, 39 का आप first part देखेंगे, तो temporary injunction की बात करता है, और rule 6 के उपर एक subheading लिखी है, interlocutory order, इसमें भी deal करता है, तो 38, 39, 40, उन सारी चीज़ों का implementation बताएंगे, कि कैसे यह काम होगा, और यह काम किया जा सकता है, यह section में बताया है, और इसलिए मैंने आपको, पहली class में CPC के बताया था, कि section यह बताएंगे, कि क्या करना है, कैसे करना है, यह order बताएंगे, इसे ही यह यह जो corresponding orders, इनको हम साथ पड़ते हैं, कि यह section और फिर यह orders, I hope that is clear, I hope that is clear in your mind, क्योंकि यह थोड़ी scattered provision है, कई बार यह समझ ही नहीं आता, कि execution भी तो पढ़ लिया, उसमें भी तो arrest हुआ था, उसमें भी तो attachment हुआ था, फिर वो क्या था, यह कौन सा अलग से आ गया supplemental proceeding, क्या है यह, तो वो मेरे खाल से कहानी बैठ रही है दिमाग में, yes or no, बताते जाओ बाई जल्दी, बैठ रही है वो, वो बैठना बहुत जरूरी है, तब ही यह subject सब्जेक जैसा लगेगा, अभी तक तो यह बहुत बड़ा हववा लगता था, क्योंकि subject इसलिए आपको खराब लगता है, डर लगता है, क्योंकि उसकी structuring clear नहीं है दिमाग में, वो एक बार clear होगे, फिर कुछ नहीं है, easy है फिर, तो यह जो supplemental proceeding अपनने section में देख़ी, इनके corresponding orders अपने कोई के करके पढ़ने हैं, लेकिन before we move on to that, 95 भी देखिए जरा, उस part में 94 के बाद section पर आईए, 94 के बाद 95 section भी दिया हुआ है, compensation for obtaining arrest attachment और injunction on insufficient ground, अब यह जो supplemental proceeding की बात करी गई है, कि यह supplemental proceeding करा ही जा सकती है, कोड यह कर सकता है, अगर कोई गत्ती false application इसकी देता है, injunction लेने के लिए, arrest कराने के लिए, property attach कराने का false अगर आपने कोई application दी है, vexatious कोई claim किया है, तो आपको compensation देना पड़ेगा दूसरी party को, और यह heaviest compensation है CPC में, 50,000 रुपे, जरा 95 देखिए, compensation for obtaining arrest attachment और injunction on insufficient ground, आपके पास sufficient ground नहीं थे और आपने यह order obtain कर लिया, injunction लगवा दिया, या arrest करा दिया, या फिर property attach करा दी, इसका जो A और B clauses लिखिए है, subsection 1 में, उसके नीचे देखिए जरा, second line में आपको मिलेगा, award against the plaintiff by its order, such amount, underline कर लिजे, not exceeding 50,000 रुपी, पचास हजार रुपे तक का compensation दिलाया जा सकता है, for obtaining an order of injunction, arrest or attachment on insufficient ground, insufficient ground पे अगर आपने इन में से कोई order obtain किया है, तो आपको compensate करना पड़ सकता है, दूसरी party को 50,000 रुपे तक का compensation, I hope that is clear, चलिए, अब आजाईए जरा orders की तरफ, तो आप पट पट देख लेते हैं कि order का और कैसे होता हूँ, इदर से सवाल बनते हैं, बहुत important हैं यह orders, 39, 40, 38, 39, 40 important हैं, rules भी इसमें बहुत सारे important हैं, वो भी पढ़ना है, तो जरा इस supplemental proceeding को आपन थोड़ा start out कर लेते हैं, तो हमने क्या-क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने पढ़े, sections, sections कौन-कौन से, 94 and 95 हमने पढ़े, अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, orders, so order कौन सा पढ़ने जा रहे हैं, पहले 38, 38 देखिए, arrest and attachment before judgment, पहले है arrest before judgment, rule 1 देखिए, बहुत important है, प्रीमिस अवाल पूछे गए हैं यहां से, where defendant may be called upon to furnish security for appearance, अपनी appearance के लिए, security furnish करने को कब बोला, भाई, बहुत common sense और obvious सी बात है, आप CRPC मेरे साथ पढ़ चुके हैं, सीरीज में, CPC पे पहले already discussions हो चुके हैं, पूरे outline पे, आपको पता है, defendant को कब बोला जाएगा, कि भाई यह तुम अपनी appearance की security बरो, जहां court को doubt होगा, कि या तो आप भाग रहे हैं, या भाग सकते हैं, ऐसे किसमें आपके ओपर विश्वास नहीं है, इसलिए court बोलेगा, तो तुम ऐसा करो security बर दो, आओगे की नहीं हमको पता नहीं, या फिर आपका arrest करा लेंगे हम, अगर हमको अंदेशा की आपको बुलाया जाएगा, आप नहीं आओगे, तो ऐसा करते हैं, arrest करवा लेते हैं, तो यह सारे काम इदर करा जा रहा है, तो देखिए ज़रा, इसे सूट्स में क्या करा रहा सकता है, तो पहले बाले में, अंडरलाइं करिये, विट इंटन टो डिले दी प्लेंटिफ, और तो अवोईड एनी प्रोसेस अफ दी कोट, और तो अब्स्ट्रक्ट और डिले दी एग्जेकूशन अफ इनी डिक्री, दाट में बी पास्ट अगेंस्ट इम, यह अंदेशा है, कि यह जो डिफेंडेंट है, यह क्या किस इंटन्शन के साथ, प्लेंटिफ को डिले करने के इंटन्शन के साथ, या फिर प्रोसेस अफ कोट को अवाइड करने के इंटन्शन के साथ, इन में से अगर कोई एक काम करता है, जो तीन लिखे न, पॉइंट सब पॉइंट सब पॉइंट से हैं, वन टू थृरी, यह आपको बता रहा है, कि इंटन्शन के साथ, वो तीन वैसे कोई काम कर रहा है, उसका इंटन्शन है, कि प्लेंटिफ दिले हो जाए, या फिर प्रोसेस अव दी कोट को अवाइड करना चारा है, बिसीकलिकलिक को को अवाइड करना चारा है, या एक्जेक्यूशन ना हो पाए, decree का बाद में इस intention के साथ क्या कर रहा है first देखिये has abscunded or left the local limit of the jurisdiction of the court वो खुद भाग गया है court की local jurisdiction से बाहर चला गया है किस intention से? court की process से बचने के लिए या plaintiff को delay करने के लिए second देखिये or is about to abscund or leave the local limit of the jurisdiction या फिर अभी भागा नहीं है लेकिन भागने वाला है भाग सकता है और भागने के पीछे intention क्या है? वही court की process से बचना third has disposed of or removed from the local limit of the jurisdiction of the court his property or any part thereof या फिर वो उसकी जो property है वो court के local jurisdiction से बाहर ले जा रहा है और वो किसलिए कर रहा है? court की process से बचने के लिए इन में से तीन में से कोई एक काम कर रहा है कर रहा है तो ऐसे case में उसकी against arrest warrant issue हो सकता है इसके बाद देखिए B या तो इन में से कोच एक हो या फिर B में दिया है that the defendant is about to leave India बस सित्ते इंटरलाइन कर लेजे that the defendant is about to leave India वो भारत के बाहर जाने वाला है, अगर को लगता है कि जो defendant है, वो इस intention से कि कोट की process को avoid करना है, या plaintiff को delay करना है, उस intention से इन तीन में से कोई एक काम करें, या तो भाग चुका है, जुरिस्टिक्षन से बाहर कोट के, या जुरिस्टिक्षन से बाहर जाने की संभावना है, या अपनी प्रापर्टी वो जुरिस्टिक्षन से बाहर ले गया, तीनों में से कुछ भी, या फिर वो भारत के ही बाहर जाने वाला है, इन सारे circumstances में कोट क्या कर सकता है, तो आगे देखिए, या जाने वाला है, या जाने वाला है, या फिर भारत के ही बाहर जाने वाला है, और यह सब वो क्यों कर रहा है, with the intention of avoiding the process of court, process of court से बचने के लिए, ताकि court जाना ना पड़े, property attached ना हो जाए, इन सब से बचने के लिए, तो यह है आपका इस तरीके से arrest कराया जा सकता है, यह सरफ arrest कराया जा सकता है, क्योंकि इन में से कोई एक अंदेशा है, इसलिए आपको warrant भेज के, और इसके बाद आप से security furnish कराया जाएगे, वो rule 2, 3 सारे बताएगा है, बहुत important वो नहीं है, उनको पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है, rule 1 से ही सवाल पूछा जाता है, कहानी clear होनी चाहिए, वो मेरे ख्याल से बैठ रही है दिमाग में, यह चल क्या रहा है, क्योंकि यह अंदेशा है court को, कि आप court की process से बचना चाहरा है, इसलिए court यह order कर देगा, जब judgment आजाएगा, decree आजाएगे, उसके बाद execution में तो यह सब कराये जाएगा, यह तो पहले की कहानी है, कहीं आप court की process से बचने की कोशिच ना करें, इसलिए इसलिए इस सब कहानी है, इसक security, अब आपको बोला गया, कि security furnish करना है, क्योंकि यह सब अंदाजे थे, आप security furnish अगर नहीं कर पाएंगे, अगर आप अपनी appearance की, किसलिए court security furnish कर आ रहा है, ताकि आप appear हो, court की process से बचे ना, अगर आप यह security furnish नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या होगा, वो देखिए ज़रा of the suit, और where a decree is passed against the defendant, until the decree has been satisfied, और अब जब तक decree passed हो के satisfied नहीं हो जाएगी, तब तक आपको civil prison में रखा जा सकता है, लेकर नहीं एक proviso है, जो की बहुत important है, provided that no person shall be detained in prison, under this rule, in any case, underline कर लीजे, in any case, for a longer period than 6 months, 6 महीन से जादा नहीं रखना है, नौर for a longer period than 6 weeks, when the amount or value of the subject matter of the suit does not exit, 50 rupees, 50 rupees तक का subject matter हो, 3 weeks से जादा नहीं, और कोई भी value हो subject matter की, 6 महीने से जादा नहीं रखा जाएगा, क्यों रख रहे हैं, क्योंकि हमें doubt है, आप process से बचेंगे, आप court की process से बचेंगे, इसलिए पहले ही आपको अंदर दलवा दे रहे हैं, आप आने दो judgment, आप आने दो decree offer execute होने दो, पहले jail में डाल दे रहे हैं, पहले arrest करके civil prison में बेज दे जा रहे हैं, यह है process, यह ध्यान रखियेगा, कहानी चल किदर वाई है, तो आपको rule बूल याद रखने में समस्या नहीं होती है, तो rule 1 से 4 किस में deal कर रहे थे, arrest before judgment में, इसके बाद आईए, attachment before judgment, rule 5, त यह सब 94 में लिखा है, यह सब करवा सकता code, so देखे, attachment, where defendant may be called upon to furnish security for production of property, अब क्या कर रहे है, defendant को बुला सकते हैं, कि तुम security किस बाद की furnish करो, कि property produce करोगे, arrest किस लिए करवा रहे थे, security furnish करवा, rule 1 में किस लिए रहे थे, कि आप appear हो code में, आप भागेंगे नहीं code की process से यह जो security furnish कराई जा रही है, rule 5 में यह किस लिए कराई जा रही है, ताकि आप property produce करें code में, देखे, where at any stage of the suit, किसी भी stage पे suit में, the court is satisfied by affidavit or otherwise, that the defendant with intent to obstruct or delay the execution of any decree, that may be passed against him, court को suit की proceeding के तौरान ही यह लगता है, कि भाइया, अगर इसके against decree आई, तो यह factory decree execute होने नहीं देगा और उसके लिए यह क्या करेगा, अपनी property ही या तो dispose off कर देगा, या court के local jurisdiction से बाहर ले जाएगा, ऐसा कुछ अन्देशा अगर court को है, कि आप decree के execution को रोकने के लिए ऐसा कुछ कर सकते हैं, तो court पहले ही आपसे security furnish करा लेगा, या आपकी property अपर्टी अटैच कर लेगा, त या तो वो property dispose off करने वाला है, बेजबाच के free हो जाएगा, या तो वो court के local jurisdiction से बाहर ले जाने वाला है, ताकि फिर अराम से execution ना हो पाई decree का उसके against, क्योंकि आपने execution पढ़ा है, attachment पढ़ा है, जब local jurisdiction के बाहर होती है property, तो attachment में थोड़ी समस्य आती है, फिर वहाँ transfer करना पढ़ता है, इन सब purposes के, अगर suit के दोरान ही court को लगया, कि यह ऐसा कर सकता है, in that case, पहले ही उससे security furnish करा ली जाएगी, या property attach करा ली जाएगी, यह है आपका rule 5, I hope you got the idea about this, यह किस बारे में बात कर रहा है, और बहुत सारी चीज़ें इस attachment से related आके दी हुई है, कई सारे rule है, एक और prelims का सवाल बनता है, वो बनता है, order, sorry, rule 11a, rule 11a के सब rule 2 से, लेकिन इसको समझने के लिए आपको rule 9 भी देखना पड़ेगा, removal of attachment when security furnish or suit dismissed, अब मान लेजे, property आपकी attach हो गई है, और उसके बाद अगर मान लेजे, suit dismiss हो जाता है, property attach हो गई है, defendant की, लेकिन suit किसी व suit dismiss होता है, तो attachment remove कर दिया जाता है, यह लिखा है 9 में, rule 9 में लिखा है, याद गयाद रखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ कहां नहीं समझ मैं है, इसलिए mention कर रहा हूँ rule 9, कि अगर मान लेजे, suit dismiss हो जाता है, तो जो property attach करी गई थी, during the suit, वो attachment खतम हो जाता है, इसके regarding rule 11a का subrule 2 कहता है, an attachment made before judgment in a suit which is dismissed, attachment हुआ था, और suit अब dismiss हो गया, suit अगर dismiss हो गया, तो rule 9 कहता है, कि वो attachment भी खतम हो जाएगा, तो अगर suit dismiss हो गया, तो attachment खतम हो जाएगा, तो अगर suit dismiss हो गया, तो attachment खतम, आगे देखिए, suit which is dismissed for default, shall not become revived merely by reason of the fact, that the order for the dismissal of the suit for default has been set aside, अब जमाग लगा के समझेगा, तो ये rule और इसका subrule आप याद रख पाएंगे, देखिए, हमने पढ़ा है, कि अगर किसी default के कारण suit dismiss होता है, during the proceeding, तो उस dismissal के order को set aside करा सकते हैं, ये अपनने orders में पढ़ा है, already जो आपको मैं पढ़ा चुपा हूँ, CPC में, कि default के case में suit dismiss हो सक Yes or No? Yes, तो क्योंकि अगर suit दुबारा revive हो गया है, suit के dismissal का order उसको set aside कर लिया गया है, merely इस order से वो attachment दुबारा revive नहीं होगा, जो already खतम हो चुका है, order 9, sorry, rule 9 में, तो क्योंकि suit dismiss हुआ था, तो attachment भी खतम हो गया था, अब माल लीजिए, suit के dismissal के order को set aside करा दिया गया, इसका म करने का order दे दिया गया है, merely इस बात से दुबारा वो attachment रिवाइब नहीं होगा, दुबारा वो property attached नहीं मानी जाएगी, उसके लिए separate order करना पड़ेगा, यह कहता है, rule 11A का sub rule 2, यह समझ में आया या नहीं, एक बार ज़रा yes नहीं लिखके बता दीजे comment में, क्योंकि इदर स supreme सवाल पूछा जाता है, this is important, यह आया भी यह समझ में, आल राइट, चलिए बस, इस order से इतना ही पढ़ना था, अगले पर आते हैं, अगले पर आते हैं, order 39, इसमें देखिए ज़रा क्या-क्या पढ़ना है, तो 39 में temporary injunction की बात और interlocutory order की बात है, यही चीज 94 में दी थी कि temporary injunction लगा जा सकते हैं, और interlocutory order pass की जा सकते हैं, temporary injunction देखिए, किस purpose के लिए, बहुत important सवाल पूछा जाता है, इस order के rule 1 से, कि किस purpose के लिए temporary injunction दिया जाता है, दूसरा यह भी पूछा जाता है, कि कौन सा वो case है, जिसमें plaintiff के against भी यह order दिया जा सकता है, क्योंकि जिसमें temporary injunction grant हो सकता है, will in any suit it is proved by if it or otherwise, this is very important, these grounds are very important, that any property in dispute in a suit is in danger, जो suit की property है, वो ही danger में है, अन्देशा है कि कोई भी party उस property को ही destroy कर सकती है, damage कर सकती है, कोई भी party, यहां defendant की बात नहीं है, यह सवाल कई exams में पूछा गया है, कि वो कौन सा ground है, जिसमें दोनों में से कि जिसी भी party के against temporary injunction दिया जा सकता है, तो वो यह a point है, that any property in dispute in a suit is in danger of being wasted, damaged or alienated by any party to the suit, किसी भी party पे अगर यह शक है कि वो इस suit की property को damage, destroy or alienate कर सकते है, in that case temporary injunction लगाया जा सकता है, दोनों में से किसी के भी against plaintiff or defendant, दोनों में से किसी के भी against, by any party to the suit or wrongfully sold an execution of a decree, और भी देख अब जो बाकी के दो ground है, वो defendant के लिए है, that the defendant threatens or intents to remove or dispose of his property with a view to defrauding his creditor, अंदेशा है कि जो defendant है, वो अपनी कोई property dispose of कर सकता है, with the intention of defrauding the creditor, मतलब जिन लोगों को उससे पैसा लेना है, वो पैसा ना ले पाए, इसलिए यह अपनी property ही dispose of करने में लगा हुआ है, किसी किसी वो परपरटी dispose of कर रहा है, ताकि उसके creditors उस प्रपरटी से पैसा ना वसूल कोई, अगर ऐसा कुछ हो रहा है, तो temporary injunction लगाया जा सकता है, see, देखिए, that the defendant threatens to dispossess the plaintiff or otherwise cause injury to the plaintiff in relation to any property in dispute in the suit, जिस प्रपरटी का dispute चल रहा है, वहाँ ही अंदेशा है कि यह जो defendant है, उस property की possession से plaintiff को हटा सकता है during dependency of suit, या फिर कोई और injury cause कर सकता है उस plaintiff को in respect of that property जिस से related suit चल रहा है, ऐसे case में भी temporary injunction दिया जा सकता है, किस के against, defendant के against, तो B और C में defendant के against, A में दोनों में से किसी भी, अगर जो subject matter, जो property, अगर दोनों में से किसी से भी यह खत्रा है कि उस property को damage, destroy या alienate कर सकते हैं, तो दोनों में से किसी के भी against temporary injunction फाहिल हो सकता है, आगे देखिए C के बाद लिखा है, the court may by order grant a temporary injunction to restrain such act, यह जो सारे act हो रहे हैं, अगर कोई भी party damage पहुचा रही है यह property को या पहुचा सकती है, तो उसके against, उस act को, उस damage पहुचाने के act को रोकने के उसको रोका जा सकता है, वो property dispose off करने से, या ऐसा लग रहा है कि defendant plaintiff को injury cause कर सकता है in respect of the property या उसको disposes कर सकता है, in that case also defendant को रोका जा सकता है by a temporary injunction, तो injunction के यह सारे purposes हैं, बहुत important rule है, प्री में सवाल आने के बहुत chances होते हैं, rule 2 से भी सवाल आये हैं, तो इधर पर सबसे पहला हो गया rule 1 बहुत important, उसके बाल आ गया rule 2, injunction to restrain, repetition और continuous of breach, अब जो plaintiff है, वो court में ये भी application दे सकता है, आगे भी, same subject matter या property of suit को लेके, एक बार injunction हुआ लेकिन उसको लग रहा है, आगे भी defendant मान नहीं रहा है, इसी हरकत कर सकता है, तो उसके continuation को रोकने के लिए भी court injunction दे सकता है, on the application of plaintiff, बस ये याद रखिएगा, कि continuous of breach को रोक लेगा, उसके repetition को रोकने के लिए भी injunction लगाया जा सकता है, and that is under rule 2, इसके बात 2a तो बहुत ही जादा important है, 2a बहुत जादा important है, जो जादा important है, 1 और 2a, ये किया जा सकता है, जो इस injunction के order को breach करेगा, उसको civil prison में भेजा जा सकता है, तो 2a बता रहा है, कि जब आपके against कोई injunction का order आया है, अगर आप उस order का violation करते है, उस injunction का अगर कोई breach करता है, तो इसको क्या consequence face करने पढ़ेंगे, ये 2a में दिये हैं, तो देखिए ज़रा consequence of disobedience or breach of injunction, अगर आप disobedience करते हैं या breach करते हैं injunction का, तो यहाँ लेखा है, in the case of disobedience of any injunction granted or other order made under rule 1 or rule 2, or breach of any of the terms on which the injunction was granted or the order made, the court granting the injunction or making the order, or any court to which the suit or proceeding is transferred, underline कर लीजे, may order the property of the person guilty of such disobedience or breach to be attached, अगर आपने किसी injunction का breach किया है, injunction में लगाई की condition का breach किया है, तो आपकी property attached हो सकती है, इसके बाद देखिए, and may also order such person to be detained in, ये भी underline कर लीजे, to be detained in civil prison for a term not exceeding 3 months, 3 महने तक civil prison में भी रखा जा सकता है, तो अगर आपने temporary injunction का violation किया है, तो property attached हो सकती है, बदले में या 3 मह जा सकता है, ये है rule 2A, which was important, इसके बाद 3, pre के लिए as such important नहीं है, लेकिन 3A बहुत important है, और 3 को समझने के लिए एक brief जानना जरूरी है, 3 का भी, तो देखिए, 3 कैता है, before granting injunction, quote to direct notice to opposite party, अब ये जो temporary injunction की application, अगर एक party न दी है, तो जिस party के against temporary injunction दिया जाना है, जिस party के against inj injunction का order रहना है, उसको notice बेजा जाएगा, उसको notice बेजा जाएगा, उसको सुना जाएगा, उसके बाद injunction दिया जाएगा, ऐसे नहीं दिया जाएगा, ये general procedure है, लेकिन अगर exceptional situation है, immediate जरूरत है injunction की, in that case, बिना सुने, बिना notice दिये, सीधे injunction का order भी pass किया जा सकता है, ये स पोरी injunction की process को आपको 30 दिन में खितम करना है, क्योंकि आपने बिना notice दिये injunction लगा दिया, उसको बहुत जाएगा दिन तर चंटीनियू नहीं कर पाएगा, तीस दिन में आप उसको बिला की सुनिये, और सारा ममला, अभी तो टीक है, क्योंकि immediate requirement ली आपने इंजंशन लग तो जनरली क्या होता है, एक पार्टी में अप्लिकेशन दी किसाफ इंजंशन लगाई है, दूसरी पार्टी के अगे, तो इस दूसरी पार्टी को notice बेजाएंगे, उसको सुनेंगे, उसकी बात सुनी जाएगी, उसको अपना पक्षरफने का मौका मिलेगा, उसके बाद सा पूछा गया, हायर जुडिश्री में पूछा गया है, तो इंजंशन टू कॉर्पोरेशन बाइंडिंग उन इस ओफिस, किसी कॉर्पोरेशन के अगेंस्ट अगेंस्ट भी होता है, अगर उन ओफिसर के कंड़क्ट से रिलेटेड इंजंशन लगाया गया है, कि वो लोग जो क्राम करते हैं, उसी पर इंजंशन लगा है, तो वो उन ओफिसर्स में भी अप्लिकेबल होगा, बस यह रूल पाइव बताता है, बहुत ज़्यादा इंपोर्टन नहीं है, बट कभी कबार उच लिया गया है, बाकि ज़्यादा थो 2A, 3A और 1, यह सबसे ज़्यादा इ जाएँ, और सेम चल रहा है, उसी में पार्ट है दूसरा, इंटर्लोक्यूट्री ओर्डर, यहां पर सिर्फ आपको देखना है, रूल 6 बस, रूल 6 देख लेजे, that's it. पावर तो अडर इंटरिम सेल, अगर मान लेचे कोड को आप देखें, यह इंटर्लोक्यूटरी ओडर दिया जा रहे हैं, इंटर्लोक्यूटरी ओडर में क्या दिया जा रहा है, मान लेचे कोई ऐसे कोड है, कोई ऐसा subject matter है, कोई ऐसी property है, जो नैचरली डिके या जो खाराब हो सकती है उसको सेल करने का इंटर लोक्यूट्री ओडर दे सकते हैं जज्मेंट टिक्री विक्री आती रहेगी यह प्रॉपरेटी सड़ जाएगी तब तर इसलिए पहले इसको बेज दो जो नेट प्रोसीड बचाएगा वो देदेंगे जिसको जो एंटाइटिल होगा उस ऐसी प्रोपर्टी जो के खराब हो सकती उसको आप बेज दीजिए यह इंटर्लोक्यूटर कोड पास कर सकता है रूल 6 के अंदर रूल साथ बदाता है डिटेंशन प्रिजर्वेशन इंस्पेक्शन इटीस और सब्जेक्ट मैटर यह दूसरा ओडर है कि बहुत बच्चर आपके दिमाग में आई हो बन गई है तो यह सब जो और रूल है इनको आपको ध्यान रखने वे बहुत ज्यादा समस्या नहीं होगी इसके बाद आजाएए और फॉर्टी और फॉर्टी रिसीवर की बात करता है इधर सिर्फ रूल बन देख लिजे रूल थ्री देख लिजे इतने में काम हो जाएगा रूल बन देख लिजे और फॉर्टी का चल यह सब उसी के अंदर रहा है जो सेक्शन में अपन ने वहीं ये सारे जाए को को कॉट यह सब कर सकता है को अरस सकता है को पररटी यॉटि और फोल्क्ठी और जारा है किसать जब लिजए आपार्पर्टी आप्रपर्टी की देख्भाल के लिए होता है रिसीवर वह इसाब बताया गया है रूल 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 पहले आपको एक प्रपर्टी समालने को दी गई है तो उसकी information time to time आप court को देंगे, आप से security भी furnish कराई जाएगी, क्योंकि एक property आपके सुप्रोत करी जा रही है, उससे जो कमाई भमाई होगी वो आप रख रहे हैं, इसलिए court पहले आप से security ले लेगा कहीं, आप लेके भगना जाएगे, तो वो सब duties में बताया गया है, कि security furn receiver होता है, बस, rule 5 ज़रूर आप मार कर सकते हैं, ये कुछ exams में ये पूछा गया है, ऐसी property जो सरकार को revenue पे कर रही है, कोई भी ऐसी property जो government को revenue पे कर रही है, उस case में receiver किसको point किया जाता है, ध्यान रखेगा ये, कई सारे laws में आपने पढ़ा, collector, कोई ऐसी property जो सरकार को revenue पे इन supplemental proceedings के regarding इर्धिर्ध सारी बातें, section हमने पढ़ लिए, उनके corresponding orders, कहा क्या correlate हो रहा है, मेरे खाल आप समझ पा रहे हैं बहुत अच्छे से, क्योंकि वहां लिखाता है, arrest करा सकता है, quote for the ends of justice, तो उससे related order, क्योंकि वहां लिखाता है, कि आप property attach करा सकते हैं, उससे related order, वहा आपको मिला जुला के आप पढ़ेंगे, तो आपको समझ मा जाएगा कि कारेकरम चल क्या रहा है, और ये सब क्या चल रहा है, ये during proceeding कारेकरम चल रहा है, क्योंकि वहां होने के बाद execution तो एक अलग काता है, उसको अपन नहीं एक class में पढ़ा है, ये हो गया आपका order 40 तक complete, आप कुछ section आपको और मैं तो पढ़ा रहा हूँ, दो से तीन section, ताकि एक substantive portion अपन खतम कर दें, उसके बाद एक बार में before we end today's class, एक बार आपको पुरी वह picture दुबारा clear करा दूँगा कि कहा section, कितने order हमने पढ़ लिए, किस तीस से related, कौन से section, उसके बाद जो बचा-कु निकालिए section में, बेरेक्ट में part 5 निकालिए special proceedings, इसमें सबसे पहले subhead था arbitration, तो वो हमने पहले ही पढ़ लिया था, arbitration section 89 पहले ही पढ़ा चुका हूँ आपको, order के साथ correspond हो रहा था, वहां कर लिया हमने, फिर हमने, special case अभी हमने नहीं पढ़ा है, जो order 36 जिसमें deal करता है ये section 90 आपका भी रह गया है, जो order 36 से correspond करता है, तो इसके बारे में अपने को देखना है, क्योंकि commission हमने पहले complete कर लिया था, वो तो खैर चलो, पुरानी बात थी, एक second ज़रा हां, तो 30 is, all right, 35 हमने पढ़ा, उसके बाद हम summary procedure पर आ गए, that was 37, क्योंकि उस से related corresponding section का सवाल न 94, 95 पढ़ा और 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 पढ़े 38, 39 और 40, अब एक चीज और पढ़नीजे ज़रा, before we end today's class, that is section 90, ज़रा section 90 आईए, क्योंकि particular part अपने चालू कर दिया है, इसलिए उसको उस पार्ट को निटकाएंगे हम, तो special proceeding में सबसे पहले arbitration ता, जिसमें हम 89 पढ़ा, उसके बाद 90 के इसलिए कि यह special case, यह special case है, क्या ज़रा समझ लेजे, section 90 कहता है, power to state case for opinion of court, यहां पे क्या हो रहा है, दो parties के बीच में एक dispute है, और उन दो parties का ऐसा मानना है, कि हमें इस dispute पे court का opinion लेना चाहिए, देहा अगरीड, through a proper agreement, देहा अगरीड, कि भाई, court का opinion ले ले लेते हैं, बता दीजे क्या है, और court का opinion लोग है, तो भाईया, वो जो बोले ले ला, फिर वो होगा, जो कि court ऐसे तो बेटा नहीं है, court वो थोड़ी है, court वो candidate नहीं है, जिसका judiciary का exam निकल गया है, और अभी joining नहीं आई है, उनके पास महले का हर अच्छा पहुँच रहा है, जो जिवन में, समय है उसके पास, उस candidate के पास भी समय है, लेकिन court के पास नहीं है, court के पास गए हो, तो फिर भाईया, वो जो opinion देगा, वो आपको मन न पड़ेगा, चीक, तो देखिए ज़रा special case 90 में, होता यह है कि यह दो parties opinion के लिए जाते हैं, और court accordingly इनका case dispose of करता है, बस य opinion of court, where any persons agree in writing to state a case for the opinion of the court, then the court shall try and determine the same in the manner prescribed, अगर दो लोग यह कहते हैं, जो parties in suit में, वो यह चाहते हैं, कि court का opinion ले लिया जाए, इस particular dispute से related, यह इस case का, इस case में, court का opinion ले लिया जाए, तो वो court के पास जा सकते है, court उसको dispose of कर सकता है, कैसे करेगा, order पे आ जाईए ज़रा, special case, order देखिए, 36, order 36, special case, आप देखिए, इसमें कुछ पढ़ना वर्दा नहीं है, वो सारी बात नहीं है, कैसे क्या होगा, बस यह लिखा है, इसमें बस rule 6 मार्क कर लिए, वो बहुत ज्यादा important है, rule 6 ज़रूर मार्क करिए इसका, वो बहुत important है, सारी बातें बताई है, आ के लिए बहुत सकते हैं, फिर rule 2 कह रहा है, where value or subject matter must be stated, आपको बताना है, क्या subject matter, value क्या है, उसकी यह सारी बाते है, थर्ड कह रहा है, agreement to be filed and registered as suit, अब वो जो agreement है, कि हाँ में opinion लेना, वो suit की तरह register हो जाएगा, फिर 4 में parties to be subject to court, jurisdiction, court के jurisdiction का subject है parties, 5, hearing and disposal of case, hearing and disposal, आप court दोनो party को सुनेगा, case को dispose of कर देगा, जैसे करता है, normal किसी भी case में, वैसे ही, इसके बाद 6 important है, जो इसको अलग बनाता है, क्योंकि यह दोनों party, mutual consent से court आए है, होता क्या है normally, plaintiff defendant से आगे ले कर रहा है, तुने मेरे right का violation किया, इसके लिए remedy दे दे या इसको सही कर दे, वो मान न नहीं रहा, तो plaintiff, court आजाता है अपना अधिकार मागने, एक तो यह होता है, normal suit, यहाँ पर क्या है, दोनों party agree कर रहे हैं, कहां यार को समस्या है, case अपने बीच में, और अपन चलते है court, यह है, दोनों मिल के जागे हैं, और क्योंकि आप मिल के आए हैं, आप consent से आए हैं, इसलिए अब जो court ने decide कर लिया, वो चुप चाप माल लेना, इसके बाद आपको appeal करने का chance नहीं मिलेगा, इसलिए इसका rule 6 मात कर लेजिए, यह बहुत important है, no appeal from a decree passed under rule 5, no appeal shall lie from a decree passed under rule 5, इससे कोई appeal lie नहीं करेगी, यहाँ जो decree pass होगी, इस decree against, कोई appeal lie नहीं करेगी, दूसरे इसा तो नहीं कि आ गया और फिर defendant को सम अंगरेज के बलवा रहा है, नॉर्मल तो हो नहीं रहा है, तो दोनों आए थे, उन parties का opinion था, उनके बीच में केस था कि चलो court से opinion ले लिया जाए, तो जब आप खुद आए है, तो फिर तो भईया, अब court ने जो कह दिया, वो हो है, तो जारा 90 के बाद देखिए, public nuisances and other wrongful acts affecting the public, public nuisance से related, दो provision important है इदर, 91 और 92, ये दोनों बहुत important है, प्री में question पूछे जाते हैं, बिलकुल अलग चीज है, वो ये corresponding order आपको नहीं मिलेगा, ये separate part था, जिसने related कई चीज़े से 89 अपन ने पढ़ा, 90 हमने पढ़ा, now 91 91 और 92, public nuisance की बाद चल रही है, 91 देखिए, प्री में सवाल पूछा जाता है, public nuisance से related section कौन सा है, 92 पूछा जाता है, public charity से related कौन सा है, कौन विक्ति ये suit file कर सकते हैं, ये बहुत important सवाल है दोनों का, 91 से भी ये पूछा जाता है कि कौन suit file कर सकता है, 92 से भी ये पूछा जा करेगा, underline कर लीजे, बहुत important है, सबसे पहले, by the advocate general, advocate general ये suit institute कर सकता है, public nuisance हो रहा है कहीं पर, उस से related अगर injunction करना है, तो advocate general कर सकता है, एक बात समझना, public nuisance आप जहनते हैं, generally crime consider किया जाता है, public nuisance, private nuisance है, तो फिर आप taught action ले सकते है, public nuisance प्राइवेट कब बन जाता है, जब किसी को special damage हो, किसी एक वेक्ति को special damage, जैसे किसी ने सबाट प्राइवेट पर गड़ा खुद दिया, that's public nuisance, किसी में प्रफिशन पढ़ा है, लेकिन आप वहां से जा रहा है तो और आप उस गड़्टे में गिर गए, तो आपके पास एक private action लाने का अधिकार है, उस ग with the leave of the court, by two or more persons, even though no special damage has been caused to such person, या तो advocate general suit file करेगा, institute करेगा, या फिर कोई दो लोग करेंगे, दो या दो से ज्यादा लोग, भले ही उनको कोई special damage ना हुआ हो, क्योंकि जिसको special damage हुआ, वो तो सीधे सीधे tort का action ले आएगा, और compensation claim करने का अधिकार उसके पास तो है, लेकि compensation claim करने की बात नहीं चल रही है, उस nuisance खतम करने की बात चल रही है, तो इसके लिए कोई भी दो वेक्ति भले ही वो, उनको कोई special damage उससे ना हुआ हो, कोई भी दो या दो से जादा वेक्ति ये suit institute कर सकते है, विद्धी लीव ओधी court, या फिर advocate general ये suit institute कर सकता है, ये ध्यान का पैसा, तुनिया वर कि आप trust trust सब जानते हैं, उन सब डीटेल में अपन नहीं जाएंगे, recent controversies भी चल रही है, आप जानते हैं, अभी इन सब चीजों को लेकर controversies चल रही है, तो जितने भी इस तरीके के charitable trust या religious या public पैसा जहां पे भी जा रहा है, उसको जो लोग manage कर रह लेकिन वो interested होना चाहिए, जैसे public nuisance में भली उसको special damage ना हुआ हो, तो भी suit file कर सकते हैं, यहां थोड़ी सी कहानी अलग है, ज़रा इसको देख लीजे, in the case of any alleged breach of any express or constructive trust created for public purposes of a charitable or religious nature, or where the direction of the court is deemed necessary for the administration of any such trust, जहां court का direction जरूरी है उस trust के management के लिए, the advocate general underline कर लीजे, the advocate general or two or more persons having an interest in the trust, यह important है, two or more persons having an interest in the trust, दो या दो से ज्यादा लोग जिनका trust में interest है वो, या फिर कोई advocate general यह institute कर सकते हैं, and having obtained the leave of the court may institute a suit, court के लिए अप्टेन करके institute कर सकते हैं, दो या दो से ज्यादा लोग जो trust में interest रख रहे हैं वो, या फिर advocate general, 91, 92 दोनों के लिए same कानी है, section number पर याद रखिएगा, वो important है, plus कौन ही institute करता है, यह दूसरा सवाल परी में पूछा जाता है, I hope that is clear to everyone, तो चलिए भाई, आप start करते हैं, आज का हमारा session, जिसमें हमें पढ़ना है section 1 to 25, इसके अलावा हमें पढ़ना है appeal, और appeal के बाद हम जाएंगे, reference, review, और revision की तरफ, कितने topic हमारे remaining है, बाकि सब मैं आपको cover करा चुका हूँ, कल class end होने के पहले, इसके पिछली जो CPC की class है, आज की class के पहले वाली जो CPC की class है, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें cover करवाई है, मैंने आपको एक overview with content करवाया था, कि क्या-क्या हम पढ़ चुके हैं, तो उसमें जो remaining portion निकल के आया था, वो सिरफ section 1 to 25 था, appeal था, और reference review और revision है, जो आपको पढ़ना और कुछ short title commencement or extent बताता है, आपको थोड़ा, कोई अगर आज पहली बार इस class में आया होगा, तो वो जरूर ये सोचेगा, कि ये पकी बात है कि इन्हें law पढ़ाना नहीं आता, क्योंकि आज CPC की मैं कह रहा हूं आखरी class है, and we are starting with section 1, तो भाई साब इसमें मेरा कोई दोश नहीं है, ये subject ही ऐसा है, कि अगर मैं आपको पहले दिन resudicator और resubjudice और इन सब के खेल में ले जाता, तो शायल आज जिस confidence के साथ बेरेक्ट को लेके आप बैठे हैं, वो नहीं बैठे होते हैं, इसलिए इसको पढ़ने की sequence थोड़ी अलग होती है, यहां तो फिर भी हमने subject को मैं पढ़ाता हूं, तो वहां individual topic उठाए जाते हैं, उस chain को बनाने के लिए, वो पूरा process आपके जहन में बैठना चाहिए, कि actually यह चल क्या रहा है, तो इस चीज को अगर आपके जहन में यह खयाल आ रहा है, कि यह सर बार-बार बोल रहे हैं, कि आज आखरी class है CPC की औ बढ़ा रहे हैं section 1, तो कृप्या उसके लिए आपको पिछली classes देखनी पड़ेंगी, और especially आपको पहली class देखनी पड़ेगी CPC की, जिसमें पूरा वो structuring है, तो देखिए section 1, short title, commencement and extent की बात करता है, यह जो CPC है, force मिना रहा है, underline कर लीजिए, first day of January 1909, एक January 1909 को यह force में आया है, इसके बाद extent की बात अगर करें, तो पूरे इंडिया में applicable होता है, except the state of Nagaland and tribal areas, वहाँ state government notification के तुरू apply कराएगी, generally Nagaland और tribal areas में applicable as such, पूरा नहीं होता है, that's it, यह है आपका section 1, इसके बाद section 2 पे आईए, तो section 2 में जो हमने specific definitions हमें पड़नी है, वो देख लेते हैं कुछ हम पढ़ चुके हैं, जैसा कि आप चानते हैं, जैसे decree मैं आपको पहले बता चुका हूँ, decree हमने वहाँ पढ़ लिया था, जब हमने separate topic पढ़ा था, judgment decree and its execution, उसकी जब अपन ने बात करी थी, तो अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, that is section 2, तो section 2 में इसके अला है, preliminary decree क्या होता है, final decree क्या होता है, partly preliminary, partly final क्या होता है, सब कुछ बता चुका हूँ with example, तो इस पहपन दोबारा नहीं जाएंगे, सारी चीज़ें इसके बारे में discuss कर चुके है, इसके बात देखिए, clause 3, 3 बताता है decree holder, तो decree holder कौन होता है वहाँ, जिसके favor में decree आई है, decree holder person in whose favor a decree has been passed or an order capable of execution has been made, तो अब आप जरा ये बताइए, क्या decree holder होने के लिए किसी वक्ति को party होना जरूरी है suit में, इस तवाल का जवाब आप दे सकते हैं, क्या, यहां लिखा है decree holder कोई भी वक्ति है, जिसके favor में quote का judgment आया है, जिसके favor में decree pass हुई है, जिसके favor में decree pass हुई है, वो decree holder है, क्या decree holder कोई ऐसा विक्ति हो सकता है, जो party नहीं था suit में, yes or no, चलिए इस सवाल का जवाब आप ढूंडिएगा, कुछ चीज़े मैं आपके उपर भी छोड़ देता हूं, जो थोड़ा आप भी मेहनत करिएगा, बटी important सवाल है, तो decree holder 3 में दिया है, इसके बा बाहर है, foreign court means a court situated outside India and not established or continued by the authority of the central government, भारत सरकार ने उसे establish ना किया हो और भारत सरकार की authority में वो ना चल रहा हो, भारत के बाहर हो और भारत सरकार की authority में ना चल रहा हो, वो सारे court क्या कहलाएंगे, foreign court कहलाएंगे, और इसके बाद 6 भी important है, जो बात करता है foreign judgment की, तो foreign judgment क्या होगा, ऐसा judgment जो किसी foreign court ने किया, foreign court क्या होगा, यह आप देख लीजे, clause 5 से पता चल जाएगा, इसके बाद 7A बस ध्यान रखिएगा कि high court होता क्या है, ऐसे सच बताया नहीं है, सिर्फ clause आप ध्यान रख सकते हैं कि 7A में दिया है high court, वाकी पढ़ने की ज़रुरत नहीं ह इसके बाद 9 important है judgment, इसके बारे में already बात कर चुके है, order, judgment, decree, तीनों के बीच का difference आपको बता चुका हूँ पहले की class में, इसलिए आज उस पे दुबारा discussion हम नहीं करेंगे, so judgment clause याद कर लिजे, 9 में दिया है, judgment debtor दिया है, 10 में judgment debtor आप जानते है, जिसके against judgment आया है, जिस is again important, 11 is important, legal representative कौन होता है, तो execution में इसके बारे में आप already पढ़ चुके है, कि legal representative के against me decree execute हो सकती है, किस amount तक होगी, जिपता उसने deceased person से acquire किया है, उतने तक liable है वो execution में, यह मैं already आपको पढ़ा चुका हूँ, section section important है, सारे mark करा है थे, देख जिए जारा legal representative होता कौन है, legal representative means a person who in law represents the state of a deceased person, किसी मरे हुए वक्ति के property को जो represent कर रहा है, वो legal representative है, and includes any person who intermiddles with the state of the deceased, and where a party sues or is sued in representative character, the person on whom the estate devolves on the death of the party, so suing, so by deceased person की property manage करने के लिए, जो भी वक्ति है, वो आपका legal representative कहलाता है, clause 11 में दिया है, यह धान रखियेगा, इसके बाद 12 है mean profit, अब mean profit भी मैं आ चुका हूँ, already जब हम लोग order spot रहे थे, जहां हमने gender of cause of action देखा था, उसमें हमने देखा था कि अगर immovable property की recovery का suit है, तो कौन से cause of action add हो सकते है, mean profit की बाद थी, और मैं आपको बताया था, mean profit भो होता है, जो adverse possession से कमाया जाता है, इसके बारह में भी already मैं बात कर चुका हू चुखड़ा धूट आझे राज के लिए रिए भी आपड़ मेंने रह और आपा झार।र आवता जुख़फब्स्टी का इसमें खालर आतनुकाना यह लूजवरा जो उए बाद्वरिए एंट कर रम आठाया डिए उत फर मि आbeश्ड का हूँ अभी फाइं चलिए और ओर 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 तो बहुत करता है पुब्लिक ओफिसर की और यह सिमिलर है जैसे आपने पुब्लिक सर्वन पड़ा उसी तरीके का है यह याद रखिएगा कि सेक्शन टू के किस क्लॉज में दिया है इसके लाबा कुछ और पढ़ने की ज़रूरत आप को इदर नहीं है सेक्शन टू में आप दूसरे सेक्शन की तरफ आ जाते हैं जो हमें पढ़ने हैं तो हमने जूरिस्टिक्शन की बाद अल्रेटी कर ली थी कि जब आप सूट इंसिट्यूट करने जाते हैं तो यह जरूरी है कि आप उस कोड के पास जाएं जिस कोड का पर यह जूरिस्ट्टिक्शन प्राइमरी तीन तरीके का होता है तरिटोरियल जूरिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट 6 important section 6 is very important. So section 6 बात करता है pecuniary jurisdiction की यह simply बता देता है कि pecuniary jurisdiction होना चाहिए court के पास जहां भी आप suit लेके गए हैं अब किस court का कितना pecuniary jurisdiction है यह state-wise vary करता है अलग-अलग वो बता दिया गया है यहां mention नहीं है किसी का pecuniary jurisdiction बस section 6 कहता है कि pecuniary jurisdiction होना चाहिए इसलिए section number याद रखिएगा सीधे सीधे प्री में सवाल आता है कि which of the following section deals with pecuniary jurisdiction तो ध्यान रखिएगा section 6 deals with pecuniary jurisdiction इसके बाद next part पर आजाईए suits in general इसकी एक subheading है jurisdiction of the courts and resudicator now this is very important अब जो अपन बात करने जा रहे हैं यह बहुत important है और इदर हमें पढ़ना है section 9 सबसे पहले section 6 के बाद हम क्या पढ़ने जा रहे है section 6 के बाद जा रहे है हम पढ़ने section 9 चलिए separate heading के तहती मैं आपको पढ़ा दूं section 9 section 9 से सिर्फ यहां जो लिखा हुआ है उतना ही important नहीं है कुछ additional चीज़ें भी है इससे related I hope आप बेरट के साथ साथ एक pen और copy लिके बैठे है judgments भी इस portion में कुछ landmark judgments जरूर आपको जानने चाहिए तो that I'll give you the names of such particular judgments जो आपको जानने चाहिए जहां से question भी prelims में बन सकते हैं इसलिए please ensure that you are sitting with a pen in a notebook as well तो अब देखे जारा 9 है क्या पहले समझते है Quartz to try all civil suits unless barred the court shall subject to the provisions here in contained have jurisdiction to try underline कर लीचे all suits of civil nature इस तरीके के suit try करना है court को all suits of civil nature suit of civil nature word पहुंसा यूस किया गया है इधर suit of civil nature अब एक टम और होता है civil suit एक होता है civil suit और इधर पर क्या यूस किया गया है suit of civil nature what is the concrete and basic difference between these terms suit of civil nature और civil suit यह समझना जरूरी है उस पर मैं आता हूं जरा आगे का provision पढ़ते है try all suits of a civil nature excepting suits of which their cognizance is either expressly और impliedly barred आप देखें section 9 दो पाल्स में divided है first part में वो यह बता दे रहा है इसका जो पॉजिटेव aspect पॉजिटेव पार्ट है वो यह बता रहा है कि civil courts जो है वो कोई भी suit सुन सकते है जो कैसा हो civil nature का suit of civil nature सुन सकता है court अगर वो suit expressly or impliedly barred ना हो लेटर पार्ट जो है 9 का वो एक negative clause की तरह देखा जाना चाहिए वो यह जनरल बात यह है कि आप कोई भी suit सुन सकते हैं जो suit of civil nature का है लेकिन वो suit expressly or impliedly किसी laws से barred नहीं होना चाहिए यह कैसे होता है माल लेचे कोई पर बाहर बारश हो रही है इसकता हावा होगा चाहिए लिए कर लोगर आप स्पीश्टोप दो अ चाहिए मौझा कीषो यह इस सब्सक्राइबर चाहिए ओडियो तो देड़ समने टेकनलोजी के बारे में कुछ ज्यादा ही मैंने बात कर लिए थी कि मुझे टेकनलोजी भरोसा नहीं रहता है वाच चलिए लेट्स बिगिन चलिए वाई ओल्राइट इनके सब्सक्राइब कुछ आगे होता है तो इस बीडिया फर फ्रक्शन अगर कुछ बहुत एक्स्ट्रीम नहीं होता है तो थोड़ा बहुत टेकनलोजी पूरा मानने वही है जादा मैने खल बोल दिया मेरे खाल से टेक के बारे में तो टेकनलोजी ने कहाँ बदिला ले यहां आपसे चीक है वाल राइट तो यह टेकनलोजी से माफी चाहता हूं है और हाथ जोड़के विनम रने वेदन है मेरा कि आज यह सीपीसी मुझे कंप्लीट कर लेने अभी तक बहुत साथ दिया है इस टेकनलोजी ने थोड़ा सवर देदे चीक है चलिए ओल्राइट आज आज यह सेक्शन नाइन देखो टेकर देखाना से काश चलिए अब यह आज फिर अडर वाहली लोग्राइट कर ला दो अबंड़ करें और अब याल लूगा यहिता टीक है अश्राइब आप इसलिए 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 मैं तो सविछ टू इरटि इंदर लगा है जी ओ फाइब लगा और नॉर्मल वाला इंटरनेट नहीं यहार फाइब लगा हुआ नॉर्मल इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं होती है आज लेकिन टेक्निलोजी ने कसम खाली है कि आपने बुरा ही कर कैसे दीते हैं कि चलिए आएंगो प्रॉटिपल नहीं हो इसा नहीं सेक्शन से क्या समस्थ चलिए वापस आ जाते हैं और अगर कुछ ज्यादा लगेगा तो भी में आफ्टू पॉस्पोन इट है ना हो सकता उसको फिर अपन कल देखें बट मैं बले ग्यारा की जगे बारा बच जाएं इतल भी फाइन बट राय मैं बेस्ट कि मैं करा ही तूंगे चलिए ओल्राइट तो सेक्शन नाइन जैसा मैंने आपको बताया दो पास में डिवाइड है पहला पार्ट कहता है कि जितने भी सेविल कोट्स हैं वो हर वो सूट ट्राइ कर सकते हैं जो सेविल नीचर का है बस वो सूट एक्सप्रसली बार नहीं होना चाहिए एक्सप्रसली कैसे लौ में कोई भी इसकोट को डिसाइड नहीं करें यह साब होते है एक्सप्रस बाउर तो ऐसा सबर अगर लगाया गया है तो तो मेंतर नहीं करेगा फिर सय सब्सक्राइड के बार के बारे में आपको बता रहा था इंपको बता रहा था इंप्लाइड बार को मतलब यह होता है Cai जहां expressly ऐसा कोई provision नहीं दिया है लेकिन एक special law बनाया गया है specific matters को deal करने के लिए और वहाँ कोई authority या court established किया गया है और जो special remedy है वो वो court प्रोवाइड कर रहा है in that case उस law का overall structure देखा जाता है उसका object purpose सब देखा जाता है और फिर ही determined किया जाता है whether civil courts are barred or not तो अगर कहीं भी ऐसा है किसी भी law में कोई particular suit of civil nature expressly impliedly bar है तो उन matters को civil court deal नहीं करेगा that is under section 9 I hope that is clear इतना समझ में आया अब इस express bar को लेके ना दो तीर important cases है अब मान लेजिए कि किसी particular law में expressly यह नहीं लिखा है कि civil court का jurisdiction bar होगा या फिर यह नहीं लिखा है किसी उसमें कि भाई सिर्फ इस court का या इस tribunal का jurisdiction होगा जस्ट एक additional law है और कुछ specific matters में वो deal करता है और उस law ने एक special tribunal या authority या court established किया है कि इन matters को आप सुन सकते हैं expressly कहीं यह बात नहीं लिखी है कि civil court का jurisdiction नहीं होगा इस पे या फिर यह नहीं लिखा है कि इन matters को सिर्फ in particular courts को ही सुनना है ऐसा भी नहीं लिखा है just because कि एक separate law है और उसमें एक separate authority दी हुई है जो उन matters को deal कर सकती है सिर्फ इस बात से यह presumption नहीं लिया जाएगा सिर्फ इस बात से यह presumption नहीं लिया जाएगा कि उन particular matters को civil court deal नहीं कर सकते just because कि उसके लिए एक special law है और उसमें कोई authority दी हुई है जो उसको deal करेगी सिर्फ इस बात से civil court का jurisdiction बार नहीं होगा यह बात ध्यान रखेगा और यह बहुत important point है जो held हुआ है number of cases में cases के नाम लिख लिए अगर यह बात आपको convey हो गई है जो मैं समझाना चाहरा था I hope that is conveyed कि भाई एक special law है जिसमें authority को दी हुई है particular disputes को सुनने के लिए just because कि एक particular authority वहां बना दी गई इसका मतलब यह नहीं कि civil court का jurisdiction बार हो जाएगा उसके लिए कुछ होना चाहिए implied day express कुछ होना चाहिए यह बात held हुई है multiple cases में case के नाम लिख लिजिए बहुत ज़्यादा important है cases इससे related धूला भाई versus state of MP case का नाम लिख लिजिए धूला भाई versus state of MP धूला भाई versus state of MP state of Madhya Pradesh that is 1969 सभाच सरी लेगे डीश्राव कोट Pride का ज्रूदिक्शन बार मी होगा कि एक और कैस का नाम लिखिए अब्दूल भर्सेज भवानी अब्दूल भर्सेज by theali66 यह उप्त्तुला भाई लिख यह भी यह इधी इसेटर बात कर रहा है दोडिए पार वैवर मेरा यौटी ज़िए कर दो कुस्ट है प्रजिए वरस कुझांख कुझा मृटिए जो मेंकल हुए शुट है कॉर्वक्षि कॉ갔 छेख VinCat circled with verses financial commissioner psychoancriminacy और नांकर ब Chris ilex कुछañब कर बना भी द्यक्के बूता कि नेPod ने वाइव करते है अगर वो natural justice follow नहीं करती है अपनी authority से अलग काम करती है in that case वहाँ भी civil court का jurisdiction होगा बहले एक separate authority court बना दिया गया है particular dispute को सुनने के लिए अगर वो ultra wires cheese करते हैं अपने jurisdiction से बाहर का काम करते हैं in that case दूसरे courts का या civil court का jurisdiction वहाँ होगा इस case का नाम भी लिख लेजिए जो आपको एक दो landmark है वो चानने चाहिए आगे जो हम topics पढ़ने जा रहे हैं 10 11 और बाकी की सारी चीज़े हैं इनमें multiple cases हैं लेकिन सब अपन डिसकस ना तो कर पाएंगे ना उसमें आपन जाएंगे थोड़े बहुत जो बहुत ज्यादा लेकिन सब्सक्राइब करेंगे तो यह तो एक बात हो गई बार की implied या एक्सप्रेस अब अपन आ जाते हैं इस चीज़ को समझ लीजे जरा ब्रीफ में suit of civil nature और civil suit देखें civil suit उन suits को कहा जाता है जहां purely एक legal right का violation हुआ है purely legal matter में जो deal कर रहा है civil right का violation sorry legal right का violation purely एक civil legal right का violation है उसको civil suit कहते हैं जैसे आपके और मेरे बीच में एक contract हुआ मैंने उस contract का breach किया that is purely a civil legal right उसको अपन बोलेंगे civil suit लेकिन यहां section 9 में CP से use करता है the word suit of civil nature suit of civil nature से यह reflect करना चाह रहे हैं कि कुछ ऐसे भी matter हो सकते हैं जिनमें legal civil right तो है लेकिन थोड़े बहुत issues social या religious nature के भी है एक कोई particular ऐसा dispute है जिसमें थोड़ा सा issue जो है वो social और religious nature का भी है लेकिन along with that there should be some legal issue as well उस वो एक broader aspect है इसे लिए अगर यह suit of civil nature है तो civil suit इसका एक sub-part हो सकता उसके अंदर जहां थोड़ा बहुत religious है social nature का भी question decide करना है उससे related है उसको अपन कहते है suit of civil nature और civil suit थोड़ा सा narrow है वो confined है towards a particular civil right, civil legal right जैसे for example बात समझेगा जैसे मैं आपको यह बताया कि भाई आपके और मेरे बीच में contract है मैंने उसका breach किया है that is purely a question of civil legal right यह civil legal matter है purely civil suit इसको आप बोल सकते है लेकि कोछ ऐसी चीज़े हो सकती है जहां थोड़ा बहुत religion यह society की चीज़ भी जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति को उसकी caste से निकाल दिया जाता है एक व्यक्ति को जैसे होता है ना एक particular society boycott कर देती कि आप गाउं में इससे कोई बात नहीं करेगा आप बताइए क्या यह suit of civil nature में आएगा एक particular व्यक्ति है जिसको उसके caste के लोगों ने boycott कर दिया कि कोई अपने घर उसको शादी में नहीं बुलाएगा कोई उससे बात नहीं करेगा कोई उसके घर नहीं जाएगा क्या यह इसको आप suit of civil nature कह सकते हैं yes or no तो यह suit of civil nature में नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा section 9 के तैस क्योंकि किसी legal right का violation नहीं है अब एक matter ऐसा हो सकता है जहां social या religious issue भी है साथ में legal right का violation है कब वो suit of civil nature में आएगा suit of civil nature में कोई चीज कब आएगी जब वहाँ social या religious concern भी है साथ में legal right का violation भी है in that case it will be considered as suit of civil nature और कैसे होगा जैसे मैने आपको example दिया कि किसी व्यक्ति को कास्स से बाहर कर दिया जाए अब मान लिजिए अगर इस व्यक्ति को जिसे गाउने boycott कर दिया अगर जो public resources है वो use करने से कोई इसे रोकता है मान लिजिए गाउं में कुआ है उसमें से पानी भरने से कोई इसे on any such ground now you tell me whether it is a violation of legal right or not या मान लिजे उस गाउं में एक मंदर है वहाँ चाने से इसको रोक दिया जाता है because of his caste or any such reason अब आप बताईए यहाँ legal right का violation है या नई सुदान सार इस येस क्योंकि उसके पास अधिकार है वो काम करने का वो अपना एक religious procession निकालना चाहता है एक वक्ति जिसको गाउं ने boycott कर दिया वो अपनी religious rally या कुछ समारों निकालना चाहता है वह यह उसका fundamental right है religious procession निकालना उसका fundamental right है तो right legal right का violation है भले इसमें religious question भी involved हो भले इसमें social nature का भी question involved हो but in substance there is a violation of a legal right that's why it will be considered as suit of civil nature और जहाँ purely सिर्फ legal right की बात है that is civil suit और जहाँ legal right का violation ही नहीं altogether कोई ऐसा matter जो purely religious या social nature का है वो suit of civil nature में भी नहीं आएगा जहाँ purely इस तरीके की चीज़ है जहाँ legal right का violation नहीं है जैसे मैंने कहा ना क्योंकि एक वक्ति को समाज से बाहर कर दिया गया उससे कोई बात नहीं कर रहा अब बात नहीं करना कोई legal right का violation थोड़ी है मैं किसी वक्ति को अपने घर के किसी function में invite ना करूँ अब invite ना करना कोई वो थोड़ी ना है legal right का violation लेकिन अगर मैं इस ground laws को public resource use करने से रोकूंगा तो यहाँ पर violation है in that case it will be considered as a suit of civil nature I hope you got the idea समझ में आया भी या yes or no यह difference यह distinction समझ में आया थोड़ा बहत आपके yes or no yes all right all right देखिए अब जैसे या फिर मान लीजे प्यॉर्ली कोई respect का matter है जैसे मान लीजे आप एक यह question है कि यह बहुत बड़ा trust है बहुत बड़ा मठ है उसके मठादीश की position को hold करने के लिए custom चला रहा है एक व्यक्ति उस office को claim कर रहा है उस trustee के office को या उस मठादीश के office को claim कर रहा है बले इसमें religious questions भी हो बट यह जो office का question है it will be considered as a suit of civil nature यह बात explanation में clearly लिखी हुई है जरा explanation 1 देखिए a suit in which the right to property or to an office जहां property claim कर रहा है office claim कर रहा है is contested is a suit of civil nature notwithstanding that such right may depend entirely on the decision of question as to religious rights or ceremonies religious rights or ceremonies पर dependent रहा है लेकिन office claim कर रहा हो या कोई property अगर आप claim कर रहा हो तो it will be considered as a suit of civil nature तो उस particular trust के उसमत के office office को कौन hold करेगा कौन वेक्ति hold करेगा यह अगर question है in that case वहले ही वो religious nature का है but it will be considered as a suit of civil nature लेकिन purely religious या social nature इसमें भी हो सकता है जैसे मालनीचे कोई एक व्यक्ति मधधीश है अब मालनीचे मैं उस व्यक्ति को रिस्पेक्ट नहीं देता है जो वो डिजर्व करता है पोरी दुनिया जाती है एक व्यक्ति के पहर चूती है मैं जाके वहाँ साइट में काड़ा हो गय इसके लिए फाइल कर सकते हैं कि मैं एक वक्ति को उसकी डियू रिस्पेक्ट नहीं दे रहा हूँ आंसर इस नो क्योंकि यहां ओफिस का सवाल नहीं है ओफिस तो वो होल्ड कर रहा है तो आप बहुत हत्तर सवाल बना ले जाएंगे इसके यस और नो समझ में आया भाई य अधर सेक्शन ये सेक्शन नाइन क्लियर है सुट अफ सेविल नेचर सेविल सूट कम्प्लीटली रिलीचियस या सोशल कभ हो जाएगा जहां कोई लीगल राइट का वोलेशन नहीं है चलिए ओल राइट तो जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि अपन जो पढ़ेंग बहुत ज्यादा डीटेल में नहीं जाएंगे दो मैंने आपको बताया ना ये लेट्चर काफी लंबे होते हैं आप सूट और सेविल निचर पर काफी लंबा डिस्केशन होता है बट अभी क्योंकि हम प्री के लिए कर रहे हैं टाइम कंस्टेंट है वी स्टिक्ट टू इम मैंने आपको पहले दिनी सीपीजी के क्लास में ये बात समझा दी थी कि भाई जहां पे भी आप ये देखेंगे कि कोट का समय व्यार्थ हो रहा है मल्टिप्लिसटी हो रही है कोट बिलकुल एक्सेप्ट नी करेगा तो अगर मान लीजिए एक कोट में एक मैंटर ऑल्रेड ठीक और तो अलरीडी चल रहा है सब्वालेडी चल रहा है एक मैंटर ऐट्रोट अलरेडी एसा चल रहा है तो ये वाला कोट क्या करेगा स्टू कर देगा अपनी प्रोसीडिंश प्र्रम फ्रेंद्रय टोटर्यपशव कि ब्ढ़ध स्टे कर बेगा फिर्टू एक पार जब with the trial of any suit in which the matter in issue is also directly and substantially in issue in a previously instituted suit between the same parties or between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title where such suit is pending in the same or any other court in India having jurisdiction to grant the relief claimed or in any court beyond the limits of India established or continued by the central government and having like jurisdiction are before the supreme court. अब देखिये, subsequent suit, subsequent court जो है वो स्टेट वर्देगा proceeding आगार बता चलता है कि ये अल्रेडी एक court में ये मामला लंबित है ये proceeding अल्रेडी चल रहा है, ये party सेम होना चाहिए, subject matter सेम होना चाहिए, directly and substantially होना चाहिए, अब इस बात को समझने के पहले आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप इन terminologies को समझें, now what do you understand by title, what do you understand by subject matter, पहले जड़ा brief में इनको समझ लेजे तो 10-11 समझने पर समझ जानी होगी, title, subject matter, matter and issue, matter and issue, ये कुछ terminologies हैं जो आपको इदर देखने को मिलती हैं, जी parties, तो parties के बारे में तो अपन अल्रेडी, detail में पढ़ी चुके हैं, ये कुछ terms हैं, जो आपको section 10 और 11 दूनों में मिल जाएंगे, पहले सरा brief में एक example से इन बातों को समझ लेजिए, ताकि बहुत सारी चीज़े clear हो जाएंगे, जैसे मान लेजिए, दो लोगों के बीच में एक dispute है, there is a landlord, L, और इसका एक tenant है, T, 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 जो है एक घर की possession में है, और इस landlord का ये कहना है, कि साब हमारे बीच में एक rent agreement हुआ था, हमारे बीच में एक rent agreement हुआ था, जिसकी validity थी 6 मेने की, और वो 6 मेने समाथ हो चुके है, अब मुझे घर की possession वापस चाहिए, ये landlord क्या claim कर रहा है, कि भया ये जो इस घर में रह रहा है, ये मेरा किरायदार है, और इसके साथ मैंने एक agreement किया था 6 मेने का, कि 6 मेने इस घर मे हैं ये, जो मैंने इदर term लिखे हैं, वो क्या है, सबसे पहले जरा समझेए कि subject matter क्या है इदर, subject matter क्या है इसमें, ये जो dispute है, जरा बताते जाए ये comment box में, subject matter क्या है इसमें, वो property जिससे related suit है, subject matter क्या है, वो property, वो घर, वो घर actually यहां subject matter है, या वो right जो वो claim कर रहा है, that is also sometime maybe the subject matter, तो वो property जो है, जिससे related right claim किया जा रहा है, that is basically the subject matter, इसके बाद अगर मैं बात करूँ, कि भाई साब, इसमें title क्या है, किस title के अंदर ये लोग claim कर रहा है, तो ये जो व्यक्ति है, ये being the L जो है, he is claiming the property, being the landlord, this T is claiming the possession, ये क्या claim कर रहा है, tenant possession, दोनों क्या claim करना चा चाहरा है, possession claim करना चाहरा, possession is the relief that he's looking for, ये possession क्या है, landlord जो चाहरा है कि इस से घर खाली करा दिया जाए, eviction चाहरा है basically, so eviction is the relief basically, and tenant is looking for the possession, so that is also the relief, चीक, तो ये जो प्रोपरिटी है, that is the subject matter of the suit, और जो टाइटल है, टाइटल बेसिकली उस व्यक्ति का relation है subject matter के साथ, जो पा subject matter से connected है, that's what we call title, I hope you're getting this, ये वेक्ति L इस प्रोपरिटी से कैसे connected है, being the landlord, अगर इसके पास एक cause of action है, आपको मैने cause of action पहली बता दिया था, cause of action मतला existence of legal right and its violation, that's cause of action, वो cause of action कहां से derive कर रहा है, किस relationship के तहत, cause of action derive कर रहा है, या इस व्यक्ति का subject matter के साथ connection क्या है, that's basically the title, so he is claiming the property being the landlord, और ये जो possession लेकर बेठे हैं भाई, he is claiming, he is doing that under the title of a tenant, किरायदार की तरह, so title is something by which a person is connected to the subject matter, I hope that is clear, और जिसके basis पे वो relief claim basically कर रहा है, just legal capacity में I should say, so title is the legal capacity जिससे एक वक्ती subject matter से connected है, I hope that is clear, इसके अलावा, अब अगर मैं बात करूं, matter in issue की, कि इधर पे matter in issue क्या है, तो matter in issue वो चीज़ है, जो इस व्यक्ति को legal capacity प्रोवाइड कर रही है, ज़रा structuring समझना, chronology समझना, matter in issue वो चीज़ है, जो इसका title बता रही है, या इसको title दे रही है, या फिर इसे cause of action इसको प्रोवाइड कर रहा है, यह landlord कैसे बना, यह अगर कह रहा है कि मैं landlord हूँ, और यह अपना title claim कर रहा है, यह अपना title assert कर रहा है, और cause of action जो इसके पास आ रहा है, वो किस चीज़ के थूँ आ रहा है, that is matter in issue, तो यहां matter in issue क्या होगा, यहां matter in issue क्या होगा, कि whether he is the landlord or not और matter in issue, इस बात को, इसका जो cause of action है, basically एक बात समझना, इसका जो cause of action है, इसको प्रूफ करने के लिए जो चीज़ जरूरी है, उसको हम कहते है matter in issue, इसका cause of action प्रूफ करने के लिए, क्या चाहिए हमें, यह rent agreement, क्या चाहिए cause of action, landlord का cause of action प्रूफ करने के लिए, क्या चाहि के basis पे वो क्लीम कर रहा है, so that is the matter in issue यह है, कि whether there exist matter in issue क्या है, whether there exist a rent agreement between these two or not, यह matter in issue, और rent agreement उसका evidence है, rent agreement क्या होगा, उसका evidence, landlord लाके दिखा दिया, code में copy, जिताब यह rent agreement ते दोनों party sign किया है, so matter in issue basically क्या है, जिससे यह अपना title derive कर रहे हैं, party जिससे, या party के पास जिससे cause of action आ रहा है, these are called matter in issue, I hope that is clear, yes or no, एक बार फिर बता दिजिए, party तो आप चांगते ही है, और यह भी लिखा है, parties claiming under the same title, उसको भी मैं ब्रीफ में बता देता हूँ, अब मानली चीए इस landlord ने tenant को दिया था, गर, और जो L है उसकी death हो जाती है, इसकी जगे L का लड़का आ जाता है, Ls, L का लड़का आ गया, Ls, अब क्या यह claim कर सकता है, बिल्कुल claim कर सकता है, क्योंकि उसने succession में लिया है, अब इस case में जो काइटल डराइफ किया है, उसने उस पार्टी से डराइफ किया है, तो भाई देखिए, एक बार फिर से, एक बार ब्रीफ में फिर से इस chronology को समझी है, subject matter यह property है, जिससे related dispute है, subject matter कई बार वो legal right भी होता है, जो आप claim कर रहे है, जिससे possession claim करी जा रही है, एक RAWirm कर रहा है, अब subject matter को आप किस legal capacity से claim कर रहे हैं, या relief अगर आप claim कर रहे हैं, या आपके पास cause of action है, किस legal capacity से है, आप subject एक वेकथी, एक party, subject matter से, किस legal capacity के तहत connected है उसको आप कहते हैं क्या title इसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते है title I hope this is clear वो legal capacity जैंदा किस legal capacity में possession claim कर रहा है 혼 banquet जी अगर possession कर रहा है तो किस ground पर कर रहा है जैंडा है तो यहां जो title है वो क्या है landlord कि तरह इसने किया अब यह समझ लेजे टाइटल बदलेगा कैसे, माल लेजे rent agreement प्रूफ नी हो पाया court में, और माल लेजे suit dismissed हो गया, इसके बाद यह landlord क्या करता है, अब यह court इमें एक suit file करता है, और कहता है कि साब यह property मेरी है, and I am the owner, क्या कहता है, that I am the owner of this property, और यह जो वहती है T, यह एक trespasser ह यह कौन है, यह एक trespasser है, इसलिए इसको भगाईए, adverse possession में है, और मैं owner हूँ, और मैं being the owner, being the owner में इस property की possession क्लेम कर रहा हूँ, अब बताए पिछले suit में और इस suit में title बदल गया की नहीं, yes or no, बताए पिछले suit में और इस suit में title बदल गया की नहीं, उसमें वो claim कर रहा था being the landlord, यहाँ वो claim कर रहा है being the owner, अब एक बात आपको समझनी पड़ेगी, कि यह जरूरी नहीं है कि landlord हमेशा owner ही हो, यह बिल्कुल जरूरी नहीं है, आप जब rent control acts वगरा पढ़ेंगे, different states के आप इस बात को समझेंगे, यह जरूरी नहीं है कि owner हो, landlord वो वेक्ती होता है, जो rent agreement code में proof नहीं हो पाया, suit dismiss हो गया, अब जब गुबारा suit file इसने किया, क्या बोलके किया, कि I am the owner, अब यह matter in issue क्या होगा, कि यह owner कैसे बना, माल लीजे इसने बोला, भाई, हमारी कुष्टेनी property है, गार है हमारा, हमारे पापा से succession में मिला तो हमको, तो matter in issue इधर यह हो जा this person is the trespasser or not, that will be the matter in issue, I hope you are getting this, यह बदल जाएगा, पिसलेस पर रेज़ोटी काटा applicable नहीं होगा, subsequent suit पे, title ही बदल गया, दूसरी capacity में क्लिम कर लिए हो से, yes or no, समझ आ रहा है, थोड़ा बद, लेको मैंने आपको पहली बताया, उस डीटेल में तो मैं शायद नहीं जा कुछ और examples में दूँगा, जैसे अपन Resudicate आप आएंगे या दूसरी चीज़ों पे, कुछ और अभी में को provision और पढ़ाने दीजे, इसके बाद मैं थोड़े से और examples आपको दूँगा, तो थोड़ी और clarity आपको इस particular चीज़ पे हो जाएगी, आप यहाँ जो एक word आप दे directly and substantially in issue है, matter directly and substantially in issue का contrary क्या होगा, इसका contrary होता है matter, colletary, colletary और incidental, direct and substantial का contrary क्या होगा, तो वो होगा collateral या फिर incidental, जो actually issue था ही में उस case में, लेकिन उसको add कर दिया क्या, यहाँ striking out भी आएगा, प्लीडिंग का, code हो सकता है, code को relevant ना लागे, strike हो कि, मैंना आपको बता ना, code सुनने के mood में होता नहीं है, जो relevant है, case decide करने के लिए, उसी पर बात हो कि, उससे जादा बात, code generally करना पसंद नहीं करता, लेकिन फिर भी कोई ऐसे matters थे, जो actually directly and substantially in issue का मतलब, brief में आप समझ लीजे, जो merit decide करने के लिए जरूरी है, अगर वो नहीं थे, in that case, यह जो बार है 10 चल रहा था इतर, और इसमें चार अलग-अलग issues raise करे गए, A, B, C और D, यह चार matter in issue थे, चीक, अब इधर पे जब code 2 में एक दूसरी proceeding चल रही है, यहाँ पे A है, B है, लेकिन इसके अलावा X और Y, दो दूसरे issues हैं, यहाँ पे चार अलग issues थे, अब जब subsequent suit file हुआ है, उस two issues, whether these two issues are directly and direct and substantial issues or not, और इस proceeding में भी यह दो direct और substantial थे या नहीं, यह जो matter in issue थे, यह directly and substantially in issue थे या नहीं, यह देखा जाएगा, अगर यह collateral और incidental निकले, in that case, इस suit पे section 10 applicable नहीं होगा, और अगर यह directly and substantially in issue, यह same चीज इधर थी, in that case, stay लग सकता है, section 10 applicable होगा, क्योंकि same है, दो issues, और वो directly and substantially in issue है, तो matter in issue से काम नहीं चलेगा, आपको यह भी देखना पड़ेगा, कि वो matter in issue directly and substantially in issue है या नहीं, incidental भी कोई चीज़े हो सकती है, उन बातों को 10 और 11 consider नहीं करता, इसलिए यह यहाँ वो word use करे गए है, directly and substantially in issue, बाकि matter in issue तो आपको, थोड़ी बहुत clarity matter in issue पे आपको हो गई है, थोड़ी clarity आपको title के बारे में हो गई है, कि title से क्या मतलब है, title वो legal capacity है, जिसमें एक वक्ती subject matter क्लेम कर रहा है, आप section 10 के कुछ important questions जो आपको आते हैं, सबसे पहले तो यही पूछा जाता है, rest subject is किस section में है, या history of suit किस section में दिया गया है, तो section 10 उसके लिए, इसके अलाबा, essentials पूछे जाते हैं, तो जारा mark कर लीजे, section 10 में अलग-अलग समझ तो आपने लिए brief में, जारा pre के हिसाब से question mark कर लीजे, no court shall proceed with the trial of any suit, तो trial पे applicable है, या किसी और proceeding पे नहीं, trial पे applicable है, सबसे पहले यह mark कर लीजे, trial of any suit, in which the matter in issue is also directly and substantially an issue, matter in issue, दो, दोनों cases में directly and substantially an issue होना चाहिए, यह एक essential है, इसके बाद, इना previously instituted suit between the, underline कर लीजे, same party, suit किसके बीच में होना चाहिए, same parties के बीच में होना चाहिए, और between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title, या फिर जैसे मैंने वो बताया, कि जो main party है, उसकी death हो गई, तो उसका जो बच्चा है, वो आ रहा है, लेकिन वो title कहां से derive कर रहा है, उस party से ही, उस पे भी stay of suit applicable होगा, ऐसा नहीं कि आप रड़का आके दूसरा suit file कर लेगा, अगर यह चल रहा है तो वही decision हो जाएगा, वहीं आप replace हो जाईए, as a legal representative, उसके लिए दूसरा suit नहीं होगा, एक तो same parties or between parties under whom they or any of them claim lit indicating under the same title, where such suit is pending in the same or any other court in India, यह बहुत important है, जो previous suit है वो pending कहां होना चाहिए, in India, that is very important, कहने का मतलब एक pre का question इतर से यह बनता है, कि foreign court के judgment पे, foreign judgment पे resubjudize applicable नहीं है, section 10 applicable नहीं है, जो previous suit pending है, वो कहां होना चाहिए, वो India की court में होना चाहिए, यह important सवाल section 10 से prelims में पूछा ज कियेगा, having jurisdiction to grant the relief claim, और in any court beyond the limits of India, established or continued by the central limit, मतलब why foreign court, जिक, explanation देखिए, the tendency of a suit in a foreign court, explanation में clearly उस बात को बता दिया गया है, the tendency of a suit in foreign court does not, does not preclude the courts in India from trying a suit founded on the same cause of action, अगर foreign court में कोई matter पेंट नहीं है, तो भारत के courts इस बात से preclude नहीं किये गया है, कि वो same cause of action पे matter ले नहीं सक simple सवाल prelims का यह ध्यान रखिए, बाकी यह है किसलिए stay of suit, a proceeding already pending है, दूसरी अगर institute हो गई है, तो उस पे stay लगा दिया जाएगा, इस purpose के लिए section 10 है, ठीक, तब operation में आता है, तो उसका जवाब यह है, कि जब यह सारे factors proof हो जाएं, कि यह जो suit है, same parties के बीच में, और same subject matter को लेके, और जो matter and issue substantially and directly issue है, इस suit में वो ही एक previous suit already instituted है, और उसमें भी यह same matter चल रहा है, इस ground पे section 10 force में आता है, subsequent court जो है, वो आगे proceed करने से रोक जाएगा, क्योंकि पहली line में लिखा है, no court shall proceed with the trial of any suit, वो रोक देंगे, आगर उन्हें पता चलता है, कि एक previous court में यह already चल रहा है, तो यहां पे उसको रोक दिया जाएगा, subsequent suit में वो stop कर दी जाएगी, proceedings, इसलिए इसको कहते है, stay off suit, इसके बाद आईए ज़रा 11, rest judicator, अब अगर आपको यह कहानी समझ आ गई है, कि matter and issue का मतलब क्या है, वो मैंने आपको समझा दिया, title का मतलब क्या है, वो आप brief में समझ गा, अगर वो समझ में आ गया, तो rest judicator में ज़्याद समझ आने होगी, दो कुछ example में, इसके भी आपको देता हूँ, इदर, तो अब आजाए जाए ज़रा section 11 पे, section 11 बात करता है, rest judicator, अब देखे, difference क्या है 10 और 11 में, 10 बात करता है, एक quote में already matter चल रहा है, subsequent quote मे अगर initiate हो गया है, तो उसको stay कर दिया जाएगा, whereas rest judicator क्या बोलता है, कि अगर same matter, already एक quote decide कर चुका है, बस basic difference पहले समझ न, अगर same matter, अगर same matter, already एक quote decide कर चुका है, competent jurisdiction का, तो जो subsequent quote है, जहां दुबारा में matter लेकर आया गया है, वो इस matter को entertain नहीं करेगा, वो competent ही नहीं है, subsequent quote, competent ही नहीं है, उस matter को entertain करने के लिए, because the same matter between the same parties and where the matter in issue was directly and substantially in issue, यह सारे essential अगर इधर भी fulfill हुए है, same party के बीच में है, matter in issue directly and substantially in issue था, पिछले में भी, इसमें भी वो ही है, और पिछला suit अगर already decide हो चुका है, उसका judgment आ चुका है, तो subsequent quote उस matter को entertain ही नहीं करेगा, अगर previous suit decide हो गया है, पहले तो, इस principle को हम कहते है है, res judicata, कि भाया, दुबारा same matter तो नहीं चलेगा, basic बात यही है, 11 में, और वो जो points है, अगर आपको समझ में आ गए है, matter in issue क्या है, और directly and substantially in issue कब होता है, जब वो merit decide, अफेक्ट करें, इस इतना important matter हो, वो merely incidental matter in issue नहीं होना चाहिए, अब ज़रा देखिए, 11 के एकटर के essential or explanation देखते हैं, उसके बाद मैं आपको कुछ और important points इससे related बथाता हूँ, no court shall try any suit or issue in which the matter directly and substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit, एक पहले suit था, उसमें भी यही matter in issue directly and substantially in issue था, और अभी same matter लेके same party दुदारा आ गई है, दूसरे court के सामने, ऐसे में क्या होगा, suit between the same parties or between the parties under whom they or any of them claim litigating under the same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised and has been heard and finally decided by such court, अब देखिए, यहां पे भी same बात है, यह है court 1, यह है court 2, क्या-क्या essentials है, रिजुडिकेटा के उनको समझ लीजे, याद नहीं करना है, समझना है थोड़ा सा, तो सारा एक बात पहले, अब इसमें former court और subsequent court की बात चल रही है, former court कौट सा होगा, subsequent कौन सा होगा, सबसे पहले इस बात को समझ लीजे, उसके लिए आ जाएए explanation 1 पे, जरा इसका explanation 1 पढ़िए, the expression former suit shall denute a suit, which has been decided prior to the suit in question, whether or not it was instituted prior there too, तो भाया, former court वो माना जाएगा, जहां matter पहले decide हो गया, बले इंस्टिटूट बाद में हुआ हूँ, लेकिन matter decide पहले हो गया, जैसे मान लीजिए, court 1 में, एक matter institute हुआ, in the year 2009, in the year 2009, एक matter start हुआ, same matter start हो गया, दूसरे court में, court 2 में, और यह हुआ आपका 2011 में institute, यह हुआ 2011 में, अब court 1 में, यह matter decide हुआ है, 2015 में, 9 में institute हो गया, 15 में decide हुआ, इधर same matter, 11 में institute हुआ, और decide हो गया, 2013 में, decide गब हो गया, 2013 में decide हो गया, अब बताइए, इसमें former suit कौन सा, यह अभी भी चल रहा है, कहने का मतलब, 15 में इसको अपन नहीं करते हैं, इधर अभी चल रहा है, institute 2009 में हुआ था, same suit between the same party, जहाँ, same matter applicable होगा क्या, इसमें former suit कौन सा माना जाएगा, former court कौन सा माना जाएगा, यह बताइए, कौन सा suit former माना जाएगा, so former माना जाएगा यह, जो पहले decide हो गया है, जो पहले decide हो गया है, अब क्योंकि यह पहले decide हो चुका है, already decide हो चुका है, यह जो है, इस पे लग जाएगा resudicator इस पर लग जाएगा रेजुडिकेटा और यहां जो लिखरी होती है वो वॉइड होती है रेजुडिकेटा की तो कि आपको ट्राइ ही नहीं करना है अगर मानलेजे इसको आपने डिसाइड पता ही नहीं चला कि दूसरा सूट चल रहा था भाई देखिए section 10 का force में आएगा जब subsequent court में यह matter रेज होगा कि भाई साब यह matter पहले से चल रहा है और यह competent court के पास चल रहा तो section 10 exercise करके subsequent court क्या करेगा स्टे लगा देगा proceeding पर और पहले वाले को चलने देगा लेकिन मालनीचे एक court में already institute हो गई दूसरे court में इंस्टीट हो गई और इसने डिसाइड भी कर दी इस्टे लगी नहीं पाया पता चली नहीं पाया इसने अल्रेटी डिसाइड कर दी सबसीक्वेंट बाले ने 2009 में matter स्टार्ट हुआ था दूसरे court में 11 मों और 13 में डिसाइड भी हो गया आप क्यूंकि इदर अल्रेटी डिसाइड हो चुका है matter तो 2009 में जिस court में स्टार्ट हुआ था इस पे लग जाएगा रेजडिकेटा और यह जो है खतम अगर इसमें भी डिकरी आ गई तो वो गालेड नहीं होगी वह उती है वोईड टिकरी रेजडिकेटा से जो आई है अब ज़रा एक बात और समझेगा यह तो आप समझ गए कि कौन सा former court और कौट और कौन स कि क्या-क्या होना चाहिए तो भाई जब अल्रेड़ी एक court matter decide कर चुका है जो की है court 1, court 1 already matter decide कर चुका है between the same parties and everything, तो इस court की proceedings पे इस suit पे रेजडिकेटा कब applicable होगा, तो क्या-क्या होना चाहिए, parties same होनी चाहिए तर, ठीक है, parties same होनी चाहिए, और they are claiming under the same title, ठीक है, matter in issue हो होना चाहिए, directly and substantially the matter in issue होना चाहिए, इसके अलावा ये भी लिखा है, अगर आप इसका end का portion देखेंगे, तो इसमें end के portion में ये भी लिखा है, 11 में, litigating under the same title, inner court, यहां से ज़रा बेरिक्ट देखिए, inner court competent to try such subsequent suit, पहले जिसमें decide हुआ है, उसमें क्या जरूरी है, कि ये पुराना court था, ये competent होना चाहिए, उस subsequent को भी try करने के लिए, कहने का मतलब, जो इस court में suit file किया गया है, अगर ये same suit, पहले, जब यहां original suit file किया गया था, उस समय पे अगर इस court में किया जाता, तो ये court competent होता, अगर ये court competent नहीं था, in that case, resudicator नहीं लगेगा, तो ये भी एक essential है, कि जो subsequent court में, जो suit institute किया गया है, वो अगर इधर किया जाता उस समय, तो ये court competent होता, कभी resudicator लगेगा, subsequent वाले पे, otherwise नहीं, इसलिए अधर लगा है, in a court competent to try the subsequent suit, or the suit in which such issue has been subsequently raised, and has been heard and finally decided by such court, और इस court नहीं उसको, finally, heard and decide कर दिया हो, finally heard and decided by this court, ये competent भी होना चाहिए, किस वाले के लिए, subsequent वाले matter को सुनने के लिए competent होना चाहिए, जिसने already decide कर दिया है, plus इस court ने उस matter को finally heard and decide कर दिया हो, अभी कुछ pending ना हो, सब कुछ complete है, तो ये जो subsequent suit file इधर हुआ है, इस पे resudicator लगता है, अगर ये essential fulfill हुए है, तो I hope that is clear, ये आ इस court को बार कर रहे हैं under resudicator, जिस court के decision की वजए से, ये court competent होना चाहिए, उस subsequent वाले matter को सुनने के लिए, जिस दिन यहां original suit file हुआ था, उस दिन ये competent court होना चाहिए, क्योंकि इस से rated explanation है, और उसको आपको करना पड़ता है, याद, क्योंकि आप ये बात समझने को तयारी इसलिए, तो जारा समझ लिए है कि ये court competent होना चाहिए, उस से rated explanation अभी आएगा, चलिए, तो ये मेरे ख्याल से basic essentials आपको clear हो गया भाई, resudicator कभ applicable होगा, इसके बाद जारा बाकी के explanations पर आई, अभी एक कहानी बची है इदर, और बची है अभी एक कहानी, चिक, तो देखि perspective of any provisions asked to write off appeal from the decision of such court, अब जो competency की बात चल रही है, court के, ये court competent होना चाहिए, वो competency इस बात से decide नहीं होगे, कि इसकी appeal कहान जाती है, इसकी appeal कहीं और जाती है, इस बात से competence से decide नहीं करेंगे, कि जो subsequent suit file हुआ था, वो entertain करने के लिए, ये suit competent थाया नहीं होगा, आपको subject matter और बा ये important है, the matter above referred to must in the former suit have been alleged by one party and either denied or admitted expressly or impliedly by the other, अब जो matter in issue जिसकी अपन बात कर रहे हैं, कि ये जो matter in issue है, ये same होना चाहिए, directly and substantially in issue होना चाहिए, दोनों proceedings में, ये जो matter in issue है, ये एक suit में alleged किया गया हो, पिछले suit में वो उठाया गया हो, और दूसरी party ने उसको deny या admit किया ह अगर हम इस ground पर कह रहे हैं कि साफ, same matter in issue है इन दोनों के बीच में, पहले एक court इसी matter in issue को deal कर चुका है, तो ये proof करना पड़ेगा raise judicator के लिए, कि ये matter in issue actually raise हुआ था, और raise होने के बाद इसको दूसरी party ने या तो deny किया था, या उसे admit किया था, ये है आपका express raise judicator, कि य यहां वो या तो deny कर दिया, दूसरी party ने admit और उसमे फिर court ने अपना judgment दिया, चीक, और वो same matter in issue subsequent proceeding में भी लाया गया है, तो explanation 3 कहता है, कि जिस matter in issue की वज़े से हम raise judicator applicable कर रहे हैं, वो बिचली proceeding में aleege हुआ हो, और उसको या तो admit या deny किया जाना चाहिए, इसके बाद explanation 4, अब देखें, 3 और 4 में basic difference समझना, 3 कहता है, जो matter उठाए गए, वो अगर दुबारा subsequent court में उठाए गए हैं, तो raise judicator applicable होगा, 4 कहता है, यह बात करता है constructive raise judicator की, तो महां लिख लीजिए constructive raise judicator, और इसको समझ भी लीजिए 3 और 4 के difference को, और इस constructive raise judicator को, constructive raise judicator को, constructive raise judicator क अब यह जो explanation 4 है, जरा इसको समझेए, explanation 4 कह रहा है, 3 तो यह कह रहा था, कि वो same matter and issue यहां raise हुआ हो, और फिर दुबारा, यहां raise हुआ हो, उसको यहां तो deny किया हो, या तो उसको admit किया हो, और फिर same matter and issue आपने दुबारा उठा लिया, यह तो explanation 3 ने बता दिया, लेकन explanation 4 य कह रहा है, कि यहां एक matter and issue उठा था, लेकिन एक दूसरा matter and issue, जो नए suit में उठाया गया, उसे भी यहां raise किया जा सकता था, पार्टी ने raise नहीं किया, जो matter and issue उन्होंने इधर raise किया, वो यहां भी raise किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने raise नहीं किया, और अब वो इस suit में, वो matter in issue raise कर रहे हैं, तो इस पे भी resudicator applicable होगा, इसको कहते हैं constructive resudicator, वाले वो matter आपने इदर raise नहीं किया था, लेकिन वो matter ऐसा है, जो raise किया जा सकता था, एक example से इसको समझ लीजिए, जरा resudicator की कहानी constructive वाली, तो देखिए, होता ये है, मान लीजिए, एक person है, एक piece of land है जो कि किसकी possession में है, B की possession में है, और A जो है, वो मांग रहा है ये land, वो ये land मांग रहा है, I am being the owner मांग रहा है, he is being the owner मांग रहा है, title क्या है, अब matter in issue क्या होता है, matter in issue वो है, जो इसे इस legal capacity में लाके खड़ा कर रहा है, इस title को, या इसको जो चीज इसको वो title दे रही है या cause of action दे रही है वो क्या है matter in issue है कि ये owner बना कैसे अब माल लेज़े एक suit file किया है A ने against B कि भाई साब ये land तो मेरा है क्योंकि ये land मुझे कैसे मिला है ये क्याता है मुझे succession में मिला है क्या क्याता है succession में मिला है अपने father से ये ground इसने raise किया so that is the matter in issue in this suit yes or no समझ में आरा ये जरा yes no लिखते जाईए क्योंकि थोड़ा सा ऐसी चीज है जो बड़े आराम से समझ नहीं है थोड़ा सा अगर आप communicate करते रहेंगे तो मेरे लिए बहतर हो जाएगा समझ में आ रहा है yes चलिए तो ये इसने पहले suit में ये raise किया कि being the successor he is the owner और इसलिए उसको possession मिलनी चा गया सक्सेशन के थो ये प्रूफ नहीं कर पाया माल लिजे ये ये कहना चाहरा था कि मैं अडॉप्टेट सन हूं उस पर सन का और ये अपना एडॉप्शन लॉफुल क्लियर नहीं कर पाया कि वो लॉफुल एडॉप्शन है इसके थोड़े सन बनाई इसलिए किसी भी ग्र ओरीजिनल लैंड था उसने मुझे थ्रू विल ये दिया है कैसे दिया है थ्रू विल मुझे दिया है वसियत में लिखके दिया है और में कैसे बना? थ्रू विल बना. टेस्टमेंटरी ट्रांसवर था. इधर मैटर इन इशू क्या है? टेस्टमेंटरी ट्रांसवर. और उसका प्रूफ होगा वो विल. अब यह कहा रहा है कि मुझे विल में मिला है यह लाइन. अब आप बताईए यह जो सबसीकुएंट सू में रेज किया था. पिछले में रेज नहीं किया. पहले एलिज किया था क्या एने? एने क्या पहले एलिज किया था कि मैं इस प्रॉपरटी का ओनर विल के थू हूँ? नहीं, इसने यह बात एलिज नहीं करी थी. तो इस पे क्या explanation 3 applicable है? क्या explanation 3 के हिसाब से इस पे नहीं किया हो. यहां इसने यह matter रेज ही नहीं किया था. पिछले सूट में दोज ने सिर्फ सक्सेशन बोला था. इसलिए explanation 4 आता है, जो प्रिंसिपल लाता है constructive Rejudicator का, और constructive Rejudicator यह कहता है कि ऐसा matter जो आपने रेज तो नहीं किया था पिछले सूट में, लेकिन आप कर सकते थे. विच ओड टू बी रेज लिखा है इदर. विच ओड टू बी रेज फोर में आप देखिए लिखा है might and ought to be raised किया जा सकता था. तो करना साना भाया, हमने क्या पढ़ा है? कोट का समय बहुत important है. फ्रेम आफ सूट पढ़ा है, इसलिए बाकी चीज़ा पढ़ा है ताकि यह थोड़ा ज्यादा connect हो पाए. फ्रेम आफ सूट पढ़ा है, फ्रेम आफ सूट पूरे order का अगर essence निकाला जाए तो क्या था? कि भाईया, आपके सूट की क्योंकि यह matter up already raise कर सकते है. हाँ, वो बात अलग है कि अगर मान लीचे इस बात की चांदकारी आपको वो सूट होने के बाद मिली. पहले इसको विल के बारे में नहीं पता था, इसमें condition भी रहेगी. जब इसने पिछला सूट पाही किया, on ground of succession, तब ही अगर इसको पता था तो यह किसके हिसाब से बार्ड है, यह जो subsequent suit है किसके हिसाब से बार्ड है वहिया, यह वाला बार्ड है explanation 4 के हिसाब से. कि भले आपने वो matter raise नहीं किया था पिछले में, लेकिन आप कर तो सकते थे ना, तो कर सकते थे तो कर लेना चाहिए था. यह है आपका constructive raise judicator, शाली न आपने एक सूट में माल लीजिये अगर चार रिलीफ क्लेम करे और कोट ने सिरफ तीन पे ही decree grant करी है, एक के बारे में बाती नहीं करी. आपने चार रिलीफ क्लेम करें सूट में, तीन पे decree आई है, एक के बारे में कोट ने बाती नहीं करी, तो मान लिया जाएगा कि वो जो आपका relief है, वो refuse कर दी. अगर उसके बारे में कुछ in respect of a public right or of a private right claimed in common for themselves and others all persons interested in such rights shall for the purpose of this section be deemed to claim under the person so litigating ये basically representative suits की बात कर रहे हैं आप लिख लिजे चाहे तो वहाँ ये basically बात चल रही है representative कि अगर एक representative ने suit फाइल किया बहुत सारे लोगों के बहाफ पे तो अब मालो वो हाल गया representative suit तो वो decree सबके अगेंस applicable होती है ये आपने पड़ा आप उन में से कोई व्यक्ति जाके कि भाया वो तो represent ने किया था अब हम आ रहे हैं ये नहीं चलेगा माना जाएगा कि आप नहीं suit फाइल किया था तो यहां भी रेजुडिकेटा applicable होगा जहां किसी और ने आपको रेप्रेजेंट किया था इनसूट अब आप नहीं जा सकते दुबारा लेके इसके बाद देखिए 7 7 सिंपली ये बताता है कि execution of decree पे भी applicable है the provisions of this section shall apply to a proceedings for the execution of decree बस इत्ता लिएजे से explanation साथ बताता है execution of decree पे भी applicable है रेजुडिकेटा इसके बाद explanation 8 पर आईए ये important थोड़ा सा मतब आपको क्योंकि याद करना है थोड़ा सा समझ लेंगे जो मैंने आपको 11 का later part बताया था ना इस court की competency को लेके उससे related explanation 8 है अब ज़र एक example से explanation 8 को समझेगा कि वो कहना क्या चाह रहा है ये जो मैंने आपको बताया कि court 1 में एक suit institute हुआ decide हो गया और matter an issue substantially and directly an issue है दोनों suit में party party same है सब कुछ सेम है हमने एक essential क्याला में ये भी पढ़ा है कि जो subsequent suit है जो subsequent suit है जिसको आप रोक रहे हैं जिस पे आप situation हो सकती है जैसे माल लीजिए इस court में जब वो original suit file हुआ था एक property का dispute था माल लीजिए एक piece of land का dispute था और इधर पर माल लीजिए ये file हुआ था 1990 में अब 1990 में इस land की कीमत थी 10 लाग रोग और ये suit इस court में institute हुआ था क्योंकि इसका pecuniary jurisdiction let's say इसका pecuniary jurisdiction let's say बारा लाग था कि बारा लाग तक के matter ये court सुन सकता है कि इतना pecuniary jurisdiction बारा लाग तक का चीक तो 10 लाग की property थी इसले suit हो अब 1990 में ये matter decide हो गया है बाद में एक party same suit लेके एक दूसरे competent court के पास जाती है इसके पास और ये जो piece of land है ये जो subsequent suit है let's say ये आया है 2000 में सन 2000 में आया है वो 1990 में था ये 2000 में आया है या मान लीजेए 2010 में 2010 में ये suit आया है अब ये जो property थी जो 10 लाग रुपे की थी आज की date में वो land कित्ते का हो गया है दर भीया तो जो 10 लाग का था 1990 में 2010 में वो एक करड़ के असपस आगे होगा अपन मान लेते है 80 लाग हो गय कि वह 80 लाग हो गया प्राइज उसका अब अगर आज चो फाइल हुआ है 80 लाग के उसी प्रॉपरटी के लिए अब ज़रा इस सवाल का जवाग मुझे दीजिए कि ये 80 लाग का सूट अगर इस वोट में फाइल किया जाता उस समय तो क्या ये वोट कॉंपेटेंट होता इ इस से तो पूरे रेज जोडिकेटा के प्रिंसिपल का परपस ही फॉरफीट हो गया फिर मजाग परादी आपने तो रेज जोडिकेटा को फिर पर जो परपस था कि भाया सेम चीज़ का डिस्पूट दो बारह नहीं सोनेंगा अपन सेम पार्टी के बीच वो परपस इस बात से कोई फरक नहीं कडेगा विकास वीड़ पर जोडिकेटा को अगर ये कोट उस समय सक्षम नहीं था आच जो सूट फायल हुआ है अब एक स्प्सक्वेंट उसको एंटरेटेन करने के लिए क्यों विकास अफेट लिमेटेड जूरिस्डिक्षन तो इस पर भी रेजजुडिकेटा एपलिकेबल होगा एसे सब्सक्वेंट सूट पर प्रपस पूरफित हो जाता इसलिए एधर लिखा है आपके समझ आया नहीं और जो 11 का लेटर पार्ट जो मैं आपको सम्झाना चाहरा था वो क्यों सम्झाना चाहरा था आए यह सब्सक्राइब हो गया एक्स्प्लीनेशन से क्वेश्टन आते हैं और अब मेरे खेल से रटेंगे नहीं आप समझ लिया है याद रखिए गाई चीक एसेंशल ध्यान रखिएगा और यह कुछ बातें हैं जो ध्यान रखिएगा क्वेश्टन तो भाईया रेजडिकेट से इतने बनते हैं अगर थोड़ा हुआ है तो काफी सारे क्वेश्टन आप कर लेंगे लेकिन बहुत नंबर ऑफ क्वेश्टन बनते हैं और जैसा मैंने कहा कि इसको पढ़ाने में बहुत समय लागी यह तो मैंने बड़े ब्रीफ में आपको एक एक पॉइंट का सिरफ क्र सवाल पूछे जाते हैं और अप्लिकेशन बेस्ट के लिए फिर वो इसके बाद आईये सेक्शन अपन देख रहा हैं आपको इस पेसे सेक्शन की अपन बात करेंगे तो सबसे पहले सेक्शन बारा बहुत इंपोर्टेंट है परी के लिए बार टू फर्दर सूट section 12 सिर्फ इस बात का declaration है कि अगर कहीं और already किसी रूल में ये कह दिया गया है कि एक बार आपका सूट कतम हुआ तो आप फर्दर सूट ये लेके नहीं जाएंगे ऐसा हमने क्योंकि हमने पूरा CPC पहले पढ़ लिया है इसलिए अब आपको इस बात को समझने में कहीं मुश पर फर्दर सूट फाइल नहीं होगा कई जगे आपने पढ़ा है section 12 बात का declaration है कि अगर किसी रूल में ऐसा लिखा है कि फर्दर सूट आप फाइल नहीं कर सकते तो वो प्रवेल करेगा आप फर्दर सूट फाइल नहीं कर पाएंगे just because क्योंकि यहां provisions में लिखा है कि civil court मे कोई भी suit of civil nature कर सकते हैं इस बात का express provision है बारा कि अगर कहीं और किसी रूल में already आपको बार किया गया है फर्दर सूट फाइल करने से तो वो entitlement आपको नहीं मिलेगा वो rule supersede करेगा यह है आपका section 12 इसके बाद आईए section 13 और 14 पर foreign judgment की बात करते हैं section 13 और 14 बहुत important है आपके यह दोनों provisions when foreign judgment not conclusive और 14 है presumption as to foreign judgments इन provisions को पढ़ने के पहले जरा ब्रीफ में इसकी स्टोरी समझ लेजेए कि यह चल क्या रहा है देखिए होता क्या है मांगेजिए किसी foreign court में matter decide हो गया है बाकि सब कुछ से में पार्टी से में matter सब कोज़े एक foreign court में already matter हो गया है अब दो चीज़े हैं कि या तो वह matter हो गया है उसको लाक यापन directly भी एक्जिक्यूट करा सकते हैं ऐसा भी प्रावधान यहां है CPC में ऐसा भी प्रावधान है कि foreign court की टिक्री को सीधे आप execute यहां करा सकते हैं या फिर आप क्या करेंगे कि वह जो matter है उसको आप यहां दोबारा institute करें आप भारत में किसी court में competent court में उसको institute करें तो जब आप भारत में उस suit को institute करते हैं अब जो foreign court ने already judgment दे दिया है उसकी evidentiary value क्या है माल लिजे दो parties है A और B इनके बीच में एक matter already कहीं foreign court में decide हो गया है कुछ अब वह जो foreign court का judgment ह वह जो foreign court का judgment है उसकी evidentiary value यहां जो suit file हो रहा है उसमें क्या होगी तो section 13 कहता है कि भाया conclusive माना जाएगा generally conclusive माना जाएगा कुछ exception है जहां यह लिखा है कि वह judgment conclusive नहीं माना जाएगा conclusive माना जाएगा मतलब आप समझते है na evidence की basic जनकारी तो आप रखते है na conclusive माना जाएगा का मतलब वहां जो चीज decide करती है foreign court ने उस case में जो चीज decide करती है अगर आप उस judgment की certified copy यहां ले आए हैं इस suit की trial में तो उसने जो बातें decide करती है उसके लिए अब इस present trial में जो भा आप अगर यहां judgment की copy लिया है तो अब उस matter को यह court दोबारा opportunity देगा party को evidences लाने की उसको disprove करने की अगर वो conclusive है तो section 13 बताता है कि कब foreign judgment conclusive होगा और कब conclusive नहीं होगा इस से related है section 13 2013 देखिए quickly a foreign judgment shall be conclusive as to any matter thereby directly adjudicated upon between the same parties or between the parties under whom they or any of them claiming litigating under the same title except अगर foreign judgment आ चुका है है उसकी certified copy आपके पास है तो उसे conclusive माना जाएगा except यह exceptions लेके हैं a से लेके f तक वो conditions बताई गई है जब foreign judgment को conclusive नहीं माना जाएगा कब नहीं माना जाएगा बहुत simple common sense की चीज़ें है इससे question आता है लेकिन a देखिए where it has not been pronounced by a court of competent jurisdiction competent jurisdiction के court नहीं दिया था अगर तो conclusive नहीं माना जाएगा या फिर law के इंडिया के किसी law को आपने recognize करने से refuse कर दिया है उस judgment को सुनाते समय ऐसे कि इसमें वो judgment conclusive नहीं माना जाएगा वारत में इसके बाद देखिए D where the proceedings in which the judgment was obtained are opposed to natural justice जिस proceeding में है वो foreign judgment obtained किया है वो opposed to natural justice थी natural justice की basic एक प्रिंसिपल बता दीचे जरा आप पड़ चुके हैं आप जैसे ओडियल ट्रम पार्टम की दोनों पार्टी को चांस मिला हो अपने आपको कहने का अगर natural justice के किसी वी principle का violation है उस proceeding में हुआ है तो वो conclusive judgment नहीं माना जाएगा E देखिए where it has been obtained by fraud fraud से obtained किया हुए judgment है तो भी वो conclusive नहीं माना जाएगा F where it sustains a claim funded on a breach of any law in force in India अगर आपने वहाँ पे जो claim obtained किया है वो किस करी किसे किया है Indian law जो की force में है उसके breach में किसी Indian law का breach करके आपने वो relief अगर हग claim आपने लिया है उस judgment से तो वो judgment conclusive नहीं माना जाएगा तो A से लेके F तक ground है यह बताते हैं कि कब एक foreign judgment conclusive नहीं माना जाएगा अब 14 क्या है presumption as to foreign judgment तो भाईया हमने 13 के A में पड़ा कि court of competent jurisdiction ने अगर दिया है अगर court of competent jurisdiction ने दिया है foreign court ने तभी वो conclusive होगा otherwise नहीं 14 इसके regarding एक presumption नताता है 14 यह कहता है कि अगर आप उस judgment की certified copy लाके इधर इंडिया के court में पेश कर रहे हैं तो इंडिया का court शाल प्रिजूम इंडिया का court यह प्रिजूम करेगा कि वो competent court ने ही दिया इंडियन court में प्रिजूम करना है but it's a reputable presumption क्योंकि शाल लिखा है यह एक reputable presumption है कि जिस judgment की copy यहां दी गई है वो एक competent court ने दिया क्योंकि section 13 के clause A में तो यह लिखा है कि आप इसको conclusive तभी मान सकते हैं जब यह judgment वहां के जिस foreign court ने दिया है वो उसके पास वो competent court हो यह जरूरी है तो पहले यह तो चेक कर लीजए कि competent court ने दिया है यह नहीं तो देखिए 14 the court shall presume upon the protection of any document purporting to be certified copy of a foreign judgment अगर यहां के court में foreign judgment की certified copy paste करी जाती है तो court presume करेगा the court shall presume क्या presume करेगा that such judgment was pronounced by a court of competent jurisdiction तो इंडिया का court यह प्रिजूम करेगा अगर इसके सामने certified copy लाए गई है कि यह जिस court ने judgment पास किया है वो competent jurisdiction का था आगे लेखा है unless unless the contrary appears on the record या तो on the record contrary appear होना चाहिए but such presumption may be displaced by proving want of jurisdiction तो अगर मान लिजे आप presumption रखेंगे यह कि आपके सामने अगर certified copy आई है तो आप मानिए कि competent court नहीं दिया और क्योंकि competent court ने दिया इसलिए वो conclusive proof होगा उस बात का जो स्कूर्ट ने decide करा है उस matter का यह conclusive proof माना जाएगा लेकिन अगर adverse party के पास chance यहां chance होगा कि वो evidence देखे इस बात को disprove कर सकते हैं कि साब यह competent jurisdiction ने नहीं दिया और अगर adverse party ने यह proof कर दिया है कि यह जो judgment डिसको आप conclusive proof मान रहे है मान रहे हैं उस matter का यह तो competent court ने दिया ही नहीं है अगर यह पूप कर दे थी adverse party तो फिर उस judgment को conclusive proof under section 13 clause A नहीं माना जा सकता that's the whole story around 13 and 14 and I hope you got it आगया भाई समझ में yes or no जड़ा लिखके बता जीजिए yes or no that's about foreign judgment yes all right चलिए आगया बलते हैं place of suing next जो subhead आप देख पार रहे हैं that is place of suing कहां suit file करना है basically jurisdiction की कहानी है कौन से jurisdiction की territorial अब यह जो कहानी है place of suing यह basically किस की कहानी है territorial किस court में जाना है किसका jurisdiction होगा 15 से लेके 25 तक इसी से related सारे provision है इसी के इर्ध के important है सबसे पहले section 15 बहुत important है प्री में पूछा जाता है तो place of suing से related जो section है वो देख लीजिए जरा place of suing इसमें देखिए सबसे पहले section 15 section 15 बताता है कि आपको उस territorial jurisdiction के उस court के पास जाना है जो lowest competent court है देखिए 15 क्याता है every suit shall be instituted in the court of the lowest grade competent to try it जो सबसे छोटा court है जैसे माल लीजिए एक ही शहर में अलग-अलग hierarchy of civil court है एक है civil junior division और एक है district court तो भाया अगर आपका जो matter है उस पे जो lowest grade का court उस territory में बैठा है उस territory का जो lowest grade का court बैठा है अगर उसके पास अगर वो competent है आपके matter को सुनने के लिए तो आपको suit file करने उसके पास जाना है सीधे आप higher court के पास में चले जाएए जो lowest grade का court है उस territory में आप वहाँ जाएंगे यह कहता है section 15 this is important इसके बाद 16 बताता है immovable property से related अगर dispute है तो कहा फाइल होगा 16 में आप अगर देखेंगे a से लेके f तक जो सारी चीज़े आप सारी चीज़े देखेंगे तो सब कुछ करता है immovable property के suit से related f जो है for the recovery of movable property actually under district or attachment f जो है बस वह movable property की बात करता है लेकिन वह movable property कहा है कहीं attachment में है distress में किसी particular place पे है तो वह movable property भी कैसी हो गई immovable की तरह हो गई क्योंकि उसे move नहीं किया जा रहा महां से वह already वहाँ attached है fix इसी लिए यह बात कहीं गई है तो यह सब किस चीज़ से जहाँ property एक particular location पर situated है भाई immovable property एक particular जगे पर situated होती है तो इसके regarding section 16 में A से लिखे जो F तक clause है उसके बाद जो line लिखी है वो देखिये shall be instituted in the court within the local limits of whose jurisdiction the property is situated तो यह जो सारे suits हैं जो majorly immovable property की बात कर रहे हैं यह सारे suits कहां institute करे जाएंगे जहां वो property situated है उस जगे उस territory में यह suit institute किया जाएगा प्रवाईशो यह कहता है कि अगर मान लीजे प्रवाईशो को आप brief में समझ लीजे इसका प्रवाईशो यह कहता है कि अगर मान लीजे जो defendant है जिसने इस तरीके कि किसी immovable property के साथ कोई wrong commit किया है उससे आपको अगर सिरफ compensation लेना है defendant से आपको compensation लेना है और defendant एक अलग jurisdiction में है और immovable property किसी और jurisdiction में defendant कहीं और रहता है लेकिन उसने जो wrong commit किया है किस से related किया है उस immovable property और उसमें आपको सिरफ damage वामज लेना है जहां इस defendant का personally appearance जरूरी है अगर ऐसी situation है कि defendant की personal appearance जरूरी है और defendant किसी और territory में रहता है और immobile property कहीं और situated है जिसके साथ उसने wrong commit किया है इन दाट केस् प्रवाईशो कहता है कि आप दोनों मेंसे कहीं भी suite file कर सकते हैं आप वहाँ भी कर सकते हैं जहां वो immobile property situated है जिसके साथ wrong commit हुआ है या फिर आप उस जगे पे भी कर सकते है जहां वो defendant reside करता है या business करता है तो जहां defined defendant रहता है या business करता है वहाँ भी करा जा सक जहां आपको कोई क्लेम करना है defendant के अगेंस और जिसमें उसकी personal appearance required होगी in that case आप defendant की प्लेस पे भी कर सकते हैं या immobile property जहां situated है वहाँ भी दोनों में से कहीं भी कर सकते हैं ध्यान रखेगा सूला important है सत्रा देखिए suits for immobile property situated within jurisdiction of different court आप मान लीजिए जो प्रॉपर्टी अलग अलग कोर्ट के जूरिस्डिक्शन में situated मान लीजिए एक अंकल है एक अंकल है यू इनका एक घर है भौपाल में भौपाल में घर है इनका इंदौर में एक piece of land है और भयानक प्रॉपर्टी इनने मद्यप्रदेश के चार पांस शहरों बना रखिए अलग अलग अंकल है अब अंकल के निपटने के बाद जब इनके बच्चों के पास प्रॉपर्टी आती है वह partition का suit file करना इसे में क्या होगा किसी में भी कर सकते हैं जिस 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 वर्ट के जुरिश्टिक्शन में property का कोई पार्ट है आप वहां suit file कर सकते हैं जहां कोई भी portion situated हो वहां कर सकते हैं ते 17 17 is also important जहां property अलग-अलग court के jurisdiction में situated है इसके बाद 18 अब 18 में certain ही नहीं है कि किस court के jurisdiction में अधारा बात करता है place of institution of suit where local limits of jurisdiction of courts are uncertain court की local limit uncertain है समझ ही नहीं आ रहा है यह property किस particular court के jurisdiction में जा रही है ऐसे case mail के लिए भी 18 कहता है दोनों में से किसी में भी आप कर सकते हैं जिन दो courts के बीच में यह uncertainty है जिन दो court के jurisdiction को लेके uncertainty है कि यह property किस particular court के jurisdiction में आ रही है दोनों में से किसी में भी कर सकते हैं बस अगर यह uncertainty है तो इस बात को writing में record किया जाएगा कि uncertainty थी लेकिन इस particular court में suit institute कर दिया गया है बाकि इसका जो subsection 2 है वो appellate court के और provisional court के power बताता है तो भाया वो यह कहता है कि इस ground पे आगे चलके अगर dispute होगा तो यह देखा जाएगा कि पहले आपने objection raised किया है यह यहां पर एक ऐसी चीज है जो हर जगे चलेगी कुछ कुछ प्रोविजन CRPC जैसे है काफी चीज़ें है क्योंकि देखो procedure है अप्चा वो criminal का हो और civil का कुछ चीज़ें तो सेम आपकी रहेंगी तो वहां पर भी दोनों में से किसी भी court में करा जा सकता है जहां दो अलग-अलग court के jurisdiction में प्रोपर्टी आ रही है वहां भी किसी में करा जा सकता है section number याद रखना है यह ज़्याद है section number बहुत ज़्याद है कि 17 किसकी बात कर रहा 18 किसकी बात कर रहा है यह ज़रूरा ध्यां रखिएगा इसके बाद 19 तो 19 बात करता है अभी तक अपन इम्मूवेबल के बारे में पढ़ रहे थे नजी बात करता है यह लग के विया है इसके नजी किसके जुरिस्डिक्शन में उननेस बात करता है suits for compensation for wrongs to person or movable. ऐसे case में दो court का jurisdiction होता है, 19 में एक बात simply समझ लीजिए जहां cause of action arise हुआ उस जगे का jurisdiction या फिर जहां defendant रहता है या business करता है उस जगे का jurisdiction wrongs to movable या फिर person, इनके case में territorial jurisdiction किसका होगा, किन courts का होगा, तो दो बातें ध्यान रखिएगा पहला जहां cause of action arise हुआ है, वहाँ, मान लीजिए आप, मैं मान लीजिए भॉपाल में रहता हूँ, आप रहते हैं दिल्ली में, आप आए दिल्ली से भॉपाल और यहां आके आपने मेरी विजदती करी, defamation आपने कमिट किया और फिर आप चले वह वापस दिल्ली अब मेरे पास option है, cause of action कितरा arise हुआ है, भॉपाल में तो मैं या तो भॉपाल में suit file कर सकता हूँ, या जहां defendant रहता है, या बिजनस करता है, आप डेली में रहता है तो इन दोनों court का jurisdiction यहाँ रहेगा, illustration से question आता है, that's correct, शाल, यहाँ रहता है, इसके बाद 20 देखिए, तो यह भी हो गई मुवेबल की बाद, इसके बाद आते हैं section 20, बाद करेगा, जो बचा कुचा है, वो सब 20 में आ जाएगा, इसके बाद 20 है, other suits to be instituted where defendant resides or cause of action arises, subject to the limitations, of course that every suit shall be instituted in a court within the local limits of whose jurisdiction, तो बाकी सारे court कहा, किन-किन court's का jurisdiction होगा, बाकी मैटर्स पर, तो A में लिखा है, the defendant or each of the defendants, where there are more than one at the time, वो जहाँ reside करते हैं, वो जहाँ रिसाइड करते हैं, वो जहाँ रिसाइड करते हैं, तो 19 और 20 में same बात है, जहाँ defendant रहता है, या बिजनस करता है, या फिर जहाँ cause of action arise हुआ, तो चाहें movable से related wrong हो, person से related हो, या कोई और हो, इन में सब में दो जगे का jurisdiction आता है, जहाँ cause of action arise हुआ, या जहाँ defendant रहता है, इमोवेबल प्रपरटी के case में वहाँ होता है, जहाँ इमोवेबल प्रपरटी situated है, that's the conclusion of these provisions, explanation corporation की बात करता है, तो corporation के regarding, simple सी बात explanation में ये लिखी है, कि अगर माल लीजिये, अब यहाँ पे भी दो सावाल आएंगे, क्योंकि 20 में अपन ने एकमट ज़रा यह explanation और थोड़ा से समझे लेना, 20 वाला regarding corporation, तो corporation के case में ये होगा, कि माल लीजिये भारत में उसका एक ही office है, अगर माल लीजिये किसी juristect person के against suit file होना, किसी company के against, अब या तो दो condition होगी, या तो उसका भारत में एक ही office है, या अलग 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 ब्रांच है, माल लीजिये, एक ऐसी company है, जिसका सिरफ दिल्ली में office है, और उसने कोई wrong commit किया, या उसका cause of action arise हो है भौपाल में, तो दोनों के jurisdiction आ जाएंगे, दिल्ली का भी आ जाएगा, भौपाल का भी आ जाएगा, क्योंकि यह corporation defendant है, यह company defendant है, तो उसका, क्योंकि office दिल्ली में है, तो वो होगया, या फिर cause of action arise होगा, तो cause of action भौपाल में arise होगा, दोनों में से किजिका भी jurisdiction, समस्या वहाँ आएगी, जहाँ इस company के, अलग-अलग branch offices है, head office मान लिजिए इसका दिल्ली है, और इसका एक branch office भौपाल में भी है, और अगर cause of action भौपाल में ही arise हुआ है, इस बात को समझना, जो explanation कह रहा है ध्यान से, अगर cause of action भौपाल में arise हुआ है, और भौपाल में इसकी एक branch है, in that case, jurisdiction दिल्ली के court का नहीं होगा, इसमें दोनो cause of action भी भौपाल में arise हुआ है, और उस corporation का office भी है भौपाल में, तो दोनों तरीके से जो jurisdiction आना है, चाहे वो cause of action से आए, चाहे place of business से आए, दोनों जगे से जो jurisdiction है, सिरफ और सिरफ भौपाल शहर का आएगा, ये बात आप ध्यान रखियेगा, हाँ, लेकिन मान लीजिए, एक office उसका, head office उसका दिल्ली में है, branch office उसका इन दौर में है, भौपाल में branch office नहीं है, लेकिन cause of action भौपाल में arise हुआ है, इन दोनों का जूरिस्डिक्शन आएगा, भौपाल जहां cause of action भौपाल या फिर प्रिंसिपल सीट जहां है, head office जहां है, दिल्ली, इन दोनों का आएगा, I hope that is clear, ये explanation आपका बताता है, एक बार ज्यान से पढ़ेंगे, that is section 20, इसके बाद आएगी 21 पर, section 21 अब्जेक्शन की बात करता है, जूरिस्डिक्शन से रेलेटड अगर अगर अब्जेक्शन है, तो भाईया आपको court of first instance में ही file करना है, जिस समय आपने suit court of first instance मतलब जहां पहली बार आपने suit file किया था, वहाँ objection अगर आपने file नहीं किया और उसके बाद आप appellate court के पास जा रहे हैं, तो appellate court तभी entertain करेगा, जब वो यह ensure हो जाए कि आपने court of first instance के यहाँ भी, जितना जल्दी संभा हो सकता था, उतना जल्दी यह objection रेज किया था, in that case only the appellate court will entertain this, otherwise not, यह लिखा है, एककिस में, objections to jurisdiction, no objection asked to the place of suing shall be allowed by any appellate or revisional court, unless, underline कर लीजे, unless such objection was taken in the court of first instance, अगर आपने court of first instance में, जहाँ actually suit file किया था, जिसके jurisdiction से आपको समझ से आती, पहले आप उसको तो बताते, अगर आपने उसको नहीं बताया, तो appellate court इस बासको अंटेन नहीं करेंगा, आगे लिखा है, at the earliest possible opportunity, and in all cases where issues are settled, at or before such settlement, and unless there has been a consequent failure of justice, एक तो court of first instance में भी आपने यह objection raised किया हो, plus, उस lack of jurisdiction की वजए से, जो suit decide हुआ है, क्योंकि आप इसके पास, matter, उसका तो jurisdiction यह नहीं था, तो appellate यह revisional court यह देखेगा, दो बाते चेक करेगा, सबसे पहले वो यह देखेगा, कि आपने court of first instance में objection raised किया था, कि नहीं, at least possible opportunity पे, plus, इस lack of jurisdiction की वजए से, failure of justice हुआ है, या नहीं, अगर यह दो बातें प्रूफ हो गए, in that case only appellate jurisdiction will consider this, otherwise it will not, यह बात ध्यान रखेगा, 21 में, 21A, इसके बात section 21A भी important है, 21 बात करता है, bar on suit to set aside decree on objection as to place of suing, bar on suit, bar on suit का मतला, अगर माल लीजे, एक court ने decree दे दी है, और एक party को उस decree से यह समस्या है, कि जस court ने, वो decree पास करी है, उसके पास jurisdiction ही नहीं था, वो competent court नहीं था, तो इस decree को set aside कराने के लिए, आप दूसरा suit file नहीं कर सकते, 21A क्या बार करता है, देखिए 21 बात कर रहा था कि appellate court का वेंटेटिंग करेगा, अपील में जा सकते हैं, 21A कह रहा है, कि अगर आपको jurisdiction की समस्या थी, एक decree में, एक decree को आप set aside कराना चाहते हैं, इस ground पे, कि साब competent court का jurisdiction ही नहीं था, उसके लिए आप एक similar court में जाके suit file नहीं कर सकते, अपील कर ये, लेकिन उसके लिए आप suit लेके नहीं आ सकते, ये है 21A, तो 21 बताता है, इस ground पे, आप suit फाइल नहीं कर सकते, धान रखिएगा 21A, इसके बाद 22 से लेके, 23, 24, 25, transfer से related बातें करते हैं, important provision है, सोजरा 22 और 23 देखिए, पहले आप, 22 बात करता है, power to transfer suits, विच में भी instituted in more than one court, अब देखिए, हमने यहाँ पढ़ा, अभी हमने territorial jurisdiction में, यह चीज पढ़ी, कि भाई, दो अलग-अलग court का jurisdiction है, है की नहीं, अगर movable से related है, तो जहाँ cause of action arise हुआ, उस court का भी jurisdiction है, या जहाँ defendant रहता है, उस court का भी jurisdiction है, अब माल लिजिए, कि एक court में, किसी एक court में कर सकता है plaintiff, माल लिजिए, plaintiff ने suit file किया, in the court, where cause of action was arised, जहाँ cause of action arise हुआ था, plaintiff ने वहाँ suit file किया, अब defendant के पास यह option है, कि defendant अगर चाहे, तो इस suit को transfer करा सकता है, दूसरे jurisdiction के पास, दूसरा jurisdiction किस court का है, जहाँ defendant reside करता है, यह कामाप application देखे, करवा सकते हैं, अगर आपके पास justified ground है, तो देखे 22, where a suit may be instituted in any one of two or more courts, and is instituted in one of such courts, any defendant, किसके पास है यह अधिकार, defendant, any defendant, after notice to the other parties, बाकि सबको notice देने के बाद, may at the earliest possible opportunity, and in all cases where issues are settled, at or before such settlement, apply to have the suit transferred, to another court, and the court to which such application is made, after considering the objections, to the other parties if any, shall determine, in which of the several courts, having jurisdiction, the suit shall proceed, तो भाई साल, यहां 22 में आपने, इसको अधिकार दे दिया, section 22 में, आपने अधिकार दे दिया defendant को, कि जो multiple courts के jurisdiction है, अगर किसी एक particular court में, suit institute हुआ है, तो आप दूसरे के पास, आ सकते हैं, यह application दे सकते हैं, कि यह suit भाई यह transfer कर दिया जाए, defendant की सहुलियत पर यह transfer हो सकता है, जैसे माल लेजिए, court 1 में institute किया, किसने plaintiff ने, लेकिन जो हमारा defendant है, वो चारा है, कि हम जहां रहते हैं, वहां हो जाए, इसने कि इस ground पर कर दिया, plaintiff ने cause of action arise हुआ था, लेकिन इस court का भी jurisdiction है, तो अब जो defendant उसके पास option है, कि भले इस suit institute यहां हुआ है, वो चाहे तो इसे transfer दर करवा सकता है, अगर court को वो satisfy करते properly, तो वो करवा सकता है, suit institute किदर हुआ है, तो institute आपका हुआ है, यहां, इस बात की application किस के पास देनी है, कौन यह decide करेगा, कि दोनों में से किस court में होगा, किस के पास दोगे आप application, उसी court के पास तो दोगे नहीं, तो किस के पास application देना है, उसके लिए 23 बता रहा है, किस court के पास application लाई करेगी, तो इसमें सबसे पहले लिखा है, मैं ब्रीफ कर देता हूँ आपके लिए, अगर ये जो दोनों court हैं, जिनका jurisdiction है, अगर ये दोनों court, same court के subordinate है, subordinate से मेरा मतलब, अगर इन दोनों court की appeal, appellate court, appeal जहां जाती है इन दोनों court की, अगर वो court same है, वो court है ये, इसको अपन नाम दे देते हैं, C3, इसको अपन क्या नाम देते हैं, C3, court 3 है, जिसके पास appeal जाती है, अगर इन दोनों के same court के पास appeal जाती है, तो फिर court 3 entitled होगा उस case में, court 3 उस case में entitled होगा, जहां जाती है क्या appeal, इसके पास आपको application देनी है, और ये decide करेगा कि दोनों में से, किस court में ये suit institute आ अलग है। मूल लेजिये इसका अपेलेत कोड तो यह है लेकिन जो हमारा दूसरा है चैल जो है जहां डिफिंडुनेंट वाला इसका अक्रीयम पारा'llifique जाती है वह जाती है माल लेजिये c4 में यसे करेगा इन दोनों के ऊपर इस carbon हाई कोट बैठा है तो यह हाई कोट डिसाइड कर देगा अगर इन दोनों के उपर सेम हाई कोट बैठा है तो हाई कोट डिसाइड कर देगा अगर तोनों सेम हाई कोट के अंदर आ रहे हैं तो फिर हाई कोट अलग अलग है तो फिर इन दोनों के उपर जो हाई कोट बैठा है suit file किया था इसका high court ही अला गया है इसका high court different है in that case कौन करेगा तो इसका जो clause 3 है वो कहता है इस case में वो high court decide करेगा जहां suit institute किया गया था जरा इसका subsection 3 देखिए where such courts are subordinate to different high courts the application shall be made to the high court within the local limits of whose jurisdiction the court in which the suit is brought is situated कहां brought suit कहां लाया गया था court 1 में इसका high court कौन है यह वाला high court तो यह high court decide करेगा कि कहां चलेगा अब जरा एक बात मुझे यह बताईए कि अगर अपन इस high court को यह अधिकार दे रहे हैं decide करने का जबकि दूसरा जो court है वो दूसरे high court के jurisdiction में और आप भली बाती जानते हैं कि high court का territorial jurisdiction कितना होता है यह state बस जिन states का वो high court है सिर्फ इतना territorial jurisdiction है यह वाला जो है यह तो अलग हो गया ना यह सेम jurisdiction थोड़ी है तो आप लॉजिकल ही अगर थोड़ा सा सूच के देखें कि यह high court अपने jurisdiction के बाहर की चीज़ कैसे decide कर लेगा कि यह दूसरे के jurisdiction में होगा suit file यह इधर होगा क्योंकि इसका territorial limit तो एक तरीके सबाद अपने state तक ही limit है लेकिन इसका clause 3 तो कह रहा है कि आप decide कर लो जहां institute हुआ का इस स है बहुत important जिसमें यह बताया गया है कि 23 का जो section 3 है वो सही नहीं है वो applicable नहीं है और वो valid नहीं है इसलिए अब यह repugnant हो चुका है case का नाम लिख लेजे जरा दुर्गेश शर्मा वर्सिस जैश्री 2008 दुर्गेश शर्मा वर्सिस जैश्री 2008 यह case है इसको note down कर लेजे जरा चीक इसमें हेल किया था कि भाया अब दो हाई कोर्ट के बीच की बात है इस से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में डालना तो यह कान तो किसका है Supreme Court का होना चाहिए आप कहा से jurisdiction आपका तो इतना ही है तो इसलिए यह कौन डिशाइड करेगा भाया यह करेगा Supreme Court जो दिली में पापा बेटने हैंगे वो डिशाइड करेंगे I hope that's clear so it was held in the case दुरगेश शर्मा वर्स जैशुरी दोजराट चलिए so that's about 24 sorry 23 इसके बाद आईए जारा 24 पर जन्रल पाबर है 24 और 25 आप देखेंगे तो वो बात करते हैं जन्रल पाबर की so 24 किसकी बात कर रहा है तो देखिये section 24 24 बात कर रहा है हाई court or other courts general power of transfer and withdrawal on the application of any of the parties after notice to the parties and after hearing such of them as desired to be heard or of its own motion without such notice underline कर लीजे कौन करेगा 24 में किसके पास power है the high court or the district court 24 में किसके पास power है high court and district court के पास power है कि अपने चूरिस्टिक अपने जो subordinates है उनमें वो इधर से उधर केस transfer कर सकते हैं विड्रॉ कर सकते हैं अपना case दूसरे के पास transfer कर सकते हैं सेम चीज अपने CRPC में पढ़िए ठीक तो अपना case ये subordinate को दे सकते हैं अपने subordinate courts के बीच तो for the expedient for the ends of justice, ends of justice के लिए basically ये करता है इसकी subsection 1 को आप देखेंगे तो इसमें आपको ये चीज मिल जाएगी इसमें एक question और जो important है कि ये application of party पे होता है generally, party अगर application दे तभी होता है जिसे आप 25 का ज़रा subsection 1 देखिए, on the application of a party and after notice to the parties and after hearing of such of them as desired to be heard, the Supreme Court may at any stage, if satisfied, ये य application पे, तो इसमें ये भी लिखा है, section 25 में ये भी लिखा है कि किसी ने अगर vexatious या फिर frivolous application दी, कोई justified ground नहीं था case transfer कराने की application देने का, उसके बाद भी अगर आपने application दी है, तो जरा इसका subsection 4 जो है, उसकी second last line देखिए, यहाँ आपके उपर compensation लगाया जा सकता है, compensation to any person जिस person को उसके transfer से नुकसान हुआ है, उसको compensation दिलाया जा सकता है, not exceeding 2,000 rupees, तो इधर से ये भी ध्यान रखिएगा, rupees 2000 सवाल भी पूछा जाता है, not exceeding 2,000 rupees, that is also important from 25, so that's all for 1 to 25, अभी और चीज़ें पढ़ना है एक दो, तो एक से 25, बाकी 26 से कल मैं आपके पूरे दिखा द क्योंकि उसके पहले हम कर चुके हैं, पिछली क्लास में, पिछली क्लास में supplemental proceedings आपने कर लिया, 94, 95 में आपको करा चुका हूँ, अब आ जाएए appeals 96, appeal के लिए order order corresponding पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ review में एक order आपको मैं refer करा हूँ है, उसके अलाभा orders आपढ़ने की कर चुके हैं, देखे, 96, appeal from original decree, कोई ज्यादा complexities नहीं है, simple सा है, CRPC का appeal में तो काफी कुछ है, कहां जाएगी, किस से जाएगी, इसमें कुछ नहीं, बहुत simple, simple, सिर्फ section number याद रखना है, एक तो important बाते हैं याद रखनी है, 96, appeal from original decree, original decree से मतलब first appeal की बात चल रही है, एक trial court ने decree दिया, उसके against आप appeal में जा रहे हैं, इसके लिए कहा गया है, कि appeal original jurisdiction में, सबसे पहले, first appellate court के पास जाएगी, save where otherwise expressly provided in the body of this code or by any other law for the time being enforced, the appeal shall lie from every decree, passed by any court exercising original jurisdiction to the court, authorized to hear appeals from the decisions of such court, जिसका भी अपने, किसी भी court ने original jurisdiction में, अगर कोई decision लिया है, decree पास करी है, तो उसकी appeal हो कहा होगी, जहाँ appeal जानी है, generally जो भी appeal जाती, जो भी HRK vote की वहाँ जाएगी, इसका subsection 2 कहता है, appeal may live from an original decree pass ex-party, यह भी ध्यान रखिएगा, कि decree भले ही ex-party pass हुई हो, उससे भी appeal लाए करती है, ex-party decree से भी appeal लाए करती है, subsection 3 देखिए, important है, no appeals shall lie from a decree passed by the court, with the consent of parties, यह किसकी बात चल रही है, जहाँ court ने, विधी consent of party decree pass करी है, उससे appeal लाए नहीं करेगी, कल पढ़ाया है, कौन से order की बात चल रही है, कौन से order के, कौन से rule की बात चल रही है, पहली पढ़ा चुका हूँ आपको मैं, consent decree की बात है, यह बात चल रही है, consent decree की, जहाँ compromise कर लेते हैं, consent decree decree ली जाती है, वहाँ appeal लाए नहीं करेगी, इसके बात देखिए, subsection 4, no appeal shall lie except on a question of law, यह बहुत important है, इस subsection 4 से सवाल आता है, कि small causes court से जो cognizable proceedings है, जो small causes court से cognizable है, उसके case में appeal generally lie नहीं करेगी, अगर no appeal shall lie except on a question of law from a decree, in any suit of the nature, cognizable by courts of small causes, when the amount or value of the subject matter of the original suit underline कर लीजे, does not exceed 10,000 rupees, अगर 10,000 से उपर का subject matter नहीं है, तो court of small causes से appeal लाए नहीं करेगी, except on question of law, अगर question of law है कोई, तो तो करेगी, otherwise लाए नहीं करेगी, if the subject matter is up to 10,000 rupees, 10,000 तक का subject matter है, तो generally लाए नहीं करेगी, बढ़ हाँ, अगर question of law है, तो करेगी, that's subsection 4 and it is important for clients, इसके बाद 97, 97 is very very important, बहुत ज्यादा important है, अगर मैं बात करूं, तो भाई साहब, 97 बहुत important section है, कौन बन से section अपन पढ़ रहे हैं, तो section हमने पढ़ा पहले, 96 और उसके बाद अपन आ जाते हैं, section 97, 97 is important, appeal from final degree, where no appeal from preliminary degree, अगर, अब आप difference बहुत अच्छे से जानते हैं, preliminary degree और final degree का, preliminary degree पास करी है, quote ने, अगर उस preliminary degree के against, आपने तुरंत appeal नहीं करी, preliminary degree आने के बाद, अगर आपने उसके against appeal नहीं करी है, अगर आपने वेट किया है, final degree आने के बाद, अगर आप अपईल में जाएंगे, तो उस preliminary degree की appeal नहीं सुनी जाएगी, preliminary degree जब आई है, उसके बाद ही आपको appeal करना है, preliminary degree के against, final degree के पहले, अगर यह आपने नहीं किया है, तो preliminary degree की appeal सुनी नहीं जाएगी, that is very important, यहां लिखा है, where any party agreed by a preliminary decree passed after the commencement of this court, does not appeal from such decree, he shall be precluded from disputing its correctness in any appeal, which may be preferred from the final, अगर अगर आप अपील करने जाएगे, तो preliminary degree पे सवाल नहीं उठा सकते है, अगर आपको preliminary degree पे सवाल उठाना था, तो preliminary degree passed होने के बाद ही appeal में आना था, यह कहता है 97, and this is very important, इसके बाद 98 है, decision where appeal heard by two or more judges, बहुत ज्यादा important तो नहीं है, बट कुछ exams में पूछा गया है, ब्रीफ में समझ लीजे, जहा रहे हैं, दो कुछ same बात करे हैं, contradictory बात करे हैं, ऐसे में वो क्या करेंगे, matter refer करेंगे, किसी दूसरे judge को, या combination of judges को, और फिर finally देखा जाएगा, कि जिनको उनने refer किया, plus पहले चुनोंने appeal सुनी, इसमें majority किस की है, अगर मान लेचे पहले चार जिस थे, दो कह रहे थे कि, भईया, decree सही है, और दो कहा रहे थे appeal में, कि नहीं, ये decree set aside होनी चाहिए, उन्होंने एक दूसरे judge को refer किया, उसने भी बोल दिया, भाई, set aside होनी चाहिए, तो अब majority किस की हो गई, तीन लोग ये कह रहे हैं, कि set aside होनी चाहिए, तो that shall prevail, बस ये है 98, इस से ज़्यादा है, 99 बहुत important है, जिसको मैं पहले भी refer कर चुका हूँ, 99 को पहले भी refer कर चुका हूँ, दोबारा देख लीजे, no decree to be reversed or modified for error or irregularity not affecting merits of jurisdiction, कुछ irregularities की बात करी गई है, decree आ गई है, उसके बाद आप appellate court में गए हैं, appeal के लिए, क्योंकि ये section किस के एंडर पढ़ रहे हैं, appeal के So, original jurisdiction का जो code है, वो decree passed कर चुका है, अब आप appeal के लिए गई हैं, और appellate court के पास जाके आपको irregularity का ground लेना है किसाब इस तरीके की irregularity थी, इसलिए decree set aside कर दीजे, तो appellate court तभी decree set aside करेगा, जब ये proof हो कि उस, उस irregularity की वजज़ से failure of justice हुआ है, otherwise, decree set aside या reverse नहीं होगी, ground पे ये नहीं होगा of parties, or cause of action or any error, defect or irregularity in any proceeding in the suit, not affecting the merit of the case or the jurisdiction of the case, बाकी कोई भी error हो, अगर जब तक उससे jurisdiction affect ना हुआ हो, या merit affect ना हुई हो case की, तब तक वो valid नहीं होगा, और non-joinder और mis-joinder के ground पे तो decree का भी reverse नहीं होगी, sorry, decree का भी reverse नहीं होगी, जब तक necessary party का non-joinder नहीं तो फिर reverse हो सकता है, तब ये applicable नहीं है, ये बात प्रवाइशो में लिखी है, provided that nothing in this section shall apply to non-joinder of a necessary party, ये हमने concerned order में भी पड़ा था, तो I hope that is clear, but 99 is important, इसके बाद सीधे important है आपका 100, section 100 is important after this, तो section 100 देखिए सरा, second appeal की बात करता है, अब original jurisdiction का जो quote था, उसने judgment decree सुनाई, उस इसके against आप first appeal में गए, आप first appeal में जो judgment आया है, उसके against आप second appeal में जा रहा है, second appeal कहाँ होगी, सबसे पहला सवाल ये, 2-3 सवाल pre-K, सबसे पहले second appeal के section में दी है, 100, कहाँ appeal file होती है second appeal, तो high court में होती है, तो सवाल को सबसे पहले, ये important, save as otherwise, expressly provided in the body of this court or by any other law for the time being enforced, an appeal shall lie to the high court, from every decree passed in appeal, decree passed होई है, किस में? अपील में, तो फिर second appeal कहाँ जाएगी, high court के पास जाएगी, by any court subordinate to the high court, if the high court is satisfied that the case involves a substantial question of law, और किस ग्राउड पे होती है second appeal, ये भी बहुत important है, जहां substantial question of law involved हो, कभी second appeal होगी, question of fact पे second appeal नहीं होगी, तो second appeal से related pre-K क्या के question, section number कहाँ जाए इत्तीनों important है, इसके बाद, इसका subsection 2 भी important है, अपील में lie under this section from an appellate decree passed ex-party, अगर appellate decree भी ex-party पास होई है, अपील की में जो decree पास होई है, वो भी ex-party होगी, तो उसकी भी second appeal करी जा सकती है, बस ये दो-तीन question यहां important है, section 100 से, इसके बाद सीधे आजाए ये section 102 की तरफ, section 102 no second appeal in certain cases, कुछ cases में second appeal होगी ही नहीं, वो कौन से है, no second appeal shall lie from any decree, when the subject matter of the original suit underline कर लिजे, is for recovery of money not exceeding 25,000 रुपेश, 25,000 रुपे तक का अगर recovery of money का suit है, और उसमें first appeal हो चुकी है, तो ऐसे suit में second appeal नहीं होगी, जहां 25,000 तक का suit है, recovery of money का suit है, उसमें तो second appeal होगी ही नहीं, 102 करत है, चीक, 25,000 से ज्यादा होना चाहिए, तब second appeal होगी, अधरवाइस नहीं होगी, यह बहुत important question है, इसके बाद सीधे देख लेजिए, section 104, यह बहुत ही ज्यादा important है, appeal से बहुत ज्यादा important है, सीधे section number भी पूछा जा सकता है, बहुत ज्यादा important है, सीधे section number भी पूछा ज करती है, बहुत limited, वो कहां दियेगा है, 104 में, पहला question तो यह आता है, orders from which appeal lies, किन से लाई करती है, और order भी, अब अगर आप इन order को देखेंगे, तो यहाद रखने में समस्या नहीं होगी, क्योंकि CPC अपना already पढ़ा चुके है, इन orders के बारे में आप already जानते है, जैसे सब पाद है, an order intersection 91, 92, तो 91 और 92 किस से related है, 91 और 92 किस से related थे भाई, कली पढ़ाए हैं मैंने आपको यह, इसा मत करो रहा, कली पढ़ाए है, तो public nuisance और public charity से related, उस से related अगर है, तो appeal lie करिएगी, इसके बाद देखिए, next, an order under section 95, फिर एन order under any of the provision of this code, imposing a fine, directing the arrest or detention in the civil prison of any person, except where such arrest or detention is in execution of decree, execution of decree में अगर arrest detention किया गया है, तो उस order के against appeal lie नहीं करेगी, लेकिन इसके अलावा, इसके अलावा अगर कोई भी order pass किया गया है, fine impose करने का, या arrest या detention का, in that case, appeal lie करेगी, ऐसे order से appeal lie करेगी, इसके बाद last देखिए, any order made under rules from which an appeal is expressly allowed by rules, अगर किसी order में expressly दिया हुआ है, किसी order से related expressly provision दिया है कि इस order के against appeal lie करेगी, वहाँ भी lie करेगी, और अगर expressly नहीं दिया है, तो यह तीन category है, बस, वहाँ कॉनसी, section 35 वे के order के against, section 91, 92 के order के against, और section 95 के order के against, जो वह supplemental proceedings परजी करवाती है, उस पर जो compensation लगता है, सबसे ज़्यादा था न 95, अब आपने क्योंकि सेक्शन पढ़ ली है, सिरिए मुझे रप्ता आपको याद रखने में ज़्यादा प्रब्लम, नहीं होगी इन order passed and appeal under this section, कहने का मतलब order के against, second appeal नहीं हो, order passed किया, original jurisdiction के court ने, first appeal में आप चलेगा 104 में, अब 104 में, appeal में जो decide हुआ है, उसके again second appeal नहीं हो, कि से decree के अपन ने second appeal देखी, order की नहीं हो, that's it, 107 सिरफ section number देख लिएजे, power बताता है appellate court के, और आप बहुत अच्छे से जानते है अगर आपने CRPC पड़ा है, appellate court के पास सब power होता है, appellate court के पास काफी सारे power होते हैं, इसलिए 107 पढ़ेंगे नहीं, बस section number देख लिएजे, powers of appellate court, determine कर सकते हैं, दूसरे court को भेज सकते हैं, hearing के लिए इस सारे काम appellate court कर सकता है, 109 important है इदर, जो आपको जानना इदर से भी question बनते हैं, 109, when appeal lies to supreme court, अभी high court की बात अपनने कर लिए second appeal जाती है, supreme court में अपील कप जाएगी, तो इसके लिए high court अगर certify करता है किसी matter को, अगर किसी matter को high court certify करता है, वो जाएगा supreme court और high court कप certify करता है, इसके लिए आप 109 में देखेंगे, दो अलग-अल involves a substantial question of law of general importance, अगर high court को ऐसा लगता है किसी case में, कि इस case में एक substantial question of law है, जो general importance का है, तो वो certify कर देखा कि supreme court में अपील ले जाएगे, second, that in the opinion of the high court, the said question needs to be decided by the supreme court, अगर high court को लगता है कि यह particular question supreme court को ही decide करना चाहिए, in that case also the high court will certify, और high court बोलेगा भईया, वहाँ ले ले ल चीक, तो यह important है, इसके साथ अब appeal के यह तो हमने section पड़े, एक particular order का एक particular rule important है, जिससे MPCJ में तो means में भी सवाल आया है, cross objection कहां दिया है, बहुत important है, होता क्या है, समझ लीजिए, एक बार, order 41, rule 22 निकालिए, order 41, rule 22 निकालिए, तो order 41 जो है, वो आप देखेंगे, तो appeals from original decree की बात करता है, और इसका जो rule 22 है, उसको देखिए जरा, upon hearing respondent, may object to decree, as if he had preferred a separate appeal, मैं आपको कहानी समझा देता हूं, इस cross objection की, कि है क्या, देखिए, एक appeal में respondent कौन होता है, जरा बताईए तो, ए अगर appeal फाइल करने गया है, code में, तो ए कौन है, appellant है, जिसके against वो appeal फाइल हो रही है, वो कौन है, respondent है, और appeal किसके against हो रही है, तो appeal फाइल हो रही है, भया, decree के against, yes or no, decree के against, तो obviously decree किसके against आई होगी, इस appellant के against, इस लिए appeal करने जा रहा है, decree किसके favor की है, इस respondent के favor की decree है, तभी तो उसके against appeal करने appellant जा रहा है, कि साथ ये decree सही नहीं है, अब जब Appalant a decree against appeal करने अगर Appalant code के पास जा रहा है, तो ये Rule 22 कहता है कि ऐसी appeal में अगर Respondent को लगता है, अगर Respondent को लगता है कि मुझे भी इस decree से समस्या है कुछ, अगर इस Respondent को भी कोई समस्या है, और Respondent separately appeal फाईल कर सकता था, तो rule 22 कहता है कि respondent इसी सेम अपील में जो appellant ने फाइल करी है इसी में अपना objection भी फाइल कर दे कि आपको क्या objection है मालिए जी यह satisfied नहीं है कि आपने जो compensation मेरे को decrement दिलाया वो sufficient नहीं है जादा चाहिए मुझे तो जबकि appellate CIX हाव यह decrees नहीं है और respondent क्या कह रहा है उसे भी समझते है decrees वो कह रहा है कि साब हमें तो compensation जाए चाहिए उसका अपना ground अपील करने तो वह separate appeal भी फाइल कर सकता था respondent रूल 22 यह power देता है कि भाया तुम अपना objection भी रेस कर दो इसी को कहते है अपन cross objection कि respondent भी अपना objection रेस कर दे ना इसी appeal में क्योंकि सीथी सी बात तो यह समझी है न वोट को तो समय बचाना है अब वह अलग से आगा इस से अच्छा यहीं पर सुन लो भी यह इसकी वह समस्य है इसको कहते है अपन क्रॉस और रिविजन की बात पर तो सबसे पहले देखते हैं अपन section 113 113 देखिए reference to high court बहुत plain simple है अगर आपने CRPC का reference पढ़ा है मेरे साथ या otherwise भी तो आपको पता होगा reference में किसी भी matter को trial court क्या करते है high court के पास भेज देते हैं उसके opinion के लिए या decide करने के लिए CPC में भी same चीज है यहां लिखा है subject to such conditions and limitations as may be prescribed any court may state a case कोई भी कोट भेज सकता है reference के लिए any court may state a case and refer the same for the opinion of the high court कोई भी कोट matter भेज सकता है high court के पास opinion के लिए कौन सा and the high court may make such order there on as it thinks fit तो कोई भी matter कोई भी code high court के पास भेज सकता है 113 reference में लेकिन इसका proviso कहता है कि अगर court को किसी particular act ordinance या regulation की validity को लेके समस्या है proviso बहुत important है यह mandatory यह तो है इधर तो देखे इसका जो 113 का जो main portion है वहां तो लिखा है कि any court में state a case चाहे तो भेज सकने description है बट एक जगे binding है proviso को कहता है provided that where the court is satisfied that a case pending before it involves a question as to the validity of any act ordinance regulation इम सब की validity को लेके सवाल है तो इस proviso की last line में आप देखेंगे the court shall state a case stating out its opinion and the reasons thereof and refer the same for the opinion of the high court अगर किसी act ordinance या regulation की validity को लेके सवाल है और उससे related case trial court में चल रहा है तो यह mandatory है कि आपको high court के reference के लिए भेजना यहां श्याल लेखा है बस यह बाते यह दो बाते इंपोर्टेंट है reference related section number कौन सा है reference का किस के पास भीजा जाता है तो high court के पास भीजा जाता है सारे court भेज सकते हैं कोई भी matter लेकिन जहां ordinance यह इनकी validity को लेके सवाल है वहां भेजना mandatory है इसके बाद आईए section 114 पर 114 प्री में limited सवाल पूछे जाते हैं इदर से सब्सक्राइब रिव्यू देखिए सब्जेट आज एफ और सब्सक्राइब इनी परसंद इंसेल्फ अग्री रिव्यू होता क्या है CRPC में रिव्यू कौन से section में बताईए जरा CRPC के किस section में रिव्यू दिया है reference तो तन्मीर ने बता दिया रिव्यू कौन से section में रिव्यू को रिव्यू कर लें यह पावर कर लें लेकिन सिविल कोट के पास है अंडर 114 रिव्यू का पावर देता है जिस कोट ने मैं डिसाइड किया वो दोबारा रिव्यू कर सकता है अपने ही जज्मेंट को सबसे पहले किस section में रिव्यू दिया है इसके अलावा रिव्यू किन ग्राउंट पे होता है यह ओडर में बताया है दो मिनट के लिए उसको रैफर में करूंगा पहले 114 देखिए अपील इस अलावड देखिए कहा रिव्यू होगा कहा नहीं होगा यह बहुत इंपोर्टन है यहां तीनों में बताया गया है कि कहा रिव्यू कर सकते हैं किस केस में तो पहला केस क्या है बाया डिक्री और अडर फ्रम विच अपील इस अलावड ऐसा ओडर जिससे अपील तो है लेकिन आगे लिखा है by this court but from which no appeal has been preferred ऐसे टिक्री और है जिससे अपील अलावड थी कर सकते थे लेकिन अपील करी नहीं है तो आप रिव्यू करा सकते हैं भी देखिए by a decree order from which no appeal is allowed by this court CPC जिन order or decrease से appeal allow ही नहीं करता उस किसमें आप रिव्यू करा सकते हैं see by a decision on a reference from a court of small causes small causes के reference पे कोई decision आया था उस decision से आप review करवा सकते हैं तो small causes court के reference के decision का review कर सकता है इसके अलावा जहां appeal allowed है लेकिन प्रफर नहीं करी गई है वहां review कर सकता है और जहां appeal allowed ही नहीं है तो वहां भी review कर सकता है basically appeal होनी नहीं चाहिए अगर appeal कर दी है तो फिर review नहीं है आगे लिखाए में apply for a review of judgment to the court which passed the decree तो review कॉन करता है जिसने decree pass करी वो court खुद अपने judgment को review करता है इसके corresponding order पर आ जाईए वहां से भी एक सवाल important है कि किन grounds पर review होता है that is also important तो order 47 का rule 1 निकाल लीजे तुरंत order 47 rule 1 निकाल लिए जरा बेरेक्ट में इसके बात देखिए और 47 देखिए review की बात कर रहा है application for review of judgment यहां बताया है कि किन ground के आप करेंगे तो पहले तो यहीं बताया कि किन cases में review की application होगी ABC same बात कर रहे हैं जो अपने section में पड़ा उसके आगे देखिए and who from the discovery of new and important matter or evidence which after the exercise of due diligence was not within his knowledge or could not be produced by him at the time when the decree was passed or order made or an account of some mistake or error apparent on the face of the record or for any other sufficient reason. तो देखिए क्या क्या ground है किनके इन ground पर आप यह review फाइल करेंगे सबसे पहला कोई नई discovery हो गई है from the discovery of new and important matter कोई नया matter या evidence court ने जब decide किया तब वो evidence नहीं था decide होने के बाद मिला है party को तो इस ground पर review कराया रहा सकता है या फिर लिखा है error apparent on the face of the record देखते ही समझ में आ रहा है कि हाँ कुछ error हुआ है इस ground पर review हो सकता है या फिर other sufficient reason तीन ground basically देख लेजिए कोई नया matter या evidence मिल गया है या फिर error है which is apparent on the face of the record या फिर कोई दूसरा sufficient reason तीन grounds हैं जिस पर review करवाया जा सकता है और किन cases में allowed है वो अपनने अल्रड़ी पढ़ लिया so that's all for review 114 इसके बाद आईए 115 इसके बाद आईए section 115 and section 115 is revision revision क्या होता है तो भाई revision basically यह होता है कि high court जो है अपने subordinate court के records मंगा लेता है case के कि आपने side decide किया है या नहीं grounds क्या है वो सब दिये हुए है किन grounds पे revision होता है वो देखिये ज़रा the high court may call for the record of any case which has been decided by any court subordinate to such high court and in which no appeal lies underline कर लीजे जहाँ appeal lie नहीं करती वहाँ revision होगा सबसे important question है underline कर लीजे in which no appeal lies there too and if such subordinate court appears ground क्या होंगे यह देखिये to have exercise a jurisdiction not wasted in it by law जो jurisdiction ने उसके बाहर का काम कर दिया कोई ऐसा काम कर दिया जिसका पावरी वेस्ट नहीं है ultra wires काम कर दिया किसी court ने इस ground पे revision हो जाएगा अगर appeal लाई नहीं कर दी है in that case भी देखिये to have failed to exercise the jurisdiction so wasted जो काम करना था आपने वो काम नहीं किया इस ground पे भी revision हो जाएगा see to have acted in the exercise of its jurisdiction illegally और with material irregularity या फिर आपने अपना jurisdiction exercise तो किया है revision पड़ा है बट थोड़ा सा difference है उसमें इसके बाद यहां प्रोवाईजों में यह लिखा है कि high court revision सिर्फ तब करेगा उन चीज़ों के लिए करेगा अगर court को लगे कि इस बात को इस matter को मैं reverse कर दूँ तो ऐसे case से court का judgment जो है वो change हो जाए है merits effect होनी चाहिए basically revision किन matters का करेगा किन चीज़ों का जिससे merit effect हो अगर merit effect नहीं हो रही तो revision नहीं करेगा हाई court फाल तो अपना समय खराब नहीं करेगा कि आप करने साब यह irregularity trial court ने करी है अगर वह irregularity सही भी कर दी जाए तो क्या decision आपके favor में हो जाएगा if the answer is yes in that case only revision होगा otherwise नहीं होगा जीक तो काम काऊना चाहिए revision तो होगा otherwise नहीं होगा बस revision के लिए इतना ही important है corresponding order है ही नहीं तो पढ़ने की जरुवत नहीं है इसके बाद सीधे आ जाएए आप miscellaneous पे reference review revision के बाद miscellaneous provisions पे आ जाएए important जो provision है वो देख लिए प्री के 32 बात कर रहा है exemption of certain women from personal appearance बहुत जादा important है section 132 section 132 is important जो परदानशी women है उनकी appearance compelled नहीं करेंगे लेकिन अगर execution of decree में arrest होना है in that case arrest कर लिया जाएगा ये 132 में लिखा है women who according to the customs and manners of the country ought not to be compelled to appear in public shall be exempted from personal appearance in court उनकी personal appearance required नहीं होगी लेकिन इसका subsection 2 देखिए nothing here in country shall be deemed to exempt such women from arrest in execution of civil prison in any case in which the arrest of a woman is not prohibited by this court arrest अगर करना है तो वो कर लिया जाएगा appearance आपकी हम माफ कर देंगे लेकिन अगर arrest होना है तो फिर arrest हो जाएगा परदानशी women का 132 में appearance से किस section में exemption मिला है ये प्रीका बहुत important सवाल है ध्यान रखिएगा section 132 133 भी बहुत जादा important है अब ये कुछ special लोग है जिनने appearance से exemption मिला है जिनने court में appear होनिक जरूरत नहीं है इसलिए CRPC के commission और CPC के commission में भी difference है वो बढ़ाते समय भी मैंने आपको ये बात बताया था कि यहां exemption दे दिया गया है कुछ लोगों को appearance से the following persons shall be entitled to exemption from personal appearance in court namely कौन-कौन है सारे बढ़े अधिकारी देखिए एक hierarchy देख लीजेगा तो याद रहेगा president of India उसके बाद vice president of India speaker of the लोगसभा ministers of the union judges of the supreme court governors of the state फिर state के legislative assembly के speaker है वो जो chairman है legislative council के वो और इसके अलाबा ministers है जो state के वो high court के judges कितने लोग important है पूरी जो hierarchy union की hierarchy में important लोगों है president vice president इसके अलाबा आपके judges supreme court के ministers और presiding officers दोनों house तो presiding officer आपने लोगसभा का लिख दिया है राज्यसभा का क्यों नहीं लिखा तो राज्यसभा का presiding officer vice president होता है जो अरड़ी लिखा हुआ है तो president vice president presiding officer of the house और ministers इनको exemption मिला है सेम हिरार की state में चलेगी और judges of supreme court सेम हिरार की state में चलेगी high court के judges को exemption मिल गया है उसके आपके governor को मिल गया है ministers of state को मिल गया है और यहां के houses के presiding officers को भी मिल गया है इन सब को exemption मिला है personal appearance से इसके बाद देखिए 135 that is also important section 135 यह judges magistrate के exemption की बात कर रहा है arrest से exemption from arrest under civil prison no judge magistrate और other judicial officer shall be liable to arrest under civil process underline कर लीजे कब arrest नहीं होगा while going to presiding in or returning from his court जसाब जब court जा रहे हैं court में preside over कर रहे हैं या court से घर वापिस आ रहे हैं इन तीन समय पे किसी भी civil process में जसाब को arrest नहीं किया जाएगा यह ध्यान रखिएगा 133 में दिया है इसके बाद 135 A भी important है section 135 A अब यह बात कर रहा है member of assembly member of parliament member of state legislative assembly इनको exemption नहीं मिला 133 में आप देखिये members पो तब मिला है जब parlement का assembly का session चल रहा हूँ जब वो meeting attend कर रहा हो parlement या session की तब exemption मिला है appearance से या फिर session के 40 दिन पहले और session के 40 दिन बाद session के 40 दिन पहले during session और session के 40 दिन बाद इस duration में इन्हे personal appearance से exemption sorry arrest से exemption मिला है no person shall be liable to arrest or detention in prison under civil process civil process में यह जो विदायक और सांसद है इनका arrest नहीं होगा कब नहीं होगा जिस समय पार्लमेंट का session चल रहा है यह meeting attend कर रहे है वो उसके 40 दिन पहले 40 दिन बाद तक इनका arrest नहीं होगा in civil proceeding it is not exemption in appearance it is related to arrest यह ध्यान रट लेगा इसके बाद यह हो गया आपका 135a इसके बाद सीदे आ जाईए 144 that is important अब यह जो exemptions से related था एक separate provision है section 144 दो इसके बारे में भी आपको execution में भी बता decree में मैंने आपको बताया था because it is deemed decree इसलिए इसके बारे में बताया था application for restitution 144 का जो order होता है यह deemed decree माना जाता है पूरी कहानी समझ लीजे तो आपको समझ आ जाएगा कि यह है क्या देखिए restitution basically application for restitution basically क्या है एक वेक्ति के favor में मान लीजे decree holder के favor में decree आ गई है किसके against आई है judgment data के against decree holder के favor में decree आ गई इसने कुछ receive कर लिया इस decree holder ने out of that decree कुछ receive कर लिया decree आ गई decree holder के favor में मान लीजे इसने पचास हजार receive कर लिया है मान लीजे इसने property receive कर ली है decree आने के बादे अब judgment data जो है ये judgment data गया साब appeal में यहां इसको सायनमोमान मिल गया जोपी आगे थी अब यह judgment data appeal में गया और appeal में इस decree को reverse कर दिया अब जब reverse कर दिया है तो भाईया यह जो judgment data है यह वापस महांगे गा न जी सब रिस्टोर होना चाहिए ना उसके पास वापिस क्योंकि अपील में यह जो डिक्री थी तो यह जो रिस्टोरेशन है इसी को हम कह रहे हैं यहां पर रेस्टिटूशन इसको करने के लिए इसे सिर्फ एक अप्लिकेशन देना है 144 का सबसेक्शन टू कहता है इसके लिए आप सेपरेट सूट फाइल मत करिए अब इसके लिए आप सेपरेट सूट फाइल मत करिए कोट को अपना काम नहीं बढ़ाना है आप सिर्फ ओरिजिनल जूरिजिक्शन का जो कोट उसके पास एक एक एप्लिकेशन दे दीजे रेस्ट इसके बाद आईए 148 अब कुछ चोटे मोटे प्रोविजिंस और हैं जिन में हैं section 148 and enlargement of time this is very important बैस अब CPC में जहां भी court को power दिया गया है कोई time limit निर्थारित करने का power है time limit दी हुई है इसको extend कर सकता है court कितने दिन तक यह भी important section भी important enlargement of time और एक discretionary power है कि आप time extend कर सकते हैं up to 30 days when any period is fixed or granted by the court for the doing of any app prescribed or allowed by this court the court may in its discretion from time to time underline करिये enlarge such period not exceeding 30 days in total total मिला के किते दिन तो घ्या 30 डेस टोटल इस से ज्यादा नहीं यह आप कर सकते हैं दोनों सवाल important है इसके बाद 148 बहुत ही जादा important section 148 काफी important है caveat की बात करता है अब देखें क्या है जैसे मान लेचे मुझे यह अंदेशा है कि मेरे अगेंस कोई civil proceeding initiate हो सकती है या हो चुकी है और इसमें court मुझे बुला सकता है या मेरा involvement हो सकता है तो मैं क्या करूंगा अगर मुझे अंदेशा है कि मेरे अगेंस कुछ फाइल हो सकता है तो मैं पहले ही कर दूंगा सूट में किसाफ मेरे अगेंस अगर कोई मामला आए ना तो बस इत्ती महर्मानी कर देना कि मेरे पास notice भुजवा देना इस बात का तो कि मैं busy रहता हूं मुझे बच्चों को प सैनर पाते हैं लेकिन वी कर आख चाहिं की चाएड कभी जाके इनके अंदर भा वह इनसान ज जाँग मेरे वीडेेंस कर देंस वीडेयो पर मैंस्तौड कर दूंगा उन्पो एक मार्क आफ कॉश्टन मुझे मिल जाए कि मेरे अगेंस जब भी कुछ हो तो भाई एक नोटिस मेरे पास तो फिर कोट क्या करेगा जब भी मेरे एक इसी प्रोसेडिंग एप्लिकेशन आएगी तो कोट मेरे पास एक नोटिस भिजवा देगा कि वेटा आ जाओ कोट बहुत क्रेश कोर्स करा लिया तुम्हें और सीपीशी पूरा बड़ा भी दिया है अब आज जाओ इदर ठीक तो यह होता है बिसिकली एक बॉर्निंग कि मैं पहले ही वह देता हूं कोट में एप्लिकेशन कि कोई आए तो मेरे को बता देना नोटिस भिजवा देना यही करा वेरी इंपॉर्टन नब वेदिन ताट्स वेरी इंपॉर्टन इसके बाद इंहरेंट पावर देखिये 151 इसके बाद क्या इंपॉर्टन है 151 इंपॉर्टन है 151 152 153 saving of inherent power of court inherent power का आप मतलब समझते हैं expressly कुछ नहीं भी लिखा है तो court कर सकता है for the ends of justice nothing in this court shall be deemed to limit or otherwise affect the inherent power of the court to make such orders as may be necessary underline कर लीजे for the ends of justice or to prevent the abuse of process of law ends of justice के लिए या process of law के abuse को रोकने के लिए court कुछ भी कर सकता है वो भले इसमें ना दिया हूँ इस court का कोई भी provision court को अपने इस power से नहीं रोकेगा restrict नहीं करेगा यह inherent power कि section में दिया है ध्यान रखिएगा 151 में दिया है ऐसे ही 153 एक provision है 152 एक provision है 152 देखिए amendment of judgment decrees or order तो यहां लिखा है clerical या arithmetic error अगर कोई हो गया है judgment decree order में उसको correct किया दा सकता है that is 152 clerical or arithmetic mistakes in judgments decrees or orders or errors arising therein from any accidental slip or omission may at any time be corrected by the code either of its own motion or on the application of any of the parties अपने से भी कर सकता है party की application से भी clerical or arithmetic mistake कर सकते हैं इसके बाद 153 actually proceeding की बात कर रहा है कि proceeding में correction आप कर सकते हैं किसी भी stage पे so 153 देखिए general power to amend the code may at any time and on such term as to cost or otherwise as it may think but underline कर लीजे amend any defect or error in any proceeding in a suit and all necessary amendments shall be made for the purpose of determining the real question or issue raised by or depending on such proceeding अगर real question determined नहीं हो पा रहा है तो आप proceeding में कोई भी चीज़ कोई भी defect अगर हुआ है proceeding में आप उसको amend कर सकते हैं cost wash लगाके defect आप amend कर सकते हैं क्योंकि real question and controversy clear होना चाहिए नहीं तो proceeding का direction सही नहीं रहता इसलिए general power to amend 153 में है clerical arithmetic amendment 152 में है और 151 में है inherent power तीनों section बहुत important है और इस तरीके से भाई साव आपका खतम होता है cpc अब जारा एक बार बेरक्ट उठा कि आप बिल्कुल देख सकते हैं सारे section हमने पढ़ लिए interest वाला section भी मैंने आपको mark कर आया था वह बस यह ध्यान रखना 6% interest लगाया जाता है cpc में बस बाकि orders में जो जो important थे वो सारे हमने पढ़े हैं जो नहीं पढ़े हैं उनके सिर्फ order का नाम और नंबर ध्यान रखना है इस से जादा कुछ नहीं सारे section सारे order जो relevant है judiciary के point of view से especially pre के point of view से वो सब मैंने आपको यहां cover कराए है हमने direct question भी देखे हैं हमने थोड़े concepts भी देखे हैं